वैसे तिलों के साथ दिया हुआ जल रुधिर के तुल्य होता है उसे देने वाला पाप का भागी होता है मुनिवरों यदि दाता जल में इस्थित होकर पृत्वी पर जल दे तो वह ब्यर्थ हो जाता है किसी के पास नहीं पहुँचता जो मनुस्य अस्थल में खड़ा होकर जल में जल देता है उसका दिया हुआ जल भी पितरों को नहीं मिलता गर्थ जाता है अतह जल में कदापी पितरों को जल न दें बलकि वहां से निकल कर पवित्र देश में जल द्वारा तरपन करना चाहिए ना जल में ना पात्र में ना कुपित होकर और ना एक हाथ से ही ज जल दें जो प्रथवी पर नहीं दिया जाता वह जल पितरों तक नहीं पहुंचता मैं ने पितरों के लिए अक्षय स्थान के रूप में प्रथवी II दी है अतः उनकी प्रीत चाहने वाले पुरसों को प्रतवी परही जल देना चाहिए पितर भूमी परही उतपन्न हुए भूमी परही रहे और भूम में ही उनके शरीर का ले हुआ अतह ह भूमी परही उनके लिए जल देना चाहिए अग्रभाग सहित कुशों को बिछाकर उस पर मंत्रों द्वारा देवताओं और पितरों का आहवान करना चाहिए पूरभाग्र कुशों पर देवताओं का और दक्षणाग्र कुशों पर पितरों का आवाहन करना चाहिए देवताओं और अन्यान्य पितरों का तरपन करने के पश्चात मौन भाव से आचमन करके समुद्र के तट पर एक हाथ का चौकोर मंडल बनाएं उसमें चार दरवाजे रहें उसके भीतर करणिका सहित अस्ट दल कमल की आकरती बनाएं इस प्रकार मंडल बनाकर उसमें अस्टाक्षर मंत्र की विधी से अजन्मा भगवान नारायन का पूजन करें अब शरीर शुद्ध की उत्तम विधी बताता हूँ चक्र रेखा सहित आकार का हरदय में ध्यान करें वह तीन सिखाओं सहित फ्रज्वलित हो पापों का दाह करता है और सब पापों का नाश करने वाला है ऐसी भावना करने के बाद मस्तक में रा का चिंतन करना चाहिए वह चंद्रमंडल के मध्य भाग में इस्थित और शुक्लवर्ण का है तथा अम्रत की वर्षा करके पृत्वी को आप लावित कर रहा है इस प्रकार चिंतन करने से पाप धुल जाते और साधक का शरीर दिव्य हो जाता तदंतर अपने बाएं पैर से आरंभ करके क्रमशह सब अंगों के अस्टाक्षर मंत्र का न्यास करें वैश्नव पंचांग न्यास तथा चतुर व्युह न्यास भी करें साधक को मूल मंत्र के द्वारा करशुद्ध भी करनी चाहिए इसकी बिधी यो है दोनों हाथों की आठ उन्लियों में अंगोठों द्वारा एक एक अक्षर का न्यास करना चाहिए पहले बाएं हाथ में फिर दाएं हाथ में ओंकार सहित शुकल वर्णा प्रतवी का बाएं पैर में न्यास करें नकार का वर्ण शाम और देवता संभु है उसका न्यास दक्षिन पैर में है मुकार को काल स्वरूप माना गया है इसका न्यास कट के बाम भाग में होता है नकार सर्व बीज स्वरूप है उसके स्थिति कट के दक्षिन भाग में है राकार तेज का स्वरूप बतलाया गया है उसका अस्थान ना भिप्रदेश में होता है यकार का देवता वायु है उसका न्यास बाएं कंधे में है राकार को सर्वग्यापी समझना चाहिए उसकी इस्थिति दाएं कंधे में है यकार की इस्थिति सिर में है जहां संपूर्ण लोक प्रतिष्ठत हैं तातपर यह है यकार का न्यास मस्तक में करना चाहिए वैष्णव पंचांग न्यास ओं विष्णवे नमह सिरह ओं ज्वलनाय नमह सिखा ओं विष्णवे नमह कवचं ओं विष्णवे नमह इस्पुरणं दिसो बंधाय ओं हुंपट अस्त्रं चतुर्व्यु न्यास ओं शिरसिचुक्लो वसुदेव इती ओं आं ललाटे रक्तह संकर्षणो गरुत्मान ब्रहिलस्तेज आदित्य इती ओं आं गृवायां पीतह प्रद्युम्न्यो वायुमेगर इती ओं आं हृदये कृष्णो अनिरुद्धह सर्वशक्ति समन्वित इत इस प्रकार अपने आत्मा का चतुर्व्यु रूप से चिंतन करके कार्य आरंभ करें मेरे आगे भगवान विष्णू और पीछे केशों हैं दक्षन भाग में गोविंद और बाम भाग में मदुशूदन हैं उपर बैकुंठ और नीचे वारा हैं बीच की संपूण में माधों हैं चलते खड़े होते जागते अथवा सोते समय भगवान द्रिशिंग मेरी रक्षा करते हैं मैं बासुदेवस प्रूप हूं इस प्रकार विष्णु में होकर पूजन आरंभ करें अपने शरीर की भाद भगवान के विग्रह में भी संपूण तत्तों का न्या करने वाला और शुब माना गया है वहां सूर्य चंद्रमा अग्नि वायु और आकाश बंडल का चिंतन करें कमल के मध्यभाग में विष्णु का न्यास करें फ्रिहदय में जोतिह स्वरूप ओंकार का चिंतन करके कमल की करणिका में जोतिह स्वरूप सनातन विष्णु की स थापना करें फिर क्रमसह प्रतेक दल में अस्टाक्षर मंत्र के एक-एक अक्षर का न्यास करें एक-एक अक्षर के द्वारा तथा समस्त मंत्र के द्वारा भी पूजन करना अत्यंत उत्तम माना गया है सनातन परमात्मा विष्णु का द्वादुसाक्षर मंत्र से पूजन करें इसके बाद भगवान का पहले हिर्दय में ध्यान करके बारह कर्णिका में भी उनकी भावना करें उनके ध्यान का स्वरूप इस प्रकार है भगवान की चार भुजाएं हैं वे महान सत्तमें हैं कोट कोटि सूरियों के समान्द उनके स्त्रियंगों की प्रभा है और वे महायोग स्वरूप जोतिह स्वरूप एवं सनातन हैं इसके बाद मनहीमन भगवान का अश्मर्ण करते हुए मंत्रों चारण पूर्वक उनका आवाहन आदि करें आवाहन मंत्र मीनरूपो वराहश्य नरसि देवो बर्दो मम नारायनो ग्रतह ओग नमो नारायन आयनमह मीन वाराह नरशिंग एवं वामन आवतारधारी वरदायक देवता भगवान नारायन मेरे सम्मुक पधारें सच्चिदानंद स्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है आशन मंत्र कर्डिकायाम सुपीठेत्र पद्मकल्पित मानसम सर्वसत्व हितार्थाय तिस्ठतं मदुसूदनम ओग नमो नारायन आयनमह यहां कमल की कर्डिका में सुन्दर पीठ पर कमल का आसन विछा हुआ है मदुसूदन सब प्राणियों का हित करने के लिए आप इस पर विराजमान हों सच्चितानंद स्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है अर्ग्य मंत्र ओंग त्रै लोक्य पती नाम पतै देव देवाय हशी केशाय दिश्णवे नमह ओंग नमो नारायन आयनमह त्रिववन पतियों के भी पती देवताओं के भी देवता इंद्रियों के स्वामी भगवान विष्णू को नमस्कार है सच्चितानंद स्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है पाद्यमंत्र ओंग पाद्यम्पादयोर्देव पद्मनाव सनातन विष्णो कमल पत्राक्ष ग्रिहाण मधुसूदन ओंग नमुनारायनायनमह देव पद्मनाव सनातन विष्णो कमलनेन मधुसूदन आपके चरण में यह पाध्य पाव पकारने के लिए जल समर्पित है आप इसे शीकार करें सच्चिदानंद स्वरूप स्री नारायन को नमस्कार है मधुपर्क मंत्र मधुपर्कं महादेव ब्रह्माद्य कल्पितं तव मया नेवितं भक्त्या ग्रिहाण पुरुषोत्तमा ओंग नमो नारायना महादेव पुरुषोत्तम ब्रह्मा आदि देवताओं ने आपके लिए जिसकी जवस्था की थी वही मधुपर्क मैं भक्ति कृपया स्वीकार कीजिए सच्चितानंदस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है आच्मनीय मंत्र मंदा किन्याह सितंग्वारी सर्वपाप हरं सिवं ग्रिहाणाच मनीयंत्वं मया भक्त्या निवेधितं ओम नमो नाराय राय नमह भगवन मैंने गंगा जी का स्वक्ष जल जो सब पापों को दूर करने वाला तथा कल्यान मैं है आच्मन के लिए भक्ति पूर्वप आपको अरपित किया है कृपया ग्रहन कीजिए सच्चितानंदस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है श्नान मंत्र तुमापह प्रतवी चैव जोतिस्तंग्वायु रेवच लो लोकेश्वर आपही जल प्रतवी तथा अग्नि और वायु रूप हैं मैं जीवन रूप जल के द्वारा आपको श्नान कराता हूँ सच्चितानंदस्वरूप श्री नारायन आपको नमस्कार है वस्त्र मंत्र देवतत्वसमायुक्त यज्यवर्ण समन्वित स्वर्णवर्ण प्रभेदेव वाससीतव केशव ओग्नमु नारायनायनम्ह देवतत्व समायुक्त यज्यवर्ण समन्वित केशव मैं सुनहरे रंग के दो बस्त्र आपकी सेवा में समर्पित करता हूँ सच्चितानंदस्वरूप श्री नारायन क नमस्कार है विलेपन मंत्र सरीरम तेन जानामी चेश्टाम चैवन केशव मया निवेदितो गंधः प्रतिग्रहय विलेप्यताम ओ नमोना रायना यनमहा केशव मुझे आपके शरीर और चेश्टा का ज्यान नहीं है मैंने जो यह गंध रोली चंदन आदि निवेदन किया है इसे लेकर अपने अंग में लगा लें सच्चिदानन्दस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है रिग्यजुह साम मंत्रिण त्रिब्रतं पद्ध योनिना सावित्री ग्रंथि सन्युक्त मूप वीतं तवार पै ओग्नमूना रायना यनमहा भगवन ब्रह्मा जी ने रिक यजुहु और साम वेद के मंत्रों से जिसको त्रिब्रत त्रिगुन बताया है वह सावित्री ग्रंथि से युक्त यग्यो पवीत मैं आपकी सेवा में अरपित करता हूँ सच्चिदानन्दस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है अलंकार मंत्र दिब्यरत्न समायुक्त वहनिभानु समप्रभः गात्राणी तव सोभन्तु सालंकाराणी माधव ओं नमुनारायनायनमह अग्नि और सूर्य के समान प्रभावाले दिब्यरत्न विभूशित माधव इन अलंकारों को धारण करके आप स्री यंग सुशोवित हों सच्चिदानन्दस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है ओं नमह यह अस्टाक्षर मंत्र के प्रतेक अक्षर के साथ लगाकर प्रथक प्रथक पूजा करें अथमा समस्त मूल मंत्र का ही एक उच्चारण करके पूजन करें धूप मंत्र बनस्पति रसो दिव्यो गंधाड़य सुरभिष्यते मयानिवेदितो भक्त्या धूपो अयंप्रति ग्रिहताम ओं नमोनारायनायनमह भगवन यह धूप सुगंधत द्रभ्यों से मिश्चत बनस्पति का दिव्यरस है अतेव अत्यंत सुगंधत है मैंने भक्ति पूर्भक इसे आपकी सेवा में अर्पित किया है आप इसे स्वीकार करें सच्चितानंदस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है दीप मंत्र सूर्य चंद्र सुजोतिर विद्युत दक्ने योस्त थैवच त्वमेव जोति सांग देव दीपो अयंप्रति ग्रिह अताम ओ नमुनारायनायनमह देव आप ही सूर्य और चंद्रमा की बिजली और अग्नी की तथा ग्रहों और नक्षत्रों की जोति हैं यह दीप ग्रहन कीजिए सच्चितानंदस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है नईवेद्यमंत्र अन्नंग्चतुर्विधिंचैव रसैह सढवी समन्वितम मयानेवितम भक्त्या नईवेद्यमतव केशव ओ नमुनारायनायनमह केशव मैंने मधुर आदि छह रसों से युक्त चार प्रकार का भोज्य भक्ष लेह और चोस्य अन्न आपको भक्ति पूर्वग समर्पित किया है आप यह नईवेद्य ग्रहन करें सच्चितानंदस्वरूप श्री नारायन को नमस्कार है पूर्वोग्त अस्ट दल कमल के पूर्व दल में वासुदेव का दक्षिन दल में संकर्षन का पश्चिम दल में प्रद्युम्न का उत्तर दल में अनिरुद्ध का आगनी कोण वाले दल में वाराह का नरित्य कोण में नरसिंह का गायब्य कोण में माधो का तथा इशान मे भगवान तिविक्रम का न्यास करें फिर अस्टाक्षर देव के सम्मुख गरुण की स्थापना करें भगवान के बाम भाग में चक्र और दक्षन भाग में संख की स्थापना करें इसी प्रकार उनके दक्षण भाग में महागदा, कौमोद की और बाम भाग में सार्ण की नामक धनुस की स्थापना करें दक्षण में दो दिब्य तरकस और बाम भाग में खंग का न्यास करें दक्षन भाग में श्री देवी और बाम भाग में पुष्ट देवी की स्थापना करें भगवान के सामने बनमाला, स्रीवत्स और कौस्तुब रखें फिर पूर्ब आद चारो दिशाओं में घरदे आद का न्यास करें कौण में देव देव विष्णू के अस्त्र का न्यास करें पूर्ब आद आठ दिशाओं में तथा उपर और नीचे तांत्रिक मंत्रों से क्रमसह, इंद्र, अग्न, यम, निरश्षित, वरुन, बाय, खुबेर, इशान, अनन्त तथा ब्रह्मा जी का पूजन करें इस प्रकार मंदल में इस्तित देवेस्वर जनारदन का पूजन करके मनुस्य निश्चे ही मनुवांशित भोगों को प्राप्ट करता है इसी बिद्धिसे पूजित मंदलस्त भगवान जनारदन का जो दर्शन करता है वह भी अभिनाची विष्णू में प्रवेश करता है जिसने उपयुक्त विधि से एक बार भी केशो का पूजन किया वह जन्म मृत्य और जरा अवस्था को लांग कर भगवान विष्णू के पद को प्राप्त होता है नमः सहित ओंकार जिसके आदि में और नमः जिसके अंत में है वह नमो नाराय राय नमः यह तेजस्वी मंत्र संपूर तत्तों का मंत्र कहलाता है इसी बिदि से प्रतेक को गंध पुष्प आदि वस्तु में क्रमसह निवेदन करनी चाहिए इसी तरह क्रमसह आठ मुद्राएं बाध कर दिखाएं फिर मंत्र वेत्ता पुरुष ओंग नमो नाराय राय इस मूल मंत्र का एक सव आठ या अठाइस अत्वा आठ बार जब कर ना होतो उसके लिए सास्त्रों में जितना बताया गया हो उतनी संख्या में जब करें अत्मा निस्काम भाव से जितना हो सके उतना एक आग्रचित से जब करें पद्म संख स्रीवत्स गदा गरुन चक्र खंग और सांग धनुर्स ये आठ मुद्राएं बतलाई गई हैं जो लोग सास्त्रोक्त मंत्रों द्वारा श्रीहरी की पूजा का विधान न जानते हों वे ओंग नमो नारायनाय इस मूल मंत्र से ही सदा भगवान अच्चुत का पूजन करें भगवान पुरिशोत्तम की पूजा और दर्शन का फल इंद्रद्युम्न सरोवर के सेवन की बिध पूजन तथा जेस्ट की पूर्णिमा को दर्शन का महात्मे श्री व्रम्हा जी कहते हैं उपयुक्त प्रकार से भक्ति पूर्वक्त भगवान पुरिशोत्तम की पूजा करके उनके चरणों में मस्तक जुकाएं इसके बाद समुद्र से प्रार्थना करें सरिताओं के स्व इस प्रकार उत्तम छेत्र समुद्र में शनान करके तथा तट पर अविनासी नारायन की बिधि पूर्वक्त पूजा करके बलराम शेकिष्ण और सुभद्रा को प्रणाम करें ऐसा करने वाला पुरुष सब पापों से मुक्त हो सब प्रकार के दुखों से छुटकारा पा जाता है और अंत में सूर्य के समान तेजस्वी बिमान पर जहां दिब गंधर्वों की संगीत ध्वन होती रहती है बैठकर 21 पीडियों का उद्धार करके श्री विष्णु के लोक में जाता है ग्रहण, संक्रान्ति, अयनारंभ, दिशुव योग, युगादि तिथियां, ब्यती पात, तितिक्षय, असाड, कार्तिक तथा माग की पूर्णिमा और अन्य सुभ तिथियों में जो वहां ब्राम्मण को दान देते हैं वे अन्य तीर्थों की अफिक्षा हजार गुना फल पाते हैं, जो लोग वहां बिधि पूर्वक्त, पितरों को पिंडदान देते हैं, उनके पितर अक्षे त्रिप्ति लाब करते हैं, इस प्रकार मैंने समुद्र में श्नान करने का उत्तम फल बताया वह सब पापों को दूर करने वाला पितर तता एक्षा नुसार सब फलों का दाता है, यह पुराण रहस्य नास्तिक को नहीं बतलाना चाहिए, भूतल में जितने तीर्थ, नदियां और सरोवर हैं, वे सब समुद्र में प्रवेश करते हैं, इसलिए वह सबसे स्रेष्ट है सरिताओं का स्वामी समुद्र समस्त तीर्थों का राजा है, वह सब तीर्थों में स्रेष्ट और समस्त एक्षत पदार्थों को देने वाला है, जैसे सूर्योदे होने पर अन्दकार का नाश हो जाता है, उसी प्रकार तीर्थ राज समुद्र में चनान करने पर सब पापो का अक्षए हो जाता है जहां साक्षात भगवान नारायन का निवास अस्थान है उस तीर्थ राज समुद्र के गुणों का बर्णन कौन कर सकता है जहां 99 करोंड तीर्थ रहते हैं उसकी सेस्थता के विसे में क्या कहा जा सकता है इसलिए वहां अचनान दान होम जप और वहां से उस तीर्थ में जाय जो अस्वमेध यग्य के अंग से उत्पन हुआ है उसका नाम वहां इंद्रद्धुम्न सरोवर है वह पवित्र एवं शुब तीर्थ है वो दिमान पुरुष वहां जाकर पवित्र भाव से आचमन करें और मनही मन श्री हरी का ध्यान करके जल मे उतरें उस समय इस मंत्र का उच्चारण करें अस्वमेध यग्य के अंग से प्रगट हुए तथा संपूर पापों के विनासक तीर्थ आज मैं तुम्हारे जल में श्नान करता हूं मेरे पाप हर लो तुमको नमस्कार है इस प्रकार उच्चारण करके बिधि पूर्बक्ष्णान करें तथा देवताओं रिशियों पितरों तथा अन्यान लोगों को तिल जल से तरपन करके आचमन करें फिर पितरों को पिंड़दान दें पुरसोत्तम का पूजन करें ऐसा करने वाला मनुष्य दस अस्वमेध यग्यों का फल प्राप्त करता है वह साथ पीड़ी ऊपर और साथ पीड़ी नीचे के पुरुशों का उद्धार करके एक्छानुसार गतिवाले बिमान के द्वारा विश्णू लोग में जाता है इस प्रकार पांच तीर्थों का सेवन करके एक आदिसी को उपवास करें जो मनुष्य जेष्ट की पुरुणिमा को भगवान पुरुशोत्तम का दर्सन करता है वह पुरबोक्त फल का भागी होकर परमधाम को जाता है जहां से पुनह उसका लोटना नहीं होता मुनियों ने पूछा पितामह आप माग आदि महीनों को छोड़कर जेष्ट मास की इतनी प्रशंस क्यों कर रहे हैं प्रभो इसका कारण बताईए ब्रह्मा जी बोले मुनिवरों सुनों अन्य मासों की अवेक्षा जो जेष्ट मास की बारं बार प्रसंसा करता हूं उसका कारण संछेप में बताता हूं प्रत्वी पर जो जो तीर्थ नदियां सरोवर पुशकरणी तड़ा प्रत्वा तक एक सब्ताह प्रत्थ रूप से पुरसोत्तम तीर्थ में जाकर रहते हैं यह उनका सदा का नियम है इसलिए वहां दान स्नान देवदर्शन आदि जो कुछ पूर्य कारे उस समय किया जाता है वह अक्षय होता है जिजवरों जेष्ट मास के सुक लपक्ष की दस समीत थी दस पापों को हरती है इसलिए उसे दशहरा कहा गया है उस दिन जो लोग अपनी इंद्रियों को वश में रखते हुए श्री किष्ण बलराम और सुभद्रा का दर्शन करते हैं वे सब पापों से मुक्त हो विश्णू लोक में जाते हैं उत्तरायन और दक्षन के आरंब के दिन पुरिशोत्तम बलराम और सुभद्रा का दर्शन करने वाला मानो बैकुंठ धाम में जाता है जो मनुस्य फालगुन की पूर्णिमा के दिन एक चित हो पुरिशोत्तम श्री गोबिंद को जूले पर विराजमान देखता है वह उनके धाम में जाता है बलराम तफा सुभद्रा का दर्शन करता है वह सब पापों से मुक्त हो विश्नु लोक में जाता है जो बैसाक कृष्णा तृतिया को चंदन चर्चित श्री कृष्ण का दर्शन करता है वह विश्नु धाम में जाता है जेस्था नक्षत्र से युक्त जेस्ट मास की पूर पुर्षोत्तम का दर्शन करता है वह अपनी 21 पीडियों का उद्धार करके श्री विष्णु लोक में जाता है जिस दिन राशी और नक्षत्र के योग से महा जेस्थी जेस्थ की पूर्णिवा हो उस दिन यत्न पूर्वक स्री पुर्षोत्तम तीर्थ में पहुचना महा जेस्थी पर्व के दिन श्री कृष्ण बनराम तथा सुभद्रा का दर्शन करके मनुष्य बारह या त्राओं से भी अधिक फल का भागी होता है प्रयाग कुरुक छेत्र नैमिशारेंड पुसकर गया हरिद्वार कुशावर्त गंगा सागर संगम महा नदी वैतरडी तथा अन्य जितने तीर्थ हैं अथमा अधिक कहने की क्या आवशक्ता पृतिवी तल के सब तीर्थ सब मंदिर सब समुद्र सब परबत सब नदी और सब सरोरों में ग्रहन के समय श्नान दान से जो फल होता है वह महा जेस्थी को श्रीकृष्ण का दर्शन करने मात्र से पा लेता है अतह महा जेस्थी को सरवधा प्रयत्न करके पुर्शोत्तम तीर्थ की आत्रा करनी चाहिए सुभद्रा के साथ कृष्ण और बलराम का दर्शन करने वाला मनुस्य अपने समस्त कुल का उद्धार करके भगवान विश्णू के धाम में जाता है जेस्थ मुनियों ने कहा ब्रह्मा जी बगवान श्रीकिष्ण का स्नान किस समय और किस विधी से होता है विधिग्यों में स्रेष्ट हमें उसकी विधी बताईए ब्रह्मा जी बोले मुनियों श्रीकिष्ण बलराम और सुभद्दा का स्नान परम पूर्यमें और सब पापों का जेस्था नक्षत्र आने पर वहां हर समय शीहरी का शनान होता है वहां सरवतीर्थमे कूप है जो अत्यंत निर्मल और पवित्र माना गया है उक्त पूर्णिमा को उसमें भगवती गंगा प्रत्यक्ष रूप से प्रकट होती हैं अतह जेस्थ की पूर्णिमा को सुवर्णमे कलशों से श्रेकिष्ण बलभद्र और सुभद्रा के शनान के लिए उस कूप से जल निकाला जाता है इसके लिए एक सुन्दर मंच बनवाकर उसे पताका आधिसे अलंकृत किया जाता है वह सुद्रण और सुख पूर्वक चलने योग बना होता है वस्त्र और फूलों से उसे सजाया जाता है, वह खूब विस्तृत होता है, और धूप से सुवासित किया जाता है, उस पर श्रेकिष्ण और बलराम को सनान कराने के लिए स्वेत वस्त्र विशाया जाता है, उसे सजाने के लिए मोती के हार लटकाये जाते हैं, भाति भाति के वाद्यों की ध्वनी ह होती रहती है उस मंच पर एक और भगवान कृष्ण और दूसरी और बलराम जी विराजते हैं बीच में सुभद्रा देवी को पधराकर जय जयकार और मंगल घोस के साथ शनान कराया जाता है उस समय ब्राम्हड शत्रिय वैश शूद्र तथा अन्य जाति के लाखों इस्त्री पुरुस उन्हे घेरे रहते हैं ग्रहस्त सनातक सन्यासी और ब्रह्मचारी सभी मंच पर विराजमान भगवान श्रेकिष्ण और बलराम को शनान कराते हैं पूरवोक्त संपूर तीर्थ अपने पुस्पमिष्ट जलों में प्रथक प्रथक भगवान को शनान कराते हैं फि स्त्रियों के मंगल गीत, स्तुतियों के मनोहर शब्द, जैजैकार, वीडारों और वेडुनाद का महान शब्द समुद्र की गरजना के समान जान पड़ता है। बड़ी प्रसंदता के साथ भगवान का स्तवन करते हैं। श्रीकिष्ण और बलराम के ऊपर रत्न दंड विहोसित चमर डुलाये जाते हैं। पुरान पुरुसोत्तम आपको नमस्कार है। जगत पालक भगवान जगनात आप स्रिष्ट, इस्ति और संगहार करने वाले हैं। जो त्रिभुवन को धारन करने वाले ब्राम्मन भक्त, मोक्ष के कारण भूत और समस्त मनो वांचित फलों के दाता हैं। उन भगवान को हम प्रणाम करते हैं। इस प्रकार आकाश में खड़े हुए देवता, श्रीकृष्ण, महाबली बलराम और सुभद्रा देवी की इस्तुति करते, गंधर्व गाते और अपसराये नित्य करती हैं। देवताओं के बाजे बस्ते और शीतल वायो चलती, उस समय आकाश में उम्रे हुए मेग, पुस्प मिस्त जल की वर्षा करते हैं। मुनी, सिद्ध और चारण जैजैकार करते हैं। तत्पश्चात, देवतागण, मंगल सामग्रियों के साथ बिधी और मंत्र युक्त, बगवान का विशेक करते हैं। इंद्र, सूर्य, चंद्रमा, भाता, विर्हाता, बायु, अग्न, पूशा, भग, अर्यमा, तस्ता, दोनों पत्नियों सहित, विवस्तान, मित्र, वरुण, रुद्र, वसु, आदित्य, अस्वनी कुमार, विश्वे देव, मरुद्गण, स भिगु, क्रतु, हर, प्रचेता, मनु, दक्ष, धर्म, काल, यम, मृत्य, यमदूत, तथा अन्य अनेको देवता भगवान का अभिशेक करने के लिए इधर उधर से आते हैं। और सुवर्ण में कलशों में रखे हुए पुष्प मिस्रत आकास गंगा के जल से श्री कृष पुष्प मिस्रत आपकी जय हो जय हो आप भक्तों के रक्षक तथा शर्णागत वत्सल हैं। संपूर्ण भूतों में ब्यापक आदि देव आपकी जय हो। नानत्त के कार्ण भूत वासुदेव। आप असुरों के संहारक दिब्यमत से रूप धार्ण करने वाले समस्त द की जय हो जय हो। सूर्य आपके नेत्र हैं तथा आप देवताओं के राजा हैं। वेदों में आप ही सर्वस्रेष्ट बताये गए हैं। आपने कक्षप अवतार धारन किया था। आप स्रेष्ट यग्यस्वरूप हैं। आपकी नाभी से कमल उत्पन हुआ था। इसलिए आप पद्मनाव कहलाते हैं। आप पहाडों पर विचरने वाले तथा योग शाई हैं। आपकी जय हो जय हो। महान बेगधारन करने वाले विस्व मूर्ते, चक्रधर, भूतनाथ, धर्णी धर, सेश शाईन। आपकी जय हो जय हो। आप पितामबर धारी, चंद्रमा के सम गुणों के भंडार, लक्षमी के निवास अस्थान और गरुण वाहन हैं। आपकी जय हो जय हो। आप आनंद निकेतन, धर्म धवज, पृत्वी के आस्रे स्थान और दुरबोध चरित्र वाले हैं। योगी पुरुष ही आपको जान पाते हैं। आप यग्यों में निव मास करने वाले तथा वेदों के वेध्य हैं, शान्ति प्रदान करने वाले और योगी ओं के धेय हैं। आपकी जय हो जय हो। आप ही सबका पालन पोशन करते हैं। ग्ञान आपका स्वरूप है, आप लक्षमी निधी हैं। भाव भक्त से ही आपका ग्यान होना संभव आपका शरीर निर्मल है, आप सत्त गुण के अधिस्ठान, समस्त गुणों से सम्रध्ध शाली, यज्यकरता, निर्गुण तथा मोक्ष प्रदान करने वाले हैं, भूमंडल को शर्ण देने वाले परमेश्वर, आपकी जै हो जै हो, आप दिब्यकांति से संपन्न, समस्त लो के फूल की भाति स्याम अंगों वाले, समुद्र के भीतर शयन करने वाले, लक्षमी रूप कमल के भ्रमर, तथा भक्तों के अधिन रहने वाले, लोककांति आपकी जै हो जै हो, आप परम शान्त, परम सारभूत, चक्रधारन करने वाले, सर्पूं के साथ रहने वाले, नील वस्त्रधारी, शान्तिकारक मौक्षदायक तथा समस्त पापों को दूर करने वाले हैं आपकी जै हो जै हो बलराम जी के छोटे भाई जगदीश्वर शेकष्ण आपकी जै हो पद्मपत्र के समान नेत्रों वाले तथा एक्षा अनुसार फल देने वाले प्रभो आपकी जय हो चक्र और गदाधारण करने वाले नारायण आपका वक्षह अस्थल वन्माला से आक्षादित है आपकी जय हो लक्षमी कांत विश्णो आपको नमस्कार है आपकी जय हो इस प्रकार श्रीकृष्ण बदराम और सुभद्रा का स्तवन दर्शन और बंदन करके देवता लोग अपने अपने स्थान को चले जाते हैं उस समय जो मनुस्य मंच पर विराजमान पुरशोत्तम स्रीकृष्ण बलभद्र और सुभद्रा का दर्शन करते हैं वे अविनासी पद को प्राप्त होते हैं सहस्र गोदान बिधिवत भूमिदान अरग्य और आतित्य पूरवक अन्यदान बिधिवत ब्रिसोत सर्ग गृष्मकाल में जलदान चंद्रायन व्रत के अनुस्थान तथा सास्त्रोक्त विधि से एक मास तक उपवास करने से जो फल होता है वही मंच पर विराजमान श्रीकृष्ण का दर्शन करने से मिल जाता है अथवां अधिक कहने की क्या आवशक्ता संपूर तीर्थों में ब्रत और दान का जो फल बतलाया गया है वह मंचस्त श्रीकृष्ण सुभद्रा और बलराम का दर्शन करने मात्र से प्राप्त हो जाता है अतह इस्त्री हो या पुरुष्ष्ण सब को उस समय पुरुष्ष्ण का दर्शन करना चाहिए इससे सब तीर्थों में सनान आदि करने का फल मिलता है भगवान के सनान किये हुए सेस जल को अपने शरीर पर छिड़कना चाहिए इससे पुत्र की उइक्षा करने वाली इस्त्री को पुत्र की प्राप्त होती है सुख चाहने व धन मिलता है अतह भगवान श्रीकिष्ण के श्नाना वसेश जल को अपने अंगों पर छिड़कना चाहिए वह संपूर अविलसित बस्तूं को देने वाला है जो श्नान के पश्चात डक्षणा विमुक जाते हुए भगवान श्रीकिष्ण का दर्सन करते हैं वे निश्य ही ब गया है वही दक्षणा विमुक यात्रा करते हुए श्रीकिष्ण का दर्सन करने से प्राप्त होता है अधिक क्या कहा जाए वेद शास्त्र पुराण महाभारत तथा समस्त धर्म शास्त्रों में पूरे कर्म का जो कुछ भी फल बतलाया गया है वह सब सुभद्रा के साथ द गुंडिचा यात्रा का महात्म तथा द्वादस यात्रा की प्रतिस्ठा विधी ब्रह्मा जी कहते हैं मुनियों भगवान श्रीकिष्ण बलभद्र और सुभद्रा ये रत पर विराजमान होकर जब गुंडिचा मंडप की यात्रा करते हैं उस समय जिन्हें उनका दर्शन प्राप्त होता है तथा जो लोग एक सप्ताह तक उक्त मंडप में विराजमान श्रीकिष्ण बलभद्रा और सुभद्रा की जहांकी करते हैं वे विष्ण लोक में जाते हैं मुनियों ने पूछा जगत पते इस यात्रा का आरंब किसने किया तथा उसमें समलित होने वाले मनुस्यों को क्या फल मिलता है ब्रह्माजी बोले ब्रामणों पूर्बकाल में राजा इंदरत जुम्न ने भगवान से प्रार्थना की कि मेरे सरोवर के तठपर एक सप्ताह के लिए आपकी यात्रा हो श्री भगवान बोले राजन तुम्हारे सरोवर के तठपर साथ दिन के लिए मेरी यात्रा होगी वह यात्रा गुंडिचा नाम से विख्यात और समस्त अभिलसित फलों को देने वाली होगी जो लोग वहां मंडप में इस्चित होने पर मेरी बल्राम जी की और सुभद्रा की एकाक्रचित से सरद्धा पूर्बक पूजा करेंगे तथा जो ब् पुष्प गंद धूप दीप नईवेद्य भाद भाद के उपहार नमसकार परिक्रमा जैजैकार स्त्रोत गीत तथा मनोहर वाद्यों के द्वारा आराधना करेंगे उन्हें मेरी कृपा से कोई भी मनोरत दुरलब नहीं रहेगा यों कहकर भगवान वहीं अंतरधान हो अतह सब प्रकार से प्रयत्न करके गुंडिचा मंडप में समस्त अभिलशित बस्तूओं को देने वाले भगवान पुर्शोत्तम का दर्शन करना चाहिए वहाँ पुर्शोत्तम का दर्शन करके इस्त्री या पुरुस जिंजिन भोगों को चाहें उन्हें प्राप्त कर सकत मुनियों ने कहा भगवन गुंडिचा की एक एक यात्रा का प्रथक प्रथक क्या फल है उसे करने से नर्या नारी को कौन सा फल मिलता है ब्रह्मा जी बोले ब्रामणों सुनों मैं प्रत्तेक यात्रा का फल बताता हूं गुंडिचा में प्रवोधिनी एकादसी के दिन फालगुन की पूर्णिमा को तथा विशुव योग में बिधि पूर्बक यात्रा करके श्रीकिष्ण बलराम और सुभद्रा का दर्सन करने से मनुस्य बैकुंठ धाम में जाता है छेत्रों में स्रेष्ट पुरुसोत्तम तीर्थ बड़ा ही पवित्र रमडी मनुस्यों को भोग और मौक्ष का दाता तथा सब जीवों को सुख पहुचाने वाला है जो जितेंद्री इस्त्री या पुरुष जेस्ट मास में वहां शास्त्रोक्त विधी के अनुसार बारह यात्राएं करके एकाग्र चित्त से उनकी प्रतिष्ठा करता है और उस समय धन खर्च करने में क्रिपनता नहीं करता वह भाति भाति के भोगों का उपभोग करके अन्त में मौक्ष पद को प्राप्त होता है मुनियों ने कहा देव जगतपते हम आपके मुह से द्वादस यात्रा की प्रतिष्ठा की बिधी पूजन दान और फल सुनना चाहते हैं ब्रम्हाजी बोले ब्रामणों जब बारह यात्राएं पूरी हो जाएं तब बिधी पूर्बक उनकी प्रतिष्ठा करें वह सब पापों का नाश करने वाली है जेस्ट मास के सुकल पक्ष में एक आदसी तिधी को एक आग्रचित से किसी पवित्र जलाशे पर जाकर आचमन करें और इंद्री सन्यम पूर्बक पवित्र भाव से सब तीर्थों का आवाहन करके भगवान नारायन का ध्यान करते हुए विधिवत सनान करें रिसियों ने शनान कर्म में जिसके लिए जैसी विधी बतलाई है उसको उसी विधी से शनान करना चाहिए शनान के पश्षात, नाम, गोत्र और विधि का ग्याता पुरुस, शास्त्रोक्त विधि से देवताओं, रिशियों, पितरों तथा अन्य जीवों का तरपन करें फिर जल से निकल कर दो स्वक्ष बस्त्र पहनें और विधि पूरुबक आचमन करके 108 बार गायत्री का मानसिक जब करें गायत्री सब वेदों की माता संपूर्ण पापों को दूर करने वाली तथा परम पवित्र है इसके सिवा अन्यान ने सूर्य संबंधी मंत्रों का भी शद्धा पूर्वक जब करना चाहिए तब पशार तीन बार परिक्रमा करके सूर्य देव को प्रणाम करें गाम्हण शत्री और वैश इन तीन वरणों का शनान और जब वैदिक विधी के अनुसार बताया गया है किन्त इस्त्री और शोद्रों की शनान और जब में वैदिक विधी का निसेद है इसके बाद मौन होकर घर में जाएं और हाथ पेर धोकर बिधिवत आचमन करके स्रीपुर्शोत्तम की पूजा करें पहले भगवान को घीस श्नान कराएं फिर दूद से उसके बाद मधु गंद और जल से फिर तीर्थ के चंदन और जल से श्नान कराएं तदंतर भक्ति पूरवक दो उत्तम बस्त्र पहनाएं फिर चंदन अगर कपूर और केशर भगवान के अंगों में लगाएं पुनह पराभक्ति के साथ कमल से तथा विश्नु देवता संबंदे मलिका आदियन्य पुस्पों से श्री पुरिशोत्तम की पूजा करें भोग और मोक्ष के दाता जगदीश्वर श्री हरी की इस प्रकार पूजा करके उनके समक्ष अगर गूगल तथा अन्य सुगंदित पदार्थों के साथ धूप जलाएं अपनी शक्ती के अनुसार घी से दीप जला कर रखें घी अथमा तिल के तेल से अन्यवारह दीप जला कर रखें नईवेद्य के रूप में खीर पूआ पूड़ी बड़ा लड़ू खाड और फल निवेदन करें इस प्रकार पंचोपचार से स्त्री पुरिशोत्तम का पूजन करें ओंग नमः पुरुसोत्तम आय इस मंत्र का 108 बार जब करें इसके बाद भक्ति पूरुबग्वान पुरुशोत्तम को इस प्रकार प्रार्थना करें नमस्ते सर्व लोकेस भक्त नाम भयप्रद संसार सागरे मगनम प्राहिमाम पुरुशोत्तम यास्ते मया कृदा यात्रा द्वाद सैव जगत्पते प्रसादात्त गोविंद संपूरास्ता भवन तुमे भक्तों को अभय प्रदान करने वाले सर्व लोकेस वर पुरुशोत्तम आपको नमस्कार है मैं इस संसार सागर में डूबा हुआ हूँ मेरा उद्धार कीजिए जगत्पते गोविंद आपके दर्शन के लिए मैंने जो बारहों यात्राएं की हैं वे सब आपके प्रसाद से म पुस्प वस्त्र और चंदन आदि से भक्ति पूर्वक गुरु की पूजा करे क्योंकि गुरु और भगवान में कोई अंतर नहीं है तद अंतर भाति भाति के पुस्प से भगवान की उपर एक सुन्दर पुस्प मंडप बनाए फिर शद्धा और एक आगरता पूर्वक रात्र में जागरण करे भगवान वासुदेव की कथा और गीत की बिवस्था करे इस प्रकार बिद्वान पुरुष ध्यान पाठ और स्तुति करते हुए रात्र वितीत करें तत्पश्चार निर्मल प्रभात होने पर द्वादसी को बारह ब्राम्हणों को निमंत्रत करे वे ब्राम्हण शनातक वेदों में पारंगत इतिहास पुरान के ग्याता श्रोत्री और जितेंद्रीय होने चाहिए इसके बाद स्वैंग भी बिधि पूर्भक शनान करके दुला हुआ बस्त्र पहने और इंद्रीय सन्यम पूर्भक पहले भगवान को शनान कराकर उनकी प पूर्भक शुवण शतरी और जूते धन तथा वस्त्र आधि समर्पित करें सतभाव से पूजित होने पर बगवान गोबिंद संतुष्ट होते हैं आचारियों को भी भकति पूर्भक गौ बस्त्र शुवण शतरी जूते तथा कांसे का पात्र अर्पित करें पदंतर ब्र पूजन करके त्रिप्त हो जाएं, तब उनके लिए बारह जल से भरे हुए घट दान करें, उन घड़ों के साथ लड़ू और यथा सक्ति दक्षणा भी होनी चाहिए, आचारे को भी कलश और दक्षणा निवेदन करें, इस तरह ब्रामणों की पूजा करके विश्नो तुल् गुरु की भी पूण भक्ती के साथ पूजा करें, पूजन के पश्चात नमस्कार करके यह मंत्र पढ़ें। ब्रामणों की तीन बार प्रदक्षिना करें, इसके बाद मस्तक जुका कर आचारे को भक्ती पूरुबक प्रणाम करें, प्रणाम के पश्चात उन्हें विदा करें, फिर अन्य ब्रामणों को भी गाउं की सीमा तक पहुचा दें, अन्त में सब को नमस्कार करके लोट पिर मौन होकर भोजन करें, ऐसा करके समस्त नर्नारी एक हजार अस्वमेध तथा सो राजसु यग्यों का फल पाते हैं, और ऐसा करने वाला बुद्धिमान पुरुष, सूर्य के समान, तेजस्वी और इक्छा नुसार चलने वाले बिमान के द्वारा भगवान के लोक में जाता है, तीर्थों के भेद, बामन का बली से भूदान ग्रहण तथा गंगा जी का महिस्वर की जटा में गमन, ब्रह्मा जी कहते हैं, दुजवरों, सब तीर्थों और खेत्रों में जो जप, होम, वरत और तपस्या तथा दान के फल प्राप्त होते हैं, उन मे से कोई ऐसा नहीं दिखाई देता, जो पुरुषोक्तम खेत्र में रहने के फ्थल की समानता कर सके, अब बारं बार अधिक कहने की क्या आवश्यक्ता, वह पुरुषोक्तम खेत्र सबसे महान है, यह बात सत्य है, सत्य है, सत्य है, समुद्र के जल से घिरे हुए, बिद्या का एक बार वोध हो जाने पर मनुष्य फिर गर्व में नहीं जाता जहां भगवान विश्णु का सन्निधान है उस उत्तम पुरुसोत्तम खेत्र में एक बरस अत्मा एक मास तक भगवान की उपासना करें ऐसा करने वाले पुरुस ने जब होम तथा भारी तपस्या की है वह उस परमधाम में जाता है जहां साक्षात योगेश्वर स्रीहरी विराजमान रहते हैं मुन्यों ने कहा भगवन हमें तीर्थ की महिमा का विस्तार पूर्वक्ष्रमण करने पर भी त्रिप्ति नहीं होती आप पुनह किसी गोपनी तीर्थ का वर्णन करें ब्रम्ह समय मैंने प्रयत्न पूर्वक जो कुछ उनसे कहा था वही तुम्हें भी बतलाता हूं नारज जी ने पूछा जगत पते स्वर्ग लोग मृत्य लोग और रसातल में कुल कितने तीर्थ हैं तथा सब तीर्थों में सदा कौम सबसे बढ़कर है ब्रम्हाजी बोले स्वर्ग लोग मृत्य लोग और रसातल में चार प्रकार के तीर्थ हैं दैव आसुर आर्ष और मानुष ये तीनों लोग में विख्यात हैं जंबू दीप में भारत वर्ष तीर्थ भूमी है वह तीनों लोगों में विख्यात है बेटा वह कर्म भूमी है इसलिए उसे ती जिर्थ भारत वर्ष में ही हैं, हिमाले और विंध परबत के बीच में छे एसी नदिया हैं जिनका प्राकट द्रम्भा विष्णु तता स्यु इन तीनों देवताओं से हुआ हैं, इसी प्रकार दक्षिन समुद्र तता विंध परबत के बीच में भी छे देव संभव नदिय ये वारह नदियां प्रधान रूप से बतलाई गई हैं गोदावरी, भीम रथी, तुंग भद्रा, टृष्ण वेडी, तापी और पयोशनी ये बिंध्य परबत के दक्षण की नदियां हैं भागी रथी, नर्मदा, यमुना, सरस्वती, विशोका और बितस्ता ये बिंध्य प्रधाचल और हिमाले परबत से संबंध रखने वाली नदियां हैं इन पूरि मई नदियों को देवतीर्थ बताया गया है गय, कोलहासुर, वृत, त्रिपुर, अंधक, हयमूर्धा, लवण, नमुचि, शिंगक, यम, पातालकेत, मय, तथा पुसकर, इनके द्वारा आव वसिस्थ, भरद्वाज, गौतम और कश्यप, इन रिशी मुनियों द्वारा सेवित तीर्थ, रिशी तीर्थ हैं, अंबरीश, हरिशंद्र, मानधाता, मनू, कुरू, कनखल, भद्राश्व, सगर, अस्वयूप, नचिकेता, ब्रिशाकपी, तथा अरिंदम, आदि मानमों दारा, निर्मित तीर्थ, मानुस कहलाते हैं, ये सब यस्थ, और उत्तम फल के सिध्धी के लिए, निर्मित हुए हैं, तीनों लोकों में, कहीं भी, जो स्वतह प्रकट हुए, देवतीर्थ हैं, उन्हें पूर्यतीर्थ, कहा गया है, इस प्रकार, मैंने तीर्थ भेद बत लाए हैं, महा दैत्यराजा बली, देवताओं के अजेय शत्र हुए, उन्होंने धर्म, यश, प्रजापालन, गुरु भक्ति, सत्यभाशन, बल, पराक्रम, त्याग और शमा के द्वारा, वह सम्मान प्राप्त किया, जिसकी तीनों लोकों में कहीं उपमा नहीं है, उनकी बढ़ती हुई, संब्रद्धी देखकर, देवताओं को बड़ी चिंता हुई, वे आपस में सलाह करने लगे, कि हम बली को कैसे जीतें, राजा बली के शाशनकाल में, तीनों लोक निसकंटक थे, कहीं पर आधि ब्याधि, अथवां, शत्रूं की बाधा नहीं थी, अनावि बढ़ताओं को उनकी उन्नति वान की तरह चुवती थी, बली की कीरती रूपी तलवार से, वे टुकडे टुकडे हुए जाते थे, तथा उनके शासन रूपी शक्त से, देवताओं की समस्त अंग विदेर्ण हो रहे थे, अतह उन्हें कभी शान्ति नहीं मिलती थी, देव उनसे देश करने लगे उनके यश रूपी अगनी से जलने लगे अतह वे भ्याकुल होकर भगवान विश्नु की शरण में गए देवता बोले संख चक्र और गदा धारन करने वाले जगनात हम पीडित हैं हमारी सत्ता छिन गई है आप हमारे ही रक्षा के लिए अस्त शस्त ध करते हैं आप जैसे स्वामी के होते हुए हम पर ऐसा दुख आ पड़ा है हमारी जो वाणी आपको प्रणाम करती थी वही एक दैत्य को कैसे नमस्कार करेगी शुरेश्वर आपके ऐश्वर्य से पुस्ट हो अपने ही प्राक्रम से तीने लोकों को जीत कर हम इस्थिर होंग दैति से कैसे नमस्कार करें देवताओं का यह वचन सुनकर दैतियों का संघार करने वाले भगवान ने देवकारे की सिद्धी के लिए इस प्रकार कहा शेवगवान बोले देवताओं बली मेरा भक्त है उसे देवता और असुर कोई भी नहीं मार सकते जैसे तुम लोग मेरे द्वारा पालन पोशन के योग्यों हो वैसे बली भी है मैं बिना युद्ध के ही स्वर्ग में बली का राज छीन लूँगा और बली को बाद कर तुम्हारा राज तुम्हें लोटा दूँगा ब्रह्मा जी कहते हैं बहुत अच्छा कहकर देवता स्वर्ग में चले गए इधर देवताओं के स्वामी भगवान विश्णों ने अदिती के गर्व में प्रवेश किया उनके जन्य की समय अनेक प्रकार के उत्सव होने लगे यगेश्वर यग्यपुरुस स्वैंग ही बामन रूप में अवतीड हुए इसी समय बल्वानों में स्रेष्ट बली ने अस्वेध यग्य की दिख्षा ली प्रधान प्रधान रिशी तथा वेद वेदांगों के ग्याता पुरोहित शुक्राचारे ने उस यग्य का आरंब कराया स्वैंग सुक्रही यग्य के आचारे थे उस यग्य में हविष्च का भाग लेने के लिए जब सब देवता निकट आये दान दो भोजन करो सब का सतकार करो पूर्ण हो गया पूर्ण हो गया इत्याद शब्द यग्य मंडप में गूजने लगे उसी समय बिचित्र कुंडल धारण के सामगान करते हुए बामन जी धीरे धीरे यग्य शाला में आये आने पर वे यग्य की प्रसंसा करने लगे सुक्राचारे ने उन्हें देखते ही समझ लिया कि ये ब्राम्हण रूपधारी बामन देवता वास्तों में दैत्यों के विनाशक यग्य और तपस्या के फल देने वाले और राक्षस कुल का संगहार करने वाले साक्षात विष् बल्वानों में स्रेष्ट महातेजस्वी राजा बली शत्री धर्म की अनुसार बिजई होकर भक्ति पूरबक्त धन का दान करते हुए अपनी पत्नी के साथ यग्य की दिक्षा लेकर बैठे थे और हविष्य का हवन करते हुए यग्य पुरुस का ध्यान कर रहे थे शुक्राचारे जी ने बामन जी को पहचान कर तुरंत ही राजा बली से कहा राजन जो बौने शरीर वाले ब्राम्हड तुम्हारे यग्य में आए हैं वे वास्तों में ब्राम्हड नहीं यग्यवाहन यगेश्वर विष्णु हैं प्रभो इसमें तनिक संदेह नहीं कि ये देवताओं का हित करने के लिए बालक रूप धारन करके तुमसे कुछ याचना करने आये हैं अतह पहले मुझसे सलाह लेकर पीछे इन्हें कुछ देना चाहिए यह सुनकर सत्रु विजई बली ने अपने पुरोहित सुक्राचार जी से कहा मैं धन्य हूँ जिसके घर पर सा अलाह लेने के योग कौन सी बात रह जाती है यों कहकर पत्नी और पुरोहित सुक्राचार जी के साथ राजा वली उस स्थान पर आये जहां अदिती नंदन बामन जी विराजमान थे राजा ने हाथ जोड़कर पूछा बगवन बताईए आप क्या चाहते हैं तब बामन जी ने कहा महाराज केवल तीन पक भूम दे दीजिए और किसी धन की मुझे आवशक्ता नहीं है बहुत अच्छा कहकर राजा वली ने रत्न जडित कलस से जल लिया और बामन जी को भूम संकल्प करके दे दी सभी ब्रह्मर्सी और शुक्राचारे चुप चाप देखते रहे ब मुझे मेरी नापी हुई तीन पक भूम दे दीजिए बली ने तथास्त कहकर जो ही बामन जी की ओर देखा वे विराट रूप हो गए चंद्रमा और सूर्य उनकी च्छाती के सामने आ गए उन्हें इस रूप में देखकर इस्त्री सहित दैत्तिराज बली ने बिने पैर बढ़ाईए स्रेविष्णु बोले दैत्याज देखो मैं पैर बढ़ाता हूँ बली ने कहा बढ़ाईए अवस्य बढ़ाईए तब भगवान ने पृत्वी के नीचे इस्थित कक्षप की पीट पर पैर रखकर पहला पग बली के यग्य में रखा किंतु दूसरा रखने के लिए तो स्थान ही नहीं है कहा रखूं स्थान दो यह सुनकर बली ने हस्ते हुए कहा जगन मैं देवेश्वर आप नहीं तो इस जगत की सिस्थि की है मैं तो इसका सिस्था नहीं हूँ यद यह छोटा या बड़ा हो गया तो इसमें आपका ही दोश है मैं क्या क केशव फिर भी मैं कभी असत्य नहीं बोलता अतह मेरे सत्य की रक्षा करते हुए आप अपना तीसरा पग मेरी पीठ पर ही रखे बली का यह बचन सुनकर बेदत त्रई रूप देव पूजत भगवान प्रसन्न होकर बोले दैत्यराज मैं तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न हू तुम्हारा कल्याण हो कोई वर्माम तब वली ने जगत के स्वामी भगवान त्रिविक्रम से कहा अब मैं आपसे याचना नहीं करूंगा तब भगवान ने स्ट्रेंग ही प्रसन्न होकर उन्हें मनो वांचित वर दिया बरतमान समय में रसातल का राज्य भविष्ट में इ इंदर प्रस्त सतंत्रता और अविनासी यस आदि प्रदान की इस प्रकार दैत्य राज को यह सब कुछ दे कर भगवान ने उन्हें पुत्र और पत्नी सहित रसातल में भेज दिया और इंदर को देवताओं का राज्य अर्पित किया इसी बीच में उनका दूसरा पग जो मेरे लोक में पहुँचा था उसे देखकर मैंने सोचा यह मेरे जन्मदाता भगवान विष्णू का चरण है जो सवभाग ग्यवश मेरे घर आप पहुँचा है इसके लिए मैं क्या करूँ जिससे मेरा कल्याण हो मेरे पास जो यह स्रेष्ट कमंडलू है इसमें भगवान शंकर का दिया हुआ पवित्र जल है यह जल उत्तम वरदायक शान्तिकारक शुभद भोग और मोक्ष का दाता विष्व के लिए मात्र रूप अम्रत में पवित्र आउशद पावन पूज जेष्ट स्रेष्ट गु मैं अपने पिता को अर्ग रूप से अर्पित करूँगा यह सोच कर मैंने वह जल भगवान के चरणों में अर्ग रूप से चढ़ा दिया वह मंत्र युक्त अर्ग जल भगवान विष्णू के चरणों में गिर कर मेरु परबत पर पड़ा और चार भागों में बढ़कर प पस्सिम में जो जल गिरा वह फिर कमंडलू में ही चला आया उत्तर में गिरे हुए जल को भगवान विश्णू ने ग्रहन किया और पूर्ब में जो जल गिरा उसे देवताओं, पितरों और लोक पालों ने ग्रहन किया अतह वह जल अत्यंत स्रीष्ट कहा जाता है भगवान विश्णू के चरणों से निकल कर दक्षन दिशा में गया हुआ जल जो भगवान शंकर के जटा में इस्थित हुआ पर्व के समय सुभोदय करने वाला है उसके प्रभाव का श्मरण करने से समस्त अभिलशत वस्तुओं के प्राप्त होती है गौतम के द्वारा भगवान शंकर के स्तुती शिव का गौतम को जटा सहित गंगा का अरपन तथा गौतमी गंगा का महात्म ब्रह्मा जी कहते हैं महापते भगवान शंकर की जटा में जो दिब जल आकर इस्थित हुआ उसके दो भेद हुए क्योंकि उसे प्रत्वी पर उतारने वाले दो व्यक्ति थे उस जल के एक भाग को तो वरत दान और समाधी में ततपर रहने वाले गौतम नामक ब्रामवण ने भगवान शिव की आराधना करके भूतल तक पहुँचाया जो संपूर लोक में विख्यात हुआ तथा दूसरा भाग बलवान शत्री राजा भगिरत में इस प्रत्वी पर उतारा इसके लिए उन्हें नेहों का पालन करते हुए तपस्या द्वारा भगवान शंकर की आराधना करनी पड़ी थे इस प्रकार एक ही गंगा के दो सरूप हो गए एक समय की बात है महाशी गौतम कैलास परबत पर गए और मौन भाव से कुशा बिचा कर उस पर बैठे फिर पवित्र होकर इस इस्त्रोत का गान करने लगे महाशी गौतम बोले भोग की अविलासा रखने वाले जीवों को मनो वांचित भोग प्रदान करने के लिए पारबती सहित भगवान शंकर उत्तम गुणों से युक्त आठ विराठ सरूप धारण करते हैं इस प्रकार बिद्वान पुरुष प्रतिदिन भगवान महादेव जी की इस्तुति करते हैं महिस्वर का जो प्रतिवी में शरीर है वह अपने विशियों द्वारा सुख पहुचाने समस्त चराचर जगत का भरण पोशन करने उसकी संपत्य बढ़ाने तथा सब का अभुदय करने के लिए है शांति में शरीर वाले भगवान शियों ने जगत की शिष्टि पालन और संगहार करने के लिए प्रतिवी के आधार भूत जल का सरूप धारण किया है उनका वह लोक प्रतिष्टित रूप सब लोगों को सुख पहुचाने तथा धर्म की सिध्धी करने का भी हेतु है महेशर आपने समय की दिवस्था करने अमृत का स्रोत बहाने जीवों की स्रिष्ट पालन और संगहार करने तथा प्रजा को मूह सुख और उन्नति का आउसर देने के लिए सूर्य चंद्रमा तथा अगनिका शरीट धारण किया है इश आपने जो वायू का रूप ग्रहन किया है उसमें भी एक रहस्य है सब लोग प्रते दिन बढ़ें चलें फिरें शक्ति का उपारजन करें अक्षरों का उच्चारन कर सकें जीवन कायम रहे और अनेक प्रकार के आमोद प्रमोद की सिस्टि हो इसलिए आपका वह रूप है भगवन इसमें तनिक भी संदेह नहीं कि अपने आपको आप ही ठीक ठीक जानते हैं भेट अवकास के बिना न कोई क्रिया हो सकती है न धर्म हो सकता है न अपने या परायों का बोध होगा न दिशा, अंतरिक्ष, द्यूलोक, प्रत्वी तथा भोग और मोक्ष का ही अंतर जान पड़ेगा अतह महेश्वर आपने या आकाश रूप ग्रहन किया है धर्म की रक्षा करने का निश्चे करके आपने रिगवेद, सामवेद, यजुरवेद, उनकी साखाओं और शास्त ये सब सब दस्वरूप ही है शंबो, यजमान, यग्य, यग्यों के साधन, रित्विक, यग्य का स्थान, फल, देश, और काल ये सब आप ही हैं आप ही परमार्त तत्व हैं बिद्वान पुरुच, आपके शरीर को यग्यांग में बतलाते हैं केवल वाग बिलास करने से क्यालाव, करता, दाता, प्रतिनेधि, दान, सरवग्य, साक्षी, परमपुरुष, सबका अंतरात्मा तथा परमार्थ सरूप सबकुछ आप ही हैं, भगवन, बेद, शास्त्र और गुरु भी आपके तक्तो का भली भाति उपदेश नहीं कर सके हैं निश्चे ही आप तक बुद्ध आद की भी पहुंच नहीं है, आप अजन्मा, अप्रमे और शिव शब्द से वाच्चे हैं, आप ही सत्य हैं, आपको नमस्कार है किसी समय भगवान शिव ने अपनी प्रकिर्द को इस भाव से देखा कि यह मेरी संपत्ति है, उसी समय वे एक से अनेक हो गए, बिस रूप में प्रकट हो गए, वास्तों में उनका प्रभाव आतर्क और अचिंत है भगवान शिव की प्रिया शिवा देवी वी नित्य हैं, भव भगवान शंकर उनमें उनका भाव हार्दिक अनुराग पून रूप से बढ़ा हुआ है, वे इस भव संसार की उत्पत्ति में स्वयन कारण हैं, तथा सर्व कारण महेश्वर के आस्रत हैं, शिवा समस्त शु इस्थति, अन्न की वृद्धी तथा ले, ये सनातन भाव जहां होते रहते हैं, वह एक मात्र पारबती देवी का ही शरूप है, वे भगवान शंकर की प्राण बल्लभा हैं, उनके लिए कुछ भी असाध्य नहीं है, समस्त जीव जिनके लिए अन्न दान देते और तपस्य करते हैं, वे जगजन्नी माता पारबती ही हैं, उनकी उत्तम कीर्थ बहुत बड़ी है, वे शिव की प्रियतमा इंद्र भी जिनकी किपा दिस्ट चाहते हैं, जिनका नाम लेने से मंगल की प्राप्ति होती है, जो संपूर्ण विश्व में व्याप्त हो, इसे निर्मल बना वे भगवती उमाही हैं, उनका रूप सदा चंद्रमा के समान ही मनोरम है, जिनके प्रसाद से ब्रह्मा आदि चराचर जीवों की बुद्ध, नेत्र, चेतना और मन में सदा सुख की प्राप्ति होती है, वे जगत गुरु, शिव की शुंदरी, शक्ति सिवा, वाणी की दिस्वरी हैं, आज ब्रह्मा जी का भी मन मलीन हो रहा है, फिर अन्य जीवों की तो बात ही क्या, यह सोचकर जगन माता उमा ने अनेक उपायों से संपूर जगत को पवित्र करने के लिए गंगा का आवतार धारन किया है, शुतियों को देखकर तथा सब प्रमाणों से प्रभुता पर विश्वास करके लोग जो धर्मों का अनुस्ठान करते और उनके फलस्वरोग जो उत्तम भोग भोगते हैं, यह भगवान सदा शिव की ही विभूती है, बैदिक अथवा लोकिक कार्य, क्रिया, कारक और साधनों का जो सबसे उत्तम एवंग प्रिय साध्य है, वह अनादिकरता शिव की प्राप्ती ही है, जो सर्व स्रेष्ट ब्रह्म, परप्रधान, सारभूत और उपासना के योग है, जिसका ध्यान तथा जिसकी प्राप्ती करके स्रेष्ट योगी पुरुष मुक्त हो जाते, पुनह संसार में जन्म नहीं लेते, वे भगवान उमापती ही मोक्ष हैं, माता पारबती, भगवान शंकर, जगत का कल्यान करने के लिए, जैसे जैसे अपार माया में रूप धारण करते हैं, वैसे ही वैसे तुम भी उनके योग्य रूप धारण करती हो, इस प्रकार तुम में पातिब्रत्य जागरत रहता है, गौतम जी क इस स्तुती करने पर ब्रिश भांकित धजावाले साच्छात भगवान श्यो उनके सामने प्रकट हुए और प्रसन होकर बोले, गौतम तुम्हारी भक्ति, स्तुति तथा उत्तम ब्रत से मैं बहुत संतुष्ट हूँ, मांगो तुम्हें क्या दूँ, जो वस्तु मांग सकते हो, महशी गौतम ने कहा, जगदीश्वर समस्त लोकों को पवित्र करने वाली इन पावन देवी को, जो आपकी जटा में इस्थित और आपको परम प्रिय हैं, ब्रह्म गिरी पर छोड़ दीजिए, ये समुद्र में मिलने तक सब के लिए तीर्थ रूप होकर र मादी समस्त पाप नस्ट हो जाएं, चंद्र ग्रहण, शूर ग्रहण, अयनारंब, विशुव योग, संक्रान्ति तथा बैध्रत योग आने पर अन्य पूर तीर्थों में शनान करने से जो फल मिलता है, वह इनके श्मरण मात्र से ही प्राप्त हो जाएं, ये समुद्र में पहुचने तक, जहां जहां जाएं, वहां वहां आप अवश्य रहें, यह स्रेश्ट वर मुझे प्राप्त हो, तथा इनके तट से एक योजन से लेकर, दस योजन तक की दूरी के भीतर आये हुए, महा पातक की मनुष्य भी यदिश्नान किये बिना ही मृत्य को प्राप्त हो जाए, तो वे भी मुक्त के भागी हों, ब्रह्मा जी कहते हैं, गौतम की यह बात सुनकर भगवान शंकर बोले, इससे बढ़कर दूसरा कोई तीर्थ न तो हुआ है, न होगा, यह बात सत्य है, सत्य है, सत्य है, और वेद में भी निश्चित की गई है, कि गौतमी गंग गोदावरी सब तीर्थों से अधिक पवित्र हैं, यों कहकर वे अंतरधान हो गए, लोक पूजित भगवान शिव के चले जाने पर, गौतम में उनकी आग्यां से जटा सहित, सरिताओं में स्रेष्ट गंगा जी को साथ ले, देवताओं से घिर कर ब्रम गिरी में ब्रम हर्ष गोतम की प्रसंसा करने लगे, पवित्र एवं सन्यत चित वाले गोतम ने जटा को ब्रम गिरी के शिखर पर रखा, और भगवान शंकर का श्मर्ण करते हुए, गंगा जी से हाथ जोड कर कहा, तीन नेत्रों वाले भगवान शिव की जटा से प्रगट हुई माता, गंगा तुम सब अभिस्टों को देने वाली और शान्त हो, मेरा अपराद च्छमा करो, और सुख पूर्वक यहां से प्रवाहित होकर जगत का कल्यान करो, देवी मैंने तीनों लोकों का उपकार करने क के लिए तुम्हारी याचना की है, और भगवान शंकर ने भी इसी उदेश्य की सिद्ध के लिए तुम्हें दिया है, अतह हमारा यह मनोरत अस्फल नहीं होना चाहिए, गौतम का यह वचन सुनकर भगवती गंगा ने उसे सिकार किया, और अपने आप को तीन स्वरूपों में बिभक्त करके स्वर्ग लोग, मृत्य लोग, एवं रसातल में फैल गई, स्वर्ग लोग में उनके चार रूप हुए, मृत्य लोग में वे साथ धाराओं में बहने लगी और रसातल में भी उनकी चार धाराएं होई हैं, इस प्रकार एक ही गंगा के पंद्रह आकार हो देने वाली हैं बेदों में सदा उनी के यसका गान किया जाता है जिनकी बुद्द अग्यान से मोहित है वे मत्य लोक के निवासी समझते हैं कि गंगा केवल मत्य लोक में ही है पाताल अथवा स्वर्ग में नहीं है भगवती गंगा जहां तक पहुँचकर सागर में मिली हैं वहां से वे देव मई मानी गई हैं महर से गौतम के छोड़ने पर वे पूर्व समुद्र की ओर चली गई उस समय देवरसियों द्वारा सेवित कल्याड मई जगन माता गंगा की मुनि स्रेष्ट गौतम ने परिक्रमा की इसके बाद उन्होंने देवीश्वर भगवान तर्यमबक का पूजन किया उनके श्मर्ण करते ही करुणा सिंधु भगवान शिव वहां प्रकट हो गए पूजा करके महर्शि गौतम ने कहा देव देव महेश्वर आप संपूर लोकों के हित के लिए मुझे इस स्तीर्थ में सनान करने की विधी बताईए भगवान शिव बोले महर्शे गोदावरी में सनान करने की संपूर विधी सुनो पहले नांदे मुख स्राद्ध करके शरीर की सुध्धी करें फिर ब्राम्मणों को भोजन कराएं और उनसे शनान करने की आग्या लें पदंतर ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए गोदावरी नदी में शनान करने के लिए जाएं उस समय पतित मनुस्यों के साथ वारता लाप न करें जिसके हात पैर और मन भली भात सन्यम में रहते हैं वही तीर्थ का पूरा फल पाता है भावदोश दुर्भावना का परित्याग करके अपने धर्म में इस्थिर रहें और ठके मादे पीडित मनुस्यों की सेवा करते हुए उन्हें यथा योग्य अन्न दें जिनके पास कुछ नहीं है ऐसे साधुओं को वस्त्र और कंबल दें भगवान विश्णु की तथा गंगा जी के प्रकट होने की दिब्व कथा सुने इस बिजी से यात्रा करने वाला मनुष्य तीर्थ के उत्तम फल का भागी होता है गौतम गोदावरी नदी में दो दो हाथ भूमी पर तीर्थ होंगे उनमें मैं सैं सर्वत्र रहकर सब की समस् होंगा सरिताओं में शेष्ट नर्मदा अमरकंटक परवत पर अधिक उत्तम मानी गई हैं यमुना का विशेश महत्व उस स्थान पर है जहां वे गंगा से मिलती हैं सरस्वती नदी प्रभास तीर्थ में शेष्ट बताई गई हैं तृष्णा भीम्रथी और तुंग भद् इन तीन नदियों का जहां समागम हुआ है वह तीर्थ मनुस्य को मुक्ति देने वाला है इस प्रकार पयोश्णी नदी भी जहां तपती तापती में मिलती है वह तीर्थ मौक्ष दायक है परंतु ये गौतमी गंगा मेरी आग्यां से सरबत्र सरवदा और सब मनुस्यों को स्नान करने पर मौक्ष प्रदान करेंगी कोई कोई तीर्थ किसी विसेश समय में देवता का सुभागमन होने पर अधिक पूड़े में माना जाता है किन्त गोदावरी नदी सदा ही सब के लिए तीर्थ है मौनिस्रेष्ट दो सो योजन के भीतर गोदावरी नदी में तीन करोड तीर्थ होंगे ये गंगा निम्नांकित नामों से प्रसिद्ध होंगी माहेश्वरी गंगा गौतमी वैश्णवी गोदावरी नंदा सुननदा कामदायनी ब्रह्मतेजह समानीता तथा सर्व पाप प्राण नाशनी गोदावरी मुझे सदाही प्रिय हैं वे श्म पाचों भोतों में जल सेष्ट है जल में भी जो तीर्थ का जल है वह सर्वसेष्ट माना गया है तीर्थ जल में भी भागे रथी गंगा सेष्ट हैं और उनसे भी गोतमी गंगा उतकृष्ट मानी गई हैं क्योंकि वे भगवान शंकर की जटा के साथ लाई गई थी अतह इ ब्रह्मा जी कहते हैं नारद इस प्रकार साक्षात भगवान संकर ने संतुष्ट होकर महात्मा गौतम को गोदावरी का जो महात्म बतलाया था वही मैंने तुमको सुनाया भागिरती गंगा के अवतर्ण की कथा नारद जी ने कहा सुरस्रेष्ट एक ही गंगा के आपने दो भेद बतलाएं हैं एक तो वह है जो गौतम नामक ब्रामभर के द्वारा लाया गया और दूसरा अंस भगवान शंकर की जटा में ही रह गया जिसे छत्री राजा भगिरत ले आए अतह उसी का प्रसंग मुझे सु ब्रह्माजी बोले देवर्षे बैवश्वत मनु के वन्ष में राजा एक छ्वाक के कुल में सगर नाम के एक अत्यंत धार्मिक राजा हो गये हैं वे यग्य करते दान देते तथा सदा धार्मिक आचार विचार से रहते थे उनकी दो पत्निया थी वे दोनों ही पतिभक्त परायना थी किन्त उनमें से किसी को भी संतान नो हुई इसलिए राजा के मन में बड़ी चिंता थी एक दिन उन्होंने महर्शिवसिस्ट को अपने घर बुलाया और विदिपूर्वक्त उनकी पूजा करके पूछा किस उपाय से मुझे संतान होगी उनकी यह बात सुनकर मह शकाल तक ध्यान किया उसके बाद राजा से कहा राजन तुम पत्नी सहित सदा रिशी महर्शियों का सेवन करते रहो यों कहकर महर्शिवसिस्ट अपने आस्रम को चले गए एक समय की बात है राजर से सगर के घर पर एक तपस्वी महात्मा पधारे राजा ने उन महर्शिका पूजन किया इससे संतुस्ट होकर वे बोले महाभाग बर मांगो यह सुनकर राजा ने पुत्र होने के लिए प्रार्थना की मुनी बोले तुम्हारी एक पत्नी के गर्व से एक ही पुत्र होगा किन्तु वह वनसधर होगा और दूसरी इस्त्री के गर्व से साथ हजार वरदान देकर जब मुनी चले गए तब उनके कतना नुसार यथा समय राजा के हजारों पुत्र हुए राजा सगर ने उत्तम दक्षणा से युक्त बहुतेरे अस्वमेध यग्य किये फिर एक अस्वमेध यग्य के लिए उन्होंने बिधि पूर्बक दिक्षा ग्रहन की और अस्व के रक्षा के लिए सेना सहित अपने पुत्रों को नियुक्त किया अस्व पृत्वी पर भ्रमण करने लगा इसी बीच में कहीं औसर पाकर इंद्र ने उस अस्व को हर लिया और रक्षकों को सौप दिया राजकुमार गोडे को इधर उधर ढूणने लगे परंतु कहीं भी वह उन्हें दिखाई न दिया तब उन्होंने देव लोक में जाकर ढूणा परवतों और सरोरों में खोजा और कितने ही जंगल छान डाले मगर कहीं भी उसका पता न लगा इसी समय आकाश माड़ी हुई सगर पत्रों तुम्हारा गोडा रसातल में बधा है और कहीं नहीं है यह सुनकर वे रसातल में जाने के लिए सब और से प्रतिवी को खोदने लगे छुधा से पेडित होने पर वे सूखी मिट्टी खाते और रात दिन भूमि खोदते रहते इस प्रकार वे सिख रही रसातल में जा पहुँचे सगर के बलवान पत्रों को वहां आया सुनकर रक्षक थर्रा उठे और उनके बद का उपाय करने लगे वे बिना युद्ध किये ही भैभीत हो उस स्थान पर आये जहां महामुनिक कपिल सो रहे थे कपिल जी का क्रोद बड़ा प्रचंड था रक्षकों ने वगोडा ले जाकर तुरंत कपिल जी के सिरहने की ओर बाध दिया और स्वैंग चुप चाप दूर खड़े होकर देखने लगे कि अब क्या होता है इतने में ही सगर के पुत्र रसातल में घुसकर देखते हैं कि घोडा बधा है और पास ही कोई पुरुस सो रहा है उन्होंने कपिल जी को ही अस्ट चुरा कर यग्य में बिखन डालने वाला माना और यह निश्चे किया कि इस महापापी को मार कर हम लोग अपना अस्ट महराज के निकट ले चलें कोई बोले अपना पशुबधा है इसे ही खोल कर ले चलें इस सोय हुए पुरुष को मारने से क्या लाग यह सुनकर दूसरे बोल उठे हम सूरवीर हैं सासक हैं इस पापी को उठाएं और छत्रियोचित तेज से इसका बद कर डालें फिर क्या था वे मुनी को कटू बचन सुनाते हुए लातों से मारने लगे इससे मुनिस्रेस्ट कपिल को बड़ा क्रोध हुआ उन्होंने सगर पुत्र की और रोश पूंड दृष्ट से देखा और भस्म कर डाला वे सब के सब जलकर राख हो गए नारत यग्यमे दिक्षित महाराज सगर को इन सब बातों का पता न लगा उस समय तुमने ही जाकर सगर को यह समाचार सुनाया इस से राजा को बड़ी चिंता हुई अब क्या करना चाहिए यह बात उनकी समझ में न आई राजा सगर के एक दूसरा पत्र भी था जिसका नाम असमन्जा था वह मुर्खता बस नगर के बालकों को उठाकर पानी में फेंक देता था तब पुरवासियोंने एकत्रत होकर राजा सगर को इस बात की सूचना दे पुत्र का यह अन्याय जानकर महाराज को बड़ा क्रोध हुआ उन्होंने अपने आमात्यों से कहा यह असमन्जा बालकों की हत्या करने वाला तथा छत्री धर्म का त्यागी है अतह यह इस देश का त्याग कर दे महाराज का यह आदेश शुनकर अमात्यों ने राजकुमार को तुरंत देश निकाला दे दिया असमन्जा बन में चला गया अब राजा सगर चिंता करने लगे कि हमारे सब पुत्र ब्राम्वन के शाप से रसातल में नस्ट हो गए एक बचा था वह भी बन में चला गया इस समय मेरी क्या गती होगी असमन्जा के एक पुत्र हुआ जो अन्शुमान नाम से विख्यात हुआ यद्यप अन्शुमान अभी बालक था तो भी राजा ने उसे बुला कर अपना कारे बतलाया अन्शुमान ने भगवान कपिल की आराधना की और घोड़ा लेकर आकर राजा सगर को दे दिया इससे वह यग्यपूर्ण हुआ अन्शुमान के तिजस्वी पुत्र का नाम दिलीप था दिलीप के पुत्र परंबुधिमान भगीरत हुए भगीरत ने जब अपने समस्त पितामहों की दुर्गती का हाल सुना तब उन्हें बड़ा दुख हुआ उन्हों बगवान कपिल ही जानते हैं यह सुनकर बालक भगीरत रसातल में गए और कपिल को नमस्कार करके अपना सब मनुरत उन्हें कह सुनाया कपिल मुनी बहुत देर तक ध्यान करके बोले राजन तुम तपस्याद्वारा बगवान शंकर की आराधना करो और उनकी जटा में इस जार्थ होगे ही तुम्हारे पितर भी कृतकृत्य हो जाएंगे यह सुनकर भगीरत ने कहा बहुत अच्छा मैं ऐसा ही करूंगा मुनि स्रेष्ट बताईए मैं कहां जाऊं और कौन सा कारे करूं कपिल जी बोले नरस्रेष्ट कैलास परबत पर जाकर महादेव जी की स्तु जार्थ ने उन्हें प्रणाम किया और कैलास परबत की यात्रा की वहाँ पहुँचकर पवित्र हो बालक भगीरत ने तपस्या का निश्य किया और भगवान संकर को संबोधित करके इस प्रकार कहा प्रभो मैं बालक हूं मेरी बुद्ध भी बालक की ही है और आप भी अपन मस्तक पर बाल चंद्रमा को धार्ण करते हैं मैं कुछ भी नहीं जानता आप मेरे इस अंजानपन से ही प्रसन्न हो ये अमरेश्वर जो लोग बाड़ी से मन से और क्रिया से कभी मेरा उपकार करते हैं तथा हित साधन में सनलग्न रहते हैं उनका खल्यान करने के लिए मैं सहित आपको प्रणाम करता हूँ आप देवता आदि के लिए भी पुज्य हैं जिन पूर्वजों ने मुझे अपने सगोत्र और समान धर्मा के रूप में उत्पन्न किया और पाल पोसकर बड़ा बनाया भगवान शिव उनका अभिस्ट मनुरत उर्ण करें मैं बाल चंद् को नित्य प्रणाम करता हूँ भगीरत के यों कहते ही बगवान शिव उनके सामने प्रकट हो गए और बोले महा मते तुम निर्भय होकर कोई वर मांगो जो वस्तु देवताओं के लिए भी सुलब नहीं है वह भी मैं तुम्हें निश्चे ही दे दूंगा यह आश्वासन पाकर भगीरत ने महादेव जी को प्रणाम किया और प्रसन्न होकर कहा देवेश्वर आपकी जटा में जो सरिताओं में श्रेष्ट गंगा जी विराजमान हैं उन्हें ही मेरे पितरों का उद्धार करने के लिए दे दीजिए इससे मुझे सब कुछ मिल जाएगा तब हसकर कहा बेटा मैंने तुम्हें गंगा दे दी अब तुम उनके स्तुति करो महादेव जी का बचन सुनकर भगीरत ने गंगा जी की प्राप्त के लिए भारी तपस्या की और मन को शन्यम में रखकर भक्ति पूरबक गंगा का स्तवन किया बालक होने पर भगीरत ने और बा को पाकर उन्होंने उनकी परिक्रमा की और हाथ जोड कर कहा देवी महा मुने कपिल के साथ से मेरे पितर दुरगती में पड़े हुए हैं माता आप उनका उद्धार करें देव नदी गंगा जी सब का उपकार करने वाली हैं वे श्मर्ण मात्र से सब पापों का नाश कर दे उन्होंने भागीरत की प्रार्थना सुनकर तथास्तु कहा और लोकों का उपकार एवन पितरों का उद्धार करने के लिए भागीरत के कतना नुसार सबकारे किया। का ब्रतांत सुनाया। ये माहेश्वरी, वैश्णवी, ब्राम्ही, पावनी, भागीरती, देव नधी तथा हिमगिरी सिखरास्त्रया हिमाले की चोटी पर रहने वाली आदे नामों से पुकारी जाती हैं। इस प्रकार महादेव जी की जटा में इस्थत गंगा का जल दो बिंध गिरी के उत्तर भाग में इस्थत गंगा भागीरती कहलाती हैं। वाराह तीर्थ, कुशावर्थ, नील गंगा और कपोत तीर्थ की वहिमां कपोत और कपोती के अद्भुत्याक का वर्णन। नारज जी ने कहा भगवन आपके मुख से कथा सुनते सुनते मेरे मन को तृप्ति नहीं होती। पहले गौतम ब्राम्हन के द्वारा लाई गई गंगा का वर्ण कीजिए। उनके प्रथक प्रथक तीर्थों के फल, पूर्ण और इतिहास पर भी क्रमसफ रकास डालिए। ब्रह्मा जी बोले। नारद गोदावरी के प्रथक प्रथक तीर्थों, फलों और महात्मों का पूरा पूरा बर्णन न तुम्हें कर सकता हूँ और न तुम सुनने में ही समर्थ हो। तथा आप कुछ बतलाता हूँ। जहां भगवान त्रयंबक गोतम के सामने प्रत्यक्ष प्रकट हुए थे। वह तीर्थ त्रयंबक के नाम से प्रसिद्ध पूतमी गंगा का उद्गम स्थान है। वह भोग और मौक्ष देने वाला है। दूसरा वारा हतीर्थ है जो तीनों लोकों में बिख्यात है। उसका सरूप बतलाता हूँ। पूर्वकाल की बात है सिंधु सेन नामक राक्षस देवताओं को परास्त करके यग्य चीन कर र रसातल चले जाने पर पृत्वी पर उसका सर्वता अभाव हो गया। देवताओं ने सोचा यग्य के बिना न तो यह लोक रह जाएगा और न परलोक ही। अतह अपने शत्र के पीछे उन्होंने रसातल में भी धावा किया। परंत इंद्र आदि देवता सिंधु सेन को जी कीत न सके। तब उन्होंने पुरान पुरुष्ट भगवान विश्नु के पास जाकर यग्या पहरण आदि राक्षस की सब करतूत कह सुनाई। भगवान ने उन्हें सांतना देते हुए कहा। मैं वाराह रूप धारण करके संख चक्र और गदा हाथ में ले रसातल में जा करके पूर्य में यग्य को लोटा लाओंगा। देवताओं तुम सब लोग स्वर्ग में जाओ। तुम्हारी मानसिक चंता दूर हो जानी चाहिए। गंगा जी जिस मार्ग से रसातल गई थी उसी मार्ग से प्रतली को छेद कर चक्रधारी भगवान भी रसातल में पहुँ महा यग्य को मुख में रखकर रसातल से निकल आये। उस समय देवता ब्रह्म गिरी पर श्री हरी की प्रतिक्षा करते थे। उस मार्ग से निकल कर भगवान गंगा स्रोत में आये और रक्त से लत्पत हुए अपने अंगों को गंगा जी के जल से धोया। उस स्थान पर वा दे दिया। इस प्रकार उनके मुख से यग्य का प्रादुर्भाव हुआ। इसलिए वाराहतीर्थ परमपवित्र और संपूर्ण अविलशत वस्तुओं को देने वाला है। वहां किया हुआ श्नान और दान सब यग्यों का फल देता है। जो पुणियात्मा पुरुस वह रहकर अपने पितरों का श्मरण करता है। उसके पितर सब पापों से मुक्त हो स्वर्ग में चले जाते हैं। तयम्बक में एक कुसावर्थ नामक तीर्थ है। उसके श्मरण मात्र से मनुस्य कृतार्थ हो जाता है। वह समस्त अभिष्ट वस्तूओं को देने वाला है। कुसावर्थ उस तीर्थ का नाम है जहां महात्मा गौतम ने गंगा का कुसों से आवर्थन किया था। वे वहां गंगा को कुस से लोटा कर ले आये थे। कुसावर्थ में किया हुआ श्नान और दान पितरों को त्रप्त देने वाला है। जहां नदियों में शेष्ट में शनान आद जो कुछ भी शुब कर्म करता है वह सब अक्षे जानना चाहिए उससे पितरों को बड़ी त्रिप्त होती है गोदावरी में परम उत्तम कपोत तीर्थ भी है जिनकी तीनों लोक में प्रसिद्धी है मुने मैं उस तीर्थ का स्वरूप और महान फल बतलाता हू सुनो ब्रह्म गिरी पर एक बड़ा बयंकर व्याध रहता था वह ब्रामभडों साधुओं यतियों गवों पक्षियों तथा म्रिगों की हत्या किया करता था वह पापात्मा बड़ा ही क्रोधी और असत्यवादी था उसके हाथ में सदा पाश और धनुस मौजूद रहते थे वस महापापी व्याद के मन में सदा पाप के ही संकल्प उठते थे उसकी इस्त्री और पुत्र भी उसी सुभाव के थे एक दिन अपनी पत्नी की प्रेड़ा से वह घने जंगल में घुस गया वहाँ उस पापी ने अनेक प्रकार के म्रिगों और पक्षियों का बद किया कितने को जीवित ही पकड़कर पिजड़े में डाल दिया इस प्रकार बहुत दूर तक गूम भिरकर वह अपने घर की ओर लोटा तीसरे पहर का समय था चैत्र और वैशाक बेच चुके थे एक ही खण में बिजली कौधने लगी और आकास में मेगों की घटा चा गई हवा चली और पानी के साथ पत्थरों की वर्षा होने लगी मुसलाधार वर्षा होने के कारण बड़ी भेंकर अवस्था हो गई ग्याध राह चलते चलते ठक गया था जल की अधिक्ता के कारण मार्ग का ज्यान नहीं हो पाता था जल थल और गड़ी की पहचान असंभव हो गई थी उस समय वह पाती सोचने लगा कहा जाओं कहा ठहरूं क्या करूं मैं अमराज की भात सब प्राणियों के प्राण लिया करता हूं आज मेरा भी प्राणांत कर देने वाली पत्थरों की वरिस्टी हो रही है आज पास कोई ऐसी शिला अथवा ब्रक्ष नहीं दखलाई देता जहां मेरी रक्षा हो सके इस प्रकार भाती भाती की चंता में पड़े हुए ब्याद ने थोड़ी ही दूर पर एक उत्तम ब्रक्ष देखा जो साखा और पल्लों से सुशोवित हो रहा था वह उसी की छाया में आकर बैठ गया उसके सब वस्त्र भीग गये थे वह इस चिंता में पड़ा था कि मेरे इस्त्री बच्चे जीवित होंगे या नहीं इस समय सुर्यास्त भी हो गया उसी ब्रक्ष पर एक कबूतर अपनी इस्त्री और पुत्र पौत्र के साथ रहता था वह वहां सुख से निर्भय होकर पूर्ण द्रिप्त और प्रसन्न था उस ब्रक्ष पर रहते हुए उसके कई वर्स बीत चुके थे उसकी इस्त्री कबूतरी बड़ी पतिब्रता थे वह अपने पती के साथ उस ब्रक्ष के खोखले में रहा करती थे वहां हवा और पानी से पूरा बचाओ था उस दिन पर आया भाग्यवस कपोती भी वहीं ब्याद के पिजडे में पड़ी थी ब्याद ने उसे पकड़ दिया था परन्त अभी तक उसके प्राण नहीं गए थे कपोत अपनी संतानों को मात्रहीन देखकर चिंदत हुआ भयानक बर्षा हो रही थी सूर्य डूप चुका था फि उसे इस बात का पता नहीं था कि कपोती यहीं पिजडे में बधी पड़ी है कपोत ने अपनी प्रिया के गुणों का वर्णन आरंब किया हाई मेरे हर्ष को बढ़ाने वाली कल्याण मई कपोती ना जाने क्यों अभितक नहीं आई वह मेरे धर्म की जननी है उसके सहयोग से ही मैं धर्म का संपादन कर पाता हूँ मेरे इस सरीर की स्वामनी भी वही है धर्म अरत काम और मौक्च की सिद्धी में वही सरवदा मेरी सहायता करती है मुझे प्रसंद देखकर वह हस्ती है और खिन जानकर मेरे दुखों का निवान करती है उचित सलाह देने में वह मेरी स और सदा मेरी आज्या के ही पालन में सनलगन रहती है, सूर्य अस्त हो गया, तो भी वह कल्याडी अभी तक नहीं आई, वह पती के सिवा, दूसरा कोई वरत, मंत्र, देवता, धर्म थमा अर्थ नहीं जानती, वह पति वरता है, पती में ही उसके प्राण वस्ते हैं, पती ही उ उसका प्रितम है, मेरी कल्याड मई भार्या अभी तक नहीं आई, क्या करूं, कहां जाऊं, मेरा यह घर उसके बिना आज जंगल सा दिखाई देता है, उसके रहने पर बैंकर स्थान भी सोभा संपन और सुन्दर दिखाई देता है, जिसके रहने पर यह घर वास्तों में घ घर कहलाता है, वह मेरी प्रिभार्या अब तक नहीं आई, मैं उसके बिना जीवित नहीं रहस्तोंगा, अपने प्रिय शरीर को भी त्याग दोंगा, किन्तु ये बच्चे क्या करेंगे, ओह आज मेरा धर्म लुप्त हो गया है, इस प्रकार बिलाप करते हुए स्वामी के बचन सुनकर पिजडे में पड़ी हुई कपोती बोली, खग स्रेश्ट, मैं यहां पिजडे में बधी हुई बेबस हो गई हूँ, महा मते, यह व्याद मुझे जाल में फंसाकर ले आया है, आज मैं धन्य हूँ और अनिग्रहित हूँ, क्योंकि पतिदेव मेरे गुणों का बखान करते हैं, मुझे में जो गुण हैं और जो नहीं हैं, उन सब का मेरे पतिदेव गान कर रहे हैं, इससे मैं निहसंदेह कृतार्थ हो गई, पती के संतुस्ट होने पर, इस्त्रियों पर संपूर देवता भी संतुस्ट हो जाते हैं, इसके बिपरीत यदि पति प्राणनात, तुम्ही मेरे देवता, तुम्ही प्रभू, तुम्ही सुहिर्द, तुम्ही शरण, तुम्ही ब्रत, तुम्ही स्वर्ग, तुम्ही परब्रम्म, और तुम्ही मोक्ष हो, आर्य, मेरे लिए चिंता न करो, अपनी बुद्ध को धर्म में इस्तिर करो, तुम्हा और पिज़ने में पड़ी हुई कपोती के पास गया, वहां पहुँचकर उसने देखा मेरी प्रिया जीवित है और ब्याद मृतक की भात निस्चेस्ट हो रहा है, तब उसने उसे बंधन से चुड़ाने का विचार किया, कपोती ने रोकते हुए कहा, महाभाग संसार का संबंध इस्तिर रहने वाला नहीं है, ऐसा जानकर मुझे बंधन से मुक्त न करो, इसमें मुझे ब्याद का अपराध नहीं जान पड़ता, तुम अपनी धर्ममई बुद्धी को दिन करो, ब्रामणों के गुरू अगनी हैं, सब वर्णों के गुरू ब्रा बचनों से बाणी की अधीश्वरी सरस्वती देवी तृप्त होती हैं, अतिथी को अंन देने से इंद्र तृप्त होते हैं। उसके पैरदोने से पितर तथा उसके भोजन कराने से प्रजापती, उसकी सेवा पूजा से लक्षनी सहित स्री विश्णू तथा उसके सुख पूरवक सयन करने पर संपूर्ण देवता त्रप्त होते हैं. अतः अतित्ही सब के लिए परम पूजनी है. यदि सुर्यास्त के बाद ठका मादा अतिथी घर पर आ जाए तो उसे देवता समझें क्योंकि वह सब यग्यों का फल रूप है ठके हुए अतिथी के साथ ग्रहस्त के घर पर संपूर देवता, पितर और अग्न भी पधारते हैं यदि अतिथी त्रिप्त हुआ तो उन्हें भी बड़ी प्रसनता होती है और यदि वह निरास होकर चला गया तो वे भी निरास होकर ही लोटते हैं अतह प्राणनात आप सर्वता दुख छोड़कर शांति धारण केजिए और अपनी बुद्ध को सुभ में लगाकर धर्म का संपाधन केजिए दूसरों के द्वारा किये हुए उपकार और अपकार दोनों ही साधु पुरुसों के बिचार से स्रिष्ट हैं उपकार करने वालों पर भी सभी उपकार करते हैं अपकार करने वालों के साथ जो अच्छा वरताव करे वही पूने का भागी बताया गया है कपोत बोला सुमुखी तुमने हम दोनों के योग यही पुत्तम बात कही है किन्तु इस विशय में मुझे कुछ और भी कहना है उसे सुनो कोई एक हजार प्राणियों का भरण पोसन करता है दूसरा दसका ही निर्वाह करता है और कोई ऐसा है जो सुख पूर्वक केवल अपनी जीविका का काम चला लेता है किन्तु हम लोग ऐसे जीवों में से हैं जो अपना ही पेट बड़े कस्ट से भर पाते हैं कुछ लोग खाई खोद कर उसमें अन भर कर रखते हैं कुछ लोग कोठे भर धान के धनी होते हैं और कितने ही घड़ों में धान भर कर रखते हैं परंतु हमारे पास तो उतना ही संग्रह होता है जितनी अपनी चोच में आ जाए सुभे तुम ही बताओ ऐसी दसा में इस थके मादे अतिती का आदर सत्कार मैं किस प्रकार करूँ कपोती ने कहा नाथ अग्न जल मीठी बाणी त्रिंड और कास्ट आद जो भी संभव हो इस अतिती को देना चाहिए यह ब्याद सर्दी से कस्ट पा रहा है अपनी प्यारी इस्त्री का कथन सुनकर पक्षी राज कपोत ने पेंड पर चड़कर सब ओर देखा तो कुछ दूरी पर उसे आग दिखाई दी वहाँ जाकर वह चोंच से जलती हुई लकड़ी उठा लाया और ब्याद के आगे रखकर अगनी को प्रजलित किया फिर सूखे काट पत्ते और तिन के बार बार आग में डालने लगा आग प्रजलित हो उठी उसे देखकर सर्दी से दुखी ब्याद ने अपने जडवत बन आग में जल रहा है तब उसने अपने स्वामी से कहा महाभाग मुझे आग में डाल देजिए मैं अपने सरीर से इस दुखी ब्याद को त्रिक्त करूंगे सुवरत ऐसा करके तुम अतिथी सतकार करने वाले पुण्यात्माओं के लोक में जाओगे कपोत बोला सुभे मेरे जीते जी यह तुम्हारा धर्म नहीं है मुझे ही आग्या दो मैं ही आज अतिथी यग करूंगा यो कहकर कपोत ने सबको सरण देने वाले भक्त वत्सल बिश्चरूप चतुर्भुज महा विश्वन का श्मरण करते हुए अग्न की तीन बार परिक्रमा की फिर ब्याद से यह कहते हुए अग्न में प्रवेश किया कि मुझे सुख पूर्वक उपयोग में लाओ कपोत ने अपने जीवन को अग्न में होम दिया यह देख ब्याद कहने लगा अहो मेरे इस मनुष्य सरीर का जीवन धिकार देने योग्य है क्योंकि मेरे ही लिए पक्षी राज ने य साहस पूर्ण कारे किया है यों कहते हुए ब्याद से कपोती ने कहा महा भाग अब मुझे छोड़ दो देखो मेरे ये पतिदेव मुझे से दूर चले जा रहे हैं उसकी बात सुनकर ब्याद सहम गया और तरंत ही पिज़ले में पड़ी हुई कपोती को उसने छोड़ दिया तब उसने भी पती और अग्न की परिक्रमा करके कहा स्वामी के साथ चिता में प्रवेश करना इस्त्रियों के लिए बहुत बड़ा धर्म है बेद में इस मार्ग का विधान है और लोक में भी सब ने इसकी प्रसंसा की है जैसे सांप पकड़ने वाला मनुस सांप को बिल से बल पूर्बक निकाल लेता है उसी प्रकार पती का अनुगमन करने वाली नारी पती के साथ ही स्वर्गलोक में जाती है यों कहकर कपोती ने प्रथवी देवता गंगा तथा बनस्पतियों को नमस्कार किया और अपने वच्चों को सांपना देकर ब्याग से कहा महाभाग तुम्हारी ही कृपा से मेरे लिए ऐसा शुभ औसर प्राप्त हुआ है मैं पती के साथ स्वर्गलोक में जाती हूँ यों कहकर वह पतिब्रता कपोती आग में प्रवेश कर गई इसी समय आकास में जैजैकार की धनी गूंज उठी ततकाल ही एक सूर्य के समान तेजस्वी अत्यंत सुन्दर विमान उतर आया दोनों दमपत देवता के समान दिब्य शरीड धारण करके उस पर आरून हुए और आश्चर में पड़े हुए ब्याध से प्रसन्न होकर बोले महा मते हम देव लोग में जाते हैं और तुम्हारी आग्या चाहते हैं तुम अतिथी के विमान पर बैठे देख ब्याध ने अपना धनुस और पिजड़ा फेक दिया और हाथ जोड़ कर कहा महा भाग मेरा त्याग न करो मैं अज्यानी हूँ मुझे भी कुछ दो मैं तुम्हारे लिए आदर्णी अतिथी होकर आया था इसलिए मेरे उद्धार का उपाय बतलाओ उन दोनों ने कहा ब्याध तुम्हारा कल्याण हो तुम भगवती गोदावरी के तट पर जाओ और उन्ही को अपना पाप भेट करो वहाँ पंद्रह दिनों तक डुबकी लगाने से तुम सब पापों से मुक्त हो जाओगे पाप मुक्त होने पर जब तुम पुनह गौतमी गंगा में शनान करोगे तब अस्वमेध यग्य का फल पाकर अत्यंत पूर्यवान हो जाओगे नदियों में श्रेष्ट गोदावरी ब्रम्हा विश्नु तथा महेश जी के अंस से प्रकट होई हैं उनके भीतर पुनह गोते लगाकर तुम अपने मलीन शरीर को त्याग दो तब निश्य ही स्रेष्ट विमान पर आरून हो स्वर्ग लोक में पहुँच जाओगे उन दोनों की बात सुनकर ब्याध ने वैसा ही किया फिर वह भी दिब्यरूप धारण करके एक स्रेष्ट विमान पर जा बैठा कपोत, कपोती और ब्याध तीनों ही गौतमी गंगा के स्वर्ग में चले गए तभी से वह अस्थान कपोत तीर्थ के नाम से विख्यात हुआ वहां स्नान, दान, पितरों की पूजा, जब और यग्य आदि कर्म करने पर वे अक्षय फल देने वाले होते हैं दस्वा सुमेधिक और पैसाच तीर्थ का महात्मी ब्रम्हा जी कहते ह गोदावरी गंगा में कार्तिके जी का भी एक तीर्थ है जो बहुत उत्तम है वह कौमार तीर्थ के नाम से भी प्रसिद्ध है उसका नाम सुनने मात्र से मनुष्य कुलीन और रूपवान होता है उसके आगे कृतिका तीर्थ है जिसके स्रम्ण मात्र से सोम पान का फल मिलत महामुने अब दस्वा समेधिक तीर्थ का महात्म सुनों। उसके स्रमण मात्र से अस्वमेध यग्य के फलकी प्राप्ति होती है। विश्वकर्मा के पुत्र महाबली विश्वरूप हुए। विश्वरूप के प्रथम नामक पुत्र हुआ। उसके पुत्र का नाम भावन हुआ। महाबाह भावन सार्व भावम राजा हुए। उनके पुरोहित कश्यप थे। जो सब प्रकार के ज्ञान में निपुण थे। एक दिन महाबाह भावन ने अपने पुरोहित से पूछा मुने मैं एक ही साथ दस अस्वमेध यग्य करना चाहता हूँ। वह यग्य कहां करूँ। कश्यप जी ने प्रयाग का नाम लिया और उन-उन स्थानों पर यग्य करने को बताया जहां स्वेष्ट द्विजों ने पूर्वकाल में बड़े-बड़े यग्यों का अनुस्थान किया था। राजा के यग्य में बहुत से रिसी रित्विज हुए। पुरोहित ने एक ही साथ दस अस्वमेध यग्य आरंब किये। किन्तु उन में से एक भी पूर्ण ना हुआ। यह देखकर राजा को बड़ी चिंता हुई। उन्होंने प्रयाह छोड़कर अन्य स्थानों में उन यग्यों का आरंब किया। किन्तु वहां भी बिग्ण दोस आ पहुँचे। इस प्रकार अपने यग्यों को अपूर्ण देखकर राजा ने पुरोहित से कहा। देश और काल के दोस से अथुआ मेरे और आपके दोस से हमारे दस अस्वमेध यग्यों पूर्ण नहीं हो पाते। यों कहकर दुखी हुए राजा भावन अपने पुरोहित कश्यप जी के साथ ब्रहश्पत जी के स्रेष्ट भ्राता समवर्थ के पास गए और इस प्रकार भगवन मुझे ऐसा कोई उत्तम प्रदेश बतलाईए जहां एक ही साथ आरंभ किये हुए दस अस्वमेध यग्यों पूर्ण हो जाएं। तब मुनिश्रेष्ट समवर्थ ने कुछ काल तक ध्यान करके महाराज भावन से कहा ब्रह्माजी के पास जाओ वे ही उत्तम प्रद प्रदेश बताएंगे महा बुद्धिमान भावन महात्मा कश्यप को साथ लेकर मेरे पास आ पहुँचे और मुझसे भी उत्तम देश आदि के विशे में प्रस्न करने लगे। उस समय मैंने भावन और कश्यप से कहा राजेंद्र तुम गोदावरी के तट पर जाओ वहीं प्रिपा और गौतमी गंगा के प्रसाद से एक ही अस्वमेध से अथमा वहां अस्नान करने मात्र से तुमारे दस अस्वमेध यग्य सिद्ध हो जाएंगे। यह सुनकर राजा भावन कश्यप जी के साथ गौतमी के तट पर आये और वहां अस्वमेध यग्य की दिक्षा ग्रहन की वह महायग्यारंब होकर जब पूर्ण हो गया तब राजा इस प्रतवी का दान करने को उद्यत हुए उसी समय आकाश मारी हुई राजन तुमने पुरोहित कश्चप जी को परबत बन और काननों सहित प्रतवी देने की कामना करके सब कुछ दान कर दिया अब भूमि दान की अभिलासा छोड़कर अन्न दान करो वह महान फल देने वाला है तीनों काल में अन्न दान के समान दूसरा पूर्ण कार नहीं है अतह गंगा जी के तटपर स्रद्धा के साथ किये हुए अन्न दान की महिमा औकत नहीं है तुमने जो प्रचूर दक्षिना से युक्त यह अस्वमेध यग्य किया है इससे तुम कृदार्थ हो गए अब इस विसे में तुम्हें अन्न बिचार नहीं करना चाहिए तिल गौव धन धान जो कुछ भी गोदावरी के तटपर दिया जाता है वह सब अक्षय हो जाता है यह सुनकर समराठ भौवन ने ब्राम्वनों को बहुत सा अन्न दान किया तब से वह तीर्थ दसा स्वमेधिक के नाम से विख्यात हुआ वहां चनान करने से दस अस्वमेध यग्यों के फल प्राप्त होते हैं उससे आगे पैसाच तीर्थ है जो ब्रह्मवादी महर्शियों द्वारा सम्मानित है यह गोदावरी के दक प्षिन तट परिस्थित है अब मैं उसका स्वरूप बतलाता हूँ सुनों मुनिसेष्ट नारद ब्रह्मगिरी के पाल शुभाग में अंजन नाम से प्रसिद एक परवत है वहां एक सुन्दरी अफसरा शाप भरस्ट होकर उत्पन्न हुई उसका नाम अंजना था उसके दूसरी भी इस्त्री थी जिसका नाम अद्रिका था वह भी शाप भरस्ट हो अपसराही थी उसके भी सब अंग सुन्दर थे किन्तु मुह बिल्ली के समान था अद्रिका भी अंजन परवत पर ही रहती थी एक समय केसरी दक्षिन समुद्र के तट पर गय थे इसी बीच में म महरसी का यतोचित पूजन किया इससे प्रसन्न होकर महरसी ने कहा तुम दो बर मांगों वे बोली मुनिस्वर हमें ऐसे पुत्र दीजिये जो सबसे बलवान स्रेष्ट और सब लोगों का उपकार करने वाले हों तथास तो कहकर मुनिस्रेष्ट अगस्त दक्षिन दिशा मे चले गए कुछ काल के बाद अंजना ने वायु के अंस से हनुमान जी को जन्म दिया और अद्रका के गर्व से निरृत्य के अंस से पिशाचों का राजा अद्र उत्पन्न हुआ इसके बाद उन दोनों इस्त्रियों ने उक्त देवताओं से कहा हमें मुनि के वर्दान से प इसे दूर करने के लिए हम क्या उपाय करें इसे आप दोनों बताएं तब भगवान वायु और निरृत्य ने कहा गोदावरी में शनान और दान करने से तुम्हें शाप से छुटकारा मिल जाएगा यों कहकर वे दोनों वहीं अंतरधान हो गए तब पिशाच रूपधारी अद्र ने अपने भाई हनुमान को प्रसन करने के लिए माता अंजना को लाकर गोदावरी में नहलाया इसी प्रकार हनुमान जी भी अद्रिका को लेकर बड़ी उतावली के साथ गौत्मी गंगा के तक पर आये तब से वह पैसाच और आंजनी तीर्थ के नाम से विख्यात हुआ वह समस्त अविष्ट वस्तूओं को देने वाला शुब तीर्थ है ब्रह्मगिरी से तिरिपन योजन पूरप की ओर मरजार तीर्थ है मरजार तीर्थ से आगे हनुमत तीर्थ और ब्रिशाकप तीर्थ है उसके आगे फेना संगम तीर्थ बताया गया है जो समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाला है उसका स्वरूप और फल उसी के प्रसंग में बताया जाएगा छुधा तीर्थ और अहल्या संगम तीर्थ का महात्म ब्रह्मा जी कहते हैं नारद अब छुधा तीर्थ का वर्णन करता हूं एक आग्रचित होकर सुनों वह परंपूडे में तीर्थ मनुस्यों की समस्त कामनाओं को पूड़ करने वाला है पूर्वकाल में कणव नाम से एक प्रशद्ध रिसी थे वे वेदवेताओं में स्रेष्ट और तपस्वी थे महर्शिकणव भूख से पीडित होकर अनेक आश्रमों पर घूमा करते थे एक दिन वे गौतम के पवित्र आश्रम पर आये वह आश्रम अन और जल्ख से संपन्य था अपने को छुधा से पीडित और गौतम को बैभोशाली देख कणव का मन बिरक्ती से भर गया वे सोचने लगे गौतम भी एक स्रेष्ट ब्राम्हण हैं और मैं भी उन्हें की भाद तपोनिस्ट हूँ बराबर वाले के पास याचना करना कदाक उचित नहीं है अतह यद्यप में भूख से व्याकुल हूँ और मेरे शरीर में पीडा भी हो रही है तथा आप गौतम के घर में भोजन नहीं करूँगा इस समय गौतमी गंगा के तट पर चलूँ और उनहीं से संपत्य मांगू ऐसा निश्चे करके महर्शिक कणव परम पावन गंगा जी के तट पर आए और शनान करके पवित्र और सन्यत चित्त हो कुशासन पर बैठ कर गौतमी गंगा और चुधा देवी की स्तुति करने लगे कणव बोले भारी पीडाओं को हरने वाली भगवती गंगा तुमें नमस्कार है तथा सब लोगों को पीडा देने वाली चुधा देवी तुमको भी नमस्कार है महा देव जी की जटा से प्रकट हुई कल्याड मई गौतमी तुमें नमस्कार है तथा महा मृत्य के मुख से निकली हुई चुधा देवी तुमें भी नमस्कार है देवी तुमी पुणियात्माओं के लिए शान्ति रूपा और दुरात्माओं के लिए प्रोधस्व रूपा हो नदी के रूप से सब के पाप ताप भर लेती हो और चुधा रूप में आकर सब को पाप ताप देती रहती हो कल्यान कारिणी देवी तुमें नमस्कार है पापों का दमन करने वाली गंगा तुमें प्रणाम है भगवती शान्तिकारी तुमें नमस्कार है दरिद्रता का विनास करने वाली देवी तुमें प्रणाम है कण्व के इस प्रकार इस्तुति करने पर उनके सामने दो रूप प्रकट हुए एक तो गंगा का मनोहर स्वरूप और दूसरी छुधा की भयानक मूर्ती दिजस्रेष्ट कण्व ने पुना हाथ जोड कर नमस्कार करते हुए कहा देवी गोदावरी तुम संपूर मंगलों के लिए भी मंगल कारी हो सुभे ब्राम्मी माहेश्वरी वैश्नवी और त्रयम्बका ये सब तुम्हारे ही नाम है तुम्हे नमस्कार है भगवान त्रयम् विखत्प होकर समुद्र में जा मिलती हो तुम्हे नमस्कार है चुदाव देवी तुम्हे समस्थ पापियों के लिए पाप मई दुख मई और लोभ मई हो धर्म अर्थ और काम का नाश्ष करने वाली बे तुम्ही लिए बारं बार नमस्कार है कण्व का यह बचन सुनकर गंगा और चुधा दोनों ही बहुत प्रशन हुईं और बोलीं सुवरत तुम मन वांचित वर मांगों तब कणव ने गंगा जी को प्रणाम करके कहा देवी मुझे मन के अनुकूल भोग बैभव आय धन और मोक्ष प्रदान कीजिए। गंगा से यों कहकर दुज स्रेष्ट कणव ने चुधा देवी से कहा चुधे तुम त्रशना एवं दरद्रता रूपिनी अत्यंत पापमई और रुक्ष सुभाव वाली हो मेरे अत्वा मेरे बंसजों के यहां तुम कभी न रहना जो चुधातुर मनुस्य इस इस्त्रोत्र स तुम्हारी इस्तुति करें उनके दारिद्र और दुख का नास हो जाए जो लोग इस परम पूर्यमे तीर्थ में भक्ति पूर्वक्ष नान दान और जप आदि करें वे धन संपत्ति के भागी हों जो तीर्थ अत्मा अपने घर में इस इस्त्रोत्र का पाठ करें उसे दरि अपने स्थान को चली गई तब से उस तीर्थ के तीन नाम हो गए काणव तीर्थ गंगा तीर्थ और चुधा तीर्थ नारद वह तीर्थ सब पापों को दूर करने वाला और पितरों की प्रसंदता को बढ़ाने वाला है गोदावरी में अहल्या संगम नाम के एक तीर्थ ह जो तीनों लोकों को पवित्र करने वाला है मुनि स्रेष्ट उस तीर्थ की उत्पत्ति का ब्रतान्त सुनों पूर्वकाल की बात है मैंने अत्यंत कुतूहल वश कुछ सुन्दरी कन्याओं की स्रिष्ट की उनमें से एक कन्या सबसे स्रेष्ट और उत्तम लक्षणों से मैं मेरे मन में यह विचार हुआ कि कौन पुरुस इस कन्या का पालन पोशन करने में समर्थ है सोचने पर महर्शी गौतम ही मुझे समस्त गुणों में स्रेष्ट तपस्वी बुद्धिमान समस्त सुभ लक्षणों से सुशोभित और वेद वेदांगों के ग्याता प्रतीत हुए अतह उन्ही को मैंने वह कन्या दे दी और कहा मुनि सेष्ट जब तक यह युवती नो हो जाए तब तक तुम ही इसका पालन पोशन करना युवा अवस्था होने पर पुनह इस साद्वी कन्या को मेरे पांस ले आना यों कहकर मैंने गौतम को वह कन्या समर्पित कर दी गौतम अपने तपोबल से निस्पाप हो चुके थे उन्होंने बिदिपूरबक उस कन्या का पालन पोशन किया और योती होने पर उसे वस्त्रा भूसनों से सुसज़त करके मेरे पांस ले आये उस समय उनके मन में कोई विकार नहीं था अहल्या को देखकर इंद्र अगनी और वरुण आद सब देवता बारी बारी से मेरे पास आये और कहने लगे सुरेश्चर यह कन्या मुझे दे दीजिए इंद्र कातो उसके लिए विसेश आग्रह था महर्शि गौतम की महत्ता गंबीरता और धीरता का विचार करके मुझे बड़ा दिश्मे हुआ मैंने सोचा यह सुमुखी कन्या गौतम को ही देने योग्य है और किसी को नहीं अतह उन्हीं को दूंगा ऐसा निश्चे करके मैंने देवताओं और रिसियों से कहा यह सुन्दरी कन्या उसी को दी जाएगी जो सारी प्रत्वी की परिक्रमा करके दूसरे किसी को नहीं मिलेगी मेरी बात सुनकर सब देवता अहल्या की प्रत्वी की परिक्रमा करने चले गए इसी बीच में काम धेन सुरुभी बच्चा देने लगी अभी बच्चे का आधा सरीर ही बाहर निकला था उसी अवस्था में गौतम ने उसे देखा और उसी को प्रत्वी भाव से देखते हुए उसकी परिक्रमा की साथ ही उन्होंने शिवलिंग की भी प्रतक्षणा की इसके बाद सोचा संपूर देवताओं ने अभी प्रत्वी की एक परिक्रमा भी पूरी नहीं की होगी और मेरे द्वारा दो परिक्रमा पूरी हो गई ऐसा निश् आए और मुझे प्रणाम करके बोले कमलासन बिस्वात्मन आपको बारम बार नमस्कार है ब्रामन मैंने सारी वसुधा की प्रदक्षणा कर ली मैंने ध्यान के द्वारा सब बातें जानकर गौतम से कहा ब्रम्हर्षे तुम ही को यह सुंदरी कन्या दी जाती है वास्तों में तुमने प्रत्वी की परिक्रमा पूरी कर ली जो वेदों के लिए भी दुरबोध है उस धर्म का स्वरूप तुम जानते हो जो गाय आधा प्रसव कर चुकी हो वह साथ द्विपों वाली प्रत्वी के तुल्य है उसकी परिक्रमा कर ली जाए तो समूची प्रत्वी की पर और तपस्या से बहुत संतुष्ट हूँ यों कहकर मैंने गौतम को अहिल्या सौप दी उन दोनों का विवा हो जाने पर देवता लोग प्रतवी की परिक्रमा करके धीरे धीरे आने लगे आने पर सबने अहिल्या के साथ गौतम का विवा हुआ देखा इससे उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ अंत में सब देवता स्वर्ग में चले गए परंत इंद्र के मन में इससे बड़ी इरिशा हुई मैंने प्रसन्न होकर महात्मा गौतम को रहने के लिए ब्रह्मगिरी प्रदान किया जो परंपवित्र समस्त अभिलशित बस्तूं को देने वाला तथा मंग मुनिसेस्ट गौतम वहां अहल्या के साथ बिहार करने लगे इंद्र ने स्वर्ग में भी गौतम की पवित्र कथा सुनी अतह मुनी को उनके आश्रम को और उनकी सुंदरी पत्नी को देखने के लिए वे ब्राम्हन का वेश धारन करके आये वहां आने पर उन्होंने मन में भावना लेकर अहल्या को देखा उस समय वे अपने आपको भी भूल गए देश काल की भी सुधिन रही और रिशी के शाप का भै भी उन्होंने भुला दिया उनका हरदय काम के बशिभूत हो रहा था एक समय महर्शि गौतम मध्यान से पहले की क्रिया समाप्त करके सिस्यों के साथ आश्रम के बाहर गए उस समय औसर देखकर इंद्र ने अपने मन के अनुकूल कारे किया वे गौतम का रूप धारण करके आश्रम में आये और सरवांग सुंदरी अहल्या से बोले प्रिये मैं तुम्हारे गुनों से आकिष्ट हूं तुम्हारे रूप का श्मरण कर के मेरा मन बिजलित हो गया है पाओं गडखा रहे हैं यों कहकर हस्ते हस्ते उन्होंने अहल्या का हाथ पकड़ लिया और आस्रम के भीतर चले गए अहल्या ने उन्हें गौतम ही समझा यह कोई जार पुरुष है यह बात उनके ध्यान में नहीं आई वह इंद्र के साथ सु कि जब वे बाहर से आस्रम पर आते तब प्रियवादनी अहल्या आगे बढ़कर उनका स्वाकत करती प्रिय लगने वाली बात कहती और अपने सद्गुनों से उन्हें संतुष्ट करती थी उस दिन अहल्या को न देखकर परम बुद्धिमान गौतम को ऐसा जान पड़ा मान कोई बड़ी अदभुद बात हो गई मुनिस्रेष्ट गौतम द्वार पर खड़े हैं और सब लोग उनकी ओर देखते हैं अगनिहोत्र और शाला के रक्षक तथा घर में काम काज करने वाले अनुचर उन्हें देखकर बड़े विश्मय में पड़े और भैभीत होकर बोले भगवन यह कैसी बिचित्र बात है कि आप अवी भीतर और बाहर दोनों जगह देखे जाते हैं अहो आपकी तपस्या का ही यह प्रभाव है कि आप अनेक रूप धारन करके बिचरते हैं यह सुनकर गौतम के मन में बड़ा आश्र्य हुआ वे सोचने लगे कि आश्रम के भी इतर कौन गया है उन्होंने पुकारा प्रिये अहले आज तुम मुझसे बोलती क्यों नहीं महर सिका बचन सुनकर अहल्या ने उस जार से कहा अरे तू कौन है जो मुनी का रूप धारन करके तूने मेरे साथ यह पाप कर्म किया है यह कहती हुई वह भै के मारे सहया से सहसा उठकर खड़ी हो गई पाप चारी इंद्र भी मुनी के भै से बिलाव बन गया अहल्या थर थर कांप रही थी उसके वेश भोशा दिगड़ चुके थे अपनी प्यारी पत्नी को कलंकित हुई देख महरशी ने क्रोध में आकर कहा तुमने यह दुस्ताहस कैसे किया उनके इ रज्जावस कोई उत्तर नहीं दिया तब मुनी उस जार की खोज करने लगे इतने में उस बिलाव पर उनकी दृष्टी पड़ी अरे ठीक ठीक बता तु कौन है यद जूट बोलेगा तो मैं तुझे अभी भस्म कर दूँगा इंद्र हाज जोड़कर खड़ा हो गया और बोला तपोभन मैं सची का स्वामी इंद्र हूँ मुझसे ही यह पाप हो गया है मैंने जो कुछ कहा है वह सत्य है ब्राम्भन काम देव के बानों से जिनका हिर्दें बिदीन हो चुका है वे कौन सा दुसकर्म नहीं करते आप करुणा के सागर हैं मुझ महा पापी को ख्यम करें साधु पुरस अपराधी पर भी कठोरता नहीं दिखाते गौतम बोले इंद्र तूने इस्त्री की योनी में आसक्त होकर यह पाप कर्म किया है अतह तेरे शरीर में योनी के सहस्रों चिन हो जाएंगे इसके बाद मुझी ने अहल्या को भी कुपित होकर कहा तू सूख की नदी हो जा अहल्या बोली भगवन जो पापिनी स्त्रियां मन से भी दूसरे पुरुष की कामना करती हैं वे तथा उसके समस्त पूर्वज भी अक्षय नरक में पढ़ते हैं आप कृपा करके मेरी बातों पर ध्यान दें यह इंद्र आपका रूप धारन करके मेरे पास आ गया था ये सब लोग इस बात के साक्षी हैं रक्षकों ने कहा ऐसी ही बात है अहल्या ठीक कहती हैं मुनी ने भी ध्यान के द्वारा सच्ची बात को जान लिया और शान्त होकर अपनी पतिब्रता पत्नी से कहा कल्याणी नदी होने पर जब तुम सरिताओं में गौमती गंगा से मिलोगी उस समय पुनह अपने स्वरूप को प्राप्त कर लोगी महर्शी का बचन सुनकर पतिब्रता अहल्या ने वैसा ही किया गौतमी गंगा से मिलने पर पुनह उसका वही स्वरूप हो गया जैसा मैंने बनाया था तब पह शाथ देवराज इंद्र न यों कहकर इंद्र उनके चरणों में गिर पड़े यह देख महर्शी ने कृपा पूरबक कहा पुरंदर तुम्हारा कल्यान हो तुम गोदावरी के तड़ पर जाओ और उसमें शनान करो इससे तुम्हारे सारे पाप छण भर में धुल जाएंगे तुम्हारे शरीर में योन पूरबक के प्रभाव से ये दो आश्चर्य जनक बातें मैंने देखी हैं अहिल्या नदी होकर पुनह अपने स्वरूप को प्राप्त हुई और सचीपत इंद्र सहस्राक्ष हो गए तब से वह तीर्थ अहिल्या संगम के नाम से विख्यात हुआ उसे इंद्र तीर्थ भी क ब्रह्मा जी कहते हैं उसके बाद बिश्व विख्यात जनस्थान नामक तीर्थ है जिसका विस्तार चार योजन का है वह श्वर्ण मात्र से मनुस्य को मुक्ति देने वाला है पूर्बकाल की बाद है बैवश्वत मनु के वंस में जनक नाम के प्रसिद्ध एक राजा गुणार डवा, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की सिद्ध करने वाली थी जनक में भी यही गुण थे अतह राजा को अपने गुण के अनुरूप सुयोग भार्या मिली बिप्रवर या गिवलक राजा जनक के पुरोहित थे एक दिन राजा ने अपने पुरोहित से पूछा दुज स्रेष्ट बड़े बड़े मुनियों ने यह नर्णे किया है कि भोग और मोक्ष दोनों स्रेष्ट हैं अंतर इतना ही है कि भोग अंत में बिरस हो जाता है और मुक्त नित्य एवं निरविकार है अतह भोग से भी मुक्त को ही स्रेष्ट माना गया है आप बताएं भोग से भी मुक्त की प्राप्ति कैसे होती है सब प्रकार की आसकतियों का त्याक करने से जो मुक्त प्राप्त होती है वह तो अत्यंत दुहसाध्य है अतह जिस उपाय से अत्यंत सुख पूर्बक मुक्ति हो वह बताईए याग्यवल्क बोले राजन साक्षात भगवान वरुन तुम्हारे गुरुजन ससुर और हितकारी हैं उन्हीं के पास चलकर पूछो वे तुम्हें हितका उपदेश करेंगे तदंतर याग्यवलक और जनक दोनों राजा वरुण के पास गए और वहां उन्होंने मुक्ति का मार्ग पूछा वरुण जी ने कहा दो प्रकार से मुक्ति प्राप्त होती है एक तो कर्म करने से और एक कर्म ना करने से वेद में ये हमार्ग निश्चत किया गया है कि कर्म ना करने की अपिक्छा कर्म करना स्रेष्ट है धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष ये चारो पुरुसार्थ कर्म से बधे हुए हैं निपस्रेष्ट कर्म द्वारा सब प्रकार के साध्यों की सिद्ध होती है इसलिए मनुस्य को सब तरह से वैदिक कर्म का अनुस्ठान करना चाहिए इससे वे इस लोक में भोग और मोक्ष दोनों प्राप्त करते हैं अकर्म से कर्म पवित्र है कर्म भिन भिन आस्त्रमों और वर्णों के अनुसार अनेक प्रकार के होते हैं वरणों और आस्रमों में भी चार आस्रम कर्म के द्वारा माने गए हैं उनमें भी ग्रहस्त आस्रम अधिक पूर्ण यदायक है उससे बहोग और मोक्ष दोनों प्राप्त हो सकते हैं यही मेरा मत है यह सुनकर राजा जनक और बुद्धिमान याग्यवल्क ने वरण का पूजन किया और पुनह यह वाद पूछी कि सुरसेस्ट आपको नमस्कार है आप सरवग्य हैं बताईए कौन सा देश और तीर्थ ऐसा है जो भोग तथा मोक्ष प्रदान करने वाला है वरण ने कहा इस प्रत्वी पर भारत वर्ष और उसमें भी दंडक वन पूर्य दायक है इसमें किया हुआ शुभ कर्म मनुस्य को भोग तथा मोक्ष दोनों प्रदान करता है तीर्थों में गौतमी गंगा स्रेष्ट हैं वे मुक्त दायनी मानी गई हैं वहां यग्य और द अपनी पूरी में लोट आये फिर गंगा तीर्थ पर जाकर राजा जनक ने अस्वमेध आद यग्य किये और विप्रवर याग्य वल्क ने उन यग्यों में आचारे का कारे किया गोतमी गंगा के तटपर यग्य करने से राजा को मोक्ष की प्राप्ति हुई तत्पश्चा जनक वंस के बहुत से राजा क्रमसव वहाँ आकर यग्य करते और गोदावरी की कृपा से मोक्ष के भागी होते तवी से यह तीर्थ जनस्थान के नाम से विख्यात हुआ जनकों का यग्य स्थान होने से उसका नाम जनस्थान पढ़ गया वहाँ अशनान दान और पितरों का तरपन करने से तथा उस तीर्थ का चिंतन करने वहाँ जाने और भक्ति पूर्वक उसका सेवन करने से मनुस्य सब अविलसित बस्तूओं को पाता और मोख्ष का भागी होता है अरुणा और वरुणा नामक दो परम पवित्र नदियां है उन दोनों का गोदावरी में संगम हुआ है जो बहुत ही पवित्र तीर्थ है उसकी उतुपत्य की कथा सब पापों का नाश करने वाली है उसे बताता हूँ सुनों महर्जिक अस्यप के जेश्ट पुत्र आदित्य सूर्य समस्त लोकों में बिख्यात है वे तीनों लोकों के नेत्र है उनकी किरणे अत्यंत दुस्सह है भगवान सूर्य के रथ में साथ गोड़े जुते होते हैं सूर्य देव संपूर्ण लोकों द्वारा पूजित है उनक अपने स्वामी के तीप्र ताप का सहन नहीं हो पाता था वह सदा इसी चिंता में पड़ी रहती कि मुझे क्या करना चाहिए उसा के दो गुद्धिमान पुत्र थे वैवश्वत मनू और यम्य। एक कन्या भी थी जो परम पवित्र यमुना नदी के रूप में बिख्यात ह एक दिन उसा ने अपने ही समान रूप वाली अपनी चाया उत्पन की और उससे कहा तू मेरी ही जैसी होकर मेरी आग्या से पती की सेवा तथा मेरे पुत्रों का पालन कर मैं जब तक लोट ना आऊं तब तक तुम ही पती के प्रेशी बन कर रहो यह रहस्य किसी को न बताना मेरी संतानों पर भी यह भेद प्रकट न होने पाए छाया ने बहुत अच्छा कहकर उसा की आग्या स्विकार कर ली और उसा घर से निकल गई उसने तपस्या के लिए उत्तर कुरू नामक देश को प्रस्थान किया वहाँ पहुँचकर उसने घोडी का रूप दारण करके क पति ब्रता उसा पर पुरुष की आसंका से भाग कर भारत वर्ष में गौतमी के तटपर आई वहाँ उसका पती के साथ समागम हुआ जिससे अस्चनी कुमारों की उत्पत्ति हुई वह अस्थान अस्चतीर्थ भानुतीर्थ और पंचवटी आस्रम के नाम से विख्यात वे गौतमी तटपर अपने पिता से मिलने के लिए अरुना वरुना नामक नदियों के रूप में आई थी उन दोनों का जहां गंगा में संगम हुआ है वह बहुत उत्तम तीर्थ है उसमें भिन भिन देवतों और तीर्थों का प्रतक प्रतक समागम हुआ है उत्त संगम मे 27,000 तीर्थों का समुदाय है वहां किया हुआ अशनान और दान अक्षे पूर्य देने वाला है नारद उस तीर्थ के स्मरण कीर्थन और स्रमण से भी मनुस्य सब पापों से मुक्त हो धर्मवान और सुखी होता है गारुन तीर्थ और गोवर्धन तीर्थ की महिमा ब्रह्मा जी कहते हैं नारद गारुन नामक तीर्थ सब बिग्णों की शांति करने वाला है उसके प्रभाव का वड़न करता हूँ ध्यान दे कर सुनो शेश नाग के एक महावली पुत्र था जो मडिनाक के नाम से प्रसिद्ध हुआ उसे सदा गरुन का भै बना रहता था अतह उसने अपनी भक्ति के द्वारा भगवान शंकर को संतुष्ट किया प्रसन्न होने पर भगवान महेश्वर ने कहा नाग कोई वर मागो नाग ने कहा प्रभो मुझे गरुन से अभैदान दीजिए भगवान शिव ने कहा ऐसा ही होगा तुम्हें गरुन से भै नो हो वरदान पाकर मडिनाग गरुन से निर्भै होकर बाहर निकला वह छीर सागर के समीप जहां भगवान विश्णु सेयन करते हैं इधर उधर विचरने लगा जहां गरुन निवास करते थे उस स्थान पर भी वह जाया करता गरुन ने उस नाग को निर्भै विचरते देख पकड़ लिया और अपने घर में लाकर डाल दिया इस बीच में नंदी ने जगदीश्वर भगवान सिव से कहा देवेश्वर अब मरी नाग नहीं आता है जान पड़ता है गरुन ने उसे खा लिया या बाध रखा है यदि वह जीवित होता तो यहां आये बिना न रहता नंदी की बात सुनकर भगवान शिव ने नाग की अवस्था को जान लिया और कहा वह नाग गरुन के घर में बधा पड़ा है तुम शीग्र जाकर जगदीश्वर भगवान विश्णू की स्तुति करो और गरुन के द्वारा बंधन में डाले हुए नाग को मेरे कहने से ले आओ प्रभु की बात सुनकर नंदी श्वयंग ही लक्ष्मी पती के पास उपस्थत हुए और भगवान शिव की कही हुई बातों वहा निवेदन की तब भगवान नारायन ने प्रसन्न होकर गरुन से कहा बिनता नंदन मेरी बात मानकर नंदी को वह नाग लोटा दो गरुन ने नाग देना सुईकार नहीं किया और गर्व से कहा मैं आपका भृत्य हूँ मैं नाग को लाया आप उसे नंदी को दे रहे हैं स्वामी तो सेवक को देया करते हैं परन्तों आप तो मेरी प्राप्य वस्तू को छीन रहे हैं मेरी शक्ति आप जानते ही हैं मेरे ही बल से तो आपने संग्राम में दैट्टियों पर विजय प्राप्त की है भगवान विश्णु ने गरुण की बात सुनकर सब के सामने हस कर कहा पक्षी राज ठीक है तुम्हारे ही बल से मैंने असरों पर विजय पाई है फिर भगवान ने क्रोध ना करके कहा गरुण मैं मानता हूँ तुम में बिलक्षन शक्ति है पर तुम मेरी इस कनिस्ट उंगली को तो वहन करो इतना कहकर भगवान ने अपनी अंगली गरुण के मस्तक पर रख दी गरुण उंगली का भार सह नहीं सके तब गरुण ने दीन भाव से लज्जित होकर हाथ जोड़ कर प्रार्थना की और कहा मैं आपका अपराधी हूँ मेरा परित्रान कीजिए फिर उन्होंने माता लक्ष्मी से प्रार्थना की लक्ष्मी ने कृपा कुल होकर जनार्दन से कहा नाथ विपन भृत्य गरुण की रक्षा कीजिए तब भगवान ने नंदी से कहा नंदी के स्वर तुम गरुण के साथ ही नाग को महादेव जी के पास ले जाओ बहुत अच्छा कहकर नंदी गरुण और नाग के साथ धीरे धीरे शंकर जी के पास गए और सब समाचार उन्हें कह सुनाया तब शंकर जी ने गरुण से कहा महाबाहो तुम लोक पावनी गौतमी गंगा के पास जाओ वे समस्त अभिष्ट वस्तुओं को देने वाली है उस शान्ति मई सरिता में शनान करने से तुमें समस्त एक्ष्ट वस्तुओं सौगूनी अथमा सहस्र गुनी होकर मिलेंगी गरुण जो सब तकार के पापों से संतप्त हैं दुरदैव से जिनका उद्योग नस्त हो गया है उन प्राणियों के लिए मनो वांचित फल देने वाली गोदावरी नदी ही शरण है भगवान शिव की यह बात सुनकर गरुण प्रणाम करके चले गए गोदावरी के तट पर पहुंचकर उन्होंने जलने स्नान किया तथा भगवान शिव तथा विष्णू के चरणों में मस्तक जुगाया फिर उनमें पूर्ववत वेग आ गया और वे उड़कर भगवान विष्णू के समीप चले गए तब से वह समस्त अविस्ट वस्तूओं को देने वाला तीर्थ गारुन तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ वक्स नारत मनुस्य मन और इंद्रियों को शन्यम में रखते हुए वहां शनान आद जो भी कर् वह सब अक्षे तथा सिव और विष्णू को प्रिय लगने वाला होता है उसके आगे सब पापों का नाश करने वाला गोबर्धन तीर्थ है वह पितरों के लिए पूर्य जनक तथा श्मर्ण मात्र से पाप दूर करने वाला है नारत मैंने उसका प्रभाव प्रतक्ष वह दो पहर हो जाने पर भी हल से बैलों को खोलता नहीं था उनके दोनों बगल में और पीठ पर चावुक मारता रहता था उसके दोनों बैल सदा आखों से आंसु बहाते रहते थे एक दिन काम धेन गौ जगन माता सुरभी ने नंदी से सब हाल कहा नंदी ने भी खिन होकर भगवान शंकर को सब बातें बताई तब भगवान शंकर ने नंदी से कहा तुम्हारी प्रतेक बात सिद्ध हो महादेव जी की यह आग्या पाकर नंदी ने समस्त गोजाति को अपने में समीट लिया स्वर्ग लोग और मृत्य लोग की समस्त गौवें अर्दिश्य हो गई तब देवताओं ने मेरे पास आकर कहा भगवन गवों के बिना जीवन ही नहीं रह सकता उस समय मैंने देवताओं से कहा जाओ भगवान शंकर से आचना करो तदंतर उन्होंने भगवान शंकर की तिस्तुति करके उनसे सब हाल कहा महादेव जी ने भी देवताओं को उत्तर दिया इस विसे में नंदी जानते हैं तब सब देवता नंदिकेश्वर के पास जाकर बोले हमें जगत का उपकार करने वाली गौवें दीजिये नंदी बोले आप लोग गोयग्य कीजिये तभी दिब्य और मानस गौवें आयोजन किया फिर वहां से गौवें बढ़ने लगी तभी से वह तीर्थ गोवर्धन नाम से प्रसिद्ध हुआ वह देवताओं की प्रीति बढ़ाने वाला है मुनिशेष्ट वहां किया हुआ केवल स्नान भी सहस्त्र गोदानों का फल देने वाला है स्वेत तीर्थ शुक्रतीर्थ और इंद्रतीर्थ का महात्म ब्रह्मा जी कहते हैं नारद स्वेत तीर्थ तीर्थ तीनों लोकों में बिख्यात है उसके स्रमण मात्र से मनुष्य सब पापों से छुटकारा पा जाता है पूर्व काल में सेत नाम के एक ब्राम्हण थे जो महर्श गोतम के प्रिय सखा थे वे गोदावरी के तक पर रहकर अतितियों के स्वागत सत्कार में लगे रहते और मन बाड़ी तथा क्रिया द्वारा भगवान शिव का भजन करते थे वे सदा भगवान सदासिव की पूजा और ध्यान करते रहते थे शिव के भजन में ही उनकी आयू पूरी हो गई तब यमराज के दूत उन्हें ले जाने के लिए आये परन्तु नारज जी वे ब्राम्हण देवता के घर में प्रवेश ना कर सके जब ब्राम्हण के मृत्यू का समय बतीत हो गया तब चित्रक ने मृत्यू से पूछा मृत्यू स्वेत का जीवन समात हो चुका है वह अब तक क्यों नहीं आया तुम्हारे दूत भी अभी तक नहीं लोटे ऐसा होना उचित नहीं है यह सुनकर मृत्यू को बड़ा क्रोध हुआ और वे स्वेंग ही स्वेत के घर पर पढ़ारे उनके दूत भैभीत होकर बाहर ही खड़े थे उन्हें देखकर मृत्यू ने पूछा दूतों यह क्या बात है दूत बोले स्वेत भगवान शिव के द्वारा सुरक्षत हैं हम उनकी ओर आँख उठाकर देख भी नहीं सकते जिनके ऊपर भगवान शंकर प्रसन्न हो जाएं उन्हें भैक ऐसा तब मृत्यू ने अपना फंदा हाथ में लेकर स्वेंग ही ब्राम्मण के घर में प्रवेश किया ब्राम्मण तो भक्त पूरुबक्त भगवान शिव की पूजा कर रहे थे उन्हें न तो मृत्यू क कर पूछा मृत्यु देव यहां क्या गरेगते हो मृत्यू ने उत्तर दिया मैं स्वेत को ले जानी के लिए आया हूं अतह इनहीं को देखता हूं भैरों ने कहा लौट जाओ मृत्यू ने स्वेत पर अपना फंदा फेका यह देखकर भैरों कुपित हो उठे उन्होंने श गिर पड़े मित्य को मरा देख यमदूत भाग गए उन्होंने मित्य के बद का समाचार यमराज से कहा यह सुनकर महिश वाहन यमराज को बड़ा क्रोध हुआ उन्होंने अधिक बलवान चित्र गुप्त अपनी रक्षा करने वाले यमदंड महिश भूत वेताल तथा आधि व्याधियों को सीघरता पूरबक चलने का आदेश दे तुरंत वहां से प्रस्थान किया अपने साथियों सहित यमराज उस स्थान पर पहुँचे जहां दुज स्रेश्ट स्वेट भगवान शिव की आराधना में सनलग्न थे उस समय यमराज तथा भगवान शिव के पारस साथ ही दक्षिन दिशा के स्वामी अत्यंत बलवान यमराज को भी मौत के घाट उतार दिया मरने से बचे हुए यमदूतों ने भगवान सूर्य को यह सब समाचार कह सुनाया यह अद्भुत बात सुनकर सूर्य समस्त देवताओं और लोगपालों के साथ मेरे समीप आये फिर मैं भगवान विश्णू, इंद्र, अगनी, वरुन तथा अन्य बहुत से देवता यमराज के पास गए वे गोदावरी के तट पर मरे पड़े थे यमराज को सेना रहित मरा देख देवता भैसे ब्याकुल हो उठे और हाथ जोड़कर बारं बार भगवान शिव की प् भक्त सदाही प्रिय हैं तथा आप दुस्टों का बद किया करते हैं संसार के आद सष्टा नीलकंट आपको नमस्कार है नमस्कार है ब्रह्म प्रिय आपको नमस्कार है देव प्रिय आपको नमस्कार है बिप्रवर्शेत आपके भक्त हैं इनकी आयुछीड हो जाने पर भी यम आदि सब लोग इन्हें ले जाने में समर्थ ना हो सके आपका अपने भक्तों पर ऐसा महान प्रेम देखकर हम सब को बड़ा संतोस हुआ नात सचमुच ही आप बड़े भक्त वस्सल है जो लोग आप जैसे दयालु परमेश्वर की सरण में आ गए हैं उन्हें यमराज भी नहीं देख सकता यह जानकर ही सब लोग पराभक्ती के साथ आपका भजन करते हैं शंकर जी आप ही इस जगत के स्वामी हैं क्या यह बात आप भूल गए आपके बिना यह व्यवस्था करने में कौन समर्थ हो सकता है इस प्रकार इस्तुति करने वाले देवताओं के समक्ष भगवान शंकर स्वैंग प्रगट हो गए और बोले देवताओं तुम्हें क्या दूँ देवताओं ने कहा देवेश्वर ये सूर्य के पुत्र धर्म हैं जो समस्त देहधारियों का नियंत्रन करते हैं इन्हें धर्म और अधर्म की विवस्था में नियुक्त किया गया है ये लोग पाल है अपराधी और पापी नहीं हैं अतह इनका बद नहीं होना चाहिए इनके बिना ब्रह्मा जी का कोई कार नहीं चल सकता इसलिए सेना और वाहनों सहित यमराज को जीवित कर दीजिए नात महात्माओं के सामने की हुई प्रार्थना सफल ही होती है वह कभी व्यर्थ नहीं होती भगवान शिव बोले देवताओं मेरी बात सुनो जो मेरे तथा भगवान विष्णु के भक्त हैं गौतमी गंगा का निरंतर सेवन करने वाले हैं उनके स्वामी हम लोग स्वेंग ही हैं मृत्युका उनके उपर कोई अधिकार नहीं है यमराज को तो कभी उनकी बात तक नहीं चलानी चाहिए ब्याद आधिके द्वारा उनका पराभव करना कदा के उचित नहीं है जो मेरी शरण में आते हैं वे ततकाल मुक्त हो जाते हैं यमराज को तो चाहिए अपने अनुचरों सहित उन्हें प्रणाम करें बहुत अच्छा कहकर देवताओं ने भगवान शिव की बात का अनुमोधन किया तब भगवान शिव ने अपने वाहन नंदी से कहा तुम गौतमी का जल लेकर मरे हुए यमराज आधि के शरीर पर छि इससे वे जीवित होकर उठ बैठे और दक्षण दिशा की ओर चले गए गौतमी के उत्तर तट पर विश्णु आधि सब देवता ठहर गए और देवाद देव महिस्वर की पूजा करने लगे उस समय वहां एक लाख बारह हजार तीर्थ एकत्रत हुए थे इसी प्रकार गो मृत्यु देवता मरकर गिरे थे वह अस्थान मृत्यु तीर्थ कहलाता है वहां किया हुआ असनान और दान सब पापों का नाश करने वाला है उसके महात्म का स्रमण पठन और श्मरण अंतह करन के मल को दोने वाला और सब लोगों को भोगत था मोक्ष प्रदान करने वाला इसके आगे सुक्रतीर्थ है जो मनुस्य को सब प्रकार की सिद्ध देने वाला है वह सब पापों को शांत करने वाला तथा सब प्रकार की व्याधियों का नाशक है अंगिरा और भ्रिगु ये दो परम धर्मात्मा रिशी हुए इन दोनों के दो दो पुत्र हुए जो बड़े ही विद्वान और रूप तथा बुद्ध से सुशोवित थे अंगिरा के पुत्र का नाम जीव और भ्रिगु के पुत्र का नाम कवी ये दोनों अपने माता पिता के अधीन रहते थे जब दोनों का यग्यो पवीत संसकार हो गया तब उनके पिता परस पर कहने लगे हम दोनों में से एक ही इन दोनों पुत्रों का सिक्षक हो इससे एक ही सासन करेगा और दूसरा सुख से बैठा रहेगा यह सुनकर अंगिरा ने कहा मैं कभी को भी अपने पुत्र के समान ही पढ़ाऊंगा वह सुख पूर्बक मेरे यह रहे अंगिरा की बात सुनकर ब्रिगु ने कहा ठीक है और उनोंने अपने पुत्र शुक्र को अंगिरा की सेवा में सौप दिया परन्तु अंगिरा उन दोनों बालकों में बिशम बुद्ध रखते थे इसलिए दोनों को प्रथक प्रथक पढ़ाते थे बहुत दिनों तक किसी प्रकार चलता रहा तब एक दिन सुक्र ने कहा गुरुदेव आप मुझे प्रति दिन बिशम भाव से पढ़ाते हैं आचारे अब मैंने आपको अच्छी तरह समझ लिया है आपको बारम बार नमस्कार करता हूँ अब दूसरे किसी गुरु के यहां जाओंगा मुझे जाने की आग्यां दीजिए इस प्रकार गुरु और व्रिहस्पति से पूछ कर उनकी आग्यां ले शुक्र चले गए उन् इन्ही सब बातों का बिचार करते हुए शुक्र ने महा फ्राग्य गौतम के पास जाकर पूछा मुझे स्रेष्ट बताईए कौन मेरा गुरु हो सकता है जो तीनों लोकों का गुरु हो उसी के पास मैं जाओंगा गौतम ने कहा जगत गुरु भगवान शंकर ही गुरु हो ने योग्य हैं शुक्र ने पूछा मैं कहा रहकर शंकर जी की आराधना करूं गौतम जी बोले गौतमी गंगा में शनान करके पवित्र हो इस्तरोत्रों द्वारा भगवान शंकर को संत्विप्र करो संतुष्ट होने पर वे जगदीश्वर तुहें विद्ध्या प्रदान करेंगे गौतम के कहने से शुक्र गोदावरी के तट पर गए और वहां शनान करके पवित्र हो भगवान शिव की स्तुती करने लगे शुक्र बोले प्रभो मैं बालक हूँ मेरी बुद्धी बालक की ही है और आप बाल चंद्रमा को मस्तक पर धारण करने वाले हैं मुझे आप की स्तुती करने का कुछ भी ग्यान नहीं है केवल आपको नमस्कार करता हूँ गुरू ने मुझे ट्याग दिया है मेरा कोई सुहिर्द अथवा सखा नहीं है आप ही सब प्रकार से मेरे प्रभू है जगनात आपको नमस्कार है आप गुरू वालों के भी गुरू और बड़ों से भी बड़े हैं मैं छोटा बच्चा हूँ मुझ पर कृपा कीजिए जगन में आपको नमस्कार है सुरेश्वर मैं बिद्या के लिए आपकी शरण में आया हूँ मुझे आपकी स्वरूप का कुछ भी ग्यान नहीं है आप सैंग ही कृपा करके मेरी ओर देखें लोक साक्षी सिव आपको नमस्कार है सुक्र के इस प्रकार स्तुती करने पर भगवान शंकर प्रसन होकर बोले वस तुम्हारा कल्याण हो तुम इच्छा नुसार वर मांगो भले ही वह देवता के लिए भी दुरलव क्यों नहो उदार बुद्धी कभी ने भी हाथ जोड़ कर कहा नाथ ब्रह्मा आदि देवताओं तथा रिशियों को भी जो विद्ध्या नहीं प्राप्त हुई हो उसके लिए मैं याचना करता हूँ आप ही मेरे गुरु और देवता हैं ब्रह्मा जी कहते हैं सुक्र ने जब इस प्रकार प्रार्थना की तब देव स्रेष्ट भगवान शियों ने उन्हें मृत संजीवनी विद्ध्या प्रदान की जिसका ज्यान देवताओं को भी नहीं था साथ ही उन्होंने लोकिकी, बैदिकी तथा अन्यान विद्ध्याएं भी दी जब साक्षात भगवान संकर ही प्रसन हो गए थे तब क्या बाकी रह जाता वह महा बिद्ध्या पाकर शुक्र अपने पिता और गुरू के पास गए अपनी बिद्ध्या से पुजित हो वे दैत्यों के गुरू हुए किसी समय कुछ कारण वस ब्रहश्पति के पुत्र कच ने सुक्राचार से मृत संजीवनी बिद्ध्या प्राप्त की कच से ब्रहश्पति ने और ब्रहश्पति से प्रथक प्रथक देवताओं ने उस विद्ध्या को ग्रहण किया गौतमी के उत्तर तट पर जहां भगवान महेश्वर की आराधना करके शुक्र ने विद्ध्या पाई थी वह स्थान शुक्र तीर्थ खेलाता है मित्य संजीवनी तीर्थ भी उसका नाम है वह आयू और आरोग की विद्धि करने वाला है वहां स्नान दान आद जो कुछ भी शुब कर्म किया जाता है वह अक्षय पूर्य देने वाला होता है सुक्र तीर्थ के बाद इंद्र तीर्थ है वह ब्रह्म हत्या का विनाश करने वाला है उसके स्मर्ण मात्र से पाप राश तथा कलेस समुदाय का नास हो जाता है नारद पूर्ब काल की बात है जब इंद्र ने ब्रित्ता सुर का वद किया तब ब्रह्म हत्या उनके पीछे लग गई उसे देखकर इंद्र को बड़ा भै हुआ वे इधर उधर भागने लगे किन्त जहां जहां वे जाते ब्रह्म हत्या उनका पीछा नहीं छोड़ती तब वे एक बहुत बड़े सरोवर में प्रवेश करके कमल की नाल में छिप गए और उसमें तंतु की भात होकर रहने लगे ब्रह्म हत्या भी उस सरोवर के तट पर एक हजार दिब्व वरसों तक बैठी रही इस बीच में सब देवता बिना इंद्र के हो गए थे उन्होंने आपस में सलाह की किस प्रकार इंद्र प्रगठ हों उस समय मैंने देवताओं से कहा ब्रह्म हत्या के लिए दूसरा स्थान दे दिया जाए और इंद्र को शुद्ध करने के लिए गोदावरी नदी में नहलाया जाए उसमें शनान करने से इंद्र पुना शुद्ध हो जाएंगे इंद्र का प्रथम अविशेक नर्मदा तटपर हुआ वहां उनके मल का शोधन होने के खारण उस देश का नाम मालो पड़ा तत पश्चात हुए गोतमी गंगा के तटपर लाए गए वहां पूर्या नदी के जल में गोतमी का जल लाकर उसी से समस्त देवता रिशी मैं विश्णू वसिस्ट गोतम अगस्त अत्रि कश्चप अन्यान्य रिशी यक्ष तथा पन्नगों ने इंद्र का अविशेक किया तत पश्चात मैंने उन्हें अपने कमंडलू के जल से भी अविशक्त किया इस प्रकार वहां पूर्या और सिक्ता दो नदिया हो गई और वे दोनों गोतमी गंगा में आकर मिली उन दोनों के संगम मुन्यों द्वारा सेवित विख्यात तीर्थ बन गए तब से उस हजार मंगल में तीर्थ निमास करने लगे उन तीर्थों में तथा विशेस्तह संगम के जल में जोश्नान दान किया जाता है वह सब अक्षे जानना चाहिए इसमें अन्यता विचार करने की आवश्यक्ता नहीं है जो इस पवित्र उपाख्यान को पढ़ता अथमा सुनता ह वह मन वाणी शरीर और क्रिया द्वारा होने वाले समस्त पापों से मुख्त हो जाता है पौलत्स अग्मी और रिणमोचन नामक तीर्थों का महात्म ब्रह्मा जी कहते हैं उसके आगे पौलत्स तीर्थ है जो मनुस्य को सब प्रकार के सिद्ध देने वाला है मैं उसके प् राज की भी प्राप्ति कराता है बिश्रवा मुनिके जेश्ट पुत्र कुबेर जो रिद्धिस्द्धिसे संपन्न और उत्तर दिशा के स्वामी हैं पहले लंका के राजा थे उनके सोतेले भाई रावण कुम्भकरण और विभीशन बड़े बल्वान थे यद्यब वे भी बिश्रवा के ही पुत्र थे तथा राक्षस पुत्री कहकसी के गर्व से उत्पन होने के कारण राक्षस कहलाते थे वे तीनों भाई तपस्या करने के लिए वन में गए वहां उन्होंने बड़ी भारी तपस्या की और मुझसे वरदान प्राप्त किया तदंतर अपने मामा मारीच के तथा नाना और माता के कहने से रावण ने कुबेर से लंका की राजधानी अपने लिए मांगें इस बात को लेकर दोनों भाईयों में भारी शत्यता हो गई फिर तो देवताओं और दानों में भयंकर युद्ध हुआ रावण ने अपने बड़े भाई कुबेर को युद्ध में हरा कर पुस्पक विवान और लंका पुरी पर अधिकार जमा लिया और तीनों लोकों में घोसना करा दी कि जो मेरे भाई को आश्रे देगा वह मेरे हाद से मारा जाएगा कुबेर को कहीं आस्रे न मिला तब वे अपने पितामह पुलत्स के पास गए और उन्हें प्रणाम करके बोले मेरे दुष्ट रहता ने मुझे लंका से निकाल दिया बताईए अब मैं क्या करूँ अब मेरे लिए दैव अत्मा तीर्थ ही आस्रे आश्रन है पौत्र की यह बात सुनकर पुलत्स जी ने कहा बेटा तुम गौत्मी गंगा में जाकर भगवान शंकर के स्तुति करो वहाँ गंगा के जल में रावन का प्रवेश नहीं हो सकता अतह मेरे साथ वहाँ चलकर कल्याणवई सिर्ध प्राप्थ करो कुबेर ने बहुत अच्छा कहकर उनकी आज्या स्विकार की और पत्नी पिता माता तफा ब्रद्ध महरसि पुलत्स के साथ गौत्मी गंगा के थटपर गए वहाँ गंगा में शनान करके पवित्र हो कुबेर भोग मोक्ष के दाता देव देवेस्वर भगवान शिव की इस्तुति करने लगे शंभो आप ही इस चराचर जगत के स्वामी हैं दूसरा कोई नहीं जो लोग आपकी भी अवहेजना करके मोहवश ध्रिश्टता करते हैं वे शोक के ही योगे हैं आप अपनी आठ मूर्तियों द्वारा संपूर्ण जगत का भरण पोशन करते हैं आपकी आज्यां से ही सब लोग चेस्टा करते हैं तथा आप बिद्वान पुरुष ही आपकी महिमा को कुछ-कुछ जान पाते हैं अज्यानी पुरुष आप पुरातन प्रभु को कभी नहीं जान सकता एक दिन जगदंबा पारवती ने अपने शरीर के मैल से एक पुतला बनाकर रख दिया और परि की कृपा द्रिष्टी हुई और विघनों का राजा घणेश बन गया अहो महेस्टर की द्रिष्टी का कितना अद्बुत प्रभाव है जब काम देव भस्म हो गया और रती उसके लिए विलाप करने लगी तब दया मई माता पारवती ने आंसु बहाते हुए आपकी और दे हो गया और रती की मनो भूमि में प्रगट हो गया इस प्रकार उमा सहित महादेव जी की कृपा से रती ने पूर्ण सवभाग्य प्राप्त किया इस प्रकार पिस्तुति करने पर भगवान शंकर कुबेर के सामने फ्रकट हुए उन्होंने वर मांगने के लिए कहा किन्तु ह हरसा तिरेक के कारण कुबेर के मुख से कोई बात नहीं निकली इसी समय आकाश बाणी हुई उसने मानो पुलत्स बिश्रवा और कुबेर के हार्दिक अभिप्राय को जानकर यह कल्याड मैं वचन कहा भगवन ये लोग धन का प्रभुत्त प्राप्त करना चाहते हैं इनके के लिए भविस्य भूत्सा बन जाए जिस बस्तू को ये किसी के लिए देना चाहें वह दी हुई के समान हो जाए तथा जो बस्तू ये स्वैंग प्राप्त करना चाहें वह पहले ही इनके सामने प्रस्तत हो जाए ये भगवान शंकर की आराधना करके इस बात की अविलासा रखते हैं कि हमारे शत्रू परास्त हों दुख दूर हो जाए दिक्पाल का पद प्राप्त हो धन का प्रभुत्त मिले अपरमित दान शक्ति हो साथ ही इस्त्री और पुत्र का सुख भी बना रहे कुबेर ने वह आकाश बाड़ी सुनकर तशूल धारी भगवान संकर से कहा द पुलत्स विश्रवा और कुबेर का वरदान से अविनंदन करके भगवान शिव अंतरधान हो गए तब से उस तीर्थ के तीन नाम पड़े पौलस्य तीर्थ धनद तीर्थ और वैश्रवस तीर्थ वह समस्त कामनाओं को देने वाला शुब तीर्थ है वहां अश्नान आद जो कुछ भी पूड़े कर्म किया जाता है वह अधिक पूड़े दायक होता है पौलस्य तीर्थ के बाद अग्न तीर्थ है वह सब यग्यों का फल देने वाला और समस्त विगनों को शांत करने वाला है उस तीर्थ का फल सुनो अग्न के भाई जात वेदा हैं जो जात है गोदावरी के तड़ पर रिशियों के यज्यमंडप में यज्य हो रहा था अग्ने के प्रियभाई जात वेदा देवताओं के हविश्य का वहन कर रहे थे उसी समय दिती के बलवान पुत्र मधू ने प्रधान-प्रधान रिशियों और देवताओं के देखते जात वेदा को मार डाला। संपून देवता, रिशी और पितर आये और यह सोच कर कि बिना अगनिके हम जीवित नहीं रह सकते उनकी स्तुति करने लगे इतने में ही जल के भीतर उन्हें अगनिका दर्शन हुआ उन्हें देखकर देवता बोले अगने आप हविस्य के द्वारा देवताओं को कब्य, साध्ध से पितरों को तथा अन्न को पचाने और बीज को गलाने आदि के द्वारा मनुस्य को जीवित कीजिए अगने ने उत्तर दिया मेरा छोटा भाई जो इस कारे में समर्थ था चला गया आप लोगों का काम करने में जात वेदा की जो गती हुई वह मेरी भी हो सकती है अतह मुझे आप लोगों के कारे साधन में उत्साह नहीं है तब देवताओं और रिशियों ने सब प्रकार से अगने की प्रार्थना करते हुए कहा हब व्यवाहन हम लोग आपको आयू कर्म करने में उत्साह और सरबत्र व्यापक होने की शक्ति देते हैं साथ ही प्रयाज और अनुयाज भी देंगे देवताओं के आप ही स्रेष्ट मुख होंगे पहली आहुतियां आपको ही मिलेंगी आप जो द्रब्द हमें देंगे वही हम भोजन करेंगे इस आश्वासन से अगने देव प्रसन्न हुए उन्हें इस लोग और परलोग में ब्यापक रहने की शक्ति प्राप्त हुई वे सरबत्र निर्भय हो गए जातवेदा, ब्रिहद्भान, सप्तार्च, नील लोहित, जल गर्भ, समी गर्भ और यग्य गर्भ इन नामों से उन्हीं का बोध होने लगा देवताओं ने अगनी को जल से निकाला और जातवेदा और अगनी दोनों के पद पर उनका विशेक किया कारे सिद्ध होने पर देवताओं अपने अपने स्थान को चले गए तभी से वह स्थान वहन तीर्थ कहलाता है वहाँ साथ सौ उत्तम तीर्थों का निवास है जो जितात्मा पुरुस उस तीर्थ में शनान और दान करता है उसे अस्वमेध यग्य का पूरा फल प्राप्त होता है वहीं देवतीर्थ अग्नितीर्थ और जातवेदस तीर्थ भी है अग्निद्वारा अस्थापित अनेक वरणों के सिवलिंग का भी वहाँ दर्शन होता है उसके दर्सन से सब यग्यों का फल प्राप्त होता है उसके बाद रिण मोचन नामक तीर्थ है जिसके महत्त को बेदवेता पुरस जानते हैं नारद मैं उसके स्वरूख को बतलाता हूँ मन लगा कर सुनू कक्षीवान का जेश्ट पुत्र प्रतुस्रवा था वह बैराग्य के कारण न तो विवाह करता था और न अगनिहोत्र ही काक्षीवान का कनिश्ट पुत्र भी विवाह के योग्य हो गया था तो भी उसने परिवित्त होने के भैसे विवाह और अगनिहोत्र नहीं किये तब पितरों ने काखशीवान के दोनों पुत्रों से प्रथक-प्रथक कहा कि तुम देवरिण, रिशीरिण और पित्र रिण से मुक्त होने के लिए विवाह करो जेश्ट पुत्र ने कहा नहीं कैसा रिण और कौन उस से मुक्त होता है उनके जल में शद्धा पूर्वक्ष नान और तरपन करो गौत्मी का दर्शन बंदन और ध्यान करने से वे समस्त कामनाएं पूर्ण करती हैं वहां शनान करने के लिए कोई देश काल और जात आदिका नियम नहीं है गौत्मी में शनान करने से बड़े भाई पर कोई रिण नहीं रहता और छोटा भाई परिवित नहीं होता पितरों के आदेश से काक्षीवान का जेश्ट पुत्र प्रिथुश्रवा गौत्मी में शनान और तरपन करके तीनों रिणों से मुक्त हो गया तब से वह तिर्थ रिणमोजन कहलाता है वहाँ शनान और दान करने से रिणमान मनुस्य स्रौत स्मार्थ तफा अन्य रिणों से भी मुक्त होकर सुखी हो जाता है ब्रह्मा जी कहते हैं इसके बाद सुपर्णा संगम तथा काद्रवा संगम नामक तीर्थ हैं जो भगवान महेश्वर गंगा के तड़ परिस्थित हैं वहीं अगनिकुंड, रुद्रकुंड, विश्नुकुंड, सूर्यकुंड, सोमकुंड, ब्रह्मकुंड, कुमारकुंड तथा वरुनकुंड भी हैं उस स्थान पर अफसरा नाम की नदी गौतमी गंगा में मिली है उस इस से आगे पुरुर्वस नामक तीर्थ हैं उसके दर्शन की तो बात ही क्या श्मरन मात्र से ही पापों का नाश हो जाता है एक समय राजा पुरुरवा ब्रह्माजी की सभा में गए, वहां देव नदी सरस्वती ब्रह्माजी के पास बैठी हस रही थी उस रूपवती देवी को देखकर राजा ने उर्वशी से पूछा ब्रह्मा जी के पास यह रूपवती साध्वी स्त्री कौन है यह तो सबसे सुंदरी युगती है और अपने सौंदर्य के प्रकास से इस सभा को उद्दिप्त कर रही है उर्वशी ने कहा कि एक कल्यान मई ब्रह्मा कुमारी देव नदी सरस्वती हैं यह प्रतिदिन आती जाती रहती हैं यह सुनकर राजा को बड़ा विश्मे हुआ उन्होंने उर्वशी से कहा कि इसको मेरे पास बुला लाओ पुर्वशी ने जाकर राजा का संदेश सुना दिया सरस्वती ने स्विकार कर लिया और अपनी प्रतिग्या के अनुसार वह पुरुवा के पास आई राजा ने सरस्वती नदी के टट पर उसके साथ अनेक वरसों तक विहार किया यह देख मैंने सरस्वती को साप दे दिया मेरे शाप के कारण वह मृत्य लोक में कहीं लुपत हो गई और कहीं दिखाई देती है जहां सरस्वती नदी गंगा में मिली वहाँ पहुँचकर राजा पुरुर्वा ने तपस्या की और महादेव जी की आराधना करके गंगा जी के प्रसाद से संपूर अभिष्ट प्राप्त कर लिया, तब से उस स्थान का नाम पुरुर्वस्तीर्थ सरस्वती संगम और ब्रम हतीर्थ पड़ गया वहां से धेश्वर नाम के प्रसिद्ध महादेव जी रहते हैं वह हतीर्थ समस्त कामनाओं को देने वाला है उसके सिवा साबित्री गायत्री शद्धा मेधा और सरस्वती ये पांच फूर्य तीर्थ हैं वहां शनान और जल्पान करने से मनुष्य सब प न्याय हैं जो नदी रूप में परिड़त हो गई हैं जहां वे भगवती गंगा से मिली हैं वहीं पांच तीर्थ हैं वे पांच नदियां और सरस्वती पवित्र तीर्थ हैं मनुष्य उसमें शनान दान आदि जो कुछ भी करता है वह सब अभिलशत बस्तूओं को देने व आपों की शांति करने वाला है नारद उस तीर्थ की कथा सुनाता हूं सावधान होकर सुनो पूर्वकाल में प्रिअब्रत नाम के प्रसिद्ध शत्री राजा हो गए हैं उन्होंने गोदावरी के दक्षन तट पर अस्वमेध यग्य की दिक्षा ली उस यग्य के पुरोह दित हुए वसिस्ट जी एक दिन उस यग्य में हिरेड्य नाम का दानों आया महर्शिद्ध वसिस्ट ने अपने ब्रह्म दंड से सब दैत्यों को मार भगाया तदंतर पुनह यग्य प्रारंभ हुआ दैत्य अपनी सेना के साथ भाग खड़ा हुआ वहां निम्नांकित तीर यग्य समाप्त होने पर देवताओं और रिशियों ने बसिस्ट और प्रियवर्थ से कहा इन तीर्थों ने अस्वमेद यग्य का फल दिया है अतह इनमेशनान दान करने से मनुस्य अस्वमेद यग्य का पूर्ण ये फल प्राप्त करेगा इसमें तनिक भी मित्या नहीं पर प्रठक प्रठक तीड़्थ हैं उन तीड़्थों के नाम ये हैं सômतीर्थ गंधर्वतीर्थ देवतीर्थ पूरुड़ातीर्थ शालतीर्थ श्रीप्रणा संगम, स्वागता संगम, कुसुमा संगम, पुस्ति संगम, कर्णिका संगम, बैश्णवी संगम, कृषरा संगम, वासवी संगम, शिवशर्मा, शिखी, कुसुंभिका, उपरत्या, सांतिया, देवजा, अज, ब्रिद्ध, सुर और भद्र आदि ये तथा और भी बहुत से नद नदी गन गौतमी में मिले हैं प्रतिवी पर जितने तीर्थ हैं वे सभी देवगिरी पर गए थे फिर वे ही क्रमशह गंगा में आ मिले कोई नदी रूप में था और कोई नद रूप में किसी का रूप सरोवर के आकार में था और किसी का स्रोत के आकार में वे ही सब तीर्थ प्रतक प्रतक दिख्यात हुए उन सब में किया हुआ शनान जप, होम, पित्र तरपन, आदिकर्म, समस्त कामनाओं की पूर्ति करने वाला और मुक्तिदायक माना गया है जो इन नामों का पाथ अत्माश्मर्ण करता है, वह सब पापों से मुक्त हो भगवान विश्नु के धाम में जाता है ब्रद्धा संग्म नामक एक प्रसिद्ध तीर्थ है जहां ब्रद्धेश्वर भगवान शिव का निवास है उस तीर्थ की कथा सब पापों का नाश करने वाली है पूर्व काल में एक महा तपस्वी मुनी थे उनका नाम ब्रद गौतम था वे जब बालक थे तब किसी तरह पिता ने उनका यग्यो पवीत मात्र कर दिया इसके बाद वे बाहर भ्रमन करने को चले गए उन्हें केवल गायत्री मंत्र याद था वे बेदों का ध्ययन और शास्त्रों का ध्यास नहीं कर सके केवल गायत्री का जब और अग्निहोत्र नियम पूर्वक कर लेते थे इतने से ही उनका ब्रामरत सुरक्षत था बिधि पूर्वक अगने की उपासना और गायत्री जब करने से उनकी आयू बहुत बढ़ गई यो भी उनकी अवस्था अधिक हो चुकी थी किन्तु विवाह नो हो सका उन्हें कोई कन्या देने वाला नहीं मिला गौतम भिन भिन तीर्थों बनों और पवित्र आस्रमों में भ्रवन करते रहे घूमते घूमते शीत गिरी पर चले गए और वहीं रहने लगे वहां उन्होंने एक रमडी गुफा देखी जो लताओं और विक्षों से घृरी होई थी उसमें एक अत्यंत दुरलव ब्रद्धा तपस्विनी रहती थी उसके सव अंग सिथिल हो गए थे वह बीतर आगा ब्रहमचारणी थी और एकांत में रहा करती थी उसे देख मुझे सेष्ट गौतम नमसकार के लिए खड़े हो गए तब ब्रद्धा ने कहा आप मेरे गुरु होंगे अतह मुझे प्रणाम न करें जिसे गुरु नमसकार करता है उसकी आय, बिद्या, धन, केर्थ, धर्म और सर्ग आधि सब नस्ट हो जाते हैं यह सुनकर गौतम बड़े आश्यर्य में पड़े, वे हाथ जोड़ कर बोले तुम ब्रद्धा तपस्विनी हो, गुणों में भी मुझे से बड़ी चड़ी हो, मैं बहुत कम पढ़ा लिखा और अवस्था में भी चोटा हूँ, फिर तुम्हारा गुरु कैसे हो सकता हूँ ब्रद्धा ने कहा, आरस्टि सेंड के प्रियपुत्र रितत्धर्ज थे, वे बड़े गुणवान, बुद्धिमान, सूरवीर तथा चत्री धर्म में ततपर रहने वाले थे, एक दिन वे शिकार खेलने के लिए बन में आये, और इसी गुफा में आकर विश्राम करने लग उसका नाम सुस्यामा था, वह गंधर्व राज की खन्या थी, राजा ने भी उसे देखा, दोनों के मन में एक दूसरे से मिलने की एक्षा हुई, रिचद्धज ने सुस्यामा के साथ बिहार किया, भोग एक्षा निवित्त होने पर, जब माता यहां से जाने लगी, तब ब तुम्ही यहां आये हो, दूसरा कोई पुरुष कभी यहां नहीं आया, ग्रामहन, और किसी ने मेरा वरण नहीं किया, न मेरी माता है, न पिता, मैं आप ही अपनी मालकिन हूँ, अब तक ब्रह्मचर्य वरत में रही, अब पुरुष की एक्षा रखते हूँ, आप मुझे स और तुम ब्रद्धा यह संबंद योग्य नहीं जान पड़ता, ब्रद्धा ने कहा, पूरुष काल में ही, आप मेरे पती नियत कर दिये गए हैं, अब दूसरा कोई मेरा पती नहीं हो सकता, ब्रहता ने आपको मुझे दिया है, अतह आप मुझे अस्वी कार न करें, मुझ अपने प्राण थ्याग दूंगे, यदि अभिष्ट बस्तु की प्राप्ति नहो हो, तो प्राणी के लिए मर जाना ही अच्छा है, प्रेमी जन के परित्याग से जो पातक लगता है, उसका अंत नहीं है, ब्रद्धा की बात सुनकर, गौतम ने कहा, मुझ में ना तपस्या है, ना ब्रद्धा, मैं को रूप और निर्धन हूँ, अतह तुम्हारे लिए योग यवर नहीं हो सकता, पहले सुन्दर रूप और उत्यम ब्रद्धा की प्राप्ति करके, मुझे तुम्हारी बात माननी चाहिए, ब्रद्धा ने कहा, ब्राम्मन, मैंने अपनी तपस्या स सरस्वती देवी को संतुष्ट किया है, साथ ही रूप देने वाले अग्नी भी मुझे पर प्रसन्न हैं, अतह वागिश्वरी देवी आपको विद्या देंगी, और रूप वान अग्नी देव रूप प्रदान करेंगे, यों कहकर, ब्रद्धा ने सरस्वती और अग्नी की प्रार्थना करके गौतम को बिद्वान और सुरूप वान बना दिया, तब उन्होंने बड़ी प्रसन्नता के साथ ब्रद्धा को अपनी पत्नी बनाया, और कितने ही वरसों तक उसके साथ विहार किया, एक दिन वसिस्ट और बाम देव, आदि महर्शि, पूरी तिर्थों म गौतम का उपहास करते हुए पूछा, बूढी मा, यह तो बताओ, यह गौतम तुम्हारे पुत्र लगते हैं, या पोते, कल्याडी, सच-सच बताना, ब्रद्ध पुरुस के लिए, युवती इस्त्री, बिस के समान है, और ब्रद्धा इस्त्री के लिए, युवा पुरु मास को सुनकर चुप रह गए, आतित्य ग्रहन करके सब महरसी चले गए, उनकी बातों को याद करके, ये दोनों दंपति बहुत दुखी हुए, एक दिन, इस्त्री सहित, गौतम में, मुनिवर अगस्त जी से पूछा, महरसे कौन सा देश या तीर्थ ऐसा है, जहां जाने से कल्यान की प्राप्ति होती है, अगस्त ने कहा, ब्राम्हन मैंने मुनियों के मुक से सुना है, गोदावरी नदी में शनान करने से सब कामनाएं पूर्ण होती हैं, अगस्त की यह बात सुनकर, गौतम उस वृद्धा के साथ गोमती तट पर गए, और कठोर तपस्या करने ल शिव जिनका हर्दय ब्यथित है, ऐसे पुरसों के लिए संसार में पार्बती सहित आप ही शरण हैं, ठीक वैसे ही जिस प्रकार मरभूम के पतिकों के लिए ब्रिक्ष ही आस्रे होता है, भगवान शेकिष्ण आप ही छोटे बड़े सब भूतों के पापों का सर्वता वाले हैं, जैसे सूखती हुई खेती को मेगही सीच कर हरा भरा करता है, सुधा मई तरंगों से सुसोभित गौमती तुम बैकुंठ रूपी दुर्ग में पहुचने के लिए सिर्धी हो, हम अधोगती में पढ़कर संतप्त हो रहे हैं, माता हमारे लिए शरण हो जाओ, सब को शर्ण देने वाली गौतमी, गंगा गौतम के स्त्रोत्र से प्रसन्न होकर बोली, ब्राम्हन, तुम मंत्र पढ़ते हुए, मेरे जल से अपनी पत्नी का अविशेक करो, इससे यह रूपवती हो जाएगी, इसके सभी अंग मनोहर होंगे, नेत्रों में भी सुन्दर्ता आ जाएगी, तथा यह सब प्रकार के सुब लक्षनों से सोभा पाने लगेगी, गंगा जी के आदेश से दोनों ने ऐसा ही किया, अतह उनकी क्रिपा से दोनों पति-पत्नी सुन्दर रूप वाले हो गए, उनके अविशेक का जो जल था, वह नदी रूप में प्रणत हो गया ब्रद्धा नाम से ही उस नदी की ख्याती हुई, गौतम ने जो शिवलिंग की स्थाबना की, वह वी ब्रद्धा के नाम पर ही ब्रद्धेश्वर कहलाया, वही मुनिस्रेष्ट गौतम ने ब्रद्धा के साथ कून आनंद प्राप्त किया, तब से उस तीर्थ का नाम अबिर भाव की कथा, ब्रह्मा जी कहते हैं, इला तीर्थ के नाम से जिस तीर्थ की प्रशद्धी है, वह मनुस्य को सब प्रकार की सिद्ध देने वाला, ब्रह्म हत्या, आदि पापों को दूर करने वाला, तथा संपूर कामनाओं को पूर करने वाला है, बैवश्वत मनु क बंस में इल नामक एक राजा हो गए हैं वे बहुत बड़ी सेना साथ लेकर सिकार खेलने के लिए बनमे गए वहां उनकी बुद्ध में कुछ दूसरा ही निश्चे हुआ उन्होंने आमात्यों से कहा आप सब लोग मेरे पुत्र द्वारा पालित नगर में चले जाएं देश, कोश, बल, राज्य तथा मेरे पुत्र के भी रक्षा करें महसिवसिस्ट भी हमारे लिए पिता के समान हैं वे भी अगनिहोत्र की अगनियों को लेकर मेरी पत्नियों के साथ लोट जाएं मैं अभी इस वन में ही निमास करूँगा बहुत अच्छा कहकर सब लोग चले गए और राजा धीरे धीरे रत्न में हिमाले परबत पर जाकर वही निमास करने लगे । एक दिन उन्होंने उस परबत पर एक गुफा देखी जो नाना प्रकार के रत्नों से बिचित्र शोभा पा रही थी उस गुफा में यक्षों का राजा समन्य रहता था उसके साथ उसकी पतिब्रता पत्नी समा भी रहा करती थी। उस समय वह यक्ष म्रिग रूप धारण करके अपनी पत्नी के साथ बिचर रहा था। भाति भाति के रतनों से चित्रत उसका वह विशाल ग्रिह सुना पड़ा था। अतह राजा अपनी भारी सेना के साथ वही ठहर गए। वह कोप से पत्नी के साथ म्रिग रूप धारण करके रहता था। उसने सोचा इस राजा ने मेरा घर छीन लिया। मैं इसे जीत सकता नहीं और यह मांगने पर देगा नहीं। अब क्या करूं। इसी चिंता में पढ़कर म्रिग रूप धारणी अपनी पत्नी से बोला कांते इस राजा का मन म्रिगया के व्यसन में आ सकत है। यह कैसे विपत्ति में फसे इसके लिए कोई उपाय सोचो। मेरा बिचार है कि तुम मनोहर म्रिगी का रूप धारण करके इसके सामने से निकलो और इसे अपनी और आकरिष्ट करके किसी तरह अंबिकाबन में पहुंचा प्रवेश करते ही यह राजा इस्तरी हो जाएगा। भद्रे यह काम तुम ही कर सकती हो मेरे लिए यह उचित न होगा। यक्ष्णे ने पूछा नाथ अंबिकाबन तो बड़ा सुन्दर है तुम उसमें क्यों नहीं जा सकते यदि तुम भी चले जाओ तो क्या दोश होगा यह हमें ठीक ठीक बताओ यक्ष्णे कहा एक समय पारवती ने एकांत बैठे हुए भगवान शंकर से कहा देवेश्वर इस्तरीयों की यह स्वाभाविक इक्षा होती है कि उनकी रतिक्रिडा सदा गुप्त रहे इसलिए मुझे ऐसा नियत अस्थान दीजिए जो आपकी आ उसमें आप गणेश, कार्तिके और नंदी के सिवा जो कोई भी प्रवेश करे वह इस्तरी हो जाए शंकर जी ने प्रसन्न होकर कहा ऐसा ही हो इसलिए उमा के उस वन में मुझे नहीं जाना चाहिए अपने स्वामी का वचन सुनकर इक्षा नुसार रूप धारण करने वाली वह यक्षणी विसाल नेत्रों वाली मृगी बनकर राजा के सामने आई यक्ष वही ठहर गया राजा ने मृग्य को देखा मृग माया और उसका पीछा करने लगे वह धीरे धीरे राजा को अंबिका बन तक खीच ले गई जब घोड़े पर बैठे ही बैठे उमा बन में प खोड़ दिया दिब रूप धार्ण कर लिया और अशोक विक्ष के नीचे खड़ी हो राजा को देखकर हसने लगी पती की कही हुई बातों को याद करके वह राजा से बोली सुन्दरी इला तुम अकेली अवला गोड़े पर चढ़कर पुरुस के वेश में कहा जाती हो किस इसके पास जाओगी उसके मुख से इला शब्द सुनकर राजा क्रोध से मुर्चित हो उठे और यक्षणी को डाटकर म्रगी का पता पूछने लगे यक्षणी ने पुना कहा इले इले अपने आपको अच्छी तरह देख तो लो फिर मुझे मिठ्यावादिनी या सत्यवा राजा चकित हो गए उन्होंने यक्षणी से पूछा सूबरते यह मुझे क्या हो गया इस बात को आप ठीक ठीक जानती हैं अतह बताईए आप कौन हैं इसका भी परिचे दीजिए यक्षणी बोली हिमाले की सेस्ट गुफा में मेरे पती यक्षणाज समन्यु निवास करत हैं मैं उन्ही की पत्मी हूँ जिस शीतल कंदरा में आप ठैरे हुए हैं वह हमारा ही घर है मैं ही म्रगी बनकर आपको यहां तक ले आई हूँ यह उमावन है यहां के लिए पूर्बकाल में महादेव जी यह वर दे चुके हैं कि जो पुरुष इसमें प्रवेश करेगा व वह इस्त्री हो जाएगा अतह आप भी इस्त्री हो गए इससे आपको दुखी नहीं होना चाहिए कोई कितना ही प्रौड क्यों नहों हो भौतव्यता को कोई नहीं जानता इस प्रकार इला को आस्वासन दे वह सुंदरी यक्षणी अंतरधान हो गई उसने पती से सारा हाल क पह सुनाया यक्ष भी यह सुनकर बहुत प्रसन्न हुआ इधर इला गाती और नृत्य करती हुई उमावन में ही रहने लगी वह कर्म की गती का श्मन करती हुई इस्त्री स्वभाव के अनुसार ही चेस्टा करती थी एक दिन जब इला नृत्य कर रही थी बुद्ध ने उस और उसके पास आकर देवी तु स्वर्ग में रहकर मेरी प्रियभार्या हो जा इला ने भक्ति पूर्बक बुद्ध की आज्या का अभिनंदन करके उसे स्वीकार कर लिया बुद्ध अपने उत्तम स्थान पर ले जाकर इला के साथ प्रेम पूर्बक बिहार करने लगे उसन अपनी प्रिया से कहा कल्यारी मैं तुझे क्या दूँ तेरे मन में जो प्रिय वस्तु हो उसे मांग ले इला सहसा बोल उठी पुत्र दीजिए बुद्ध ने कहा मेरा वेर्य अमोग तथा प्रेम से प्रगठ हुआ है अतह तेरे गर्व से विश्व विख्यात छत्रीय पु वह तेज में सूर्य बुद्ध में ब्रिहश्पति छमा में प्रथवी युद्ध संबंधी पराक्रम में भगवान विश्णू तथा क्रोध में अगनिके समान होगा समय आने पर महात्मा बुद्ध का पुत्र उत्पन्न हुआ उस समय देव लोक में सब और जैजैकार का साथ उसमें समलित हुआ वह बालक जन्म लेते ही उच्छ स्वर से रोया था अतह वहां एकत्रत हुए देवताओं तथा रिशियों ने एक दूसरे से कहा इस वालक में पुरू अत्यंत उच्छ स्वर से रो शब्द किया है अतह इसका नाम पुरुर्वा होना चाहिए सबने संतुस्ट होकर यही नाम रखा तदंतर बुद्ध ने अपने पुत्र को छत्र योचित विद्या पढ़ाई और प्रयोग सहित धनुर वेद का ज्यान कराया पुरुर्वा सुक लपक्च के चंद्रमा की भाद सिग्रही बढ़कर बढ़ा हो गया उसने अपनी माता को मुझ जैसा करमठ पुरुष आपका पुत्र है फिर आपके मन में चिंता किस बात की है इला बोली बेटा ठीक कहते हो बुद्ध मेरे स्वामी है और तुम मेरे गुणाकर पुत्र हो अतह मुझे पती और पुत्र के लिए कभी चिंता नहीं होती तथा पी मेरे मन में पहले क आही कुछ दुख है जिसका बारम बार इस्मर्ण हो आने से मैं चिंता में डूब जाती हूँ पुरुरुवा ने कहा मा पहले मुझे अपना वही दुख बताओ तब इला ने पुरुरुवा को एक छ्वा को वन्सका परिजय देते हुए अपने जन्म, नाम, राज्य प्रा प्राप्ति, बुद्ध से समागम, प्रेम तथा पुनह पुनर जन्म, आदि से संबंध रखने वाली सब वातें कह सुनाई, सुनकर पुरुवा ने माता से पूछा, मैं क्या करूं, क्या करने से शुभ परिणाम होगा, इला बोली, बेटा, तुम्हारे अनुग्रह से मैं पुरुषत्त की प्राप्ति, उत्तम राज्य, तुम्हारा तथा अन्य पुत्रों का अविशेक, दान देना, यग्य करना, तथा मुक्त के मार्ग का अवलोकन करना, आदि सब कुछ चाहती हूँ, तुम अपने पिता बुद्ध के पास जाकर, सब बातें यथार्थ रूप से पूछो, वे सब जानते हैं, तुम्हारे लिए हितकर उपदेश देंगे, माता के कहने से, पुरुर्वा अपने पिता के पास गए, और उन्हें प्रणाम करके, उन्होंने अपनी माता का तथा अपना करतब्य पूछा, बुद्ध ने कहा, महामते, मैं राजा इल को जान उनके इला होने का बृतांत भी मुझे से छिपा नहीं है, उमा के बन में आना और उस बन के विशय में भगवान संकर की आग्या का हाल भी मुझे मालूम है, बेटा भगवान शिव और माता पारबती के प्रसाद से इल का शाप दूर हो सकता है, उन दोनों की आराधना के सि दूसरा कोई उपाय नहीं है, तुम गोदावरी नदी के तट पर जाओ, वहां भगवान शिव पारबती जी के साथ सदा विराजमान रहते हैं, वे ही वरदान देकर शाप का नाश करेंगे, पिता की बात सुनकर पुरुरुवा बहुत प्रसन हुए, उन्होंने माता को पावनी गौतमी गंगा की ओर प्रस्थान किया, पुत्र के पीछे पीछे इला और बुद्ध भी गए, वे सब लोग गौतमी के तट पर पहुँचे और वहां शनान करके तपस्चा करते हुए भगवान की स्तुति करने लगे, पहले बुद्ध ने, फिर इला ने, पुरुर्वा ने, देवी पार्वती तथा भगवान शनकर का स्तवन किया, बुद्ध बोले, जो अपने शरीर की केसर से स्वभावतह, सुवण के स्त्रदिश, कान्तिमान, एवन सुन्दर दिखाई देते हैं, कार्तिके और गणेश जी के द्वारा, जिनकी सदा अर्चना होती रहती है, वे शरणा अगत वत्सल, उमा महेश्वर, मुझे शरण दें, इलाव बोली, संसार के त्रिविज ताप रूपी दावानल से, वे कल्यानकारी, उमा महेश्वर, मुझे शरण दें, देव, मैं आर्त हूँ, मेरे हृदे में बड़ी पीडा है, क्लेश आजिसे मेरी रक्षा करने वाले, आपके सिवा, दूसरा कोई नहीं है, शरणागत की रक्षा करने वाले, आपके जो दोनों परम पवित्र चरण हैं वे मुझे शरण दें, पुरुरुवा बोले, जिन से इस जगत की उतपत्ति होती है, तथा प्रले काल में, यह सब जिनके ही भीतर ले हो जाता है, वे संसार को शरण देने वाले, जगतात्मा, उमा महेश्वर, मुझे शरण दें, देवताओं के समुदाएं में, एक महान उत्सव के औसर पर, गिरिराज कुमारी पारबती ने महादेव जी से कहा था, इश आप मेरे दोनों चरण पकड़ें, इस पर शिव जी ने अत्यंत प्रीतिवस पारबती जी के, जिन दोनों सरणागत पालक चरणों को ग्रहन किया था, वे मुझे शरण दें, यह स्तुति स उमावर महिश्वर प्रगट हो गए, भगवती उमा ने कहा, तुम लोगों का मनुरत क्या है, बताओ, मैं उसे पून करूंगी, तुम्हारा कल्याण हो, तुम सब लोग कृतार्थ हो गए, जो वस्तु देवताओं के लिए भी दुरलब हो, वह भी मैं तुम्हें दूंगी पुरुरुबा बोले, जगदंबिके, राजा इल, अज्यान वस्त, आपके बंग में घुस गए थे, देवेश्वरी, आप उनके उस अफराद को छमा करें, और पुनह उन्हें पुरुशत्त दें, पार्वती जी ने भगवान शंकर की सम्मती के अनुसार, तथास्तु कहक उन सब की प्रार्थना स्विकार की, इसके बाद सिवजी ने कहा, राजा इल, गौतमी गंगा में शनान करने मात्र से पुरुस हो जाएंगे, तब बुद्ध की पतनी इला ने गंगा में शनान किया, शनान के परशाद इला के सरीर से जो जल चू रहा था, उसके साथ नारी जनूचित सौंदर, नृत्य और संगीत भी गंगा की धारा में मिल गए, वे ही नृत्या, गीता और सौभाग्या नाम की नदियों के रूप में परणत हुए, वे नदियां भी गंगा में आमिली, इससे वहां तीन पवित्र संगम हो गए, उनमें किया हुआ शनान और दान इंद्रपद की प्राप्ति कराने वाला है, सिव और पार्बती के प्रसाद से पुरुशत्त प्राप्त करने के पश्चात, राजा इल्ग में महान अभ्युदे की सिद्ध के लिए वहां अस्वमेद यग्य किया, पुरोहित वसिस्ट, अपनी पत्नी, पुत्र, अमात, सेन और कोस को भी लाकर उन्होंने वह यग्य संपन्न किया, दंडक बन में इल्ग ने चतुरंगिणी सेना सहित राज्य की स्थापना की, वहां इल्ग के नाम से बिख्यात उनका नगर भी है, शूर्यवंस की परंपरा में जो उन्होंने पहले पुत्र उत्पन्न किये थे, उन राजा को पुरुषत्व की प्राप्ति हुई, वहां गौत्मी के दोनों तटों पर सोला हजार तीर्थों का निवास है, वहां इलेश्वर नामक भगवान शंकर की भी स्थापना हुई है, उन तीर्थों में शनान और दान करने से संपूर्ण यग्यों का फल प्राप्त हो आद के त्याग की अदबुद कथा, ब्रह्मा जी कहते हैं, चक्रतीर्थ ब्रह्म हत्या आदि पापों का नाश करने वाला है, वहां भगवान शंकर चक्रेश्वर के नाम से निवास करते हैं, उन ही से भगवान विष्णु को चक्र प्राप्त हुआ था, श्री विष्णु उने वहां रहकर चक्र के लिए भगवान शंकर की आराधना की थी, इसलिए उसे चक्रतीर्थ कहते हैं, उसके श्रमण मात्र से मनुस्य सब पापों से मुक्त हो जाता है, चक्रतीर्थ के बाद पिपलतीर्थ है, उसकी महिमा का बढ़न करने में शेशनाग भी समर्थ नहीं नारद चक्रेश्वर ही पिपलेश्वर हैं, उनके नाम का कारण सुनूं। दधीच नाम से विख्यात एक मुनी थे, वे सभी उत्तम गुणों से सुशोवित थे, उनकी पत्नी स्रेष्ट वन्ष की कन्या और पतिव्रता थी, उनका नाम गभस्तिनी था, वे लोपा मुद् दधीच की पत्नी सदा भारी तपस्या में लगी रहती थी, दधीच प्रतिदिन अग्नी की उपासना करते और ग्रहस्त धर्म के पालन में ततपर रहते थे, उनका आश्रम गंगा के ततपर था, वे देवता और अतितियों की सेवा करते, अपनी ही पत्नी में अनुराग रहते थे, उनके प्रभाव से उस देश में शत्रूं और दैत्य दानवों का आक्रमण नहीं होता था, एक दिन की बात है, दधीची मुनी के आस्रम पर रुद्र, आदित्य, अश्विनी कुमार, इंद्र, विष्णु, यम और अग्नि पधारे, वे दैत्यों को परास्त कर के वहां आये थे, और उस विजय के कारण उनके हृदय में हर्ष की हिलोरें उठ रही थी, मुनिवर दधीची को देखकर सब देवताओं ने प्रणाम किया, दधीची भी देवताओं को देखकर बहुत प्रसंद हुए, उन्होंने सब का प्रथक प्रथक पूजन किया, फि इसके बाद उन्होंने देवताओं से कुशल पूछी और देवता भी उनसे वार्था लाग करने लगे, देवता बोले, मुने, आप इस प्रथवी लोक के कल पवरिक्ष हैं, आप जैसा महरसी जब हम लोगों पर इतनी कृपा रखता है, तब अब हमारे लिए संसार में कौ मुने शेष्ट, जीवित पुरुसों के जीवन का इतना ही फ्ल है कि वे तीर्थों में शनान, समस्त प्राणियों पर दया और आप जैसे महात्माओं का दर्शन करें, मुने, इस समय स्नेह वस हम आप से जो कुछ कहते हैं, उसे ध्यान देकर सुनें, हम बड़े बड़े रा प्राशन करके हमें बड़ी पसंदा हुई है, अब हमें अस्त्र शस्त्रों के रखने से कोई लाव नहीं दिखाई देता, हम उन अस्त्रों का बोज ढो भी नहीं सकते, हम स्वर्ग में जब इन अस्त्रों को रखते हैं, तब हमारे शत्रों इनका पता लगा कर वहां से ले जाते हैं, इसलिए हम आपके पवित्र आस्रम पर इन सब अस्त्रों को रख देते हैं, ब्राम्हन यहां दानमों और राक्षसों से तनिक भी भय नहीं है, आपकी आग्यां से यह सारा प्रदेश पवित्र और सुरक्षत हो गया है, तपस्याद्वारा आपकी समानता करन दूसरा कोई है ही नहीं, अब हम कृतार्थ होकर इंद्र के साथ अपने अपने स्थान को चले जाते हैं, अब इन आयुधों की रक्षा आपके अधीन है, देवताओं की यह बात सुनकर दधीच ने कहा एव मस्तू, उस समय उनकी प्यारी पत्नी ने उन्हें रोका, मुने यह देवताओं का कार विरोध करने वाला है, अतह इसमें आपको पढ़ने की क्या आवशक्ता है, जो शास्त्रों का ग्यान प्राप्त करके परमार्थ तप्त में इस्थित हो चुके हैं, संसार के कारियों में जिनकी कोई आशक्त नहीं है, उन्हें दूसरों के लिए ऐसा स अंकट मोल लेने से क्या अलाब, जिससे न इस लोक में सुख है, न परलोक में, विप्रवर्व मेरी बातें ध्यान दे कर सुनो, यदि आपने इन आयुधों को स्थान दे दिया, तो इन देवताओं के शत्रू आप से द्वेश करेंगे, यदि इन में से कोई अस्त्र हुआ या चोरी चला गया, तो ये देवता भी कुपित होकर हमारे शत्र बन जाएंगे, अतह मुनिस्वर, आप वेद वेताओं में स्रेश्ट हैं, आप के लिए इस पराए द्रब्य में ममत जोड़ना ठीक नहीं, यदि धन देने की सक्त हो, तो याचक को देना ही चाहिए, उसमें कुछ बिचार करने की आवशक्ता नहीं है, यदि धन देने की सक्ति नो हो, तो शाधु पुरुस केवल मन, वाणी तथा शारिरिक क्रियाओं द्वारा दूसरे का कार्य साधन करते हैं, प्राणात, पराए धन को अपने यहां धरोहर के रूप में रखना, साधु प वहिसकार ही किया है, अतह आप यह कारे न कीजिए, अपनी प्यारी पत्नी की यह बात सुनकर ब्रामण ने कहा, भद्रे मैं देवताओं की प्रार्थना पर पहले ही हां कह चुका हूँ, अब नहीं कर दूँ, तो मुझे सुख नहीं मिलेगा, पती का कथन सुनकर, ब्रामण अस्त्र आस्रम पर रखकर, मुनिस्तर को नमस्कार करके, कृतार्थ हो, अपने अपने लोक में चले गए, देवताओं के चले जाने पर, मुनी अपनी पत्नी के साथ, धर्म में तक पर हो, प्रसन्नता पूर्बक वहां रहने लगे, इस प्रकार, एक हजार दिव्य वरस दी गए, तब दधीची ने अपनी पत्नी से कहा, देवता यहां से अस्त्र ले जाना नहीं चाहते, और दैत्य मुझे से देश करते हैं, अब तुम ही बताओ, क्या करना चाहिए, पत्नी ने बिने पूर्बक कहा, नात, मैंने तो पहले ही निवेदन किया था, अब आप ही जान और जो उचित हो, सो करें, दैत्यों में जो बड़े बड़े वीर, तपस्वी और बलवान हैं, वे इन अस्त्र सस्त्रों के वो निश्चे ही हडप लेंगे, तब दधीची ने उन अस्त्रों की रक्षा के लिए एक काम किया, उन्होंने पवित्र जल से मंत्र पढ़ते वे सभी अस्त्र शस्त्र शक्त विहीन हो गए, अतह क्रमसह समयानुसार नश्ट हो गए, तदंतर देवताओं ने आकर दधीची से कहा, मुनिवर हमारे उपर शत्रों का महान भय आप हुचा है, अतह हमने जो अस्त्र आपके यहां रख दे थे, उन्हें इस समय दे दधीची ने कहा, आप लोग बहुत दिन तक उन्हें नहीं लेने आए, अतह दैत्यों के भय से हमने उन अस्त्रों को पी लिया है, अब वे हमारे शरीर में इस्त्त हैं, इसलिए जो उचित हो वह करें, यह सुनकर देवताओं ने बिनीत भाव से कहा, मुनिस्वर इस समय त हड्डियों में मिल गए हैं, अतह उन हड्डियों को ही ले जाओ, उस समय प्रिय बचन बोलने वाले दधीची की पत्नी प्राति थेई, उनके पास नहीं थी, देवताओं उनसे बहुत डरते थे, उन्हें न देखकर दधीची से बोले, विप्रवर जो कुछ करना हो, शीग मेरी हड्डियों से प्रसनता प्राप्त करो, मुझे इस देह से क्या काम है, यो कहकर दधीची पदमासन बाद कर बैठ गए, उनकी द्रिष्टी नसिका के अग्रभाग पर इस्थिर हो गई, मुख पर प्रकास और प्रसनता बिराज रही थी, उन्होंने हड्याकाश में इस शरूप में स्थापित कर दिया, इस प्रकार महात्मा दधीची ने ब्रह्म सायुज्य प्राप्त किया, उनका सरीर निश्प्राण हो गया, यह देखकर देवताओं ने विश्व कर्मा से उतावली पूर्बक कहा, अब आप अभी बहुत से अस्त्रसस्त्र बना डालिये, व भी उनका अस्त्र निर्मान करूंगा, तब देवताओं ने गवों से कहा, हम तुम्हारा मुक बज्र के समान किये देते हैं, तुम हमारे हित के लिए अस्त्रस्त्र निर्मान करने के उदेश से दधीची के शरीर को छण भर में बिदिर्न कर डालो, और शुद्ध हड्डिय निकाल कर दे दो, देवताओं के आदेश से गवों ने वैसा ही किया, उन्होंने दधीची के शरीर को चाट चाट कर हड्डिया निकाल ली और देवताओं को दे दी, देवता उत्साह के साथ अपने लोक में चले गए और गवें भी अपने स्थान को लोट गई, तदंतर ब पूलों से पार्वती देवी की अर्चना और वंदना करके अगनी, पती तथा आस्रम के दर्शन की उत्सुकता से शीघता पूर्वक पैर बढ़ाती हुई आई, उस समय उनके गर्व में बालक आ गया था, आस्रम पर पहुँचने पर जब उन्होंने अपने स्वामी को नह सब सुना दिया, पती की मित्व का दुखत समाचार सुनकर वे दुख और उद्वेग से पृत्वी पर गिर पड़ी, उस समय अगनी देव ने ही उन्हें धीरे धीरे आश्वासन दिया, प्राथि थेई बोली, मैं देवताओं को शाप देने में समर्थ नहीं हूँ, अतह स् अगनी में प्रवेश करूंगी, अब जीवन रखकर क्या होगा, संसार में जो वस्तूत्पन होती है, वह सब नश्वर है, अतह उसके लिए शोक नहीं होना चाहिए, परंतु मनुस्यों में वे ही पूर्ण के भागी होते हैं, जो गव, ब्राम्हड और देवताओं के लिए अपने प्यारे प्राणों का उत्सर्घ कर देते हैं, इस परिवर्तन शील संसार चक्र में धर्म पारायण और शक्तिशाली, शरीर पाकर, जो प्राड़ी, देवताओं और ब्राम्हड के लिए अपने प्यारे प्राणों का त्याग करते हैं, वे ही धन्य हैं, जिसने देह धारण किया है उसके प्राण एक नएक दिन अवस्य जाएंगे यह जानकर जो ब्राम्हड गौ देवता तथा दीन आदि के लिए इन प्राणों का उत्सर्ग करते हैं वे इश्वर हैं यों कहकर उन्होंने अग्नियों का यथावत पूजन किया और अपना पेट चीर कर इत्वी आश्रम तथा आश्रम के बनस्पतियों और अन आदि और सधियों को प्रणाम करके पती की तचा और लोम आदि के साथ चिता में प्रवेश करने का बिचार किया उस समय वे बोली मेरे गर्व का यह बालक पिता माता से हीन है इसके कोई सगोत्र बंदु भी नहीं है अतह संपूर्ण भूत गण और शदियां तथा लोकपाल इसकी रक्षा करें जो लोग माता पिता से हीन बालक को अपने औरश पुत्र के समान देखते और उसी भाव से रक्षा करते हैं वे निश्य ही ब्रम्हा आदि देवताओं के भी बंदनिये हैं यों कहकर दधीची की पतनी ने बालक को पीपल के समीफ रख दिया और स्वामी में चित लगाकर अग्नी को प्रणाम किया फिर अग्नी की परिक्रमा करके यग्यपात्रों के साथ ही चिता में प्रवेश किया और पती सहित दिब्य लोग को चली गई उस समय आस्रम के वनवासी विक्ष भी रोने लगे प्राति थेई और दधीच ने उनका अपने पुत्रों की भाति पालन किया था मरिग पक्षी तथा ब्रिक्ष सब रोरो कर एक दूसरे से कहने लगे हम पिता दधीच और माता प्राति थेई के बिना जीवित नहीं रह सकते जो लोग स्वर्गबासी माता पिता की संता पर निरंतर स्वाभाविक स्नेह रखते हैं वेही पुणियात्मा और कृतार्त हैं दधीच और प्राति थेई हमें जिस स्नेह पूर्ण दृष्ट से देखा करते थे वैसे सगे माता पिता भी नहीं देखते हमें धिकार है हम पापी हैं जो उनके दर्शन से बंचित हो गए आज से हम सब लोगों का यही निश्चे होना चाहिए कि यह बालक ही हम लोगों के लिए दधीच और प्राति थेई है तथा यह बालक ही हमारा सनातन धर्म है यो कहकर बनस्पतियों और औसधियों ने अपने राजा सोम के पास जाकर उत्तम अम्रत की आचना की सोम ने उन्ह लाकर बालक को दे दिया अम्रत से त्रिप्त हुआ बालक शुकल पक्ष के चंद्रमा के समान बढ़ने लगा पीपल के व्रिक्षों ने उसका पालन किया था इसलिए वह पिपलाद के नाम से प्रसद्ध हुआ बढ़ा होने पर पिपलाद ने पीपल के व्रिक्षों से अत् अस्पति उत्पन्न होते हैं इसमें कहीं विशमता नहीं दिखाई देती परन्तु मैं ब्रिक्ष का पुत्र होकर हाथ पैर आदि से बिसिस्ट जीव कैसे हो गया उनकी बात सुनकर ब्रिक्षों ने क्रमसह उनके पिता दधीच की मृत्यु और पतिब्रता माता के अग्नि प् दुख से डाप्त होकर प्रत्वी पर गिर पड़े उस समय ब्रिक्षों ने धर्म और अर्थयुक्त वचन कहकर उन्हें सांतना दी आश्वस्त होने पर उन्होंने और शदियों और बनस्पतियों से कहा जिन्होंने मेरे पिता की हत्या की है उनका मैं भी बद करूंगा अन् पुत्र है जो इसके विपरीत आचरण करता है वह पुत्र के रूप में शत्रु माना गया है तब ब्रिक्षों ने कहा महा द्युते तुम्हारी माता ने परलोक में जाते समय या उद्गार प्रट किया था जो दूसरों के द्रोह में लगे रहते हैं जो अपने कल्यान की ब बात सुनकर पिपलाद कुपित होकर बोले जिसके अंता करण में अपमान की आग प्रज्वलित हो रही हो उसके सामने साधुता की द्यातें बेर्थ हैं फिर उन्होंने भगवान चक्रेश्वर महादेव की स्थान पर जाकर उनसे कहा मुझे तो शत्रुं का नाश करने के ल उसके आकृति बडवा घोडी के समान थी संपूर जीवों का विनाश करने के लिए उसने अपने गर्व में भयंकर अग्न चिपा रखे थी मृत्य के लपलपाती हुई जीव के समान वह महारोद्र रूपा भीशन कृत्या पिपलाद से बोली बताओ मुझे क्या करना है पिपलाद ने कहा देवता मेरे शत्रु हैं उन्हें खा जा फिर तो उस बडवा के गर्व से महाभयंकर अग्नि प्रगट हुई जो समस्त लोक का प्रले करने में समर्थ थी देवता उसे देखते ही ठर्रा उठे और पिपलाद द्वारा आधारित पिपलेश नाम के प्रसिद्ध भगवान शिव की शरण में आये उन्होंने भैभीत होकर सिव जी की स्तुति करते हुए कहा शंभो आप हमारी रक्षा करें कृत्या और उससे प्रकट हुई आग हमें बड़ा कस्ट दे रही है सरवेश्वर आप भैभीत मनुस्यों को अभै देने वाले हैं शिव जो सब और से सताय हुए पीडित और शांत चित प्राणी हैं उन सब की आप ही शरण हैं जगन में आप पिपलाद को शांत कीजिए बहुत प्राश कर दिया जाए तो भी तुम्हारे पिता लोट कर नहीं आएंगे उन्होंने देवताओं के कारे की सिद्धी के लिए अपने प्राण दिये हैं संसार में उनके समान दीन दुख्यों का दयामे बंद कौन होगा तुम्हारी पतिब्रता माता भी उन्हीं के साथ दिब प्रावरी कर सकती हैं जिनकी हड्डियों से संपूर देवता सदा बिजई और सुखी बने रहते हैं वे तुम्हारे पिता कितने शक्तिशाली थे उन्होंने जिस उज्वल शुयस रासिका उपारजन किया है उसे तुम्हारी माता ने अपने दिब्यत्याग से अक्षय बना स्वर्ग से भ्रस्ट हो चुके हैं वे सोच नहीं पाते कि इस समय किस दिशा में भाग कर जाएं तुम उन्हें बचाओ अमरों की रक्षा करो आर्त प्राणियों की रक्षा से बढ़कर पूर्य कहीं भी नहीं है मनुष्य लोक में जब तक मनोहर यश पहला रहता है तब त पर्ष के क्रम से दिर्ग काल तक स्वर्ग लोक में मनुष्य निर्विकार चित से निवास करते हैं इस जगत में वे ही मुर्दे के समान हैं जिन्होंने यस का उपारजन नहीं किया वे ही अंधे हैं जिन्होंने शास्त्र नहीं पढ़े वे ही नपुंसक हैं जो सदा दान न देव जी का यह बचन सुनकर पिपलाद मुनी शान्त हो गए उन्होंने भगवान शिव को नमस्कार किया और हाथ जोड़ कर कहा जो मन वाडी और क्रिया द्वारा सदा मेरे हित में सनलगन रहकर मेरा उपकार करते रहते हैं उनका तथा अन्य लोगों का हित करने के लिए मैं आदिके पूजनी उमा सहित भगवान शंकर को प्रणाम करता हूं जिन्होंने मेरी रक्षा की हमें पाल पोसकर बड़ा किया अपना सगोत्र और सहधर्मी बनाया भगवान शिव उनके मनोरत पूर्ण कारे करें मैं बाल चंद्रमा का मुक्ट तहार्ण करने वाले महादेव प्रणाम करता हूं प्रभो जिन्होंने माता पिता की भात मेरा भरन पोशन किया है उनके नाम से तीनों लोकों के लिए यह तीर्थ हो इससे उनका यश्ष होगा और मैं उनके रिन से उर्ण हो जाऊंगा प्रतिवी पर देवताओं के जो जो छेत्र और तीर्थ हैं उन सब की अपेक्छा इस तीर्थ का अधिक महात्म हो इस बात का यदि देवता लोग अनुमोधन करें तो मैं उनके अपराद शमा कर सकता हूं पिपलाद ने यह बात इंद्र आदि संपूर देवताओं के सामने कही और सबने आदर तूर्बक इसका समर्थन किया बालक पिपलाद की बुद्धी विनय विद्या शौर्य वल साहस सत्य भासन माता पिता की प्रति भक्ति तथा भाव शुद्धी को जानकर शंकर जी ने उनसे कहा बेटा जो तुम्हारा अभिस्ट हो उसे बताओ वह तुम्हें अवस्य प्राप्त होगा तुम अपने मन में अन्यथा बिचा पिपलात जी बोले महेश्वर जो धर्मनिस्ट पुरुस गंगा जी में श्नान करके आपके चर्ण कमलों का दर्शन करते हैं उन्हें समस्त अभिस्ट वस्तुमें प्राप्त हों और शरीर का अंत होने पर वे शिव के धाम में जाएं नात मेरे पिता और माता आपके चर्ण सदा आपका दर्शन करें और आपके ही धाम जाएं पिपलात की यह बात सुनकर देवताओं को बड़ी प्रसनता होई हुए उनके भैसे मुक्त हो इस प्रकार बोले ब्राम्हन तुमने वही किया है जो देवताओं को अभिस्ट था देवाध देव भगवान शिव की आग्य भी पालन किया और पहले बरदान भी दूसरों के लिए ही मागा अपने लिए नहीं इसलिए हम भी संतुष्ट होकर तुम्हें कुछ देना चाहते हैं तुम हमसे कोई वर मागों पिपलात जी ने कहा देवताओं मैं अपने माता पिता को देखना चाहता हूं मैंने केवल उन करते हैं अपनी इंद्रियों को शरीर को कुल शक्ति और बुद्ध को माता पिता के कार्य में लगाकर पुत्र कृतकृत्य हो जाता है यदि मैं उनका दर्शन भी पा जाऊं तो मेरे मन वचन शरीर और क्रियाओं का फल प्राप्त हो जाएगा पिपलात मुनी का यह कथन सु करके कहा ब्राम्मन तुम्हारे माता पिता दिव्य विमान पर आरूण हो तुम्हें देखने के लिए आते हैं तुम भी निश्चय ही उन्हें देखोगे विशाद छोड़कर अपने मन को शांत करो देखो देखो वे स्रेष्ट विमान पर बैठे आ रहे हैं उनके दिव्य पर स्वरगी आभूशन सोभा पाते हैं पिपलाद में भगवान शिव के समीफ अपने माता पिता को देखकर प्रणाम किया उस समय उनके नेत्रों में आनंद के आशु भर आये थे वे किसी तरह गदगद कंठ से बोले अन्यकुलीन फुत्र अपने माता पिता को तारते हैं किन्तु मैं ऐसा भाग्यहीन हूँ जो अपनी माता के उदर को बिदिर्ण करने में कारण बना उस समय उनके माता पिता ने कहा पुत्र तुम धन्य हो जिसकी कीरती स्वर्ग लोग तक फैली है तुमने भगवान शंकर का प्रत्यक्ष दर्शन किया और देवताओं को सांतना तुम जैसे पुत्र से पितरों के उत्तम लोग कभी छीड नहीं होते इसी समय पिपलाद के मस्तक पर आकाश से फूलों की वर्शा होने लगी देवताओं ने जैजैकार किया पत्नी सहित दधीच ने भी पुत्र को आशिरवाद दिया और शंकर गंगा तथा देवताओं को नमस्कार करके पिपलाद से कहा वेटा विवाह करके भगवान शिव की भक्ती और गंगा जी का सेवन करो पुत्र की उत्पत्ति करके बिधिपूरबक दक्षिना सहित यग्यों का अनुस्ठान करो और सब प्रकार से कृतार्थ हो दिर्ग काल के लिए दिब्य लोग में इसा ही करूंगा तदंतर पत्नी सहित दधीच पुत्र को बारम बार सांतना दे देवताओं की आग्या ले पुनह दिब्य लोक में चले गए इस प्रकार देवताओं ने भगवान शिव से कहा जगदीश्वर अब दधीच की हड़ियों की हमारी और इन गववों की पवित् शिव जी ने कहा गंगा जी में शनान करके संपूर देवता और गववें पाप मुक्त हो सकती हैं इसी प्रकार दधीच के शरीर की हड़ियां भी गंगा जी के जल में धोने से पवित्र हो जाएंगी शिव जी की आग्या के अनुसार देवता शनान करके शुद्ध हो गए और हड़ियां धोने मात्र से पवित्र हो गई जहां देवता पाप मुक्त हुए वह पाप नाशन तीर्थ कहलाता है वहां का शनान और दान ब्रह्म हत्या का नाश करने वाला है जहां गवें पवित्र हुई उस स्थान का नाम गो तीर्थ हुआ जहां दधीच की हड़ियां पवित्र की गई उसे पित्र तीर्थ जानना चाहिए वह पितरों की प्रसन्नता को बढ़ाने वाला है जिस किसी प्राड़ी के वह कितना ही पापी क्यों नो हो शरीर की राख हड़ी नक और रोएं उस तीर्थ में पढ़ जाते हैं वह तब तक स्वर्ग लोक में निवास करता है जब तक की चंद्रमा सूर्य और तारों का अस्तित्त बना रहता है इस प्रकार उस तीर्थ से तीन तीर्थ प्रगट हुए उस समय देवताओं और गौवों ने पवित्र होकर भगवान शंकर से क यहां हम लोग अपने अपने स्थान को जाएंगे यहां सूर्य देव की प्रतिस्था की गई है इनके प्रतिस्थत होने से सब देवता प्रतिस्थत हो जाएंगे इसलिए आप हमें आग्या दें सनातन सूर्य देव स्थावर जंगम रूप जगत के आत्मा हैं जहां जगत जन्नी गंगा और साक्षात बगवान त्रयंबक विराज रहे हैं वहाँ प्रतिस्ठान नामक तीर्थ भी हो यो कहकर देवताओं ने पिपलाद से भी अनुमती ली और अपने अपने निमास स्थान को चले गए वहाँ जितने पीपल थे कालांतर में अक्षे स्वर्ग को प्र प्रतापी पिपलाद ने उस खेत्र के अधिस्ठाता देवता के रूप में भगवान शंकर की स्थापना करके उनका पूजन किया फिर गौतम की कन्या को पत्मी रूप में प्राप्त करके कई पुत्र उत्पन्झ के लक्षमी और यज्यका उपार्जन किया तथा अंत में वे सुहिर्द जनों के साथ स्वर्ग लोग को चले गए तब से वह छेत्र पिपलेश्वर तीर्थ कहलाता है वह सब यग्यों का फल देने वाला अवित्र तीर्थ है उसके स्मर्ण मातर से पापों का नाश हो जाता है फिर्श्णान दान और सूर्य के दर्शन से जुलाब होत उसके लिए तो कहना ही क्या है वहां देवादि देव महादेव जी के दो नाम है चक्रेश्वर और पिपलेश्वर इस रहस्य को जानकर मनुस्य सब अभिस्ट वस्तों को प्राप्त कर लेता है देव मंदिर में सूर्य की प्रतिस्था होने से वह चेत्र प्रतिस्थान कहलाया जो देवताओं को भी बहुत प्रिय है यह उपाख्यान अत्यंत पवित्र है जो मनुस्य इसका पाठ अथवां श्रमन करता है वह देरगजीवी धनवान और धर्मात्मा होता है तथा अंत में भगवान शंकर का श्मर्ण करके उनी को प्राप्त कर लेता है नाग तीर्थ की महिमा ब्रंभा जी कहते हैं नाग तीर्थ की नाम से जो प्रसद्ध छेत्र है वह सब अभिस्थ वस्तूओं को देने वाला तथा मंगल मैं है वहां भगवान नागेश्वर निवास करते हैं उनके महात्म की विस्थरत कथा भी सुनों, प्रतिस्ठान पुरी में चंद्रवनसी राजा शूर सेन राज्य करते थे, वे समस्त गुणों के सागर और बुद्धिमान थे, उन्होंने अपनी पत्नी के साथ पुत्र उत्पन्न होने के लिए बड़े बड़े यत्न किये, दीर्गकाल के पश्षाद उन्हें एक पुत्र हुआ, किन्तुव भयानक आकार वाला सर्प था, राजा ने उस पुत्र को बहुत छिपा कर रखा, किसी को इस बात का पता न लगा कि राजा का पुत्र सर्प है, अन्तहपुर अथमा बाहर का मनुस्य भी इस भेद से परचित माता पिता के सिवा धाय, अमात्य और पुरोहित भी यह बात नहीं जानते थे, उस भयंकर सर्प को देखकर पत्नी सहित राजा को प्रतिदिन बड़ा संताप होता था, वे सोचते सर्प रूप पुत्र की अपिक्षा तो पुत्रहीन रहना ही अच्छा था, वह था तो चूडा करण, उपनयन तथा बेदा धेन संसकार कराईए, दिज जब तक बेद का धेन नहीं करता, तब तक शूद्र के समान रहता है, पुत्र की यह बात सुनकर शूर सेन बहुत दुखी हुए, उन्होंने किसी ब्राम्हन को बुलाकर उसके संसकार आदि कराए, बेदा ध धेन समाप्त करके सर्प ने अपने पिता से कहा, निप्रशेष्ट मेरा विवाह कर दीजिए, मुझे इस्तरी प्राप्त करने की एक्षा हो रही है, मेरा दिश्वास है, ऐसा किये विना, आपका कोई भी कार्य सिद्ध ना हो सकेगा, पुत्र का यह निश्य जानकर, राजा धिमान, शूर, दुर्जय तथा सत्रूं को संताप देने वाला है, उसका विवाह करना है, मैं बुढ़ा हुआ, अब पुत्र को राज्य का भार सौप कर निश्चिन्त होना चाहता हूँ, आप लोग मेरे हित साधन में तत्पर हो, उसके विवाह के लिए प्रयत्म करें, र आप भी सर्बत्र विख्यात हैं, फिर आपके पुत्र का विवाह करने के लिए क्या मंत्रना करनी है, और किस बात की चिंता, अमात्यों के यूं कहने पर निर्पशेष्ट सूर सेन कुछ गंभीर हो गए, वे उन अमात्यों को यह बताना नहीं चाहते थे, कि मेरा बेटा श कौन राजा उचे कुल में उत्पन, स्रीमान और उत्तम गुणों के आश्रे हैं, राजा का यह कथन सुनकर अमात्यों में से एक परम बुद्धिमान पुरुष्ट जो महराज के संकेतों को समझने वाले थे, उनका विचार जानकर बोले, महराज पूर्व देश में विजय नाम के एक राजा हैं, उनके पास घोड़े, हाथी और रत्नों के गिंती नहीं है, महराज विजय के आठ पुत्र हैं, जो बड़े धनुर्धर हैं, उनकी बहिन भोगवती, साक्षात लक्षमी के समान है, राजन वह आपके पुत्र के लिए शुयोग्य पत्मी होगी, बु बताओ, बुढ़े अमात्य ने कहा, महराज आपके मन में जो बात है, मैं उसे समझ गया, अब आप मुझे कार सिद्धी के लिए जाने की आग्या दें, महराज सूर सेन ने भूशन, बस्त्र और मदरवाणी से बुढ़े मंत्री का सतकार करके, उन्हें बहुत बड़ी सेना के साथ भेजा, वे पूर्वदेश में जाकर महराज विजय से मिले, और नाना प्रकार के वचनों तथा नीत जनित उपायों से राजा को संतुष्ट किया, मंत्री ने राजकुमारी भोगवती और युवराज नाग का विवाह तैं करा दिया, राजा विजय ने कन्या देन स्विकार कर लिया, बुढ़े मंत्री लोट आए और सूर शेन से उन्होंने विवाह निश्चत होने का सब वृतांत सुना दिया, तदंतर बहुत समय वितीत हो जाने पर बृद्ध मंत्री अन्य सब सचिवों को साथ लेकर सहसा राजा विजय के वहाँ पहुँचे और इस स्वैंग यहां आना नहीं चाहते, छत्रियों के विवाह अनेक प्रकार से होते हैं, अतह यह विवाह सस्त्रों द्वारा हो जाए तो अच्छा है, बृद्ध मंत्री की बात सुनकर राजा विजय ने उसे सत्त्य ही माना और भोगवती का विवाह शस्त्र के साथ ही सास्त्र विधी के अनुसार संपन्न हुआ, विवाह के पश्चात महाराज ने बड़े हर्ष के साथ बहुत सी गवें, सुवर्ण और अस्व आदि सामगरी दहेज में देकर कन्या को विदा किया, साथ ही अपने अमात्यों को भी भेजा, बूढे मंत्री आदि सचिवों ने प्रतिस पूर बचन कहे थे, उनको भी सुनाया, और उनकी दी हुई दहेज की सामगरी, बिचित्र आभोशन, दासियां तथा वस्त्र आदि निवेदन के, इन सब कारियों का संपादन करके, वे लोग कृत कृत्यों हो गए, राजकुमारी भोगवती के साथ, जो विजय के अमात्य पधारे थे, उनका महाराज सूर सेन ने बड़े सम्मान के साथ स्वागत सथकार किया, जिसे सुनकर राजा विजय को प्रसनता हो, ऐसा वरताव करके सब को विदा किया, राजा विजय की कन्या रूप वती थी, वह सुन्दरी सदा अपने सास ससुर की सेवा में सनलग्न रह भोगवती का पती अत्यंत भीषण महानाग रतनों से सुशोवित एकांत ग्रिह में सुगंदित पुस्पों से बिची हुई सुखद सईया पर आराम करता था, उसने अपने माता पिता से बार बार कहा, मेरी पत्नी राजकुमारी मेरे समीप क्यों नहीं आती, पुत्र की य माता ने धाय से कहा, तुम भोगवती से जाकर कहो, तुम्हारा पती एक सर्प है, देखो इस पर क्या कहती है, बहुत अच्छा, कहकर धाय भोगवती के पास गई, और एकांत में बिनीत भाव से बोली, कल्याडी, मैं तुम्हारे पती को जानती हूँ, वे देवता हैं, किन भोगवती ने कहा, मनुस्य कन्या को सामान्यतह मनुस्य ही पती मिला करता है, यदि देव जाति का पुरुष पती रूप में प्राप्त हो, तब तो क्या कहना, वह तो बड़े पूने से मिलता है, धाय ने भोगवती की बात सर्प से, उसकी माता से, और महाराज सूर सेन से भी कही, भोगवती ने भी धाय को बुलाकर कहा, तुम्हारा कल्यान हो, मुझे मेरे स्वामी का दर्शन तो कराओ, तब धाय ने उसे ले जाकर, अक्यंत भयानक सर्प का दर्शन कराया, वह सुगंदित खूलों से आक्षादित पलंग पर विराज मान था, एकांत ग्रिह मे रतनों से विभोषित भयानक सर्प के आकार में बैठे हुए, अपने स्वामी को देखकर, भोगवती ने हाथ जोड कर कहा, मैं धन्य और अनुग्रहित हूँ, जिसके पती देवता हैं, पती ही इस्त्री की गती है, यह सुनकर नाग को बड़ी प्रसनता हुई, उसने हसकर क सुन्दरी मैं तुम्हारी भक्त से संतुस्ट हूँ, बोलो तुम्हे क्या अविस्ट वरदान दूँ, तुम्हारे अनुग्रह से मेरी संपूर्ण स्मर्ण सक्ती जाग उठी है, मुझे पिनाक धारी देवादि देव भगवान शंकर ने साप दिया है, शेश नाग का पुत जन्म की मेरी पत्नी भोगवती हो, एक दिन भगवान शंकर एकांत में पार्वती जी के साथ बैठे थे, वहाँ पार्वती जी ने एक बात कही, जिसे सुनकर भगवान शिव ठठा कर हस पड़े, उस समय मुझे भी हसी आ गई, इससे कुपित होकर भगवान ने मुझे मैंने भी भगवान को प्रसंद करने की चेस्टा की, तब उन्होंने कहा, जब तुम गौतमी के तट पर मेरा पूजन करोगे, और मैं तुम्हारे अंतह करण में ज्ञान का आधान करूँगा, उस समय तुम भोगवती के प्रसाद से साप मुक्त हो जाओगे, इसलिए मुझ पर यह संकट आया है, तुम मुझे गौमती के तट पर ले चलो, और मेरे साथ ही भगवान की पूजा करो, इससे मेरा साप छूप जाएगा, और हम दोनों पुना भगवान शिव का सानिध्य प्राप्त करेंगे, कस्ट में पड़े हुए समस्त प्राडियों के लिए सदा भ वहां गौमती में स्नान करके उसने शिव का पूजन किया, इससे प्रसंद होकर भगवान ने उस सर्प को दिब्य रूप प्रदान किया, तब वह अपने माता पिता से पूछ कर शिव लोग में जाने को उद्यत हुआ, यह जानकर पिता ने कहा, बेटा, तुम एक ही मेरे प पिता का यह कथन सुनकर नागराज ने कहा, अच्छा मैं ऐसा ही करूंगा, फिर वे इच्छा नुसार रूप धारन करके अपनी पत्नी के साथ रहने लगे, पिता, माता और पुत्रों के साथ उन्होंने उस विशाल राज्य का उपभोग किया, और जब पिता सर्गलोप मे चले गए, तब अपने पुत्रों को राज्य पर बिठा कर वे पत्नी और अमात्याद के साथ श्योपुर में गए, तब से वह तीर्थ, नाग तीर्थ के नाम से विख्यात हुआ, वहां भोगवती के द्वारा स्थापित भगवान नागेश्वर निवास करते हैं, उस तीर अविख्न तीर्थ और शेस तीर्थ की महिमा, ब्रह्मा जी कहते हैं, गौत्मी के तड़ पर मात्र तीर्थ के नाम से विख्यात जो उत्तम तीर्थ है, वह मनुस्यों को सब प्रकार के सिद्ध देने वाला है, जीव उसके श्मर्न करने मात्र से समस्त मानसिक चिन्ताओं से मुक्त हो जाता है, पूर्व काल में देवताओं और असुरों के बीच बड़ा भेंकर संगराम छिडा था, उस समय देवता लोग दानवों को परास्त न कर सके, तब मैं सब देवताओं के साथ शूल पाणी भगवान संकर के पास गया, और हाथ जोड कर नाना प्रकार के व एक दूसरे से सलाह करके समुद्र का मंधन किया, और उसमें से एक काल कूट विश निकला, उसे खा लेने में आपके सिवा दूसरा कौन समर्थ हो सकता था, जिसके सामने दूसरे देवता मस्तक जुकाते हैं, तथा जो केवल फूलों की मार से तीनों लोग को अपने अधीन करने में समर्थ है, वही काम देव, जब आप पर आक्रमण करने चला, तब स्वैंग ही नस्ट हो गया, अतह आप से बढ़कर शक्त शाली दूसरा कौन है, यह स्तुति सुनकर भगवान शंकर प्रसन हो गये, और बोले, देवताओं बतलाओ क्या चाहते हो, मैं तुम्हें अ आप वहाँ चलकर शत्रू का संगार और देवताओं की रक्षा करें, प्रभो हम आप से सनाथ हैं, देवताओं के इतना कहते ही, भगवान शंकर उस स्थान पर आए, जहां दैत्य युद्ध के लिए खड़े थे, वहाँ दैत्यों का शंकर जी के साथ घमा सान युद्ध छ गिरने लगी, वे भूदें जहां जहां गिरी, वहां वहां शिव के आकार की ही माताएं प्रकट हो गई, वे भगवान महिस्वर से बोली, आप आग्या दें, तो हम सब असरों को खा जाएं, तब देवताओं से घिरे हुए भगवान ने कहा, शत्रू जहां जहां जाए, सर प्रवत्र उनका पीछा करो, इस समय वे मेरे डर से रसातल में जा पहुँचे हैं, तुम भी रसातल उनके पीछे पीछे जाओ, यह आग्या पाकर सब माताएं पृत्वी छेद कर रसातल में गई, और अक्ट्यंत भयंकर दैत्यों तथा दानों का संहार करके, फिर उसी मार जिन से देवताओं के पास लोट आई, माताओं के जाने से लोटने तक देवता गौत्मी के तक पर खड़े रहे, लोटने पर देवताओं ने माताओं को वर दिया, संसार में जिस प्रकार शिव की पूजा होती है, उसी प्रकार माताओं की भी पूजा हो, यो कहकर देवता अंतर धान हो गए और माताईं वहीं रह गई जहां जहां वे देवियां इस्तित होई वह सबस्थान मात्र तीर्थ माना जाता है वे सभी तीर्थ देवताओं के लिए भी सेव्य है फिर मनुष्याद के लिए तो बात ही क्या है शिव जी के कतना नुझार उस तीर्थ में किया हुआ स्नान, दान और तरपन सब अक्षे होता है जो मनुस्य मात्र तीर्थ के इस उपाख्यान को प्रतिदिन सुनता, श्मरं रखता और पढ़ता है वह दिर्गाई और सुखी होता है मात्र तीर्थ के अनंतर अविग्न तीर्थ है जो सब विगनों का नाश करने वाला है नारद वहां का ब्रतान्त भी बतलाता हूँ भक्ति पूर्बक्त सुनो एक बार गौतमी के उत्तर थट पर देवताओं का यग्यारंब हुआ किन्तु विगन दोश के कारण उसकी समाप्ति नहीं हुई तब सब देवताओं ने मुझसे और भग्वान विष्णु से इसका कारण पूछा उस समय मैंने ध्यानस्त होकर कारण का पता लगाया और कहा इसमें गणेश जी बिगन डाल रहे हैं इसलिए इस यग्य की समाप्ति नहीं हो पाती अतह सब लोग आदि देव विनायक की स्तुति करें मेरा आदेश पाकर सब देवता गोतमी में स्नान करके आदि देव गनेश जी की भक्ति पूर्वक्त स्तुति करने लगे देवता बोले सदा सब कार्यों में संपूर्ण देवता तथा शिव, विष्णू और ब्रह्मा जी भी जिनका पूजन, नमस्कार और चिंदन करते हैं उस विग्नराज गनेश जी की हम शरण लेते हैं विग्नराज गनेश के समान मनो वांचित फल देने वाला कोई देवता नहीं है ऐसा निश्य करके तिपुरारी महादेव जी ने भी तिपुरवद के समय पहले उनका पूजन किया था जिनका ध्यान करने से संपूर्ण देह धारियों के बनोरत पूर्ण हो जाते हैं वे अंबिका नंदन गनेश इस महायग्य में सिग्रही हमारे विग्नों का निवारन करें देवी पारवती के चिंतन मात्र से ही गनेश जी जैसा पुत्र उत्पन्न हो गया इससे संपूर्ण जगत में महान उत्सव छा गया है यह बात उन देवताओं ने अपने मुख से कही थी जो नौजात सिशु के रूप में गनेश जी को नमसकार करके कृतार्थ हुए थे माता की गोद में बैठे हुए तथा माता के मना करने पर भी उन्होंने पिता के ललाट में इस्तित चंद्रमा को बल पूर्बक पकड़ कर उनकी जटाओं में छिपा दिया यह घनेश जी का वाल विनोत था यद्यपिवे पूंड त्रिप्त थे तो भी अधिक देर तक माता के स्तनों का दूद इसलिए पीते रहे कि कहीं बड़े भीया कार्तिके भी आकर नव पी लें उनकी बुद्ध में बाल सुभाव बस भाई के प्रति इर्शा भर गई थी यह देखकर भगवान शंकर ने बिनोत वश कहा बिघनराज तुम बहुत दूद पीते हो इसलिए लंबोदर हो जाओ यह कहकर उन्होंने उनका नाम लंबोदर रख दिया देव समुदाय से घिरे हुए महिस्वर ने कहा बेटा तुम्हारा नृत्य होना चाहिए यह सुनकर उन्होंने अपने घुंगरू की आवाज से ही संकर जी को संतुष्ट कर दिया इससे प्रसन्न होकर शिव जी ने अपने पुत्र को गणेश के पद पर अविशिक्त कर दिया जो एक हाथ में विग्न पाश और दूसरे हाथ से कंधे पर कुठार लिये रहते हैं तथा पूजा नव पाने पर अपनी माता के कार्य में भी विग्न डाल देते हैं उन विग्न राज के समान दूसरा कौन है जो धर्म अर्थ और काम आदि में सबसे पहले पूजनिये हैं तथा देवता और असुर भी प्रतिदिन जिनकी पूजा करते हैं जिनके पूजन का फल कभी नस्ट नहीं होता उन प्रतम पूजनी गणेश जी को हम पहले मस्तक नवाते हैं जिनकी पूजा से सबको प्रार्थना के अनुरूप सब प्रकार के फल की सिद्ध दिस्टिगोचर होती है जिने अपने स्वतंत्र सामर्थ पर अत्यंत गर्व है उन बंदुप्रिय मुशक वाहन गणेश जी की हम स्तुति करते हैं जिनोंने अपने सरस संगीत नृत्य समस्त मनोर्थों के सिद्ध तथा विनोध के द्वारा माता पार्वती को पूर्ण संतुस्ट किया उन अत्यंत संतुस्ट ह्रदें वाले श्री गणेश की हम शरण ले करते हैं इस प्रकार देवताओं के स्तवन करने पर गणेश जी ने उनसे कहा देवताओं अब तुम्हारे यग्य में बिग्न नहीं पड़ेगा जब देवयग्य नर्विग्न पूरा हो गया तब गणेश जी ने उन देवताओं से कहा जो लोग इस स्त्रोत्र से भक्ति तोड़कर भक्ति पूर्वक्त सनान और दान करेंगे उनके शुवकार नर्विग्न सिद्ध होंगे इस बात का आप लोग भी अनुमोदन करें उनके इतना कहने के साथ ही देवताओं ने एक स्वर से कहा ऐसा ही होगा यग्य समाप्त होने पर देवता अपने अपने स्थान को चले गए तब से वह तीर्थ अवीग्न तीर्थ कहलाने लगा वह मनुस्यों की समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाला तथा संपूर दिखनों को मिठाने वाला है अवीग्न तीर्थ के बाद शेष तीर्थ है वह भी समस्त अविस्थ वस्तूओं को देने वाला है मैं उसक स्वरूप का बढ़न करता हूं रसातल के स्वामी महा नाग सेश संपूर नागों के साथ रसातल में रहने के लिए गए परंतु राक्षसों दैत्यों और दानों ने जिनका रसातल में पहले ही प्रवेश हो चुका था नाग राज को वहां से निकाल दिया तब वे मेरे पास आकर बोले भगवन आपने राक्षसों को तथा हम लोगों को भी रसातल दे रखा है किन्तु दैत्य और राक्षस हमें वहां अस्थान नहीं देना चाहते इसलिए आपकी शरण में आया हूं तब मैंने नाग से कहा तुम गौतमी के तट पर जाओ वहां महा देव जी की स्तुति करने से तुम्हारा मनौरत पूर्ण होगा उनके सिवा दूसरा कोई तीनों लोक में ऐसा नहीं है जो सब के मनौरत सिद्ध कर सके मेरे कहने से शेशनाग वहां गए और गंगा में शनान करके हाथ जोड़कर देवेश्वर महा देव की स्तुति करने तथा त्रिभुवन रूप हैं उन भगवान शिव को नमस्कार है जिनके सहस्रों मस्तक हैं उन भगवान सदा शिव को नमस्कार है सबका संहार करने वाले रुद्र देव को नमस्कार है भगवन आप सोम सूर्य अग्नि और जदरूप हैं आपको नमस्कार है जो सरवदा सर सर्वेश्वर संकर मेरी रक्षा कीजिए सर्वब्यापी सोमेश्वर मेरी रक्षा कीजिए जगनाथ आपको नमस्कार है मेरा मनुरत कूण कीजिए इस इस्तुति से प्रसन्न होकर माहिश्वर ने नाग राज को मनोवांचित वर दिया जो देवताओं से शत्रता रखने वाले दैत्य दानों तथा राक्षसों के विनास में सहायक था भगवान ने शेशनाग को सूल दे कर कहा इससे अपने शत्रूं का संगहार करो भगवान शेशनाग सर्पों के साथ रसातल में गए वहां उन्होंने शूल से अपने शत्रूदैत्य दानों तथा राक्षसों का बद किया और फिर भगवान शेशेश्वर का दर्सन करने के लिए वे गौतमी तट पर लोट आये नागराज जिस मार्ग से आये थे उसमें रसातल से वहां तक छेद हो गया था उस बिल से गौतमी गंगा का अत्यंत पूर्य दायक जल पाताल गंगा में जा मिला इस प्रकार उन दोनों का संगम हुआ भगवान सेशेश्वर के सामने एक विशाल कुंड बनाकर शेशनाग ने उसमें हवन किया उस कुंड में सदा अगन देव इस्थित रहते हैं उसमें गंगा के जल का संगम होने से वह जल गरम हो गया महा यसस्वी शेशनाग महा देव जी की आराधना करके पुनह अपने अविस्थ स्थान रसातल में चले गए तब से वह तीर्थ नाग तीर्थ एवन शेश तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ वह संपूर अविस्थ वस्तूओं को देने वाला पवित्र तथा रोग और दरिद्रता का नाशक है उससे आयू इवन लक्षमी की भी प्राप्ति होती है वह पवित्र तीर्थ शनान और दान से मोक्ष देने वाला है जो मनुस्य इस प्रसंग का भक्ति पूर्बक्ष श्रमड पाठ अथमा मनन करता है उसकी सब कामनाएं पूर होती हैं जहां सेशेश्वर तीर्थ है और जहां शक्ति प्रदान करने वाले भगवान शिव हैं वहां गौतमी के दोनों तटों पर 2100 तीर्थ हैं जो सब प्रका प्र की हैं पूर्ब काल की बात है देउताओं नहीं ले अगस्त अनरोथ किया था किह आप बिंद्य परबत को आदेश देकर उपर उठने से रोकें महरसी अगस्त धीरे धीरे सहस्रों मुनियों के साथ बिंद्य परबत के समीब गए उन्होंने देखा नग स्रेष्ट बिंद असंक व्रिक्षों से ब्याप्त सैकणों सिखरों से गिरा हुआ और बहुत ही उचा है उचाई मेवह मेर गिरी और सूरी से टक्कर ले रहा है मुनि के आने पर बिंद्य परबत में उनका आतित्य सत्कार किया मुनि स्रेष्ट अगस्त जी ने सब ब्राम्णों के साथ बिंद्य गिरी की प्रसंसा की और देवताओं का कारे सिद्ध करने के लिए इस प्रकार कहा परबत स्रेष्ट मैं तत्त दरसी मुनियों के साथ तीर्थ आत्रा के उदेश से दक्षन दिशा की आत्रा करना चाहता हूँ तुम मुझे जाने का मार्ग दो मैं तुम से आतित्थ में यही मांगता हूँ जब तक लोट ना आऊँ तब तक तुम नीचे होकर ही रहना इसके विपरीत ना करना बिंद्य परबत ने कहा बहुत अच्छा ऐसा ही करूंगा महर से अगस्त उन मुनियों के साथ रक्षन दिशा में चले गए वे धीरे धीरे गौतमी के तट पर पहुँचकर सामवचसरिक यग्य में दिख्षित हो गए उन्होंने रिसियों के साथ एक वर्ष तक के लिए यग्यारंब कर दिया उन दिनों कैटव के दो पापी पुत्र राक्षस धर्म के कंटक हो रहे थे उनका नाम था अस्वस्थ और पिप्पल वे देव लोग में भी प्रसिद्ध थे ब्रामणों को पीडा देना उनका नित्य का काम था ब्रामणों का कस्ट देख महर्शिगण गोदावरी के तट पर नियम पूर्बक तपस्या करने वाले सूर्य पुत्र सनैश्षर के पास गए और उनसे उन राक्षसों के सब अत्याचार कह सुनाए यह सुनकर सनैश्षर ब्रामण के वेश में रहने वाले अस्वस्थ नामक राक्षस के पास गए और स्वैंग भी ब्रामण बनकर उन्होंने उसकी परिक्रमा की उन्हें परिक्रमा करते देख राक्षस ने ब्राम्हड ही समझा और प्रतिदिन की भात माया करके उस पापी राक्षस ने उनको भी अपना ग्रास बना लिया उसके सरीर में प्रवेश करके शनी ने उनकी आतों को देखा सनी की दिष्ट पड़ते ही वह पाबात्मा राक्षस बज्र के मारे हुए परवत की भाँ थी छण भर में जलकर भस्म हो गया अस्वस्त को भस्म करके वे ब्राम्हण रूप धारी शनी दूसरे राक्षस के पास गए वहाँ उन्होंने अपने को बेदा धेन करने वाले ब्राम्हण के रूप में उपस्तित किया मानो वे बिनीत सिस्य थे और पिप्पल गुरू पिप्पल ने पहले की ही भाँति अन्य सिस्यों के समान सनेश्चर को भी अपना आहार बनाया किन्त उदर में प्रवेश करने पर शनी ने उनकी आतों पर दिश्ट जाली उनके देखते ही वह भी जलकर भस्म हो गया इस प्रकार उन दोनों को मार कर सूर्य पुत्र सनेश्चर ने मुनियों से पूछा अब मेरे लिए कौन सा कार्य है आप लोग बताएं मुनियों को बड़ा हर्स हुआ उन्होंने शनी को एक्छानुसार वर देना चाहा सनेश्चर बोले जो मेरे दिन को नियम से रहकर अस्वस्त कास पर्स करे उनके सब कारे सिद्ध हो जाएं और मेरे द्वारा होने वाली पीड़ा भी उन्हें न हो जो मनुस्य अस्वस्त तीर्थ में शनान करे उनके भी सब कारे सिद्ध हो जाएं जो मानों शनीवार को प्राता काल उठकर अस्वस्त कास पर्स करे उनकी समस्त ग्रह तीरा दूर हो जाए तब से उस तीर्थ को अस्वस्त तीर्थ, पिपल तीर्थ और सनिश्चर तीर्थ भी कहते हैं अगस्त, सात्रिक, याग्यक और सामग आद 16108 तीर्थ वहां वास करते हैं उन तीर्थों में किया हुआ शनान और दान संपूर यग्यों का फल देने वाला है इसके आगे बिख्यात सोम तीर्थ है, उसमें शनान और दान करने से सोम पान का फल मिलता है और सधियां पूर्वकाल से ही संपूर जगत की माताएं हैं, उन्हीं में यग्य, स्वाध्याय और धर्मकार प्रतिस्ठत हैं और सधियों से ही समस्त रोगों का निवारण होता है, उन्हीं से अन्न की उत्पत्ती और सबके प्राणों की रक्षा होती है एक दिन और सधियों ने मुझसे कहा, सुरस्रेस्ट हम लोगों को एक ऐसा पति दीजिये जो राजा हो उनकी बात सुनकर मैंने कहा, तुम सबको राजा पति रूप में प्राप्त होगा तब उन्होंने पुना प्रश्न किया, इसके लिए हमें कहा जाना होगा मैंने कहा, माताओं तुम गौत्मी के तट पर जाओ, गौत्मी के प्रसन होने पर तुम्हें लोक पूजित राजा की प्राप्ति होगी यह सुनकर, वे वहाँ गई और गौत्मी की इस्तुति करने लगी और सदियां बोली, भगवान शंकर की प्रियत्मा, पूर्य सलिला गौत्मी, यदि आप इस भूतल पर ना आती तो संसार के प्राणी, जो नाना प्रकार की पाप राशियों से तिरश्कत, एवंग दुखी हो रहे हैं, क्या करते नदीश्वरी, भूमंडल के मनुस्यों के सौभाग्य का अनुमान कौन कर सकता है जिनके महा पातकों का नाश करने वाली आप जगन माता गंगा उनके लिए सदाही सुलब हैं तीनों लोकों की बंदनिया, जगत जन्नी गंगा, आपके बैभों को कोई नहीं जानता क्योंकि काम देव के शत्रु भगवान शंकर भी आपको सदा मस्तक पर लिये रहते हैं मनो वांचत फल देने वाली माता तुम्हे नमस्कार है पापों का विनाश करने वाली ब्रम्हमई देवी तुम्हे नमस्कार है भगवान विश्नु के चरण कमलों से निकली हुई गंगा तुम्हे नमस्कार है भगवान शंकर की जटा से प्रगट हुई गौत्मी देवी तुम्हे नमस्कार है इस प्रकार इस्तुति करने वाली औसधियों से गंगा जी ने कहा देवियों बताओ तुम्हें क्या दूँ और सधियां बोली जगन माता हमें अत्यंत तेजस्वी राजा को पति रूप में दीजिये गंगा जी ने कहा माता अशधियों मैं अम्रत रूप हूँ तुम भी अम्रत सरूपा हो अतह तुम्हें तुम्हारे योग गही अम्रतात्मा सोम को पति रूप में देती हूँ गौतमी के इस वरदान का देवताओं रिशियों चंद्रमा तथा औशधियों ने भी अनुमोदन किया इसके बाद वे सब अपने अपने स्थान को चली गई जिस स्थान पर औशधियों ने समस्त पाप संताप का निवारन करने वाले अम्रत सरूप राजा सोम को पति प्रसंग में जाते हैं जो प्रतिदिन इस प्रसंग को पढ़ता सुनता अत्वा भक्ति पूर्वक श्मरन करता है वह दिरगाय पुत्रवान और धन्वान होता है तदंतर धान तीर्थ है जो मनुस्यों की सब अविस्ट वस्तूं को देने वाला है वह सुकाल उपस्तित करन वाला कल्याण प्रद और मनुस्यों को सब प्रकार की आपति से मुक्त करने वाला है राजा सोम को पती रूप में पाकर और शदियां बहुत प्रसंद हुई थी उन्होंने सब लोगों तथा गंगाजी के सामने यह अविस्ट बचन कहा वेद में एक पवित्र गाता है जिस वेदों के विद्वान जानते हैं जिस भूम में फसल उगी हुई है वह माता के समान किमुआ साक्षात माता ही है जो गंगाजी के समीप उसका दान करता है वह समस्त अविलशित वस्तूओं को प्राप्त कर लेता है जो मानों खेती लगी हुई भूम गव तथा और शदियो को ब्रह्मा विष्णू एवंग शिवरूप ब्रामण के लिए बक्ति पूर्बक्त दान देता है उसका किया हुआ सबदान अक्षय होता है तथा वह अपने संपूर अविष्टों को प्राप्त कर लेता है और शदियां सोम राजा की प्रिया हैं और सोम भी और सदियों के पती हैं यह जानकर जो ब्रह्मा वेत्ता ब्रामणों को अशद अन्यदान करता है वह संपूर अविलश्ट वस्तूओं को पाता और ब्रह्मा लोक में प्रतिश्चत होता है और सदियां राजा सोम से बात चित करती हुई कहती हैं राजन हम ब्रह्मा रूपिणी और वह सब हम लोगों से व्याप्त है हव्य कव्य अम्रित तथा जो कुछ भी भोजन के काम आता है वह हमारा ही स्रेष्ट अंस है यह जानकर जो अन्न का दान करता है राजन उसे पार लगाओ राजा सोम जो भक्त पूर्वक्त इस वैदिकी गाथा का श्रमण श्मरण तथा प्यारे जिस स्थान पर राजा सोम के साथ अश्रदियों ने इस वैदिकी गाथा का पाठ किया था वभाद तीर्थ काहलाता है उस दिन से उसके कई ओढं़ेया औउसद्धितीर्थ सॉम तीर्थ अम्र्थ तीर्थ बेद-गाथा तीर्थ तथा मात्र तीर्थ जो मनुस्य इन तीर्थों में सनान, जप, होम, दान, पित्र तरपण और अन्न दान करता है, उसका वह सब कर्म अक्षे फ्ल देने वाला होता है। वहां दोनों तटों पर 1600 तीर्थ हैं, जो सब पापों का नाश करने वाले और सब प्रकार की संपत्य बढ़ाने वाले हैं। वहां बिदर्भा संगम और रेवती संगम तीर्थ भी है, अब उनका ब्रतांत बतलाऊंगा। पुराण वेत्ता पुरुस्त उसे जानते हैं, महरसी भरद्दाज एक बड़े तपस्वी महात्मा थे, उनकी बहिन का नाम रेवती था, वह कुरूपा थी, उनका स्वर बड़ा विकृत था, प्रतापी भरद्दाज गंगा जी के दक्षिन थट पर बैठ कर बड़ी चिंत नो हो, कर्ण्या केवल दुख देने वाली होती है, जिसके कर्ण्या हो, उस प्राड़ी के जीते जी पगपग पर मृत्य होती रहती है, इस प्रकार वे अपने सुन्दर आस्रम पर तरह तरह के विचार कर रहे थे, इतने में ही कठ नाम के एक मुनी, वहां भरद्दाज मु और सदगुणों के खान थे, कठ ने आते ही भरद्दाज जी को प्रणाम किया, भरद्दाज जी ने उनका विधि पूर्वक पूजन किया, और आस्रम पर पधारने का कारण पूछा, कठ ने कहा, मैं बिद्दार थी हूँ, और इसी उदेश से आपका दर्शन करने आया हू जो उचित हो, वह कीजिए, भरद्दाज जी ने कठ से कहा, महा मते, तुमारी जो इक्छा हो, पढ़ो, मैं पुराण, स्मृति, वेद, तथा अनेक प्रकार के धर्म शास्त्र सब जानता हूँ, तुम सीघर अपनी रुची बतलाओ, कुलीन, धर्म पारायन, गुरु सेवक तथा सुनी हुई बिद्या को ततकाल धारन करने वाला सिस्य बड़े पूर्य से प्राप्त होता है, कठ ने कहा, ब्राम्मन, मैं निस्पाप, सेवा परायन, भक्त, कुलीन और सत्यवादी शिश्य हूँ, मुझे अध्यन कराईए, एवमस्तु कहकर, कठ को संपून बिद्या पाई, बिद्या पाकर कठ बड़े प्रसन्नों हुए, उन्होंने भरद्द्द्द्द्द्द जी से कहा, गुरुदेव, आपको नमस्कार है, मैं आपके मन के अनकूल दक्षिना देना चाहता हूँ, आप कोई दुरलफ बस्तु भी मांग सकते हैं, बताईए क्या दूँ, जो शिश्य अपने गुरु से बिद्या प्राप्त करके भी उन्हें मोह वश्च दक्षिना नहीं देते, वे जब तक सुर्य और चंद्रमा की सत्ता रहती है, तब तक नरक में पड़े रहते हैं, भरद्द्द्द्द जी ने कहा, यह मेरी बहिन अभ क्षिना मांगता हूं, कठ ने बहुत अच्छा कहकर, गुरु के आदेश से बिद्य पूर्बक दी हुई रेवती का पाड़ि ग्रहन किया, और उसके सुन्दर रूप की प्राप्ती के लिए वहीं रहकर देवेश्वर शंकर जी की आराधना की, रेवती ने भी शिव की प् उजन किया, इससे वह सुन्दर रूप वती हो गई, उसका प्रतेक अंग मनोहर दिखाई देने लगा, अब उसके रूप की कहीं समता नहीं थी, वहां रेवती के शनान करने से जो जल की धारा प्रगट हुई, वह रेवती नाम की नदी हुई, जो रूप और सौभा की प्र बिदर्भों कुशों से अविशेक किया, इससे बिदर्भा नाम की नदी प्रगट हुई, जो मनुस्य रेवती और गंगा में सद्धा पूर्बक स्नान करता है, वह सब पापों से मुक्त हो, विश्नु लोक में प्रतिष्टत होता है, इसी प्रकार जो बिदर्भा और गौ जो सब पापों के नाशक तथा संपूर्ण सिद्धियों के दाता है, पूर्ण तीर्थ, गोविंद आदि तीर्थों की महिमा, धन्मंतरी और इंद्र पर भगवान की कृपा, ब्रम्मा जी कहते हैं, गौतमी गंगा के उत्तर तट पर पूर्ण तीर्थ है, वहां यदि अनजान में नहाले तो भी कल्यान का भागी होता है, पूर्ण तीर्थ के महात्म का वर्णन कौन कर सकता है, जहां स्वैंग चक्रधारी भगवान विश्नु और पिनाक धारी भगवान शंकर निवास करते हैं, पूर्वकाल में आयू के पुत्र धन्वंतरी राजा थे, उन अनुभो करके उन्हें बड़ा वेराग्य हुआ, धन्वंतरी यह जानते थे कि परबत के सिखर पर गंगा नदी के किनारे समुद्र के तट पर शिव और विश्नु के मंदिर में अत्मा विशेस्तह किसी पवित्र संगम पर किया हुआ जब तप होम सब अक्षय होता है, इस एक बार राजा धन्वंतरी ने राज्य करते समय एक महान असुर को रणभूमि से मार भगाया था, उसका नाम था तम, वह एक हजार वर्षों तक राजा के भैसे समुद्र में छिपा रहा, तब उसे मालूम हुआ कि राजा धन्वंतरी विरक्त होकर बन में चले आये हैं, और उनका पुत्र राज सिंगासन पर आसीन हुआ है, तब वह समुद्र से निकला और उस स्थान पर आया, जहां महाराज धन्वंतरी गंगा तटका आस्रेले जप और होम में शनलग्न और ब्रह्म चिंतन में ततपर थे, उसने सोचा इस वलवान राजा ने मुझे अनेक ब ऐसा निश्चे करके उसने माया से एक स्त्री का रूप बनाया और राजा के पास आया, वह माया मई शुंदरी तरुणी देखने में बड़ी मनोहर थी, उसने हस्ते हुए नाचना और गाना आरंभ किया, उस सुंदरी को बहुत समय तक इस अवस्था में देख, राजा ने क पूरबक पूछा, कल्याडी तुम कौन हो, किसके लिए इस गहन वनवे निमास करती हो, और किसे देखकर तुम्हें इतना उल्लास सा हो रहा है, तरुणी बोली, राजन आपके रहते संसार में दूसरा कौन है, जो मेरे उल्लास का कारण हो सके, मैं इंद्र की लक्ष्मी बारम बार आपके सामने विचरती हूँ, असंख्य पूर्ड के बिना मैं सभी के लिए अत्यंत दुर्लव हूँ, उसकी यह बात सुनकर, राजा ने वह अत्यंत कटोर तपस्या ताग दी, और मन ही मन उसी का चिंतन करने लगे, उसी के आस्रम तथा उसी के आज्या पालन मे रहने लगे, जब सब तरह से वे एक मात्र उशी की सरण में चले गए, तब उनकी भारी तपस्या का नाश करके वह अंतरधान हो गई, किसी बीच में मैं राजा को वर देने के लिए गया, वे तपो भरस्ट एवं बिहवल होकर मृतक के समान रो रहे थे, मैंने अनेक प्रक क्रितकार के युक्तियों से महाराज धनवंतर को सांतना दी और कहा, राजन तुम्हारा शत्र तम तुम्हें तपस्या से ब्रस्ट करके कृतकार्य होकर चला गया, तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए, प्रायह सभी तरुणी स्त्रियां पुरुषों को पहले कुछ आनंद और पीछे भारी संताप देती हैं, फिर वह तो माया मई थी, अतह उसका संताप प्रद होना क्या आश्यरे की बात है, तब राजा धनवंतर का भ्रमदूर हुआ, वे हाथ जोड़ कर बोले, ब्राम्हन क्या करूं, तपस्या के पार कैसे जाओं, मैंने उत्तर दिया, देवा पार्दन की यत्न पूर्बकिस्तुति करो, उससे तुम्हें सिद्धि प्राप्त होगी, भगवान विश्नु, वेद वेद्य पुरातन परमात्मा हैं, उन्होंने ही संकून जगत की सिस्ट की है, तीनों लोकों में, उनके सिवा, दूसरा कोई पुरुष ऐसा नहीं है, जो प्राडियों के समस्त मनोर्थों के सिद्धि कर सके, मेरी आज्या मानकर, राजा धनवंतर गरिराज हिमाले पर चले गए, और वहां, दोनों हाथ जोड़कर, भगवान विश्नु की स्तुति करने लगे, धनवंतर बोले, सर्वग्याप्त रहने वाले विश्नों, आपकी ज जय हो, विजेशील अच्चुत आपकी जय हो, गोपाल आपकी जय हो, लक्षमी के स्वामी, जगन में शेकिष्न आपकी जय हो, भूत पते आपकी जय हो, नाथ आपकी जय हो, आप शेशनाग की सहिया पर शयन करने वाले हैं, आपको नमसकार है, सर्वभ्यापी गोबिंद आपकी जय हो जय हो आप विश्व की स्ष्ट करने वाले हैं आपको नमस्कार है देव आपकी जय हो जय हो आप विश्व का पालन और धारण करने वाले हैं ईश आपकी जय हो आप सदसत्त रूप हैं माधो आपकी जय हो आप धर्मनिष्ट परमात्मा को नमस्कार है कामनाओं क पूर्ण करने वाले और कामस्वरूप केसो आपकी जैहो गुडों के सागर श्रीराम आपकी जैहो आप पुष्ट देने वाले और पुष्ट के स्वामी हैं आपकी जैहो जैहो कल्यान दाता आपको नमस्कार है संपूर्ण भूतों के पालक आपकी जैहो भूतेश्वर आपक आप मौन धारन करने वाले हैं आपको नमस्कार है कर्म फलों के दाता आपकी जै हो आप ही कर्म सरूप हैं पितांबर धारी प्रभो आपकी जै हो सर्वेश्वर आपकी जै हो आप सर्व सरूप हैं आप मंगल रूप प्रभू को नमस्कार है नाथ आप सत्गुन के अधिनायक हैं आपकी जै हो जै हो आप संपूर वेदों के ग्याता हैं आपको मेरा नमस्कार है आप ही जन्म दाता हैं आप ही जन्म लेने वाले प्राणियों के भीतर निवास करते हैं आपकी जै हो परमात्मन आपको नमस्कार है मुक्ति दाथा आपकी जै हो आप ही मुक्ति हैं भोग प्रदान करने वाले केशव आपकी जै हो लोक प्रद परमेश्वर आपकी जै हो पापों का नाश करने वाले लोकेश्वर आपकी जै हो भक तवस्ब आपकी जै हो जै हो चक्रधारण करने वाले परमेश्वर आपको प्रणाम है मान दाता आपकी जय हो आप ही मान है बिश्वबंदत देव आपकी जय हो धर्म दाता आपकी जय हो आप धर्मस्वरूप हैं संसार के पार लगाने वाले परमात्मन आपकी जय हो अन दाता आपकी जय हो जय हो आप ही आपको नमस्कार है शक्तिदाता आपकी जै हो आप ही शक्ति हैं विजय का वरदान देने वाले ईश्वर आपकी जै हो यग्यदाता आपकी जै हो आप ही यग्य हैं आपके नेत्र पद्मपत्र की तरह विशाल हैं आपकी जै हो दान देने वाले परमेश्वर आपकी जै हो पैटब का नास करने वाले नारायन आपकी जय हो, कीर्तिदाता आपकी जय हो, आप ही कीर्ति हैं, मूर्तिदाता आपकी जय हो, आप ही मूर्तिधारण करने वाले हैं, सौख्य दाता आपकी जय हो, आप ही सौख्य सरूप हैं, पावन को भी पावन बनाने वाले फरमात्मन शांति दाता आपकी जय हो आप ही शांति हैं भगवान शंकर की भी उत्पत्ति के खारण आपकी जय हो जोति है स्वरूप आपकी जय हो बामन आपकी जय हो वित्तेश आपकी जय हो धूमुमई पताका वाले आपकी जय हो संपूर्ण जगत के लिए दाता रूप परमेश्वर आपको नमस्कार है पूंडरी काक्ष आप ही त्रलोकी में रहने वाले जीव समुदाय का प्लेश निवारण करने में दक्ष हैं कृपा निधे विश्णो आप मेरे मस्तक पर अपना वरद हाथ रखे समस्त कामनाओं को पूंड करने वाले संख चक्र कदाधर भगवान विश्णु ने इस प्रकार स्थुति करने वाले धनवंतर से वर मागने को कहा तब राजा ने बिनीत भाव होकर मैं देवताओं का राजा होना चाहता हूँ तथास्त कहकर भगवान महां से अंतरधान हो गए और राजा धनवंतर ने क्रमसह उन्नति करते हुए देवेंद्र पद प्राप्त किया पूर्ब जन्म में किये हुए अनेक कर्मों के परिणाम वश इंद्र को तीन बार अपने पद से भरस्ट होना पड़ा बित्ता सुर का बद होने पर नहुश के द्वारा इंद्र का पद छीन लिया गया इसके बाद इंद्र ने सिंदुसेन की हत्या कर डाली अतह उस पाप से भी उनके पद की हाने हुई तीसरी बार अहिल्या के साथ समागम करने के कारण तथा अन्य कारण से भी उन्हें पद भरस्ट होना पड़ा इंद्र उन बातों को याद करके चिंता जंत संताप से उदास रहा करते थे तदंतर एक दिन उन्होंने ब्रिहस्पत जी से पूछा वागीश्वर क्या कारण है कि बीच बीच में मुझे अपने राज्य से भरस्ट होना पड़ता है इस प्रकार पदभरस्ट होने की अतेक्षा तो निर्धन हो जाना ही अच्छा है कर्मों की गहन गती को कौन ठीक ठीक जानता है सब पदार्थों के रहस्यों को जानने में आपके सिवा और कोई समर्थ नहीं है तब ब्रहस्पतिजी ने इंद्र से कहा चल कर ब्रह्मा जी से पूछो वे ही भूत भविस्य और बरतमान की बातें जानते हैं महामते जिस कारण से ऐसा होता है वह सब वे बता देंगे ऐसा निश्चे करके वे दोनों मेरे पास आए और मुझे नमस्कार करके हाथ जोड़ कर बोले भगवन किस दोस से सची पति इंद्र अपने राज्य से भरस्ट होते हैं नाथ इस संदेह का निवारण कीजिए उनका यह प्रस्ण सुनकर मैंने बहुत देर तक विचार किया तत्पश्चात ब्रहस्पतिजी से कहा ब्राम्मन खंड धर्म नामक दोस के कारण इंद्र को राज्य पद से चुत होना पड़ता है देशकाल आदिके दोस से स्रद्धा और मंत्र का अभाव होने से यथावत दक्षणा न देने से असत वस्तु का दान करने से और विशेस्त देवता तथा ब्राम्मनों की अवहेलना के पातक से जो देहधारियों का अपना धर्म खंडित हो जाता है उससे अत्यदिक मानसिक संताप का सामना करना पड़ता है तथा पद की हान भी अनिमार्य हो जाती है छोब पूर्ण चित से किया हुआ धर्म भी अनिस्ट का ही कारण होता है उससे कार्य की सिद्ध नहीं होती अपना धर्म पूर्ण ना होने पर कौन सा अनिस्ट नहीं होता यों कहकर मैंने उनके पूर्व जन्म का ब्रतांत भी बतलाया पूर्ब जन्म में इंद्र राजा आयू के पुत्र धनवंतर थे उनकी तपस्या में तम नामक राक्षस ने विग्ण डाल दिया फिर भगवान विश्णू ने उस विग्ण का निवारण किया इस तरह इनके पूर्ब जन्मों में ऐसे ब्रतांत अनेक हो सकते हैं उन्ही के फल से इन्हें कभी कभी अपने राज से बंचित रहना पड़ता है मेरी बात सुनकर इंद्र और व्रिहश्पति दोनों को बड़ा आश्रिय हुआ उन्होंने फिर मुझसे ही पूछा सुरस्रेष्ट खंड धर्मत दोस का निवारण कैसे होगा तब मैंने पुना सोच कर कहा सुनो एक उपाय बताता हूँ जो समस्त दोशों का हारक समस्त सिद्धियों का कारक और दुखमे संसार सागर से समस्त प्राणियों का तारक है जिनके चित में संताप रहता है उनको इसी उपाय की शरण देनी चाहिए यह समस्त जीवों को शान्ति प्रदान करने वाला है वह उपाय है गोतमी देवी के तट पर जाकर भगवान विश्नु और शिव की इस्तुति करना यह सुनकर वे उसी समय गोतमी के तट पर गए और स्नान करके बड़ी प्रसन्दा के साथ भगवान विश्नु और शिव की इस शिव की इंद्र बोले, मत्ष्य, कुर्म और वाराह रूप धारण करने वाले भगवान विश्णु को बारम बार नमस्कार है, नरसिंह देव तथा बामन को भी नमस्कार है, हय ग्रीव रूप धारी भगवान को नमस्कार है, तिविक्रम आपको नमस्कार है श्रीराम बुद्ध और कल की रूप भगवान आपको नमस्कार है परमेश्वर आप अनंत एवं अच्छुत हैं आपको नमस्कार है परशुराम रूपधारी आपको नमस्कार है मैं इंद्र, वरुण और यम आपके ही सरूप हैं आपको नमस्कार है तृलोख रूपधारी देवता परमेश्वर को नमस्कार है भगवन आप अपने मुख में सरस्वती को धरण करते हैं और सरवग्य हैं आप लक्ष्मिवान हैं अतैव लक्ष्मी को वक्षस्थल पर धरण करते हैं पाप ताप आपको छू भी नहीं सकते आपकी बाहें जंगा तथा चरण अनेक हैं कान नेत्र तथा मस्तक भी बहुत हैं आप ही वास्तों में सुखी हैं आपको पाकर बहुत से जीव सुखी हो गए हरे आप करुणा के सागर हैं मनुस्यों को तभी तक निर्धनता मल कीनता का सामना करना पड़ता है जब तक वे आपकी शर्ण में नहीं जाते ब्रिहश्पति जी बोले इश आप परम सूक्ष्म जोतिर में अनंत ओंकार मात्र से अभिव्यक्त होने वाले प्रकृति से परे चित्त स्वरूप आनंद में और पूर्ण रूप हैं ममुक्ष पुर पूर्थों को प्राप्त कर चुके हैं वे भी पंच महा यग्यों द्वारा आपकी आराधना करते हैं और उसके फलत स्वरूप आपके दिब्धाम अथमा दिब्ध स्वरूप में जो संसार सागर से परे है प्रवेस कर जाते हैं शंभो वे निश्काम अथमा आप्त काम रूप चह उर्मियों के प्राप्त होने पर शांत भाव से रहते ग्यान के द्वारा कर्म फलों को त्याग देते और ध्यान के द्वारा आप में प्रवेश कर जाते हैं मुझ में ना जाति के धर्म हैं ना वेदशास्त का ग्यान है ना ध्यान का अभ्यास है और ना मैं ही लगाता हूँ केवल शांत चित भगवान शिव को जो रुद्र शिव और सोम आदि नामों से पुकारे जाते हैं भक्त के साथ प्रणाम करता हूँ भगवन आपके चर्णों में भक्त रखने से मुर्ख मनुस्य भी आपके मोक्षमें स्वरूप को प्राप्त कर लेता है ज् ध्यान तथा बड़े बड़े फल देने वाले होम आदि कर्मों का सरबोत्तम फल यही है कि भगवान सोमनाथ में निरंतर भक्ति वनी रहे जगदाधार शिव सब जीवों के लिए सदा देखे और सुने हुए प्रिय फल की स्वर्ग की और मोक्ष की प्राप्ति के लिए बतलाते दयालो इसलिए आपके प्रति मेरी भक्ति बनी रहे आपके श्री विग्रह की सेवा का सवभाग्य प्राप्त होता रहे दूसरा कोई उपाय नहीं है इस्वर यद्यपि हम लोग पापी हैं तथा आप अपनी महिमा की ओर देखकर हम पर कृपा कीजिए आप स्थू पूल, सूक्ष्म, अनाद, नित्य, पिता, माता, असत और सत स्वरूप हैं सुरुतियों और पुराणों ने इस प्रकार जिनका स्तवन किया है उन परनेश्वर सो मनात को मैं प्रणाम करता हूँ इन दोनों की स्थूतियों से भगवान विश्णू और सिव बहुत प्रसंद हुए और बोले तुम दोनों अत्यंत दुरलफ अविस्ट वर मागों तब इंद्र ने कहा भगवन मेरा राज बार बार अधिकार में आता और छिन जाता है जिस पाप के कारण ऐसा होता है वह प आप नस्ट हो जाए यदि आप दोनों देवेश्वर अत्यंत प्रसंद हों तो मेरा सब कुछ सदा इस्थिर रहे यह सुनकर भगवान शिव और विश्णू ने मुस्कुराते हुए इंद्र के वाक्य का अनुमोधन किया और इस प्रकार कहा यह गोदावरी नदी ब्रह्मा विश्णू और शिव इन तीनों देवताओं से संबंद रखने वाला महान तीर्थ हैं यहां सबके मनोरत पूर्ण होते हैं तुम दोनों यहां सद्धा पूर्वक शनान करो इंद्र के मंगल के लिए तथा इनके बैभाव की स्थिरता के लिए ब्रिहस्पत हम दोनों का श् विशेक करें तथा उस समय निम्नांकित मंत्र भी पढ़ें इह जन्मनी पूर्वस्मिन यत किंचित सुक्रितम क्रितम तत्सर्वं पूरता में तु गोदावरी नमस्तु थे गोदावरी मैंने इस जन्म में अत्मा पूर्व जन्म में जो कुछ भी पूर्व कर्म किया हो वह सब पूरता को प्राप्त हो आपको नमस्कार है जो इस प्रकार श्मरन करके गौतमी गंगा मेंशनान करता है उसका धर्म हम दोनों की कृपा से परिपूर्व होता है तथा अवह साधक अपने पूर्ब जन्म के दोसों से भी मुक्त होकर पूर्यवान हो जाता है इंद्र और व्रहश्पति ने बहुत अच्छा कहकर भगवान की अग्या स्वीकार की और दोनों प्रसन्न होकर उस कार्य में लग गए देव गुरु ने इंद्र का महा विशेक किया उस उसे एक नदी प्रगट हुई जो पूर्या और मंगला कहलाई उस नदी के साथ जो गंगा जी का संगम हुआ वह बड़ाही प्रवित्र एवं कल्यान कारक है इंद्र की स्थुति से प्रसन्न होकर जगन में भगवान विश्णू प्रत्यक्ष प्रगट हुए और उनसे इनसार भगवान वहां गोबिंद के नाम से बिख्यात हुए क्योंकि इंद्र ने उनसे त्रिलोक मई गौप्राप्त की थी देव गुरु ब्रिहस्पति ने जहां इंद्र के राज्य की स्थिर्ता के लिए महादेव जी का स्तवन किया वहां वे सिद्धेश्वर नाम से नि विख्यात हुआ वहीं मंगला संगम पूर्ण तीर्थ इंद्र तीर्थ और वारहस्पत्य तीर्थ भी हैं उन तीर्थों में जो श्नान दान अथमा किंचन मात्र भी पूर्ण का उपार्जन किया जाता है वह सब अक्षय होता है वहां का शाध्ध पितरों को अत्यंत प्रि दिन इस तीर्थ के महात्म को सुनता पढ़ता और श्मर्ण करता है उसों खोए हुए राज्य की प्राप्ति होती है नारद वहां गौत्मी के दोनों तट पर 35,000 तीर्थ रहते हैं जो सब प्रकार की सिध्ध देने वाले हैं स्री राम तीर्थ की महिमा ब्रम्हा जी कहते है नारद राम तीर्थ भून हत्या का नाश करने वाला है उसकी महिमा के स्रवन मात्र से मनुस्य सब पापों से मुक्त हो जाता है एक छ्वाक वन्ष में दसरत नाम के छत्री राजा हुए जो संपूर्ण विश्व में बिख्यात थे वे इंद्र की ही भात बलवान बुद्ध पुर्वीर थे तथा वल की भात अपने पिता पितामहों के राज्य का पालन करते थे महाराज दसरत के तीन रानियां थी कौशल्या सुमित्रा और कैकेई वे तीनों कुलीन सौभाग्यशालिनी रूपवती और सुलक्षणा थी राजा दसरत जब अयोध्या के राज सिंग जिनासन पर आसीन थे और ब्रह्म वेताओं में स्रेष्ट वसिस्ट जी उनके पुरोहित के पद पर प्रतिष्ट थे उस समय देश में न रोग थे न मानसिक चंताएं न तो अनावरिष्ट होती थी और न अकाल ही पढ़ता था ब्राम्हड छत्री वैश्य तथा शूद्रो को और चारो आस्रमों को भी प्रतक प्रतक बड़ा सुख मिलता था एक समय की बात है देवताओं और दानों में राज्य के लिए युद्ध छिड़ गया न तो उसमें देवताओं की जीत होती थी और न दैत्यों और दानों की ही वह युद्ध कई दिनों तक लगातार चलत रहा इस बीच में आकाश वाणी हुई राजा दसरत जिनका पक्ष ग्रहन करेंगे वे ही विजई होंगे दूसरे नहीं यह सुनकर देवता और दानों दोनों अपनी विज़े के लिए राजा के पास चले देवताओं की ओर से वायु शिग्र जा पहुँचे और राजा से बोले महाराज देवदानों संग्राम में आपको चलना चाहिए वहां यह आकाश वाणी सुनाई दी है कि जिस और राजा दसरत रहेंगे उस पक्ष की जीत होगी अतह आप देवताओं का पक्ष ग्रहन कीजिए जिससे देवता विजई हों वायु की यह बात सुनकर राजा दसरत ने कहा वायु देव आप सुख पूर्बक पढ़ारें मैं अवस्य चलूंगा वायु के चले जाने पर दैत्यगण राजा के पास आए और बोले भगवन हमारी सहायता कीजिए महाराज विजय आप पर ही अवलंबित है अतह आप दैत्यराज की सहायता करें राजा बो है अतह दैत्य और दानों लोट जाएं राजा दसरत ने वैसा ही किया सर्ग में पहुँचकर उन्होंने दैत्यों दानों तथा राक्षसों के साथ लोहा लिया उस समय नमुच के भाईयों ने देवताओं के देखते देखते तीखे बाण मार कर राजा के रत की धूरी तूटने का पता न चला नारद उस युद्ध में रानी कैकेई भी राजा के पास ही बैठी थी उसे रत की अवस्था का पता लग गया परंतु उसने राजा को इस बात की सूचना नहीं दी धूरी तूटी देख उसने उसकी जगह अपना हाथ ही लगा दिया यह बड़ा अ पर विजय पाई फिर देवताओं से अनेक वर पाकर उनकी अनुमत ले वे पुनह अयोध्या लोट आये आते समय मार्ग के बीच में जब महाराज दसरत ने अपनी प्रिया कैकेई की ओर दिश्टिपात किया तब उसका वह साहस पूर्ण कार्य देखकर उने बड़ा विश् नारद इस कारे से पसंद होकर राजा ने कैकेई को वर दे रानी कैकेई ने भी राजा की आग्या सुईकार करके इस प्रकार कहा महाराज आपके दिये हुए ये वर आप ही के पास रहें आवस्चक्ता पढ़ने पर ले लूंगी राजा दसरत पुरशकार में अनेक देकर अपनी प्रिया कैकेई के साथ अपने नगर को गए विजयी होने से वे बहुत प्रसन्य थे तदंतर बहुत समय के बाद मुनीश्वर रिष्श शिंग के क्रिपा से देवताओं की कार सिद्ध के लिए राजा दसरत के चार देवोपम पुत्र हुए कौशिल्या से रा प्रिय तथा राजा के आग्या कारी थे एक बार महर से विश्वा मित्र आये और उन्होंने यग्यकी रक्षा के लिए राजा से राम और लक्षमण को मांगा विश्वा मित्र उनके महत्त को जानते थे राजा दसरत बोले मुने इस बुड़ापे में किसी तरह दैव योग से मेरे ये बालक उत्पन हुए हैं जो मेरे मन को आनंद देने वाले हैं मैं अपना शरीर और यह राज दे दूंगा किन्त इन पुत्रों को ना दे सकूंगा उस समय वसिष्ट जी ने राजा दसरत से कह राजन रगुवन्शियों ने किसी की प्रार्थना को ठुकराना नहीं सीखा है उनके योग कहने पर राजा ने किसी तरह शीराम और लक्षमण से कहा पुत्रों तुम ब्रम्हर्श विष्वामित्र के यग्य की रक्षा करो योग कहकर उन्होंने अपने दोनों पुत्र वि यग्य की रक्षा के लिए विष्वामित्र जी के साथ प्रसन्यता पूर्वक चल दिये तब महर्श विष्वामित्र ने उन दोनों भाईयों को माहेश्वरी माहा विद्या धनुरवेद शस्त्र विद्या अस्त्र विद्या लोक विद्या रथ विद्या गज विद्या अस प्रकार संपूर्ण विद्याएं प्राप्त कर श्री राम और लक्षमण में वनवासियों का हित करने के लिए बन में ताड़का को मार डाला हाथ में धनुस लेकर यग्य की रक्षा करने लगे तत्पश्चात महा यग्य पूर्ण होने पर मुनिवर विश्वामित्र दोनों राज कुमारों के साथ राजा जनक से मिलने गए वहां लक्षमण सहित स्री राम ने राजाओं की मंडली में अपने गुरू से सीखी हुई अदभुद धनुर विद्या का परिचे दिया इससे प्रसंद होकर राजा जनक ने अपनी अयो निजा कन्या लक्षमी स्वरूपा सीता जी का स्री राम के साथ विवाह कर दिया इस प्रकार लक्षमण भरत और शत्रुखन का विवाह भी राजा जनक के ही घर हुआ अदंतर दिर्ग काल वितीत होने पर राजा दसरत समस्त प्रजा और गुरू की अनुमत से स्री राम को राज देने लगे उस समय मंत्रा गुरुदैव से प्रेरित होकर रानी कैकेई इरशा से ब्याकुल हो उठी उसने श्री राम के राज्या विशेक में बिग्ण डाला और उन्हें वनवास भेजने के लिए कहा साथ ही उसने वही राज भरत के लिए माना परंतु राजा ने स्वीकार नहीं किया पिता के सत्य की रक्षा के लिए श्री राम स्वैंगी घोर जंगल में चले गए सीता और लक्षमण ने भी उन्हें का साथ दिया श्री राम ने अपने सदगुण के कारण सत्पुरुशों के शुद्ध हरदे में घर बना लिया था जब श्री राम राज्य की त्रिशना से रहित और वन करके महाराज को बड़ा दुख हुआ और उन्होंने अपने प्राण त्याग दिये इधर श्री राम चंद्र जी चलते चलते चित्रकूट में आये वहीं उन्होंने तीन वर्ष वितीत किये फिर वहां से दक्षण दिशा की और चलकर वे क्रमशह दंडका रैणे में श्री राम ने वहां दैत्यों और राक्षसों को मार कर दंडक वन को रिशी मुनियों के रहने योग्य बना दिया फिर पांच योजन आगे जाकर वे धीरे धीरे गौतमी के तट पर पहुँचे भगवान शिव की जो पंची भूत और अनिर्वचनीय पराशक्ति है वही ज जल स्वरूप में प्रगट हुई गौतमी नदी है ऐसा संत महात्माओं का कथन है गौतमी ब्रह्मा विश्नु और शिव के लिए भी माननीय तथा बंदनीय है स्री राम बोले अहो गंगा का कैसा अद्वुद प्रभाव है तीनों लोक में इनकी कहीं उपमा नहीं है हम धन इन त्रिववन पावनी गंगा का दर्शन पा सके यों कहकर श्री राम ने बड़े हर्श के साथ महादेव की स्थापना की और यत्न पूर्बक खोड़ सो पचार से 36 कलाओं वाले महादेव जी की आवर्ण सहित पूजा करके हाथ जोड़कर उनकी स्थुति करने लगे श्री राम जी बोले मैं पुरान पुरुष शंभु को नमसकार करता हूँ जिनकी असीम सत्ता का कहीं पार या अंत नहीं है उन सरवग्य शिव को मैं प्रणाम करता हूँ अविनाशी प्रभु रुद्र को नमसकार करता हूँ सबका संहार करने वाले शर्व को मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूँ अविनाशी परम देव को नमस्कार करता हूँ लोक गुरु उमापति को प्रणाम करता हूँ दरिद्रता का विनाश करने वाले शिव को नमस्कार करता हूँ रोगों का अपहरण करने वाले महेश्वर को प्रणाम करता हूँ जिनका रूप चिंतन का विशे नहीं है उन कल्याड में शिव को नमस्कार करता हूँ विश्व के उत्पत्य के बीजभूत भगवान भव को प्रणाम करता हूँ जगत का पालन करने वाले परमात्मा को नमस्कार करता हूँ संगहार कारी रुद्र को बारम बार प्रणाम करता हूँ पारवती जी के प्रियतम अविनाशी प्रभू को नमस्कार करता हूँ नित्य शर अक्षर स्वरूप शंकर को प्रणाम करता हूँ जिनका स्वरूप चिन में है और अप्रमे है उन भगवान त्रिलोचन को मैं मस्तक जुकाकर बारम बार नमस्कार करता हूँ करुणा करने वाले भगवान शिव को प्रणाम करता हूँ तथा संसार को भै देने वाले भगवान भूत नाथ को सरवदा नमस्कार करता हूँ मनो वांचित फलों के दाता माहेश्वर को प्रणाम करता हूँ भगवती उमा के स्वामी स्री सोमनात को नमस्कार करता हूँ तीनो बेद जिनके तीन नेत्र हैं उन त्रिलोचन को प्रणाम करता हूँ त्रिविद मूर्ति से रहित सदा शिव को नमस्कार करता हूँ पूर्यमे शिव को प्रणाम करता हूँ सत असत से प्रथक परमात्मा को नमस्कार करता हूँ पापों का अपहर्ण करने वाले भगवान हर को प्रणाम करता हूँ जो संपूर्ण विश्व के हित में लगे रहते हैं उन भगवान को नमशकार करता हूं जो बहुत से रूप धारण करते हैं उन भगवान शंकर को प्रणाम करता हूं जो संसार के रक्षक तथा सत और असत के निर्माता हैं उन्हें नमसकार करता हूं जो संपूर्ण विश्व के स्वामी हैं उन विश्वनात को प्रणाम करत हव्य कव्य सरूफ यग गेश्वर को नमस्कार करता हूं संपूर्ण लोकों का सरवदा कल्यान करने वाले जो भगवान शिव आराधना करने पर उत्तम गति एवन संपूर्ण अविस्ट वस्तुवे प्रदान करते हैं उन दान प्रिय इस्ट देव को मैं नमस्कार करता हूं भगवान सोमनात को प्रणाम करता हूं जो स्वतंत्र न रहकर भक्तों के पराधीन रहते हैं उन विजय शील उमानात को मैं नमस्कार करता हूं बिग्न राज गनेश तथा नंदी के स्वामी पुत्र प्रिय भगवान शिव को मैं मस्तक जुका कर प्रणाम करता हूं संसार के दुख और शोक का नाश करने वाले देवता भगवान चंद्र सेखर को मैं बारम बार नमस्कार करता हूँ जो स्तुति करने योग और मस्तक पर गंगा को धारण करने वाले हैं उन महेश्वर को नमस्कार करता हूँ देवताओं में स्रेष्ट उमापति को प्रणाम करता हूँ ब्रह्मा आद इश्वर इंद्र आद देवता तथा असुर भी जिनके चर्ण कमलों की पूजा करते हैं उन भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ जिन्होंने पारवती देवी के मुख से निकलने वाले वचनों पर दृष्टिपात करने के लिए मानों तीन नेत्र धारण कर रखे हैं उन भगवान को प्रणाम करता हूँ पंचामृत चंदन उत्तम धूप दीप भाति भाति के बिचत्र पुष्प मंत्र तथा अन आदि सम अस्त उपचारों से पूजित भगवान सोम को मैं नमस्कार करता हूँ तदंतर भगवान शंकर ने प्रगट होकर श्री राम और लक्षमण से कहा तुम्हारा कल्यान हो वर मागो श्री राम बोले सुरस्रेष्ट महेश्वर जो लोग इस इस्त्रोत्र के द्वारा भक्ति प पूर्ण खारे सिद्ध हो जाएं शंभो जिनके पितर नरक के समुद्र में दूबे हो उनके वे पितर यहां पिंड आदि के देने से पवित्र हो स्वर्ग लोक में चले जाएं जन्म भर के कमाये हुए मानसिक वाचिक और शारेरिक पाप यहां श्नान करने मात्र से ततकाल नस्ट हो जाएं जो लोग यहां याचकों को भक्त पूर्वक्त थोड़ा भी दान दें वह सब अक्षय होकर दाताओं के लिए उत्तम फल देने वाला हो यह सुनकर शंकर जी बहुत प्रसंद हुए उन्होंने एव मस्त कहकर श्री राम चंद्र जी की बात का अनुमोदन कि सुरस्रेष्ट भगवान शिव के अंतरधान हो जाने पर श्री राम अपने अनुगामियों के साथ धीरे धीरे उस प्रदेश में गए जहां से गोदावरी नदी प्रगट हुई हैं तब से वह तीर्थ श्री राम तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ जहां लक्षमड ने शंकर का पूजन किया वह लक्षमड तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ और जहां सीता जी ने श्नानाद किया वह सीता तीर्थ के नाम से कहलाया सीता तीर्थ नाना प्रकार की समस्त पाप राश को निर्मूल करने में समर्थ है जिसके चरणों से त्रिव्वन पावनी ग प्रतिन और चमन हुए उन्हों ने ही जहांशनान किया। उस तीर्थ की विशिष्टता के विशय में क्या कहा जा सकता है। अतः श्रीराम तीर्थके समान कहीं कोई भी तीर्थ नहीं है। पुत्र तीर्थ की महिमा। ब्रह्मा जी कहते हैं। गौतमी तट पर जो विख्यात पुत्र तीर्थ है वह पूर्य तीर्थ कहलाता है उसकी महिमा के शमण मात्र से मनुष्य संपूर्ण अविलशित वस्तूओं को प्राप्त कर लेता है नारद मैं उसके स्वरूप का वर्णन करता हूँ सावधान होकर सुनो जब दिती और का देवताओं द्वारा छय होने लगा तब दिती पुत्र व्योग के दुख से मन में श्प्रधा लेकर अपनी बहन दनु के पास आई और इस प्रकार कहने लगी भद्रे हम दोनों के ही पुत्र छीन होते जा रहे हैं हम संसार में कौन सा ऐसा गुरुतर कार करें जिससे हमा कारा यह संकट दूर हो देखो अदिती का वंस कितना संगठित और उत्तम है उसका कभी क्षय नहीं होता वह उत्तम राज्य सुयस और विजय लक्षमी से सुशोवित है अदिती की संतानों का बैभव और अभ्युदय देखकर मैं दुबली होती जा रही हूं संभव है दुर अवस्था का अनुभव करने लगती हूं दावानल में प्रवेश कर जाना भी सुखद है किन्त स्वप्न में भी सौत की सम्रद्धी नहीं देखी जाती धनु बोली भद्रे तुम अपने गुणों से पतिदेव कश्चप जी को संतुष्ट करो यदि स्वामी संतुष तो तुम संपूर अविस्थ वस्तों को प्राप्त कर लोगी बहुत अच्छा कहकर दिती ने सब प्रकार से कश्चप जी को संतुष्ट किया तब प्रजापति भगवान कश्चप ने दिती से कहा सुवरते तुम्हें क्या दूं तुम कोई अविस्थ वर मांगों यह सुनक दिती ने स्वामी से कहा नाथ मुझे ऐसा पुत्र दीजिये जो अनेक गुणों से संपन बिश्व बिजई और जगत द्वंद्य हो तथा जिसके जन्म लेने से मैं संसार में वीर जननी कहला सकूं कश्चप जी ने कहा देवी मैं तुम्हें एक स्रेष्ट ब्रत का उसके बाद आकर तुम्हारे मन के अनुकूल गर्व का आधान करूंगा क्योंकि ब्रत आदि के द्वारा निश्पाप हो जाने पर ही संपूर मनुरत सिद्ध होते हैं पती का यह बचन सुनकर दिती को बड़ी पसनता हुई उसने कश्यप जी को नमसकार करके उनके बताये ह वे ब्रत का बिदि पूर्वक पालन किया जो लोग तीर्थों की सेवा सुपात्रों को दान तथा ब्रत का पालन आधि नहीं करते वे अपनी अभिष्ट वस्तूओं को कैसे प्राप्त कर सकते हैं दिती का ब्रत पूरा होने पर कस्यप जी ने गरभादान किया और एकांत मे अपनी प्रियपत्नी दिती से कहा सुचिस्मिते तपस्वी मुनी भी बिहत कर्म की अवहेलना करने से मनों वांचित पदार्थ नहीं पा सकते अतह तुम्हें कोई निंदत कर्म नहीं करना चाहिए दोनों संध्याओं के समय सोना कहीं जाना अत्वा बाल खोले रहना निसद है संध्याकाल भूतों से ब्यापत रहता है अतह उस समय छीकना जम्हाई लेना तथा भोजन करना भी मना है ये सब कार्य सदा ओट में ही करने चाहिए विशेष्टह हसना तो दूसरे के सामने हो ही नहीं संध्याकाल में कभी कमरे के भीतर न रहें प्रिये मूसल उखल पीड़ा और ढकन आद को दिन या रात में कभी न लाहना उत्तर की ओर सिराहना करके और संध्याकाल में कभी न सोना जूट न बोलना दूसरों के घर न जाना पती के सिवा और किसी पुरुष पर कहीं भी दृष्टि न डालना यदि निरंतर इन नियमों का पालन करती रहो दिती ने स्वामी के समक्ष प्रतिज्या की मैं इन नियमों का ठीक ठीक पालन करूंगी फिर कश्चप जी देवताओं के यहां चले गए इधर दिती का पूर्य जनित बलवान गर्व दिनों दिन बढ़ने लगा इन सब बातों को मैं नामक दैत्य अपनी माया के बल से जान बिने फूर्वक कहा दिती और दनुने विसेस अभिप्राय से कश्चप जी को संतुस्त किया है दिती का गर्व दिनों दिन बढ़ता है उसमें नाना प्रकार की शक्तियां है नारज जी ने पूछा देवेश्वर महा बली मैं नामक दैत्य तो नमुची का प्रिय भाता है और नमुची इंद्र के हाथ से मारा गया था फिर उसकी अपने भाई के सत्र से मितता कैसे हुई ब्रह्मा जी बोले पूर्वकाल में नमुची दैत्यों का राजा था उसका इंद्र के साथ बड़ा भैंकर वैर हुआ एक समय की बात है इंद्र युद्ध छोड़कर कहीं ज जाकुल हो गए और एरावत हाथी छोड़कर समुद्र के फेन में भुस गए फिर बज्र में फेन लपेट कर उस फेन से ही इंद्र ने अपने सत्र का संगहार कर डाला जब नमुची की मित्य हो गई तब उसके छोटे भाई मैंने अपने बड़े भाई के घातक का विनाश क करने के लिए बरी भारी तपस्या की उसने अनेक प्रकार की माया प्राप्त की जो देवताओं के लिए अत्यंत भयंकर थी उसने संपूर्ण लोकों को शर्ण देने वाले भगवान विश्णू से भी बर प्राप्त किया मैं दानी और प्रियभासी था उसने इंद्र को जीत करने लगे इंद्र ने वायू से अपने मायावी शत्र मैं की गतिविधी जान ली तब वे ब्राम्हण का वेश बना कर उसके पास गए और बोले दैत्यराज मैं याचक हूँ मुझे मनो वांचित वर दीजिए मैंने सुना है आप दाताओं के सिर्मोर हैं अतह आप के पास आय हूँ मैंने उन्हें ब्राम्हण जानकर कहा दिया हुआ ही समझो सामने याचक को पाकर दाता यह विचार नहीं करते कि थोड़ा दू या अधिक उसके यों कहने पर इंद्र बोले मैं तुम्हारे साथ मित्ता चाहता हूँ यह सुनकर मैं दैत्य ने कहा विप्रवर ऐसे वर पातविक रूप को प्रकट किया इंद्र को पहचान कर मैं के मन में बड़ा विश्मे हुआ सखे यह क्या बात है तुम तो बज्रधारी हो तुम्हारे योग्य यह कारे नहीं है इंद्र ने हसकर मैं को हिर्दें से लगाया और कहा बिद्वान पुरुस्त किसी भी उपाय से अपने अभिस्तकार की सिद्ध करते हैं तब से मैं के साथ इंद्र की गहरी मैत्री हो गई मैं सदा के लिए इंद्र का हितैशी हो गया उसने इंद्र भवन में जाकर सब बातें बताईं साथ ही इंद्र को माया भी प्रदान की इंद्र ने पसंद होकर पूछा मैं बताओ अ अगस्त के आस्त्रम पर जाओ, वहीं गर्भौती दिती रहती हैं, उसकी सेवा करते हुए आस्त्रम में कुछ दिन निवास करो, फिर आउसर देखकर बज्र हाथ में लिए दिती के गर्भ में प्रवेश कर जाओ, और बज्र से उस बढ़ते हुए गर्भ के टुकडे टुकड कर डालो, इससे तुम्हारे उस सत्र का अस्त्र ही मिट जाएगा, इंद्र ने बहुत अच्छा कहकर मैं की प्रसंसा की और बिनीत की भात माता दिती के पास गए, वहां जाकर दैत्य माता की सेवा सुस्तुसा में लग गए, उसके मन में क्या है, इस बात को दिती नहीं जान जानती थी, उनके गर्व में जो मुनी का अमोग तेज था, वह किसी के लिए भी दुरधर्श था, इंद्र गर्व के भीतर प्रवेश करने की एक्छा से औसर की प्रतिक्षा करते हुए, बहुत समय तक वहां रहे, एक दिन दिती संध्याकाल में उत्तर की ओर सिराना करके स जो रही थी, इंद्र ने मन में कहा, यही अच्छा औसर है, यो कहकर, वे बज्र हाथ में ले, दिती के उदर में प्रवेश कर गए, गर्व में जो बालक था, वह आयुद लिये, मारने की इक्छा से आये हुए, इंद्र को देख कर भी भैवीत नो हुआ, और बोला, बज्र औसर पर किसी को मारने से बढ़कर, दूसरा कोई पातक नहीं है, मैं गर्व से निकलूं, तब मुझसे युद्ध कर लेना, यहां आकर इस प्रकार मारना, तुम्हारे लिए उच्छत नहीं होगा, बड़े लोग बिपत्ति में पढ़ने पर भी, कुमार्ग पर पैड़ नह मैंने न तो अभी बिद्या पढ़ी है, न शस्त्र चलाना सीखा है, और न आयुधों का ही संग्रह किया है, तुम बिद्धान हो, तुम्हारे हाथ में बज्ज शोभा पा रहे हैं, क्या मुझे मारते समय तुम्हें लज्जा नहीं आती, कुलीन पुरुष कभी भी न मिलेगा, यश, अत्मा पूर्य, गर्ब में आये हुए प्राणी, एक्छा नुसार मारे जा सकते हैं, किन्तु इसमें कौन शा पुरुसार्त है, भाई, यज तुम्हें युद्ध से प्रेम है, और मुझे से ही भिड़ना चाहते हो, तो नहसंदेह चले आओ, यों कहकर, वह बालक भी, इंद्र की ओर मुक्का तान कर खड़ा हो गया, और बोला, इंद्र, मुझे मारने से तुम बाल घाती, ब्रम घाती, तथा दिश्वास घाती कहलाओगे, यही तुम्हें फल मिलेगा, फिर किसलिए मुझे मारने को उध्यत हुए हो, संपूर्ण चराचर जग कहता रहा, किंतु इंद्र ने अपने बज्ज से उस बालक के टुकडे टुकडे कर दिये, सच है, क्रोधांध और लोभी मनुस्य को किसी पर भी दया नहीं आती, इतने पर भी गर्भस्त बालक की मृत्य नहीं हुई, सभी टुकडे जीवित बालक के रूप में प्रणित हो गए और दुख से रोते हुए बोले, क्यों मारते हो, हम तुम्हारे भाई हैं, किंतु इंद्र ने एक न सुनी, उन खंडों कोई भी टुकडे टुकडे कर डाले, वे भी जीवित होकर बोले, इंद्र हमें न मारो, हम तुम पर विश्वास करते हैं, माता के गर्भ में पड कण भी नहीं रह जाता, गर्भ के सभी टुकडे, हाथ पैर, तथा नूतन जीव से युक्त हो गए, उनमें किसी प्रकार का बिकार नहीं रह गया, उनकी संख्या एक से बढ़कर उन्चास हो गई, यह देखकर इंद्र को बड़ा विश्मे हुआ, वे सब के सब रो रहे थे इंद्र ने उन्हें सांतना देते हुए कहा, मा रुत मत रोवो, इनके ऐसा कहने से, उनका नाम मरुत हो गया, वे गर्भ में ही अत्यंत बलवान और महा पराक्रमी हो गए थे, उन्होंने गर्भ के भीतर ही, मुनिवर अगस्त को, जिनके आस्त्रम में माता टिकी हुई थी, पुकार कर कहा, मुने, हमारे पिता आपके भाई हैं, वे आपकी मेत्री का बहुत आदर करते हैं, हम यह भी जानते हैं, कि आपके मन में हम लोगों के प्रति बड़ा श्नेह है, तथा आपके रहते हुए, यह बज्जधारी इंद्र ऐसे कारे में प्रवित्त हुआ है, जिस आए, उन्होंने दिती को जगाया, वे गर्व की वेदना से पीडित थी, उस समय अगस्त ने अत्यंत कुपित होकर सची पती इंद्र को शाप दिया, इंद्र संग्राम में शत्र तुम्हारी पीठ देखेंगे, दिती ने भी गर्व में समाय हुए इंद्र को रोश उसार्थ नहीं किया है, अतह मैं शाप देती हूँ कि तू राज्य से भर्ष्ट हो जाएगा, इसी समय वहाँ प्रजापत कस्यप जी भी आ पहुँचे, अगस्त के मुख से इंद्र की यह कुच्सित चेस्टा सुनकर उन्हें बड़ा दुख हुआ, कस्यप जी ने कहा, बे जज्रधारी इंद्र गर्व से बाहर निकले, उस समय लज्जा के मारे, उनका मुह नीचा हो रहा था, वे बोले, पिता जी, जिस साधन से मेरा कल्याण हो, वह बताईए, मैं उसे अवस्य करूंगा, तब कस्यप जी, लोग पालों के साथ मेरे पास आए, और सब बाते बता कर पूछने लगे, दिती के गर्व की शांती, गर्वस्त बालकों की इंद्र के साथ मित्रता, उन बालकों की निरोगता, इंद्र की निरदोशता, तथा अगस्त जी के दिये हुए शाप का क्रमसह उधार कैसे हो, तब मैंने कस्यप से कहा, प्रजापते, तुम वस्वों, लोकुपालों तथा इंद्र को साथ लेकर सिग्रही गौमती नदी के तट पर जाओ, और वहां शनान करके सब के साथ महादेव जी की स्तुति करो, फिर शिव की क्रिपा से सब कल्याण ही होगा, अच्छा ऐसा ही करूँगा, यों कहकर कस्यप मुनी गौतमी नदी के तट प बताये गए हैं, एक तो परम पवित्र गौतमी नदी और दूसरे करूणा निदी शिव, कश्यप जी बोले, देवेश्वर शंकर मेरी रक्षा कीजिए, लोक बंदित परमेश्वर मेरी रक्षा कीजिए, सब को पवित्र करने वाले बागीश रक्षा कीजिए, सर्पन का आ जिनके नेत्र हैं, ऐसे भगवान त्रिलोचन रक्षा कीजिए, गोधर लक्षमीश रक्षा कीजिए, गजचर्म पर वस्त्रधारन करने वाले शर्व रक्षा कीजिए, त्रिपुरहर रक्षा कीजिए, अर्ध चंद्र से विभोशित नाथ रक्षा कीजिए, यगेश्वर शोमनाथ रक्षा कीजिए, मनो वांचित भलों के दाता रक्षा कीजिए, करुणा धाम रक्षा कीजिए, मंगल दाता रक्षा कीजिए, सबकी उतपत्त के हेत भूत परमात्मन रक्षा कीजिए, पालन करने वाले वासव रक्षा कीजिए, भासकर वित्तेश रक्षा कीजिए ब्रह्म वंदित शिव रक्षा कीजिए, विश्वेश्वर रक्षा कीजिए, सिद्धेश्वर रक्षा कीजिए, पूर्ण परमेश्वर आपको नमस्कार है, करुणा शागर शिव, भयंकर संसार रूपी, दुर्गम प्रदेश में विचरने के कारण, जिनका चित और उनसे वर मांगने के लिए कहा कस्यप जी ने बिनीत होकर भगवान शिवशे इंद्र की समस्त चेस्ताओं का विस्तार पूर्वक वर्डं किया साथ ही यह भी बताया कि मेरे पुत्रों का जो नाश हो रहा है उनमें परस्पर सतुता बढ़ रही है इंद्र को पाप और शाप की प्राप्ति हुई है यह सब शान्त हो जाए यह सुनकर भगवान शंकर ने कहा आपके जो उन्चास पुत्र मरुदगण हैं वे सब सवभाग्य शाली और इंद्र के साथ सदा यग्य के भागी होंगे जिस जिस यग्य में इंद्र का भाग होगा उसमें उन से भी पहले मरुदगणों का भाग होगा इसमें तनिक भी संदेह नहीं है मरुदगणों के साथ रहने पर कभी कोई इंद्र को जीत नहीं सकता फिर तो वे ही सदा विजई रहेंगे इतना कहकर शंकर जी ने मुनिश्रेष्ट अगस्त जी से कहा मुने तुम सची पती इंद्र पर क्रोध न करो महा मते शांत हो जाओ मरुदगण अमर हो गए फिर दिती से भी सिव जी ने कहा देवी मेरे एक ऐसा पुत्र हो जो तीनों लोकों के ऐश्वरे से सुसोवित रहे इस बात का चिंतन करती हुई तुम तपस्या में प्रभित हुई थी तुम्हारा वह मनुरत अब सफल हो गया तुम्हारे ये पुत्र अधिक गुणशाली बलवान और शूरवीर हैं अतह तुम अपनी मानसिक चिंता छोड़ दो सुन्दरी तुम संशय रहित होकर अन्य वरवी मागों दिती बोली भगवन लोक में यही बड़ी बात समधी जाती है कि माता पिता को पुत्र का दर्शन हो विशेस्तह माता के ल संपन एक भी पुत्र हो तो बड़े भाग्य की बात है फिर यदि बहुत से उत्तम और गुणवान पुत्र प्राप्त हो तो क्या कहना मेरे पुत्र आपके प्रभाव से विजई और बली हुए वे वास्तों में इंद्र के भाई और प्रजापति के पुत्र हैं देव जहां अगस्त और गौत्मी गंगा के प्रसाद के साथ साथ आपका भी प्रसाद प्राप्त हो वहां शुव होने में क्या संदे है यद्यपि मैं कृतार्थ हो गई तथा भक्ति पूरुबक आप से कुछ निवेदन करती हूं देव मेरी बात सुनें और संसार का कल्यान करें देव बंद्य संतान की प्राप्ति संसार में दुरलव है विशेश्तह माता के लिए पुत्र का होना और भी प्रिय है पुत्र भी यदि गुणवान धनवान और आयुश्मान हुआ तब तो कहना ही क्या है यह लोग और परलोग में उत्तम फल की इक्षा रखने वाले सभी प्राप्ति हो सके ऐसा अनुग्रह कीजिए भगवान शंकर बोले निहसंतान होना बहुत बड़े पाप का फल है इस्त्रिया पुरुष कोई भी यदि निहसंतान हो यहां शनान करने मात्र से उसके इस दोस्त का नाश हो जाता है जो इस स्त्रोत्र का पाठ करेगा उसे यहा शनान और दान करता है उसे पुत्र की प्राप्ति होती है पुत्रहीन इस्त्री यहां शनान करके पुत्र पा सकती है रितुस नाता इस्त्री यदि यहां आकर शनान करे तो उसे अनेकों पुत्र प्राप्त होते हैं वह तीन महीने के भीतर ही गरभौती हो जाती है जो पित् तथा धन अपहरण करने के दोस से पुत्र लाब से बंचित हैं उनके लिए यह गौतमी नदी परम उद्धार का कारण है यहां पितरों को पिंडदान देने तरपन करने तथा कुछ सुवंडदान करने से निश्चे ही पुत्र होता है जो धरोहर हडप लेते रतनों की चोरी करते तथा पितरों का शाद कर्म छोड़ देते हैं उनके वन्ष की ब्रद्धी नहीं होती जो पाप करके उसका प्रायशित किये विनाही मर जाते हैं उन सब की यही गती होती है जो तीर्थों का सेवन करते हुए जीवन वितीत करते हैं उन्हें स्रेष्ट संतान की प्राप्ति होती है जो दिती और गंगा के संगम में शनान करके अनाद अपार अजय सच्चिदा नंद में लिंगस स्वरूप जोतिर में तथा अनामे महा देव भगवान से देश्वर क अनेक उपचारों से भक्त पूर्बक पूजन करता है चतुरदसी और अस्टमी को इस स्त्रोत्र द्वारा इस्तुती करता है तथा यहां गंगा के थटपर ब्राम्वनों को अपनी शक्ती के अनुसार सुवर्ण देता और भोजन कराता है उसे अनेक पुत्र प्राप्त होत हैं वह संपूर्ण अभिलश्ट वस्त्वों को प्राप्त करके अंत में भगवान शिव के धाम में जाता है जो इस स्त्रोत्र के द्वारा कहीं भी मेरी छै महीने स्तुति करता है उसे पुत्र प्राप्त होता है यदि उसकी इस्त्री बंध्या हो तो भी वह निसंदेह पु पूर्द गणों के साथ मेत्री होने के कारण उसे मित्र तीर्थ भी कहते हैं यहां शनान करने से इंद्र निस्पाप हुए थे इसलिए वह इंद्र तीर्थ या शक्र तीर्थ भी कहलाता है जहां इंद्र को अपनी खोई हुई लक्षमी प्राप्त हुई वह कमला तीर्थ कहलाया ये सब तीर्थ समस्त अभिस्ट पदार्थों को देने वाले हैं भगवान शिव यह कहकर यहां सब कामनाएं पूर्ण होंगी अंतरधान हो गए और कश्यप आज सब लोग कृत कृत्य ह होकर जैसे आये थे वैसे लोट गए यम आगने कपोत और उलूप तीर्थ की महिमा ब्रह्मा जी कहते हैं यम तीर्थ पितरों की प्रसंदा को बढ़ाने वाला है वह प्रत्यक्ष और परोक्ष सब प्रकार की अभिस्ट वस्तों को देने वाला है संपून देवता और मुनी उस तीर्थ का सेवन करते हैं मैं उसके प्रभाव का वर्ण करता हूँ जो सब पापों का नास करने वाला है एक बलवान कपोत था जो अनुहराद के नाम से विख्यात था उसकी पत्नी हेति नाम की यक्षिनी थी जो एक्षा नुसार रूप धारन कर सकती थी अनुहराद मि पुत्री की पुत्री थी समयानुसार उन दोनों के भी अनेक पुत्र पौत्र हुए पक्षियों का राजा उलूप अनुरहाद का प्रबल शत्र था गंगा के उत्तर तट पर कपोत का आश्रम था और दक्षिन किनारे पक्षी राज उलूप रहता था उलूप भी अपने प पुत्र पौत्रों के साथ निवास करता था कपोत और उलूग दोनों बहुत समय तक एक दूसरे के बिरोधी होकर युद्ध करते रहे दोनों ही अपने पुत्र पौत्रों को साथ लेकर लड़ते थे यह बलवान शत्रूओं के साथ बलवानों का युद्ध था उनमें से तथा अपने पितामह मृत्व की आराधना करके याम में अस्तर प्राप्त किया अतह वह सबसे अधिक शक्तिशाली हो गया इसी प्रकार उलूग भी अग्नी की आराधना करके अच्यंत बलवान हो गया बरपाकर दोनों ही उनमत हो गये थे अतह फिर उनमें बड़ा भयंकर उसमें उलूक ने कपोत के ऊपर अगने अस्त्र का प्रहार किया कपोत ने भी उलूक पर यमपाश तथा यमदंड का प्रयोग किया कपोत की इस्त्री हेती बड़ी पतिब्रता थी उस महा युद्ध में अपने स्वामी के निकट अगनी को प्रज्वलित देख वह दुख से बिहवल हो गई विशेस्तह पुत्रों को अगने से आवित देख उसकी ब्याकुलता और भी बढ़ गई उसने अगने देव के पास जाकर नाना प्रकार की उक्तियों से स्तवन करना आरंब किया हेती बोली जिनका रूप और दान प्रतक्ष है संपून पदार्थ जिनके आत अगने को मैं नमसकार करती हूं जो देवताओं के मुख देवताओं के हविश्य को बहन करने वाले देवताओं के होता और देवताओं के दूत हैं उन आदि देव बगवान अगने की मैं शरण लेती हूं जो शरीर के भीतर प्रान रूप में इस्थत हैं और बाहर अन दात रूप में बिद्द्यमान हैं तथा जो यग्य के साधन हैं उन धनंजे अग्न देव की मैं शरण देती हूँ अग्नी बोले पति ब्रते मेरा यह अस्त्र अमोग है अतह जिस लक्ष पर इसका विश्राम हो सके उसको बदाओ कपोती ने कहा अग्ने देव आपका अस्त्र मुझपर ही विश्राम करे मेरे पुत्र और पती पर नहीं मुझे मार कर आप सत्यवादी हो आपको नमस्कार है अगन देव ने कहा पति ब्रते तुम्हारे सूवचन और पती भक्ती से मैं बहुत संतुष्ट हूँ तुम्हारे स्वामी और पत्रों का अनिस्ट नहीं होगा मैं उनकी रक्षा का बचन देता हूँ यह मेरा आगने अस्त्र तुम्हारे पती को पत्रों की तथा तुमको भी नहीं जलाएगा अतह तुम सुख पूर्बक लोट जाओ इसी बीच में उलूकी ने भी अपने पती को देखा वे यमपाश में बदकर यमदंड से तारित हो रहे थे सती साध्वी उलूकी यह देखकर बहुत दुखी हुई और भैसे ब्याकुल हो यमराज के पास गई उलूक एक यही बैसे धीर पुरस उत्तम बरताव करते हैं और आपके ही दर से करमों के अनुस्थान में लगते हैं आपसे भैपा कर, लोग उक्वास करते और गाओं छोड़कर बनमे जाते आपके ही डर से सोमभाव करन करते और आपके ही भैसे सोमपान करते हैं आपसे भैवीत पुरु से ही अन्नदान और गोदान में प्रवित होते हैं और आपसे डरकर ही ममुक्ष ब्रम्हवादी की चर्चा करते हैं इस प्रकार स्टती करती हुई उलूकी से दक्षिन दिशा के स्वामी यमराज ने कहा तुम्हारा कल्यान हो तुम वर मांगू मैं तुम्हें मन के अनकूल वर दूंगा यमराज की यह बात सुनकर पतिब ब्रता उलूकी ने उनसे कहा सुरसरेस्ट मेरे स्वामी आपके पाश में बधे हैं और आपकी ही दंड से पीडित हो रहे हैं आप उस से मेरे पती और पुत्रों की रक्षा करें उसकी यह कातर वारी सुनकर यमराज को बड़ी दया आई उन्होंने बार बार कहा सुमुखी मेरे ये पाश और दंड किस पर पढ़ें इसके लिए स्थान बताओ उसने कहा जगदीश्वर आपके पास मुझे ही बाद हैं और आपका दंड भी मुझ पर ही पढ़े यमराज ने कहा शुभे तुम्हारे पुत्र पती और तुम सब लोग निश्चिंत होकर जीवन बतीत करो यों कहकर यमराज ने अपने पास समेट लिए और अगने देव ने आगने आस्तर का निवान कर दिया इतना ही नहीं उन दोनों देवताओं ने मिलकर कपोद और उलूप में प्रेम करा दिया फिर पक्षियों से कहा तुम लोग एक्षा नुसार वर मांगों दोनों पक्षी बोले भगवन हमने आपस के वहर के कारण आप लोगों का दुरलब दर्शन प्राप्त किया हम तो पाप योनी पक्षी हैं वरदान लेकर क्या करेंगे तथा प्रेम पूर्बक वर देना ही चाहते हैं तो हम लोग उस कल्यान मैवर को अपने लिए नहीं चाहते देवेश्वरों जो अपने लिए आचना करता है वह शोख का पातर है जो सदा परोपकार के लिए उद्द्यत रहता है उसी का जीवन सफल है अगनी जल सूर्य प्रतवी और नाना प्रकार के धानियों का पता विशेष्टह संत महात्माओं का उप्योग सदा दूसरों के भले के लिए ही होता है क्योंकि ब्रम्भा आदि देवता भी एक दिन मृत्य को प्राप्त होते हैं देवेश्वरों यह जानकर स्वार्थ सिद्ध के लिए परिस्त्रम करना बेर्थ है बिधाता ने प्राणियों के जन्म के साथ ही उनके लिए जो बिधान रच दिया है वह कभी बदल नहीं सकता अतह जीव बिर्थही कलेश उठाते हैं इसलिए हम जगत के कल्याण के लिए ही कुछ याचना करते हैं हमारी यह याचना सब के लिए गुनदायक है आप दोनों इसका अनमोदन करें गंगा के दोनों तटों पर जो हमारे आश्रम है वे तीर्थ रूप में परणड़त हो जाएं वहां कोई भी पापी या पुण्यात्मा जिस किसी तरह जो कुछ भी शनान दान जप होम और पितरों का पूजन आदि करें वह सब अक्छे पूर्य देने वाला हो यमराज भोले जो लोग गौतमी के उत्तर तट पर यम स्त्रोत्र का पाठ करेंगे उनके बंस में साथ पीडियों तक किसी की अकाल मृत्य नहीं होगी वे पुरुष सदा सब प्रकार की संपत्तियों के भागी होंगे जो जितात्मा पूरुष पृतिदिन इस स्त्रोत्र का पाठ करेंगा वह अठासी हजार व्याधियों से कभी पीडित नहोगा इस तीर्थ में तीन मास तक स्नान करने से सती सादूई इस्तिरी गर्भाउती होगी बंध्या भी छे महीने तक स्नान करने से गरभवती होगी गरभणी इस्त्री एक सफ़तां तक स्नान करे तो वह वीरपूत्र की जननी होगी और उसका पुत्र भी सौ वर्ष की आयुवाला धनवान बुद्धिमान शूरवीर तथा पुत्र पुत्रों का बिस्तार करने वाला होगा इस तीर्थ में पिंड आद देने से पितरों की मुक्ति हो जाएगी कोई भी मनुस्य इसमेशनान करने से मन वाड़ी और सरीर जन्य पापों से मुक्त हो जाएगा अगने देव ने कहा जो लोग नियम पूर्वक रहते हुए दक्षिन तट पर मेरे स्त्रोत्र का पाठ करेंगे उन्हें मैं आयू आरोग्य अईश्वर्य लक्ष्मी तथा रूप प्रदान करूंगा जो कोई मानो कहीं भी इसे स्त्रोत्र का पाठ करेगा अत्वान लिख कर भी इसे घर में रख देगा उसको तथा उसके घर को कभी भी अगने से भैना होगा जो मनस्य पवित्र होकर अगने तीर्थ में स्नान और दान करेगा उसे निश्चे ही अगने स्टों यग्य का फल मिलेगा तबसे वह तीर्थ, याम्य तीर्थ, आगनेय तीर्थ, कपोत तीर्थ, उलूक तीर्थ और हेत्यू लूक तीर्थ के नाम से बिद्दानों में प्रसिद्ध हुआ वहां तीन हजार तीन सो नब्बे तीर्थ हैं और उन में से प्रतेक तीर्थ मौक्ष देने वाला है उन तीर्थों में स्नान करने से मनुस्य पवित्र होते पुत्र और धन पाते और अंत में स्वर्ग लोग को जाते हैं तपस तीर्थ इंद्र तीर्थ और व्रिशा कप eliminates तीर्थ की महिमा ब्रह्मा जी कहते हैं तपस तीर्थ बहुत बड़ा तीर्थ है वह तफश्या की बृद्धि करने वाला समस्त अभिलशित वस्तूओं का दाता पवित्र तथा पितरों की प्रसन्यता को बढ़ाने वाला है उस तीर्थ में जो पाप नाशक घटना घटी है उसे बतलाता हूँ सुनो रिशियों में अगनी और जल की स्रेष्टता को लेकर परस्पर संबाग हुआ एक पक्ष कहता था जल स्रेष्ट है और दूसरे पक्ष के लोग अगनी की स्रेष्टता का प्रतिबादन करते थे अगनी की सेश्टता बतलाने वाले अपनी युक्तियां इस प्रकार उपस्थत करते थे अगनी के बिना जीवन कहां रह सकता है क्योंकि अगनी ही जीव रूप है आत्मा और हविश्व भी वही है अगनी से ही समस्त जगत की उत्पत्य होती है अगनी ने समस्त विश्व को धान कर रखा है अगनी ही जोतिर में जगत है अतह अगनी से बढ़कर दूसरा कोई भी अत्यंत पावन देवता नहीं है अग्न को ही अंतर जोती तथा परम जोती कहते हैं अग्न के बिना कोई भी वस्तु नहीं है यह त्रलो की अग्न का धाम है इसलिए पांचों भूतों में अग्न से स्रेष्ट दूसरा कोई नहीं है नारी की योनि में पुरुष जो बीरिय स्थापित करता है उसमें जो देह आदि के मिर्मान की शक्ति होती है वह सब अग्न की ही है अग्नी देवताओं का मुख है अतह उससे बड़ा कुछ भी नहीं है दूसरे वेदवादी पुरुष जल को श्रेष्ट मानते हैं उनका कहना था जल से ही अग्नी की उत्पत्य होती है और जल से ही मनुष्य सुद्ध होता है जल ही सब को धार्ण कर रखा है अतह जल को माता माना गया है पुराण वेद्थाओं का कथन है कि जल ही तीनों लोक का जीवन है जल से ही अम्रत उत्पन हुआ है और जल से ही और सधियां होती इस प्रकार एक पक्ष अगने को स्रेष्ट कहता था और दूसरा पक्ष जल को योही मिमानसा करते हुए एक दूसरे के विरुद्ध तरक उपस्तित करने वाले बेदवादी रिशी मेरे पास आकर बोले भगवन आप तीनों लोग के प्रभू हैं बताईए अगने स्रेष्ट ह या जल मैंने कहा दोनों ही इस जगत में परम पूजनी हैं दोनों से जगत उत्पन होता है दोनों से फब्यकब्य और अम्रत का पाकट होता है दोनों से ही जीवन है दोनों ही शरीर को धारन करने वाले हैं इन में परस्पर कोई विशेष्टा नहीं दोनों ही समान रूप से ही स्रेष्ट माने गए हैं मेरे कथन से यह बात सिद्ध हुई कि दोनों ही स्रेष्ट हैं कोई एक नहीं परंतु वे रिशी ऐसा ही मानते थे कि इन दोनों में से एक ही स्रेष्ट है अतह उन्हें मेरी बातों से संतोस नहीं हुआ तब वे शीर सागर में इशी बोले जो भविस्ट में होने वाला है जो जन्न ले चुका है और जो अभी गुहा गर्भ में प्रविस्ट हुआ है उस संपूर भुवन को जो सदा अपनी ग्यान दिस्ट में रखते हैं यह चित्र बिचत्र रूपों वाली समस्त त्रलो की अंत में जिनके भीतर लीन हो वेद वेद्य बतलाते हैं जिनकी शरण में गय हुए प्राणी अपने अभीस्ट पदार्थ को प्राप्त कर लेते हैं उन परमार्थ वस्त रूप प्रमेश्वर की हम शरण देते हैं जगन्निवास महा भूत में जगत में जो भूत सबसे प्रधान और श्री विश्णु का स्वरूप है जिसे योगी भी नहीं जान पाते उसी का प्रतिपादन करने के लिए ये महर्शिगन यहां आये हुए हैं आप यहां सब्त को प्रकट कर दें जगदीश्वर आप संपूर देहधारियों के अंतर आत्मा हैं आप ही सब कुछ हैं आप में ही यह संपूर जगत ठथा कितने आश्रे की बात है कि प्रकृत से प्रभावित होने के कारण कोई भी आपकी सप्ता का अनुबह नहीं करते वास्तों में आप बाहर और भीतर सब ओर विद्धिमान हैं संपूर रिष्व के रूप में आप ही सब ओर उपलब्द हो रहे हैं रिष्यों के इस प्र और नियम के साथ दोनों की आराधना करो, जिसकी आराधना से पहले सिध्ध प्राप्त हो, वही भूत सबसे स्रेष्ट कहा जाएगा, बहुत अच्छा कहकर संपूर्ण लोकमान्य महरसी वहां से चल दिये, वे ठक गए थे, उनका अंतह करण खिन्न हो रहा था, उन्होंने उत्तम वैराग्य का आश्रे लिया, और तपस्या करने का दिन संकल्प लेकर, वे सब लोग त्रिभुवन को पवित्र करने वाली जगजन्नी गौत्मी के तक पर आये, और जल देवता तथा अगनी देवता के प्रथक पूजा करने को उद्यत हुए, जो अगनी के पूजक थे, वे जल के पूजन में प्रवित्त हुए, उस समय वहां बेद माता, दैवी बाडी, सरस्वती ने फिर कहा, जल से ही सुध्य होती है, जो अगनी के पूजक हैं, वे बिचार तो करें, बिना जल का पूजन कैसा, जल होने पर ही, मनुस्य सब कर्मों के अनुस्ठ का अधिकारी होता है, बेद वेत्ता पुरुष, जब तक शीतल जल में शद्धा पूर्वक्स नान नहीं कर लेता, तब तक अपवित्र, मलीन, इवंग शुभ कर्म का अनधिकारी रहता है, इसलिए जल सबसे स्रेस्ट है, उसमें माता की पद्वी दी गई है, अता जल ही स् बेदवादी रिशियों ने यह आकाश वाणी शुनी, इससे उन्हें निश्य हो गया की जल ही स्रेस्ट है, जिस तीर्थ में यह रिशी सत्र संपन्न हुआ, उसे तपस तीर्थ और सत्र तीर्थ भी कहते हैं, अग्नी तीर्थ और सारस्त तीर्थ भी उसी के नाम है, वहां चौदो सव पूर्ण यदायक तीर्थों का निवास है। उनमें किया हुआ अशनान और दान स्वर्ग एवं मौक्ष की प्राप्ति कराने वाला है। जहां आकाश वाणी ने रिसियों का संदेह निवारण किया था। वहां सरस्थती नाम की नदी प्रगट हुई, जो गंगा में मिली हैं। सरस्थती और गंगा के संगम का महात्म बतलाने में कौन मनुस्त समर्थ हो सकता है। गौतमी तटपर इंदर तीर्थ के नाम से जो प्रसिद्ध तीर्थ है, वही ब्रिशा कपी तीर्थ भी है। उसे ही फेना संगम, हनुम तीर्थ और आपजक तीर्थ भी कहते हैं, वहां भगवान त्रिविक्रम का निवास है, उस तीर्थ में शनान और दान करने से संसार में लोटना नहीं पड़ता, अब वहां का ब्रतान्त बतलाते हैं, गंगा के दक्षिन और उत्तर-तठपर इंद् नामक दैथ्य देवराज इंद्र का प्रबल शत्र था, वह मद से उन्मत था, एक बार इंद्र के साथ उसका युद्ध हुआ, इंद्र ने फेन से उसका मस्तक काट डाला, वह बज्ज रूपधारी फेन, शत्र का मस्तक काटने के पश्चात, गंगा के दक्षिन तट पर ग गया, रसातल में जो गंगा जी का जल है, वह संपून विश्व को पवित्र करने वाला है, बज्र ने प्रत्वी को छेद कर जो मार्ग बना दिया था, उसी मार्ग से वह पाताल गंगा का जल प्रत्वी के उपर निकल आया, उसी को फेना नली कहते हैं, गंगा जी के साथ ज नस्त पापों का नाश करने वाला है वहां शनान करने मात्र से हनुमान जी की उप माता जिनका मुख बिलावसा हो गया था उस संकट से मुख्त हुई थी उस तीर्थ को मरजार तीर्थ और हनुम तीर्थ भी कहते हैं उसका उपाख्यान पहले कहा जा चुका है अब व्रिशा कफी और आपजक तीर्थ की कथा सुनो हिरेड नाम से विख्यात एक दैत्यों का पूर्वज था वह तपस्या करके संपूर देवताओं से अजे हो गया था वह हिरेड बड़ा भेंकर दैत्य था उसका बलवान पुत्र महाशनी के नाम से विख्यात था वह भी देवताओं के लिए सदा दुर्जे था उसकी स्त्री का नाम पराजिता था एक बार महापराक्रमी महाशनी ने युद्ध के मुहाने पर एरावत सहित इंद्र को परास्त किया और उन्हें ले जाकर अपने पिता को सौप दिया इंद्र पर विजय पाने के बाद महाशनी ने वरुन को जीतने के लिए उन पर आक्रमर किया किन्तु वरुन वड़े बुद्धिमान थे उन्होंने महाशनी को अपनी कन्या ब्याह दी इधर तीनों लोग बिना इंद्र के हो गए तब सब देवताओं ने मिलकर सलाह की कि भगवान विश्णु ही पुनह इंद्र को दे सकते हैं क्योंकि वे ही दैत्यों के हंता हैं मंत्र द्रिस्टा भी वे ही हैं अतह वे दूसरों को भी इंद्र बना देंगे ऐसा निश्चे करके सब देवता भगवान विश्णु के पास गए اور उन्हें सब हाल कह सुनाया भगवान विश्णु ने कहा महा बैठ्य महाशनी मेरे लिए अवध्य है यों कहकर वे महाशनी के स्वसुर वरून के पास गए और उन्हें इंद्र के पराभों का समाचार बतलाते हुए बोले तुम्हें ऐसा यत्म करना चाहिए जिससे इंद्र कुना अपने पद पर लोट आएं भगवान विश्नु के आदेश से बरुण शिगही वहां गए दैत्य ने बिने पूर्बक अपने सुसुर से वहां पधार आने का कारण पूछा बरुण ने कहा महा बाहो कुछ दिन पहले तुमने इंद्र को परास्त करके रसातल में बंदी बना लिया है वे देवताओं के राजा हैं उन्हें लोटा दो यदि शत्र को बाध कर फिर छोड़ दिया जाए तो वह सत्पुरसों के लिए महान कारण हो था है बहुत अच्छा कहकर दैतिराज महासनी ने एरावत सहित इंद्र को लोटा दिया और उनसे यह बात कही इंद्र आज से तुम सिश्य हुए और मेरे स्वसर वरुण जी तुम्हारे गुरु हुए क्योंकि इन्होंने तुम्हें मुक्ति दिलाई है अब तुम वरुण के कारा ग्रिह में डाल दूंगा इस प्रकार इंद्र को फटकार कर उसने बारं बार हस्ते हुए कहा जाओ जाओ वरुण जी का सदा आदर करना इंद्र अपने घर आये वे अपमान पूर लज्जा से काले पड़ गए थे उन्होंने शत्र द्वारा त्रस्क्रत होने की सारी बातें इंद्राणी को कह सुनाई और पूछा सुमुखी सत्र ने मुझसे इस तरह कठोर बाते कहीं और मेरे साथ ऐसा अनुचत बरताओ किया इससे मेरे हृदे में आग लग रही है तुम ही बताओ कैसे अपने हृदे को शीतल करूं इंद्राणी ने कहा बल शूदन मैं द तपस्चा से ही यह शक्ति प्राप्त हुई है तपस्चा से कुछ भी असाध्य नहीं है यग्य कर्म से कोई बात असंभो नहीं है जगनात भगवान विश्नु तथा विश्वनात शिव की भक्ती से कोई भी कार्य ऐसा नहीं है जो सिद्ध नहो सके प्राणनात मैंने और भ प्रभो भूमि तथा जल की अजिस्ठात्री देवियों के द्वारा कोई भी कार असाध्य नहीं है तपस्या अत्मा यग्याद उन्हीं दोनों के सहयोग से होते हैं उसमें भी जो तीर्थ भूमि हो वहीं आप चलें उस स्थान पर मगवान विश्णु तथा शिव की पूजा करके संपूर्ण अभिष्ट वस्तु में प्राप्त कर लेंगे मैंने यह भी सुना है कि जो इस्त्रियां पतिब्रता हैं वे ही सब कुछ जानती हैं उन्होंने ही चराचर जगत को धारन कर रखा है पृत्वी पर सबसे सारभूत स्थान है दंडक वन वहां जगत जन्नी गं आधना करें दुख के समुद्र में डूबने वाले अनात मनुस्यों को स्री शिव तथा स्री विष्णु अथमा गंगा के सिवा दूसरा कोई कहीं भी शरण देने वाला नहीं है अतह एक आप्र चित्त होकर पूर्ण प्रयत्न करके आप इनको संतुष्ट करें मेरे साथ र साथ से आप कल्यान के भागी होंगे बिना जाने किया हुआ कर्म कर्मनिस्ट पुरुस को एक गुना फखल देता है उसके विदिविधान और तत्त को अच्छी प्रकार जानकर करने से सो गुना फखल मिलता है और पत्नी के साथ उसका अनुष्ठान करने से वही कर्म अनंत प्वरुष अकेले जो करम करता है उसका आधा फल ही उसे मिलता है कि पत्नी के साथ जो कर्म किया जाता है उसका पूरा प्वल पुरुष को प्राप्त होता है सुना जाता है डंड का रेंड में सरिताओं में स्रेस्ट गौतमी घंगा बहती हैं वे समस्त पापों का नाश करने वाली तथा संपूर अभिलशित वस्तों को देने वाली हैं अतह मेरे साथ वहां चलिए और महान फलदायक पूर्य कर्म का अनुस्ठान कीजिए इससे आप सं कित्रों का संहार करके महान सुख के भांगी होंगे अच्छा ऐसा ही करूंगा यो कहकर अपने गुरू व्रिहश्पति और पत्नी सची को साथ ले इंद्र जगत जन्नी गौतमी के तट पर गए दंडका रेंड के भीतर उनकी पावन धारा का दर्शन करके इंद्र को बड़ उन्होंने हाथ जोड़कर प्रणाम किया तथा एक मात्र भगवान शिव की शरण होकर उनका स्तवन आरंब किया इंद्र बोले जो अपनी माया से संपूर्ण चराचर जगत की स्रिष्टी रक्षा और संघार करते हैं किन्तु उसमें आसक्त नहीं होते जो एक स्वतंत्र त अध्यद चिदानंद स्वरूप हैं वे पिनाक धारी भगवान शंकर हम पर प्रशन हों बेदांत के रहस्यों को बली भात जानने वाले सनकाद मुनी भी जिनके तत्व को ठीक ठीक नहीं जानते वे संपूर्ण अविष्ट वस्तूओं के दाता अंधका सुर्विनाशक पा प्रवान शिव हम पर प्रसन हों जब पाप दरिद्रता लोभ याचना मोह और विपत्ति आदि अनंत सांसारिक दुख प्रगट हुए उनका प्रभाव फैलने लगा और उनसे संपूर्ण जगत ब्याप्त हो गया तब यह सब अवस्था देखकर देविश्वर महादेव ज से बोले लोकेश्वरी यह संपूर्ण जगत नस्ट होना चाहता है तुम इसकी रक्षा करो लोकमाता उमा तुम सबको श्रण देने वाली उत्तम अईश्वर्य से युक्त परम कल्यान मैं तथा संपूर्ण जगत की प्रतिष्ठा हो वरदाइनी तुम्हारी जय हो तुम भ अजर अमर हो मेरी आग्या के अनुसार तीनों लोकों में बिद्या आद रूप से तुम रक्षा करती हो तुमने ही प्रक्रति रूप से इस बिचित्र त्रिलोकी की सिस्ट की है संकर जी के यों कहने पर उनकी प्राण वल्लभा भगवती उमा उनका आलिंगन करके प्रेमा लाप करने लगी और ठक कर भगवान के आधे शरीर में लग गई और अपने हाथ की उंगलियों से पसीने का जल पहुचकर फेका उस जल से पहले धर्म का प्रादुर्भा हुआ उसके बाद लक्ष्मी प्रगट हुई फिर दान उत्तम व्रिस्टी सत्व सरोवर धान पुस् अस्त्र शास्त्र ग्रिहोप योगी अस्त्र तीर्थ वन तथा चराचर जगत का आविरभाव हुआ देव यह सब पाप रहित स्रिष्ट थी भगवती उमा तुम्हारे प्रभाव से संसार में प्रचूर सुख की व्रद्धी हुई सदा सब और मंगल में कृत्य शोभा पान करते करते मोहित हो जाते हैं और कोई उसी में लीन रहते हैं परंतु हम तो शिव और शक्त के सुंदर अद्वैत रूप को सर्बदा नमस्कार करते हैं इस प्रकार इस्तुति करने वाले इंद्र के समक्ष भगवान शंकर प्रकट हुए और बोले देवराज तुम क्या चाह प्रकट है मुझे बाद कर रसातर ले गया था वहां उसने अनेक बार मेरा तिरसकार किया और बचन रूपी बाणों से बीधता रहा मेरा यह प्रयत्न उसी का बद करने के लिए है आप मुझे वह शक्ति प्रदान कीजिए जिससे शत्र का नाश करते हूं जिसने मेरा अपम अच्छा कीरति स्रेष्ट है यह सुनकर शिव ने इंद्र से कहा अकेले मेरे द्वारा तुम्हारे शत्र का बद नहीं हो सकता अतह तुम अविनाशी भगवान जनार्दन की भी आराधना करो सची भी ऐसा ही करें भगवान नारायन तीनों लोकों में एक मात्र आस्रे हैं उ उनकी अनन्य चित्त से उपासना करो भगवान शिव की आज्या से इंद्र गंगा जी के दक्षण थट पर मुनीश्वर आपस्तंब के पास गए और उनको साथ लेकर फेना तथा गंगा के पवित्र संगम पर भाति भाति के बैदिक मंत्रों एवन तपस्या के द्वारा भगवान विष्णु को बड़ी प्रसनता हुई और वे प्रत्यक्ष प्रगट होकर बोले इंद्र तुम्हें क्या वरदान दूँ वे बोले मुझे एक ऐसा वीर दीजिये जो मेरे शत्र का बद कर सके भगवान ने कहा दे दिया फिर तो शिव गंगा तथा विष्णु के प्रसाद से जल के भीतर से एक पुरुष प्रगट हुआ उसने भगवान शिव और विष्णु दोनों के स्वरूप धारन किये थे उसके हाथ में चक्र भी था और त्रशूल भी उसने रसातल में जाकर इंद्र शत्र महाशनी का बद किया उसका नाम अबजक्ट और में चक्त पास जाते थे। उन्हें अन्यत्र आसक्त देख सची के लिद्य में प्रणय कोप का उद्य हुआ तब इंद्र ने हसकर उन्हें सांतना देते हुए कहा। प्रिये मैं अपने शरीर की सपत खाकर कहता हूँ मित्रवर व्रशा कपी के सिवा और किसी के घर नहीं जाता अतह तुम्हें मुझ पर संदेह नहीं करना चाहिए तुम पतिब ब्रता और मेरी प्रियतमा हो धर्म करने तथा उचित सलाह देने में मेरी सदा सहायता करती हो साथ ही संतानवती और कुलीन भी हो फिर तुम्हारे सिवा दूसरी कौन इस्त्री मेरी प्रियतमा हो सकती है तुम्हारे ही उपदेश से मैं महानदी गौतमी गंगा के तट पर गया और वहां भगवान विश्णु शिव तथा मित्र व्रशा कपी के प्रसाद से दुख सागर के पार हुआ और अब यहां राज से चुत न होने वाला इंद्र हूं यह सब तुम्हारे सहयोग का फल है जहां स्वामी के चित्त का अनुशर्ण करने वाली पतिब्रता इस्त्री हो वहां कौन सा कार असाध्य है वहां तो मोक्ष भी दुरलव नहीं है फिर अर्थ काम आद की तो बात ही क्या है पत्नी भी परम्मित्र है वह लोक और परलोक दोनों में हितकारणी होती है पत्नी भी यदिकुलीन प्रिय बोलने वाली पतिब्रता रूपवती गुणवती तथा संपत्ति और विपत्ति में समान रूप से साथ देने वाली हो तो उसके द्वारा इस त् अब तो तुम जो कहो वही मुझे करना है और कुछ नहीं परलोक और धर्म के लिए उत्तम पुत्र के समान कोई सहायक नहीं है संकट में पड़े हुए पुरुष के लिए इस्त्री के समान दूसरी कोई औशद नहीं है निह स्वेयस पद की प्राप्ती तथा पाप से मुक्ती कराने के लिए गंगा के समान कोई नदी नहीं है धर्म अर्थ काम और मोक्ष की सिद्धी तथा पाप से छुटकारा पाने के लिए श्री शिव और श्री विष्नु के एकट ज्यान से बढ़कर दूसरा कोई साधन नहीं है पति ब्रते तुम्हारी बुद्ध से तथा श्री शिव श्री विश्नु और श्री गंगा के प्रशाद से मुझे यह सब अविश्ट वस्तु प्राप्त हुई है मैं समझता हूँ मेरे मित्र के बल से अब यह इंद्र पद इस्थिर रहेगा तीर्थों में गौत्मी गंगा और देवताओं में भगवान विश्नु और शिव स्रेष्ट हैं इनी की क्रिपा से मुझे सब मनो वांचित वस्तु में प्राप्त हुई है यह तिलोक विख्यात तीर्थ मेरी प्रसन्नता को बढ़ाने वाला है अतह मैं क्रमशह संपूर देवताओं से यह प्रार्थना करता हूँ महर्शिगण गंगा विश्नु तथा शिव भी मेरी प्रार्थना का अनुमोधन करें देवताओं गंगा के दोनों तटों पर एक और इंद्रेश्वर तीर्थ है और दूसरी ओर आपजक तीर्थ इंद्रेश्वर में भगवान शिव रहते हैं और आपजक में साक्षात भगवान विश्नु वे अपनी उपस्तिती से दंडक वन को पवित्र करते हैं इनके वीच में जो जो तीर्थ हैं वे सब पूर्य दायक हैं अपनी पाँच पाँच पीड़ी के पितरों सहित परममौक्च के भागि होते हैं यहां आकर जो लोग याचकों को तिल भर भी दान कर देते हैं वह दान दाताओं के लिए अक्षए होता है तथा मनो वांचत भोग और मौक्च प्रदान करता है यहां भगवान श्री विष्णू और स्रीशिव के उपाख्यान को जानकर श्नान करने से मुक्ति प्राप्त होती है यह उपाख्यान धन यश्य आयू आरोग्य और पूर्य के बृद्धि करने वाला है जो लोग इस तीर्थ के महात्म को सुनते और पढ़ते हैं वे पूर के भागी होते हैं उन्हें यहीं इसी जीवन में भगवान श्री विष्णू और श्री श्रीशिव की स्मृति प्राप्त होती है जो समस्त पाप राशिका संगहार करने वाली है तथा जिसके लिए जिते इंद्री एवग मनो जई मुनी भी प्रार्थना करते रहते हैं इंद्र के इस कथन का अनुमोधन करते हुए देवताओं और रिशियों ने कहा ऐसा ही होगा आपस तंब तीर्थ शुक्ल तीर्थ और श्री विश्नु तीर्थ की महिमा ब्रह्मा जी कहते हैं आपस तंब तीर्थ तीनों लोकों में बिख्यात है वह श्मरण करने मात्र से समस्त पाप राशिका बिद्धन्स करने में समर्थ है आपस तंब एक मुनी थे, वे परम बुद्धिमान और महा यशश्वी थे, उनकी पत्नी का नाम अक्ष सूत्रा था, वह पातिब्रत धर्म का पालन करने वाली थे, मुनी के एक पुत्र थे, जो करकी नाम से विख्यात थे, वे वड़े विद्वान और तत्वेत्ता थे, एक जिन उनके आस्रम पर मुनी सेस्ट अगस्त जी आये, सिश्वों शहित मुनी स्वर आपस तंब ने अगस्त जी का पूजन किया और इस प्रकार पूछा, मुनिवर तीनों देवताओं में कौन पुज्य हैं, अनाद और अनंत कौन हैं, तथा वेदों में किसका यशोगान कि जया गया है, महामुने यही मेरा संसय है, इसे दूर करने के लिए आप कुछ उपदेश करें, अगस्त जी बोले, धर्म, अर्थ, काम और मौक्छ की सिद्धी में शब्द प्रमाण बतलाया जाता है, उसमें भी बैदिक शब्द सबसे सेस्ट प्रमाण है, वेद के द्वार जिसका यशोगान होता है, वे परादपर पुरुष परमात्मा हैं, जो मृत्यु के अधीन होता है, उसे अपर छर पुरुष जानना चाहिए, और जो अमृत है, उसे पर अक्छर पुरुष कहते हैं, अमृत के भी दो स्वरूप हैं, मूर्थ और अमूर्थ, जो कार है उसे परव ब्रम जानना चाहिए, और मूर्द को अपर ब्रम कहते हैं, गुडों की ब्यापकता के अनिसार मूर्द के भी तीन भेद हैं, ब्रम्हा, विश्नू और शिव, ये एक होते हुवे भी तीन कहलाते हैं, इन तीनों देवताउं का भी बेद्यतत्व एक ही है, उ उन और कर्म के भेद से एक की IDE अनेक रूपों में अविव्यक्त होती है लोकों का उपकार करने के लिए एक ही ब्रम के तीन रूप हो जाते हैं जो इस परमतत्त को जानता है वही विद्वान है दूसरा नहीं जो इन तीनों में भेद बतलाता है उसे लिंग भेदी कहते हैं उसके लिए कोई प्रायशित नहीं है तीनों देवताओं के रूप एक दूसरे से भिन और प्रथक प्रथक हैं संपोन साकार रूपों में प्रथक प्रथक वेद प्रमार हैं जो निराकार तत्त है वह एक ही है वह उन तीनों की अपेक्छा उतकृष्ट माना गया है आपस तंब बोले इससे मैं किसी नर्ड़े पर नहीं पहुँच सका इसमें जो रहस की बात हो उसे बिचार कर बतलाईए अगस्त जी ने कहा यद्य पे इन देवताओं में परस पर कोई भेद नहीं है तथा कि सुखस्वरूप शिव शेही संपूर सिद्धियां प्राप्त होती हैं मुने पराभक्ती के साथ बगवान शिव की ही आराधना करो डंड का रैण में गौतमी के तट पर बगवान का निवारन करते हैं महरसी अगस्त की यह बात सुनकर आपस्तंब मुनी को बड़ी प्रसंदता हुई उन्होंने गंगा में जाकर शनान किया और व्रत पालन का नियम लेकर भगवान शंकर का इस्तवन करना आरंब किया आपस्तंब बोले जो कास्टों में अग्मी पूलों में सुगंध बीजों में ब्रिक्ष आदि पत्थरों में सुवर्ण तथा संपूर्ण भूतों में आत्मा रूप से छिपे रहते हैं उन्हों भगवान सोमनाथ की मैं शर्ण लेता हूँ जिन्होंने खेल खेल में ही इस विश्व की रचना की जो तीनों लोकों के भरण पोशन करने वाले तथा उसके रचईता हैं संपूर्ण भिश्व जिनका स्वरूप है और जो सत असत से परे हैं उन्ह भगवान सोमनाथ की मैं शर्ण लेता हूँ जिनका श्मरण करने मात्र से देहधारी जीव को दरिद्धता के महान अभिशाप और रोग आद श्पर्ष नहीं करते तथा जिनकी शर्ण में गए हुए मनुष्य अपनी अभिस्ट वस्त को प्राप्त कर लेते हैं उन्ह भगवान सोमनाथ की मैं शर्ण लेता हूँ जिन्होंने पहले तीनों वेदों में बंडित धर्म का साक्षात कार करके उसमें ब्रम्ह आदि देवताओं को नियुक्त किया और इस प्रकार जिन्होंने दो शरीर धारण के उन्ह भगवान सोमनाथ की मैं शर्ण लेता हूँ नमस्कार मंत्रो चारण पूर्वक हवन किया हुआ हविष्य और सद्धा पूर्वक किया हुआ पूजन ये सब जिनको प्राप्त होते हैं तथा संपूर देवता जिनकी दी हुई हवी को ग्रहन करते हैं उन्ह भगवान सोमनाथ की मैं शर्ण लेता हूँ जिन से बढ़कर दूसरी कोई उत्तम वस्त नहीं है जिन से बढ़कर अत्त सूक्ष्म भी कोई नहीं है तथा जिन से बढ़कर महान से महान वस्त भी दूसरी नहीं है उन्ह भगवान सोमनाथ की मैं शर्ण लेता हूँ जिनकी आग्या से यह बिचित्र अचिंत्य नाना प्रकार का और महान विस एक ही कार्य में संगन हो निरंतर परिशालित रहता है उन भगवान सोमनाथ की मैं शरण लेता हूँ जिनमें अईश्वर्य, सबका आधिपत्य, कर्तित, बातित, महत, प्रीत, यश और सौख्य ये अनादि धर्म हैं उन भगवान सोमनाथ की मैं शरण लेता हूँ जो सदा शरण देने योग्य, सबके पूजनी, शरणागत के प्रीय, नित्य कल्याण में तथा सर्वत सरूप हैं उन भगवान सोमनाथ की मैं शरण लेता हूँ इस प्रकार इस्तुति करने पर भगवान शंकर ने प्रसन होकर कहा मुने कोई वर मांगू आपस्तंब ने कहा, मेरा और दूसरों का कल्याण हो, जो मनुस्य यहां शनान करके संपूर जगत के स्वामी आपका दर्शन करें, वे अपनी समस्त अविश्ट वस्तुओं को प्राप्त करें भगवान शिव ने एवमस्त कहकर ऐसा अनमोदन किया, तब से वह तीर्थ आपस्तंब तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ, वह अनादि अविद्या में अंधकार राशिका उन्मूलन करने में समर्थ है शुक्लतीर्थ मनुस्य को सब प्रकार की सिद्धी प्रदान करने वाला है, उसके श्मर्ण मात्र से संपूर अविश्ट वस्तुओं की प्राप्ति होती है भरद्वाज नाम से विख्यात एक बड़े धर्मात्मा मुनी थे, उनकी पत्नी का नाम पैठिनसी था वह पातिद्वत धर्म का पालन करती हुई पती के साथ गौत्मी के तट पर निवास करती थी, एक बार मुनी ने अग्नी और सोम देवताओं के लिए तथा इंद्र और अग्नी देवताओं के लिए पुरो डाश खीर बनाया पुरो डाश जब पक रहा था तब धूमे से एक पुरस प्रगट हुआ जो तीनों लोकों को भैभीत करने वाला था उसने पुरो डाश खा लिया यह देखकर मुनी ने क्रोध पुर्बक पूछा तो कौन है जो मेरा यग्नस्ट कर रहा है रिसी की बात सुनकर राच्छस ने उत्तर दिया मेरा नाम हव्यग्न यग्यग्न है मैं संध्या का पुत्र हूँ प्राचीन वरहिश का जेश्ट पुत्र मैं ही हूँ ब्रम्हा जी ने मुझे वरदान दिया है कि तुम सुख पूरवक यग्यों का भक्षन करो मेरा चोटा भाई कल भी बलवान और अत्यंत भीशन है मैं काला मेरे पिता काले मेरी मा काली तथा चोटा भाई भी काला ही है मैं कृतान्त बनकर यग्य का नास और यूप का छेदन करूंगा भरद्वाज जी ने कहा तुम मेरे यग्य की रक्षा करो क्योंकि यह प्रिय एवंग सनातन धर्म है मैं जानता हूँ तुम यग्य का नास करने वाले हो तो भी मेरा अनरोध है कि तुम ब्रामणों सहित मेरे यग्य की रक्षा करो यग्य ने कहा भरद्वाज तुम संचेप से मेरी बात सुनो पूर्व काल में देवताओं और दानमों के समीप ब्रह्मा जी ने मुझे शाप दिया उस समय मैंने लोक पितामह ब्रह्मा जी को प्रार्थना करके प्रसन्न किया तब उन्होंने कहा जब स्रेष्ट मुनी तुम्हारे उपर अमृत का छीटा दें तब तुम शाप से मुक्त हो जाओगे इसके सिवा और कोई दूसरा उपाय नहीं है ब्राम्हन आप ऐसा करेंगे तब आपकी जो जो इक्षा होगी वह सब पूर्ण होगी यह बात कभी मिठ्या नहीं हो सकती भरद्वाज जी ने फिर खहा महामते तुम मेरे सखा हो अतह जिस उपाय से यग्य की रक्षा हो वह बताओ मैं उसे अवस्य करूंगा देवताओं और दैत्यों ने एकत्रत होकर कभी क्षीर समुद्र का मंधन किया था उस समय बड़े कस्ट से उन्हें अम्रत मिला वही अम्रत मुझे कैसे सुलब हो सकता है यदि तुम प्रेम वश प्रसन्न हो तो जो वस्तु सुलब हो वही मांगो रिसी की यह बात सुनकर राक्षस ने प्रसन्नता पूर्बक कहा गौतमी गंगा का जल अम्रत है सुवर्ण अम्रत कहलाता है गाय का घी भी अम्रत है और सोम को भी अम्रत ही माना जाता है इन सब के द्वारा मेरा अविशेक करो अथमा गंगा का जल घी और सुवर्ण इन तीनों वस्तूओं से ही अविशेक करो सबसे उतक्रिष्ट एवं दिब्य अम्रत है गौतमी गंगा का जल यह सुनकर भरद्वाज मुनी को बड़ा संतोस हुआ उन्होंने बड़े आदर के साथ गंगा का अम्रत में जल हाथ में लिया और उससे राक्षस का अविशेक किया इससे वह महाबली राक्षस शुक्ल वर्ण का होकर प्रकट हुआ जो पहले काला था वह खशन भर में गोरा हो गया प्रतापी भरद्वाज जी ने संपूर यग्य समाप्त करके रित्पिजों को विदा किया इसके बाद राक्षस ने पुनह भरद्वाज से कहा मुने अब मैं जाता हूँ तुमने मुझे गौर वर्ण कर दिया तुमारे इस तीर्थ में जो लोग सनान दान और पूजन आदि करें उन सब के अभिस्ट फलों की सिद्धी हो इसके श्मर्ण मात्र से सब पाप नस्ट हो जाएं तब से वह शुक्ल तीर्थ के नाम से विख्यात हुआ दंडका रैने में गौतमी गंगा के तट पर वह तीर्थ स्वर्ग का खुला हुआ दरवाजा है वहां गंगा जी के दोनों तटों पर साथ हजार तीर्थ हैं जो सब प्रकार की सिद्ध प्रदान करने वाले हैं श्री विष्ण तीर्थ के नाम से जो विख्यात तीर्थ है उसका वरतान्त सुनो मुदगल के पुत्र मौदगल एक प्रसिद्ध महरसी थे उनकी पत्मी का नाम जाबाला था वह उत्तम पुत्रों की जननी थी मौदगल के पिता मुदगल रिशी भी संपोण विष्व में विख्यात थे उनकी पत्मी भागीरती के नाम से पसिद्ध थी मौदगल रिशी प्राता काल ही गंगा शनान करते थे उनका यह नित्य का कार्य था गंगा के तट पर कुष, मिट्टी और शमी के फूल से वे प्रतिदिन भगवान का पूजण करते थे गुरू के बताये हुए मार्ग से अपने हरदे कमल के भीतर वे प्रतिदिन भगवान विष्णू का आवाहन करते थे उनके आवाहन करते ही स्चंख चक्र गदा धारन करने वाले लक्ष्मी पती जगनात गरुन पर आरून हो तुरंत वहां आते थे फिर मौदगल रिशी के द्वारा यतन पूर्वक पूजित होने पर वे कुछ खाल तक उन्हें बिचित्र बिचित्र कथाएं सुनाया करते थे कथा वारता में जब तीसरे पहर का समय हो जाता तब भगवान विश्नु उनसे बार बार कहते बेटा अब अपने घर जाओ तुम बहुत ठक गए होगे इस पर भगवान के आग्रह करने पर वे घर लोटते थे उनके जाने पर भगवान देवताओं के साथ अपने धाम को लोटते थे मौदगल्य भी प्रति दिन कुछ लेकर अपने घर आते और अपनी पत्नी को अपना उपारजित धन देते थे मौदगल्य की पत्मी जाबाला बड़ी पतिब्रता थी उसके स्वामी साक फल अथवा मूल जो कुछ भी ला देते उसे ही लेकर वह उसका संसकार करती और पहले अतितियों बालकों तथा अपने पती को परोस्ती थी इन सब को भोजन देकर वह पीछे स्वैंग अन ग्रहन करती जब सब लोग भोजन कर ले थे तब मौदगल्य मुनी प्रतिदिन रात में प्रसन्नता पूरबक श्री विश्नु के मुख से सुनी हुई खथाएं सब को सुनाते थे इस प्रकार बहुत समय बतीत होने के बाद मौदगल्य मुनी ने पतनी पुत्र भाई बंद और माता पिता के साथ उत्तम भोग भोगे और अंत में मौक्ष भी प्राप्त कर लिया तब से वह तीर्थ मौदगल्य तीर्थ और श्री विश्नु तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ वहां का अश्नान और दान भोग एवं मौक्ष देने वाला है यदि किसी तरह उस तीर्थ के नाम का श्रमण अथमा उसका स्मरण ही हो जाए तो भगवान विश्नु प्रसन्न होते हैं और वहां मनुस्त पापों से मुक्त होकर सुखी हो जाता है वहां गौत्मी के दोनों तटों पर एक ग्यारह हजार तीर्थ हैं जो श्नान दान और जप आदि करने से सब पडार्थ देने वाले हैं लक्ष्मी तीर्थ और भानु तीर्थ का महात्म ब्रह्मा जी कहते हैं नारज जी विश्नु तीर्थ के बाद लक्ष्मी तीर्थ जो लक्ष्मी के व्रिद्धी और दरिद्रता का नाश करने वाला है उसका पवित्र इतिहास बतलाता हूं सुनों पूर्ब काल की बात है लक्षमी और दरिद्रा देवी में संबाद हुआ वे दोनों एक दूसरी का विरोध करती हुई संसार में आईं तीनों लोकों में कोई भी वस्त ऐसी नहीं है जहां ये व्याप्त नहों दोनों ही कहने लगी मैं बड़ी हूँ मैं बड़ी हूँ लक्ष लक्षमी ने युक्ति दी देहधारियों का कुल शील और जीवन मैं ही हूँ मेरे बिना वे जीते हुए भी मरतक के समान हैं दरिद्रा ने भी तरक उपस्थत किया मैं ही सबसे वड़ी हूँ क्योंकि मुक्ति सदा मेरे ही अधीन है जहां मैं हूँ वहां काम क्रोध मद और मात सर्य ये दोस कभी नहीं रहते भय उनमाद इर्शा और दंड़ता का भी अभाव रहता है दरिद्रता की बात सुनकर लक्षमी ने प्रतिवाद किया मुझे से अलंकृत होने पर सभी प्राणी सम्मानित होते हैं निर्धन मनुष्य शिव के ही तुल क्यों नहो सब के दीजिये यह वाक्य मुँ से निकालते ही बुद्ध, श्री, लज्जा, शान्ति और कीर्ति ये शरीर के पांच देवता तुरंत ही निकल कर चल देते हैं गुण और गौरो तभी तक टिके रहते हैं जब तक मनुष्य दूसरों के सामने हाथ नहीं पहला था जब पुरुस याचक बन गया तब कहा गुण और कहा गौरो जीव तभी तक सबसे उत्तम समस्त गुणों का भंडार और सब लोगों का बंदनी रहता है जब तक वह दूसरों से याचना नहीं करता प्राणियों के लिए निर्धनता सबसे बड़ा कस्ट और पाप है क्योंकि निर्धन मन नुश्य को ना तो कोई आदर देता ना उससे बात करता और ना उसका पर्श ही करता है अतह दरिद्रे मैं ही स्रेष्ट हूँ तू मेरी बात कान खोल कर सुन ले लक्षमी का यह दर्पयुक्त बचन सुनकर दरिद्रा बोली लक्षमी मैं बड़ी हूँ यह बारं बार कहते ह हुए लज्जा नहीं आती तू स्रेष्ट पुरुसों को छोड़कर सदा पापियों में ही रमती रहती है जो तेरा विश्वास करता है उसके साथ तू वंचना करती है फिर बड़ी बड़ी डिंगे कैसे हांक रही है तेरे मिलने पर मनुस्य को जैसा भारी पश्चाताप सह बिद्वानों को भी हो जाता है लक्षमी तू सदा प्रायह पापियों के साथ ही कृड़ा करती है मैं योग्य और धर्मशील पुरुसों में सदा निवास करती हूँ भगवान शिव और शेविष्णू के भक्त कृतग्य महात्मा सदाचारी शांत गुरु शेवा पारायन स साधू, बिद्वान, शूरवीर तथा पवित्र बुद्ध्यवाले स्रेष्ट पुरुसों में मेरा निवास है अतह स्रेष्टता तो सदा मुझ में ही है तेजस्री ब्रहम्भड, ब्रत पारायन सन्यासी तथा निर्भय मनुस्यों के साथ मैं रहा करती हूँ किन्त तू कहा रहती है यह भी सुन ले पाप पारायन, राज कर्मचारी, निस्ठुर, खल, चुगल खोर, लोभी, ब्रिगतांग, शठ, अनार्य, कर्तग्न, धर्म घाती, मित्रद्रोही, अनिस्टकारी तथा प्रदैहीन मनुस्यों में ही तेरा निवास है इस तरह विवाद करती हुई, वे दोनों मेरे पास आई, मैंने उनकी बातें सुनी, और इस प्रकार कहा, प्रत्वी तथा आप, जल, ये दोनों देवियां मुझसे ही प्रगट हुई हैं, इस्त्री होने के कारण, वे ही इस्त्री के विवाद को समझ सकती हैं, और कोई नहीं, उनमें भी, जो कमंडलू से प्रगट होने वाली नदियां हैं, वे स्रेष्ट हैं, उन सरिताओं में भी, गौत्मी देवी तो सर्व स्रेष्ट हैं, अतह वे तुम्हारे विवाद का निड़े करेंगी, वे ही सब की पीडाओं को हरने वाली, तथा सब के संदेह का निवारन करने वाली हैं, मेरे कहने से वे दोनों प्रतवी और जल के पास गई और उन सब को साथ ले गौतमी देवी के पास पहुँची भूदेवी और आपो देवी ने गौतमी से लक्षमी और दरिद्रता का विवाद स्पस्त रूप से कह सुनाया उन दोनों के विवाद को समस्त लोकुपाल, पृत्वी और जल ये मध्यस्त की बहांती सुन रहे थे। उस समय स्री गंगा ने दरिद्रा से कहा। जल पृत्वी अहंग्शक्ति आउशधि शुति शुद्धि रात्रि दिवलोग जोचना आशिही स्वस्ति ब्याप्ति माया उशा शिवा आद जो कुछ भी संसार में बिद्यमान है वह सब लक्षमी के द्वारा ब्याप्त है। ब्रामण, धीर, छमावान, शाध, विद्वान, भोग पारायन तथा मोक्ष पारायन पुरसों में जो जो रमडी अथमा सुन्दर है वह सब लक्षमी का ही विस्तार है। अधिक सुनने से क्या लाव समस्त जगत लक्षमी मैं ही है जिस किसी व्यक्ति में जो कुछ भी उतकृष्ट वस्तु दिखाई देती है वह सब लक्षमी मैं है। लक्षमी से सुनने कोई वस्तु नहीं है। दरिद्रे क्या तुम इन सुन्दरी लक्षमी देवी के साथ स्परधा करती हुई लज्जित नहीं होती जा चली जा यहां से। तब से गंगा जी का जल दरिद्रा का शत्र हो गया। तभी तक दरिद्रता का कस्ट उठाना पड़ता है जब तक गंगा जी का सेवन न किया जाए। तब से लक्षमी तीर्थ और लक्षमी नासक हो गया। वहां शनान और दान करने से मनुस्य लक्षमी वान तथा पूरेवान होता है महा मते वहां देवताओं तथा रिशी मुनियों द्वारा सेवित छे हजार तीर्थ हैं जो सब के सब सिद्ध प्रदान करने वाले हैं। तदंतर विख्यात भान तीर्थ है जो मनुस्यों को सब प्रकार के सिद्ध देने वाला है। वहां का ब्रतान्त महा पातकों का नाश करने वाला है। उसे बतलाता हूँ सुनो। शर्यात नाम के विख्यात एक परम धर्मात्मा राजा थे। उनकी इस्तरी का नाम स्थविस्था था। रानी इस भूतल पर अब प्रतिम सुन्दरी थी। सन्यमी पुरुस में स्रेष्ट विश्वामित्र कुमार ब्रम्हर्शि मधुच्छंडा राजा सर्यात के पुरोहित थे। एक समय की बात है वीरवर राजा शर्यात अपने पुरोहित को साथ ले दिग विजय के लिए निकले। संपूर्ण दिशाओं पर विजय पाकर लोटते समय राजा ने मार्ग में सेना का पड़ाव डाला। उस समय उन्होंने अपने पुरोहित को उदास देखकर पूछा विप्रवर आप खिन क्यों हैं। मैंने पृतिवी को जीता और बड़े बड़े राजाओं पर विजय पाई। यह तो महान हर्श का आउसर है। ऐसे समय में आप दुखी क्यों हैं। सच सच बताईए तब मदुच्छंदा ने राजा को संबोधित करके कहा। राजन जब एक पहर दिन रहेगा तब हम लोग यात्रा करेंगे। इसी में रात आधी बीट जाएगी। उधर इस सरीर की श्वामिनी मेरी प्रियतमा काम के वशिभूत होकर मेरी राह देखती है। उसका श्मरन करके मेरा श्तीर सूखा जाता है। काम जनित विकार उत्पन्न होने पर वह कमल के समान मुखवाली सुंदरी जीवित तो मिलेगी न। यह सुनकर राजा हस पड़े और पुरोहित से बोले। ब्राम्हन आप मेरे गुरू और मित्र हैं। फिर अपने आपको क्यों बिडंबना में डाल रहे हैं। संसार का सुक तो छणभंगूर है। उसमें आप जैसे महात्माओं की आस्था कैसी मदुचंदा बोले। राजन जहां पति-पत्नी दोनों एक दूसरे के अनुकूल रहते हैं। वहीं धर्म, अर्थ और काम के बृद्धे होती है। अतह अपनी पत्नी के प्रति यह अनुराग दूशन नहीं भूसन ही मानना चाहिए। तदंतर राजा विशाल सेना के साथ अपने देश में आये। उन्होंने पत्नी के प्रेम की परिक्षा करने के लिए नगर से यह संदेश भेज दिया। राजा शर्यात दिगविजय के लिए गए थे वहाँ एक राक्षास पुरोहिस सहित राजा को मार कर रसातल में चला गया। दूट के मुख से यह संदेश शुनकर राणी इसकी सत्ता का पता लगाने लगी। किन्त मदचंदा की पत्मी ने तुरंत प्राण त्याग दिये। यह एक अदभुद बाद हो गई। दूटों ने उसके मृत्यु का हाल महाराज से जाकर कहा। साथ ही राणियों की चेस्टा भी बताई इससे राजा को बड़ा दिश्में और दुख हुआ। उन्होंने दूतों से कहा तुम लोग जाकर ब्रामणी के शरीर की रक्षा करो और नगर में यह बात पहला दो कि राजा अपने पुरोहित के साथ राजधानी में आ रहे हैं। यों कहकर राजा चिंता से ब्याकुल हो उठे इसी समय आकाश वारी हुई। राजन इस प्रतिवी पर गौतमी गंगा सब प्रकार के संकटों की शान्ति करने वाली तथा पावन हैं। वे आपका संपूर मनोरत से दखतेंगी। आकाश वारी सुनकर शर्यात गौतमी के तट पर आये। उन्होंने ब्रामणों को धन दिया, पितरों तथा दिजों को त्रप्त किया। और अपने पुरोहित को धन के साथ यह कहकर भेजा। आप अन्य तीर्थों में जाकर धन दान करें। राजा का यह सब कार पुरोहित नहीं जानते थे। उनके चले जाने पर राजा ने सीना को भी भेज दिया और स्वैंग अकेले ही गंगा थट पर रह गए उन्होंने गंगा, सूर्य और देवताओं को सुना कर कहा यदि मैंने दान, हूम और प्रजापालन किया हो तो इस सब्ध के प्रभाव से वह पतिब बता ब्राम्हरी मेरी आयु लेकर जीवित हो जाए यों कहकर राजा अग्ण में प्रवेश कर गए उसी समय पुरोहित की पत्नी जीवित हो गई राजगुरु मदुच्छंदा को जब यह बात मालुम होई कि राजा अग्ण में प्रवेश कर गए मेरी पतिब ब्रता पत्नी मर कर फिर जीव उठी और उसी के लिए महाराज ने अपने जीवन का परित्याक किया है तब उनका ध्यान अपने करतब्य की ओर गया उन्होंने सोचा मैं भी अग्ण में प्रवेश करके अपने प्रिय मित्र के पास जाओं अथुआ यही रहकर तपस्या करूं अंत में वे इस निश्य पर पहुँचे कि मेरा करतब्य तथा पूर्ण कार यही है कि पहले राजा को जीवित करूं उसके बाद प्रिया के पास जाओं यह बिजार कर उन्होंने सूर्य देव का स्तवन किया क्योंकि उनके सिवा दूसरा कोई संपूर्ण अविस्ट वस्तूं को देने वाला नहीं है मदुच्छंदा बोले मुक्ति स्वरूप अमित तेजस्वी भगवान सूर्य को नमस्कार है ओंकार के अर्थभूत छ प्रिगुण त्रिमूर्ति स्रिष्टि पालन और संगहार के हेतु तथा सबके प्रभू है उन भगवान सूर्य को नमस्कार है इसे स्त्रोत्र से प्रसंद होकर भगवान सूर्य ने कहा कोई वर मांगो मदुच्छंदा बोले देवेश्वर राजा का जीवन दान दीजिए प्रिय बचन बोलने वाली मेरी पत्नी को भी जीवित रखिये और मुझे तथा राजा के लिए भी उत्तम पुत्र प्रदान कीजिए जगदीश्वर भगवान सूर्य ने रत्नमय आभूशन से विभूशित राजा शर्याति को जीवित करके दे दिया ब्राम्हर की पत्नी क जो भी जिलाया तथा और भी श्रेष्ट एवन कल्याण में वर प्रदान के तदंतर राजा प्रसन्न हो पुरोहित के साथ प्रिय जनों से घिरे हुए सुख पूर्वक अपने देश को गए उस स्थान पर तीन हजार गुनवान तीर्थों का निवास है मुने उसी समय से उस स्थान का नाम भानु तीर्थ मृत संजीवन तीर्थ शर्याति तीर्थ और मधुच्छन दस तीर्थ हो गया वह श्मरण मात्र से पापों को दूर भगाता है उन तीर्थों में किया हुआ श्नान और दान संकूर यग्यों का फल देने वाला है खडग तीर्थ और आत्रे तीर्थ की महिमा ब्रह्मा जी कहते हैं गौत्मी के उत्तर तट पर खडग तीर्थ है जहां अश्नान और दान करने से मनुस्य मौक्ष का भागी होता है नारद मैं वहां का ब्रतान्त बतलाता हूँ पैलूश नाम के विख्यात एक ब्राम्हड थे जो कवश के पुत्र थे वे कुटुंब के भार से विवश हो धन के लिए इधर उधर दोड़ा करते थे किन्तु उन्हें कहीं से भी कुछ नहीं मिलता था दैवतो अत्त बिमुक्ता ही पुरुशार्थ भी निस्फल हो गया था इससे पैलूश को बड़ा वैराग्य हुआ वे सोचने लगे यह त्रशना मुझे बलपूरबक पाप की ओर खीसती है त्रशने तुने मेरे अग्यान वश बड़ा अपकार किया है किन्तु अब तुझ दूर से ही नमस्कार है यह सोच कर बुद्धिमान पहलूश ने मनही मन विचार किया इस त्रशना का नास करने के लिए क्या होना चाहिए फिर उन्होंने अपने पिता कवश से पूछा ताहत मैं अज्यान रूपी खड़क से क्रोध और लोब का तथा अत्यंत दुस्तर संस कैसे छेदन करूं इसका उपाय बतलाईए कवश ने कहा वैदिक शूति का कथन है कि इस्टर से ग्यान की इक्षा करें अतह तुम महादेव जी की आराधना करो उससे तुम्हें ग्यान प्राप्त होगा बहुत अच्छा कहकर पहलूश ने ग्यान प्राप्त के उदेश से मह प्राप्त होने पर परम बुद्धिमान कवश ने इस प्रकार मुक्तिदायनी गाथा का गान किया मनुस्त का पहला शत्रु है क्रोध उसका फल तो कुछ भी नहीं उल्टेवन सरीर का नाश करता है अतह ग्यान रूपी खडग से उसका नास करके परम आनंद को प्राप्त कर नाना प्रकार के तृष्णा बंधन में डालने वाली माया है वह पात कराती है अतह ग्यान रूपी खडग से उसका नाश कर देने पर मनुस्य सुख से रहता है आसक्ति देवता आद के लिए भी बहुत बड़ा अधर्म है आत्मा असंग है उसके लिए भी आसक्ति महान शत है ज्यान रूपी खडग से इस आसक्ति का नाश करके शिव सायुज प्राप्त करें संशय महानाश का कारण है वह धर्म और अर्थ का भी बिनाश करने वाला है उस संशय का नाश करके जीव अपने परम अभिस्ट की सिद्ध कर सकता है आशा पिशाची की भात चित्त में प अश्म कर डालती है पूर्ण हंता अपरिछिन आत्म बोध रूपी खडग से उसका नाश करके जीवन मुक्ति प्राप्त करनी चाहिए तदंतर पैलूश ग्यान प्राप्त करके गंगा तक पर रहने लगे ग्यान रूपी खडग से उनका मोह नश्ट हो गया था अतह उन्हो प्राप्त करते हैं जो पापराश के नासक और अविस्ट बस्तूओं के दाता है उसके बाद आत्रे तीर्थ है उसी को अन्विंदर तीर्थ भी कहते हैं वह बहुत ही उत्तम है वह खोई हुए राज्य की फ्राप्ति कराने वाला है उसका महात में बतलाता हूँ सुनो एक बार गौतमी के उत्तर थट पर आत्रे रिशी ने अनेक रित्तिज मुनियों के साथ सत्र आरंब किया उसमें हब व्यवाहन अग नहीं होता थे इस प्रकार सत्र पूरा होने पर महर्ष ने माहिस्वरी इस्टिका अनुस्ठान किया इससे अनिमा आदी आठ्रकार के अईश्वरी के प्राप्ति हुई तथा उनमें सरवत्र आने जाने की शक्ति हो गई वे परम मनोहर इंद्रभवन स्वर्ग लोक तथा रसातल में अपनी तपस्या के प्रभाव से आने जाने लगे एक समयवे इंद्रलोक में गए वहाँ उन्होंने देवताओं से घिरे हुए इंद्र को देखा जो अफसराओं का उत्तम नित्र देख रहे थे सिद्ध और शाद्ध गण उनकी स्तुति कर रहे थे वह सब देखकर पुना अपने आश्रम लोट आए कहा पवित्र गुनों वाले रतनों से भ़ी हुई अत्यंत रमडिय इंद्रपुरी और कहा श्रीहीन सुवड रहित अपना आश्रम यह देखकर ब्राम्मर को अपने आश्रम से बैरा किसा हो गया उनके मन में शीग रही देवताओं का राज प्राप्त करने की अभिलाशा हुई तब उन्होंने अपनी प्रिया से कहा देवी अब मैं उत्तम से उत्तम फलमून भी चाहे वे कितने ही अच्छे ढंग से क्यों बने हूं नहीं खा सकता मुझे तो स्वर्ग लोग के अम्रित परम पवित्र भक्ष भोजन स्रेश्ट आसन इस्तुति दान सुंदर सभा अस्त्र शस्त्र मनोहर वश्त्र अमरावती पुरी और नंदन वन की याद आती है यों कहकर महात्मा आत्रेय ने तपस्या के प्रभा से विश्व कर्मा को बुढाया और इस प्रकार कहा महात्मन मैं इंद्र का पद चाहता हूं आप शिक रही यहां इंद्र पुरी का निर्मार कीजिए इसके विपरीत यदि आपने कोई बात मुह से निकाली तो मैं निश्चे ही आपको भस्न कर डालूंगा आत्रे के यों कह सेने पर प्रजापति विश्व कर्मा ने ततकाल ही वहां मेरु परवत देवपुरी कल्प व्रिक्ष कल्प लता कामदेन बज्र आद मडियों से विभोशत सुंदर तथा अत्यंत चित्रकारी किये हुए ग्रिह बनाए इतना ही नहीं उन्होंने सरवांग सुंदरी सची की भी आकरती बनाई जो कामदेव की बिहार शाला से प्रतीत हो रही थी छण भर में सुदर्मा सभा मनोहारिडी अफ्तराएं उच्छेश्रवा अस्व एरावत हाथी बज्र आदि अस्त्र और संपूर्ण देवताओं का निर्माड हो गया अपनी पत्नी से मना करने पर भी आ आदि अस्त्रों को भी धारण किया नित्य और संगीत आदि सबकुछ वहां उसी तरह से होने लगा जिस प्रकार वह इंद्रपुरी में देखा गया था स्वर्ग लोग का संपूर्ण सुख पाकर मुनिवर आत्रे का चित बहुत प्रसंद हुआ आपात रमडिय विश्यों की भी भला किस पुरुस को अपेक्षा नहीं धोती दैत्यों और दानवों ने जब स्वर्ग का बैभाव प्रतिवी पर उतरा हुआ सुना तब उन्हें बड़ा क्रोध हुआ वे परश्पर कहने लगे क्या कारण है कि इंद्र स्वर्ग लोग को छोड़कर प्रतिवी पर सुख भोगने के लिए आया है हम लोग अभी बृत्ता सुर का बद करने वाले उस इंद्र से युद्ध करने के लिए चलें ऐसा निश्चे करके असुरों ने वहां आकर महर्श आत्रेय को और उनके द्वारा निर्मित इंद्रपुरी को भी घेर लिया फिर तो उन पर बड़े बड़े शस्त्रों की मार पड़ने लगे इससे भैवीत होकर आत्रेय ने कहा मैं इंद्र नहीं हूँ मेरी यह भार्या भी सशी नहीं है ना तो यह इंद्रपुरी है और ना यहां इंद्र का नंदनवन है बित्र हंता बज्रधारी और शहस्त्र नेत्रों वाले इंद्र तो सर्ग में ही है मैं तो वेद वेत्ता ब्राम्हण हूँ और ब्राम्हणों के साथ ही गौतमी के तट पर निवास करता हूँ दुरदैव की प्रेणा से मैंने यह कर्म कर डाला जो न तो बर्तमान काल में सुख देने वाला है और न तो भविस्य में ही असुर बोले मुनिशेष्ट आहत्रे यह मैं अग्म की शपत खाकर सच सच कहता हूँ आप लोग जैसा कहेंगे वैसा ही करूंगा दैत्यों से यो कहकर वे पुनह दिश्व कर्मा से बोले प्रजापते आपने मेरी प्रसनता के लिए जो इंद्रपद का मिरमान किया था इसका फिर उपसंगार कर लीजिए और ऐसा कर के मुझे ब्राम्हण मुनी की शेगर रक्षा कीजिए मुझे फिर वही आस्रम लोटा दीजिए जहां मरिग पक्षी ब्रिक्ष और जल हैं मुझे इन दिव्य भोगों की कोई आवशक्ता नहीं है शास्त्री मर्यादा का उलंधन करके प्राप्त की हुई कोई भी वस्तू स इसकंटक बनाकर दैत फिर अपने स्थान को चले गए बिश्च कर्मा भी हस्ते हस्ते अपने धाम को पधारे आत्रे भी अपने सिश्यों और पत्नी के साथ गौतमी तट पर रहते हुए तपस्या में सनलग्न हो गए उनका जो यग्य चल रहा था उसमें उन्होंने लज्ज पाया और क्या क्या उसके लिए किया इस प्रकार लज्जत हुए आत्रे से देवताओं ने कहा महा बाहो लज्जा छोड़ो इससे तुम्हारी बड़ी ख्याती होगी जो लोग इस आत्रे तीर्थ में शनान करेंगे वे भविश्य में इंद्र होंगे और इसके श्मरण से उ दियोता चले गए और आत्रे मुनी भी बहुत संतुस्ट हुए परुष्ण तीर्थ नारसिंह तीर्थ पैशाच नास तीर्थ निम्नभेद तीर्थ और संख हृद तीर्थ की महिमा ब्रह्माजी कहते हैं परुष्णी नामक तीर्थ तीनों लोक में बिख्यात है उसके महर्श अत्र ने ब्रह्मा विश्नो और महाद्यव की आराधना की उन तीनों के संतुस्ट होने पर महर्श ने कहा आप लोग मेरे पुत्र हों साथ ही मेरे एक परम सुदर कंञा भी हो इस वरदान के अनुसार वे तीनों देवता उनके पुत्र हुए महर्ष ने जो कन्या उत्पन्य की उसका नाम आत्रेई हुआ अत्र के तीनों पुत्र क्रमशह, दत्त, सोम और दुर्वासा के नाम से प्रसिद्ध हुए अग्न से अंगिरा के उत्पत्य हुई थी अंगार से उत्पन्य होने के कारण ही उन्हें अंगिरा कहते हैं महर्श अत्र ने अंगिरा से ही अपनी तेजस्वी कन्या आत्रेई को ब्याह दिया अंगिरा में अग्न की तीब्रता का प्रभाव था अतह वे आत्रेई से सदा परुष कठोर भाशन किया करते थे आत्रेई भी सदा पती की सेवा में सनलग्न रहती थी आत्रेई के गर्व से महान बलवान और पराक्रमी आंगिरस नामक पुत्र हुए अंगिरा आत्रेई को प्रति दिन कटु बचन सुनाते और आंगिरस नाम वाले पुत्र सदा अपने पिता को शांत किया करते थे एक दिन आत्रेई पती के कठोर वाक्य से उद्विग्न हो उठी और दीन भाव से हाथ जोड़कर अपने ससुर अग्न देव से भोली भगवन हब्यवाह मैं अत्र की कन्या और आपके पुत्र की पत्मी हूँ पुत्रों और पती की सेवा में सदा सनलग्न रहती हूँ तो भी पती देव मुझे कटू बचन सुनाते और ब्यर्थे ही रोश पूर्ण द्रिष्ट से देखा करते हैं सुरस्रेष्ट आप मेरे पती देवता को समझा दें अग्ने बोले कल्याणी तुम्हारे पती अंगिरा अंगार से फ्रगट हुए हैं वे जिस प्रकार शांत हो सकें वैसी नीत वरतनी चाहिए तुम्हारे पती अंगिरा जब अग्न में प्रवेश करें तब तुम मेरी आग्यां से जल रूप होकर उन्हें बहा ले जाना आत्रेई ने कहा भगवन मैं उनकी कठोर बातें सहलोंगी किन्तु मेरे स्वामी अग्न में प्रवेश न करें जो इस्त्रियां अपने स्वामी से फ्रतिकूल चलती हैं उनके जीवन से क्या लाव मैं तो इतना ही चाहती थी कि वे शांति में बचन बोलें अग्न बोलें जल में शरीर में तथा इस्थावर जंगम रूप जगत में सरवत्र मेरा निमास है मैं तुम्हारे पती का नित्य आश्रे हूं क्योंकि मैं ही उनका जनक हूं जो मैं हूं वही वे भी हैं यह जानकर तुम्हें चिंता नहीं करनी चाहिए एक बात और है जल को तुम माता समझो और अगनी को स्वसुर इस बात का अपनी बुद्ध से भली भात निश्चे कर तुम बिशाद न करो आत्रेई ने कहा भगवन आप जल को माता कहते हैं और मैं आपके पुत्र की पत्नी हूं जननी होकर फिर पत्नी कैसे रह सकूंगी जल का रूप धारन करने से यह विरोध स यह विरोध सामने आता है अगनी बोले इस तरी पहले तो पत्नी होती है फिर श्वामी का भरण पोशन करने से भार्या बनती है पुत्र का जन्म देने पर उसे जाया कहते हैं इसी प्रकार अपने गुणों के कारण वह कलत्र कहलाती है बद्रे तुम भी यही रूप धारन क जो एक बार पतनी के गर्व में आकर पुत्र रूप से उत्पन्न हो चुका वह वास्तों में उसका पुत्र ही है और वह इस्त्री भी जननी ही है अतह बैदिक तत्त के विद्वान कहते हैं पुत्र उत्पन्न हो जाने पर नारी पतनी नहीं रह जाती स्वसुर के मुख से यह बचन सुनकर आत्रेई ने अगनी रूप में आये हुए अपने पती को जल से आपलावित कर दिया फिर वे दोनों पती पत्मी गंगा जी के जल से जा मिले उस समय दोनों के स्वरूप शान्त थे जैसे लक्षमी के साथ स्रिविश्णु उमा के साथ श करती हुई आत्रेई ने जलमें शरीर धारन किया था अतह वह परुष्णी नदी के नाम से विख्यात हुई और गंगा में जा मिली उसमें शनान करने से सौ गोदानों का पूर्य प्राप्त होता है आंगिरस नाम वाले पुत्र ने गंगा और परुष्णी के संगम पर नहीं हो सकता गंगा के उत्तर तट पर नारसिंग नामक विख्यात तीर्थ है जो सबकी रक्षा करने वाला है उसके प्रभाव का वर्डन करता हूं सुनों पूर्व काल में हिरेंड कश्शिप्यू नामक दैत्य हुआ था जो बल्वानों में स्रेष्ट था तपस्या और प परास्त नहीं कर पाते थे उसका पुत्र भगवान का भक्त हुआ उसके साथ देश करने के कारण हिरेंड कश्शिप्यू का अंता करण मलीन हो गया था उस समय भगवान अपनी विश्च रूपता का परिचय देते हुए सभा मंडप में खंभे से नरसिंग रूप में करके रशातल के सत्रूं पर विजय पाई उसके बाद वे स्वर्गलोक में गए वहां रहने वाले दैत्यों को परास्त करके वे पुनह प्रथवी पर आये यहां परबत समुद्र नदी ग्राम और बनों में नाना रूप धारन करके जो दैत्य निवास करते थे उन सबका साक राश वाय तथा जोतिर में लोक में पहुँचे हुए दैत्यों को भी जीवित नहीं छोड़ा उनके नख बज्रपात से भी कठोर थे गरदन और मुख पर बड़े बड़े बाल थे उनकी गरजना सुनकर दैत्य पत्नियों के गर्भ गिर जाते थे उन्होंने समस्त का चून कर डाला इस प्रकार अनेक दैत्यों का संहार करके नरसिंग जी गौतमी के तट पर गए जो उनी के चरण कमल से निकली हुई और मन पथा नेत्रों को आनंद देने वाली थी वहां दंडका रेंड का स्वामी आम बर्य नामक दैत्य रहता था जो देवताओं के दोत बड़ी सेना थी भगवान द्रिसिंग का उस दैत्य के साथ अत्यन्त भयंकर एवं रोमान चकारी युद्ध हुआ शीहरी ने गोदावरी के उत्तर तट पर अपने शत्रु का संहार कर डाला वह स्थान तीनों लोकों में नारसिंग तीर्थ के नाम से विख्यात हुआ वहां किया हुआ शनान दान आदिपूर्यकार्य समस्त पाप रूपी ग्रहों का शमन ब्रद्धावस्था और मृत्यु का निवारण तथा सबकी रक्षा करने वाला है जैसे संपूर्ण देवताओं में कोई भी भगवान विश्णु के समान नहीं है उसी प्रकार समस्त त तीर्थ अनुपम और सरबोत्तम है उस तीर्थ में शनान करके मनुस्य भगवान नर्शिंग का पूजन करे तो उसे स्वर्ग, मृत्य लोक और पाताल का भी कोई सुख दुरलब नहीं रहता बिना स्रद्धा भी जिनका नाम लेने पर समस्त पापों का संहार हो जाता है वे साक्षात भगवान नर्शिंग ही जहां विराजमान है उस तीर्थ के सेवन से फ्राप्त होने वाले फल का कौन बर्डन कर सकता है जैसे नर्शिंग जी से बड़ा कहीं कोई देवता नहीं है उसी प्रकार नर्शिंग तीर्थ के समान कहीं कोई तीर्थ नहीं है गंगा के उ शुयग्य के पुत्र अजी गर्त एक विख्यात राम्हड थे एक समय अकाल पढ़ने पर कुटुम्ब पालन के भार से दुखी एवंग पीडित होकर उन्होंने अपने मजले पुत्र सुना शेप को बद के लिए छत्रिय के हाथ बेच दिया उसके बदले में अजी गर्त को बहुत धन मिला था सुना सेप ब्रह्मवेताओं में स्रेष्ट था ऐसे पुत्र को भी अजी गर्त ने धन के लोग से बेच डाला आपत्त में पढ़ने पर बिद्वान पुरुष भी कौन सा पाप नहीं कर डालते समय आने पर अजी गर्त के मृत्य हुई और वे नरक में डाले गए क्योंकि इस लोक में पूर्ब जन्म के किये हुए पापों का भोग के बिना छे नहीं होता अनेक पाप योनियों में पढ़ने के पश्चाद अजी गर्ति भयंकर आकार वाले पिशाच हुए उन्हें निर्जल और निर्जन बन में सूखे काट पर रहना पढ़ता था गर्मी में जहां दावानल फैल जाता वहीं अमराज के दूद उस प्रेत को ढाल देते थे कन्या पुत्र प्रथवी अस्व तथा गवों का बिक्रे करने वाले मनुस्य महा प्रले काल तक नरक से छुटकारा नहीं पाते अपने किये हुए पापों के फल स्वरूप भयंकर यमदूतों द्वारा नरक में पकाये जाने पर वह प्रेत जोर जोर से रोने लगा एक दिन अजीगर्थ का मजला पुत्र सुना सेफ मार्क में कहीं जा रहा था उसने रोते हुए पिसाच की कातर वाड़ी शुनी और पूछा आप कौन हैं जो अत्यन्त दुखी होकर रोते हैं अजीगर्थ ने बड़े दुख से कहा मैं सुना शेफ का पिता हूँ भारी पाप कर्म करके भयानक प्रेत योनी में पढ़ा हूँ पहले तो बारम बार नरकों में यातना सहता रहा और अब प्रेत योनी को प्राप्त हुआ हूँ जो जो पाप कर्म करने वाले हैं उन सब की यही गती होती है यह सुनकर अजी गर्त के पुत्र को बड़ा दुख हुआ उसने कहा पिता जी मैं ही आपका पुत्र सुना शेप हूँ हाई मेरे दोस से आपकी यह दशा हुई मुझे बेचने के कारण आपको इस प्रकार नरकों में आना पड़ा अब मैं आपको स्वर्ग मे पहुँचाऊंगा ऐसी प्रतिग्या करके उसने गंगा जी का चिंतन किया और पिता को उत्तम लोक प्राप्त कराने की चेस्टा में सनलग नहों वहां से चल दिया जो संपून दुख रूपी अगनिसे संतप्त है और मोह के महा सागर में दूब रहे हैं उन देहधारियों के लिए गंगा जी को छोड़कर तीनों लोकों में दूसरा कोई सहारा नहीं है ऐसा निश्चे करके पिता का दुरगती से उद्धार करने की कावना लेकर सुनह शेप पवित्र भाव से गौतमी के तट पर गया और वहां शनान करके विश्नु और शिव का श्मर्ण करते हुए उसने प्रेत रूपी दुखी पिता को जल दिया जलांजली देते ही अजी गर्ती ने पवित्र होकर परम पूर्य में दिब शरीर धारन कर लिया और बिमान पर बैठकर देव समुदाय से सेवित बैकुंठ धाम को प्रस्थान किया गंगा भगवान विश्नु शिव और ब्रह्मा जी के प्रभाव से अजी गर्ती हजारों सूरियों के समान तेजस्वी रूप धारन करके बैकुंठ धाम में रहने लगे तबसे यह अस्थान पैसाच नाशन तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ उसके श्मन मात्र से मनुष्यों के बड़े से बड़े पाप नस्ट हो जाते हैं नारद इस प्रकार मैंने तुमसे इस तीर्थ का महात्म सुनाया यहां और भी तीन सो तीर्थ हैं जो भोग और मोक्ष प्रदान करने वाले हैं निम्नभेद नामक तीर्थ सब पापों का नाश करने वाला है वह गंगा के उत्तर तट पर है उसकी प्रसिद्ध तीनों लोक में है उसके श्मरण मात्र से संपूर्ण पापों का अक्षय हो जाता है वहीं बेद द्रीप है उसके दर्शन से मनुष्य लेदों का विद्वान होता है एक समय की बात है परम धर्मात्मा राजा पुरुर्वा ने उर्वसी नामक अफ्षरा की कामना की मादक नेत्रों वाली कामनी को देखकर कौन पुरुष मोह में नहीं पड़ता उर्वसी राजा के स्थान पर गई उसने राजा से यह शर्त की कि मैं जब तक आपको नगन न देखूं तभी तक आपके पास रह सकती हूं उसके रहने की यह अवध स्विकार करके राजा ने उस रमडिया अफ्षरा को ग्रहन किया एक दिन जब वह पलंग पर सोई हुई थी राजा पुरुर्वा उठे उसी समय उन्हें नगन देखकर उर्वसी वहां से चली गई उसके जाने से राजा को बड़ा दुख हुआ उनका अगनिहोत्र और भोजन छूट गया वे ना किसी की बात सुनते थे और ना किसी की ओर देखते थे मरतक किसी अवस्था में पड़े रहते थे उस समय पुर्वहित ने युक्त युक्त बचनों द्वारा उन्हें समझाया राजन तुम तो बुद्धिमान हो क्या तुमें मालूम नहीं कि इन इस्त्रियों का हरदे भेडियों की तरह कठोर होता है तुम शोक न करो महराज इस संसार में कौन ऐसा पुरुष है जो कामिनियों से ठगा न गया हो वंचना पुरूरता चंचलता और दुष्चरित्रता ये जिन इस्त्रियों के स्वाभाविक दुरुण हैं वे सुखदाइनी कैसे हो सकती हैं काल ने किसको नहीं मारा याचक होने पर किसको गौरो प्राप्त हुआ धन संपत्ति से किसका मन भ्रांत नहीं हुआ और यूवती स्त्रियों ने किसको दोखा नहीं दिया राजन जिनका हरदें मद से उनमत रहता है वे युवतियां स्वप्न और माया के समान मिथ्या हैं वे किसको सुख दे सकती हैं यह जानकर तुम निश्चिंत हो जाओ महामते भगवान शंकर विश्नु तथा गोदावरी नदी को छोड़कर तीनों लोकों में दूसरा कोई ऐस नहीं है जो दुखियों को शरण दे सके पुरोहित का यह कथन सुनकर राजा ने यत्न पूर्वक अपने दुख को दूर किया वे गोदावरी के मध्य भाग में जहां रेत थी रहकर भगवान शिव विश्नु ब्रम्हा सूर्य गंगा तथा अन्यान्य देवताओं की के वश में पड़ा हुआ जीव किस दसा को प्राप्त होगा राजा पुरुर्वा एक मात्र भगवान के शरण हो उस सुकता पूर्वक गौतवी का सेवन करने लगे संसार की ओर से उनका मन हट गया और भगवान के भजन में उनकी बड़ी शद्धा हो गई उन्होंने रित् द्वीप कहलाने लगा वहां सदा ही पूर्वा की रात में उर्वशी आया करती है जो मनुस उस द्वीप की प्रदक्षणा करता है उसके द्वारा समुद्र सहित पृत्वी की परिक्रमा हो जाती है जो पूर्वा आत्मा वहां बेदों और यग्यों का श्मरण करता है उसे बेदों के स्वाध्याय और यग्यों के अनुस्ठान का फल मिलता है उसको एल तीर्थ जानना चाहिए वहीं पुरुर्वस तीर्थ है उसे ही वशिष्ट तीर्थ और निम्न भेद तीर्थ भी कहते हैं राजा पुरुर्वा के किसी भी कार्य में कुछ भी निम्नता निवनता नहीं होती थी एक ही कार्य उनसे निम्न स्रेडी का हुआ यह की वे सर्वथा उर्वसी में आसक्त हो गए थे परंतु गौतमी गंगा और महर्शिवसिस्ट ने उनके इस निम्नत का भी भेदन कर दिया इसलिए वह तीर्थ निम्नभेद के नाम से प्रसिद्ध हुआ वह प्रत्यक्ष और परोग्ष दोनों प्रकार के अविस्ट की सिद्ध देने वाला है जो निम्नभेद तीर्थ में स्नान करके इन देवताओं का दर्शन करता है उसके इस लोक और प्रलोक में कुछ भी निम नहीं होता वह सब प्रकार से उन्नति को प्राप्त हो स्वर्ग में इंद्र की भात सुख भोगता उसके आगे संख हिर्द नामक तीर्थ है वहां संख और गदाधारन करने वाले भगवान निवाश करते हैं उस तीर्थ में शनान करके मनुष्य भवबंधन से मुक्त हो जाता है वहां का इतिहास बतलाता हूं जो भोग और मौक्ष देने वाला है पूर्वकाल में सत्ययूग के आरंभ में ब्रह्मांड के भीतर अनेक रूपधारी राक्षस हुए जो सामवेद का गान करने वाले थे वे बलोनमत राक्षस हाथ में आयुद धारन किये हुए मुझे ख अपनी रक्षा के लिए जगत गुरु भगवान विश्नु को पुकारा उन्होंने अपने चक्र से राक्षसों का संहार करके पाताल को निसकंटक और स्वर्ग को शत्र सून्य बना दिया फिर उन्होंने अत्यंत हर्ष में भरकर संख बजाया जिससे समस्त राक्षस नस्ट हो गए श्री विश्न के संख के प्रभाव से जिस स्थान पर यह घटना होई वह शंख तीर्थ कहलाया जो मनुस्यों के लिए सब प्रकार से कल्याण कारक समस्त अभिष्ट वस्तवों का दाता श्मर्ण मात्र से मंगल दायक आयू और आरोग का जनक तथा लक्ष्मी और प पॉठ्वा पाथ मात्र से मनुस्य समस्त अभिलश्ट बस्तूं को प्राप्त कर लेता है। किस किंधा तीर्थ और व्यास तीर्थ की महिमा ब्रम्हा जी कहते हैं किस किंधा तीर्थ बहुत विक्ष्जात है वह मनुस्यों की संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला और समस्त पापों को शांत करने वाला है वहां भगवान शंकर निवास करते हैं नारद उस तीर्थ के स्वरूप का वर्ण करता हूं पूर्वकाल में दशरफ नंदन भगवान श्री राम में किस किंधा निवासी बानरों को साथ लेकर जब समस्त लोकों को रुलाने वाले रावण को युद्ध में सेना और पुत्रों सहित मार डाला तब सीता को पुना प्राप्त करके अपने भाई लक्षमण महावली वानर बलवान विवीशन और देवताओं के साथ वे स्वस्ति वाचन पूर्वक पुस्पक बिमान से अयुद्ध्या की ओर लोटे पुस्पक बिमान कुबेर का था वह सिख्रगामी और इक्छा नुसार चलने वाला था भगवान राम शत्रूं का संहार करने वाले और पुरुषों को शरण देने वाले थे उन्होंने बिमान से अयुद्ध्या लोटते समय मार्ग में लोक पावनी गौतमी गंगा को देखा जो समस्त अविश्ट वस्तूं को देने वाली तथा मन और नेत्रों के संताप का निवारन करने वाली हैं गंगा जी का दर्शन करके महाराज्श राम उनके तट पर उतरे और हनुमान आदि संपूर वानरों को संबोधित करके हर्श गदगद वारी में कहने लगे ये गौतमी गंगा संपूर जीवों की जननी हैं ये भोग तो देती ही हैं मोक्ष भी दे सकती हैं बयंकर पापों का भी संघार कर डालती हैं इनकी समानता करने वाली दूसरी कौन नदी है जने ब्रह्मर्ष गोतम में सबको शर्ण देने वाले भगवान शंकर की आराधना करके जटा सहित प्राप्त किया था ये संपूर अभिलशत फलों की जननी और अमंगलों का नाश करने वाली हैं ये समस्त संसार को पवित्र करने में समर्थ हैं समस्त सरिताओं की जननी गंगा का आज प्रत्यक्ष दर्शन हुआ मैं मन वाणी और शरीर द्वारा सदा ही इन सरणागत वत्सला गष्री गंगा जी का शरण लेता हूँ भगवान श्री राम का यह वचन सुनकर समस्त वानरों ने गंगा जी में डुग की लगाई और संपूर्ण लोकिक उपहारों तथा अनेक प्रकार के पुष्पों द्वारा उनकी बिधिवत पूजा की महाराज श्री राम चंद्र जी ने स्री महादेव जी का यथावत कूजन करके सर्व भावोप युक्त वाक्यों द्वारा इस्तवन किया संपूर्ण वानरों ने भी प्रसन्न होकर निरत्य और गान किया भगवान श्री राम में अपनी प्रिया जान की और प्रेमी वानरों के साथ सुख पूर्वक वह रात ब्यतीत की सवेरे उठकर भगवान अत्यंत प्रसन्नता पूर्वक गोदावरी देवी की इस्तुति करने लगे फिर अपने भृत्य गणों का सम्मान करके वे वहाँ और निर्वचनी आनंद का अनुभाव करने लगे उस निर्मल प्रभात में सुर्योदय होने पर बिभीशन ने दशरफ नंदन स्री राम से कहा भगवन हम लोग इस तीर्थ में रहने से अभी त्रिप्त नहीं हुए अतह कुछ समय और निवाश करें मेरा विचार है चार रात और यहां ठहरें फिर सब लोग साथ ही अयोध्या चलेंगे विवीशन की बात का वानरों ने भी अनुमोधन किया फिर भगवान शिव की भाव से रावण अत्यंत प्रबल हो गया था इस प्रकार सब लोग अपने द्वारा स्थापित किये हुए शिवलिंग की पूजा करते हुए पांच दिनों तक वहां ठहरे रहे श्री राम जी ने अपने संपूर सहायकों के साथ शुद्धात शुद्ध हड़रे से संपूर शिवलिंगों को मस्तक जुकाया किस किंधा वासी सभी वानरों द्वारा सेवित होने के कारण वह अस्थान किस किंधा तीर्थ कहलाया वहां श्नान करने मात्र से बड़े बड़े पाप भी नश्ट हो जाते हैं भगवान ने गौतमी गंगा को भक्ति पूरुबक प्रणाम किया और कहा माता गौतमी मुझ पर प्रशन हो इस तरह बारम बार कहकर वे विश्मित चित्त से गोदावरी को देखते और उन्हें प्रणाम करते जाते थे तब से बिद्वान पुरुष्ट उस पूर्यमे तीर्थ को किश्किंधा तीर्थ कहने लगे जो इस प्रसंग का प लोग वहां अशनान और दान करते हैं उनके लिए तो कहना ही क्या है उसके बाद ब्यास तीर्थ और प्राचेतस तीर्थ हैं उनका महात्म बतलाता हो सुनो मेरे दस मानस पुत्र हुए जो जगत की स्रिष्ट करने वाले थे वे प्रथवी का अंद कहा है इस बात का पता जगाने के लिए चले गए तब मैंने पुनह अन्य पुत्रों को उत्पन्न किया किन्त वे भी अपने भाईयों की खोज करने के लिए चले गए जो पहले गए थे वे तो गए ही थे ये भी लोट कर नहीं आए उस समय परम बद्धिमान दिब्य आंगिरस नामक मुनी उत्प जो बेद बेदांगों के तत्त को जानने वाले और संपूर्ण शास्त्र में प्रमीड थे वे अंगिरा की आज्यां से पिता को नमस्कार करके तपस्चा के लिए उद्यत हुए गुरुजनों में गौरों के दृष्ट से माता का स्थान सबसे उचा है तो भी माता से बिना पूछे ही अंगिरसों ने तपस्चा करने का निश्य कर लिया इससे कुपित होकर माता ने अपने पुत्रों को शाप दिया जो पुत्र मेरी अवहेलना करके तपस्चा में प्रबुत हुए हैं उन्हें किसी प्रकार के सिद्ध नहीं प्राप्त होगी आंगिरसों ने अनेक देशों में जाकर तपस्या की किन्तू उने कहीं भी सिध न मिली वे सब इधर उधर दौडते रहे परन्त सभी स्थानों में कोई न कोई बिग्न आ जाता था कहीं राक्षसों से, कहीं मनुष्यों से, कहीं युवती स्थियों से और कहीं अपने शरीर के ही दोस से तपस्या में बिग्न पड़ जाता था इस प्रकार भटकते हुए सब आंगिरस तपस्यों में स्रेष्ट अगस्त जी के पास है और उन्हें नमस्कार करके बिनीत भाव से बोले भगवन हम अनेक उपायों से बारम बार प्रयत्न करते हैं तो भी किसी दोस से हमारी तपस्या सिद्ध नहीं होती आप तपस्या में सबसे बढ़े चड़े हैं अतख कोई उपाय हो तो बताएं ब्राम्मन आप ग्यानियों में भी ग्यानी वक्ताओं में भी स्रेष्ट वक्ता सन्यमी पुरुसों में भी सबसे अधिक शान्त दयावान प्रियकारी प्रोध शून तथा देश से रहित हैं अ वो अहंकारी दयाहीन गुरु सेवा रहित असत्यवादी और कुरूर हैं वे तत्त को नहीं जानते अगस्त जी ने थोड़े देर तक ध्यान किया उसके बाद उन सब लोगों से धिरे धिरे कहा आप लोग शान्त चित्त महात्मा हैं ब्रह्मा जी ने आपको प्रजापती ब वश्य है आप लोग उसकारण का श्मरण करें ब्रह्मा जी ने पहले जिन मानस पुत्रों को उत्पन किया था वे चले गए और बहुत सुखी हुए परंत जो उनकी खोज में गए वे ही फिर आंगिरश हुए वे ही आप लोग हैं जो समय पाकर इस रूप में आये हैं आप धीरे धीरे प्रयत्म करते रहें तो प्रजापति से भी बढ़ चड़कर हो जाएंगे इसमें तनिक भी संदेह नहीं है यहां से तपस्चा करने के लिए आप त्रिभुवन पावनी गंगा के तट पर जाएं संसार में शिव बल्लभा गंगा के सिवा दूसरा कोई सिद्ध का उपाय नहीं है वहां पावन प्रदेश में आस्रम के भीतर ज्ञानद गुरु की सेवा करें वे आप लोगों के सब संशयों का निवारण करेंगे तब आंगिरसों ने महरसी अगस्त से पूछा ज्ञानद किसको कहते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश आदित्य चंद्रमा अगनी और वरुन इनमें कौन ग्यानद हैं अगस्त जी ने फिर कहा ग्यानद का स्वरूप बतलाता हूं सुनो जो जल है वही अगनी है जो अगनी है वही सूर्य कहलाता है जो सूर्य है वही विष्णु है और जो विष्णु है वही सूर्य है जो ब्रह्मा है वही रुद् इस प्रकार जिसको एक की सर्व रूपता का ज्यान हो उसी को ज्यानद कहते हैं देशिक, प्रेरक, ब्याख्याकार, उपाध्याय और शरीर का जनक आधी बहुत से गुरू हैं किन्तु उनमे जो ज्यानदाता गुरू हैं वह सबसे बड़ा हैं यहां उस ज्यान की बात कही एक मात्र अदुतिय सिवही सब कुछ हैं बिद्दान गाम्हण उन्ही का इंद्र मित्र और अग्णि आदि अनेक नामों से वर्डन करते हैं अनेक नाम और अनेक रूपों में जो भगवान के तत्व का वर्डन किया जाता है वह अज्ञानी जनों का उपकार करने के लिए है पांच तो उत्तर गंगा के तत्व पर गए और पांच दक्ष्ण गंगा के वहां महर्श्य अगस्त के बताय हुए देवताओं की बिधि पूर्वक पूजा करने लगे बिसेश्त आसनों पर बैठ कर वे तत्व का विचार किया करते थे इससे उनके उपर समस्त देवता प्रशन हुए और बोले जोनी ब्रह्मा जी ने युग के आदि में जो सिस्टा के पद की कलपना की थी वह इसलिए कि अधर्मों की निव्रत्य हो बेदों की स्थापना हो संपूर्ण लोकों का उपकार हो धर्म अर्थ और काम की सिद्धी हो तथा पुराण स्मृति वेद और धर्म शास्त्रों के अर्थ का ठीक ठीक निश्चे हो इसके अनुसार तुम सब लोगों को जगत सिष्टा का पद प्राप्त होगा तुम सब उस पद के अनुरूप होगे नारद वे क्रमसह धीरे धीरे प्रजापती होंगे जब अधर्म बढ़ेगा बेदों का पराभा होगा और उन पर संकट आएगा उस समय बेदों का उद्धा करने के लिए वे भावी ब्यास होंगे गंगा का उत्तम तटही उनकी तपस्या का उत्तम स्थान होगा और वहां शिव, विश्नु, मैं, सूर्य, अग्नी और जल ये सब उपस्थित रहेंगे इन से बढ़कर पवित्र और इन से स्रेष्ट कहीं कुछ भी नहीं है केवल पर ब्रह्म ही इन सबके आकारों में प्रकट हुआ है, सर्बस्षरूप शिव, जो व्यापक और संपूर भावपदार्थों का रूप धारन करने वाले हैं, समस्त प्राणियों पर कृपा करने के लिए उस तीर्थ में विशेश रूप से रहते हैं, उनके साथ संपूर देवत भी निवास करते हैं, भगवान शिव सब पर अनुग्रह करने वाले हैं, वे आंगिरस धर्म व्यास और वेदव व्यास के नाम से प्रसिद्ध होंगे, उनका तीर्थ भी व्यास तीर्थ के नाम से ही तीनों लोकों में विख्यात है, व्यास तीर्थ बहुत ही उत्तम है, उ प्रणीता संगम नामक दीर्थ सब लोकों में प्रसिद्ध हैं वे भोग और मौक्ष देने वाले हैं मैं उनके पापहारी स्वरूप का वर्णन करता हूँ सुनो बिंद परवत के दक्षन भाग में शह नामक महान परवत है उसी के साखा परवतों से गोदावरी और भीम रधी आदि नदियां निकली हैं वहीं बिरजितीर्थ और एक वीरा नदी भी है उस परवत की महिमा का सावन प्रदेश में जो ब्रतान्त घटित हुआ था वह गोपनी से भी गोपनी है साक्षात वेद में उसका वणन है उसे देवता मुनी पितर और असुर भी नहीं जानते वही कुह रहस्य आज मैं तुम्हारी प्रसन्नता के लिए टकट करता हूँ वह स्रवन मात्र से संप प्रुण अविस्ट वस्तों को देने वाला है जो अव्यक्त एवंग अक्षर परमात्मा है उसे परम पुरुष जानना चाहिए वही जब प्रकृति से सन्युक्त होता है तब खर एवंग अपर कहलाता है पुरुष पहले निराकार से साखार रूप में प्रकट हुआ फिर उससे जल की उत्पत्य हुई जल से पुरुष का प्रादुर्भाव हुआ फिर जल और पुरुष से कमल प्रकट हुआ उस कमल में मेरी उत्पत्य हुई मुने प्रथ्वी जल अगनि वायुट और आकांश यह पांच तप्तो मुझसे पहले एक ही समय में प्रकट हुए थे मैंने उत्पन होने पर सबसे पहले इन्हीं को देखा और कोई स्थावर जंगम भूत मेरे देखने में नहीं आये उस समय बेद नहीं प्रकट हुए थे दूसरी कोई वस्तु ही मैंने नहीं देखी अधिक क्या कहूं जिन से स्वैंग मेरी उत्पत्य हु आकाशवारी सुनाई दी ब्राम्हन तुम स्थावर और जंगम जगत की स्रिष्ट करो नारद यह आकाशवारी शुनकर मैंने कहा कैसे स्रिष्ट करूंगा कहा स्रिष्ट करूंगा और किस सादन से इस जगत की स्रिष्ट करूंगा आकाशवारी ने पुनह उत्तर दिया ब् यग्य ही विष्णु हैं यह सनातन शुति का कथन है यग्य करने वालों के लिए इस लोक और परलोक में कौन सी वस्तु असाध्ध है फिर मैंने पूछा कहां और किस वस्तु से यग्य करूं पुनह आकाश वारी सुनाई पड़ी कर्म भूम में यग्येश्वर यग्य यजन करो स्वयन पुरस ही तुम्हारे यग्य की साधन होंगे तुम उन्हीं से उनका यजन करो यग्य विख्य स्वहा स्वधय करेंने दृरह औरstairs आद सब कुछ श्री हरी ही हैं उन्हीं से सबकी प्राप्ति होती है नारद उस समय भागी रथी नर्मदा यमुना तापती सरस्वती गौतमी समुद्र नद सरोवर तथा अन्यान्य निर्मल सरिताएं नहीं थी अतह मैंने पूछा कर्म भूम कहां है आकाश वाड़ी से उत्तर मिला मेरविर के दक्षण हमाले बिंद और सहय से भी दक्षण जो प्रदेश हैं उन्हें कर्म भूमी कहते हैं वह सब के लिए सर्वता कल्यान का उदए करने वाली है यह सुनकर मैने मेरविर को त्याग दिया और सहयगिरी के समीब आकर सोचने लगा कहा ठहरूं इतने मेही फिर आकाशवारी हुई इधर आओ यही रहो और बैठ कर यग्यका संकल्प करो संकल्प करने के बाद संपूर्ण वेद प्रगट होंगे फिर वे जो कुछ भी कहें वही करो तदंतर इतिहास पुराण तथा अन्य जो भी वांगमें शास्त्र हैं वह मेरे मुख से स्वतह आ गया और मुझे उसका श्मर्ण होने लगा ततकाल ही संपूर्ण वेदार्थ भी मुझे ग्यात हो गया तब मैंने लोक विख्यात पुरुष शुक्त का श्मर्ण किया वेद मे जो यग्य की सामक्री बताई गई थी उसके अनुसार ही मैंने उसकी कलपना की बेदोक्त प्रकार से ही यग्यपात्र भी कलपित हुए मैंने जहां पवित्ता और शन्यम पूर्वक बैट कर यग्य की दिक्षा ग्रहन की वह मेरे यग्य का स्थान मेरे ही नाम से गिरी कहलाने लगा ब्रह्म गिरी से पूर्व की ओर चौरासी हजार योजन तक मेरे यग्य का स्थान है उस भूम के मद्धभाग में वेदी थी तथा दक्षन भाग में गारहपत्य अग्य की स्थापना हुई इसी प्रकार एक और आहवनी अग्य की प्रतिस्ठा की गई स्रुती में यह कहा है कि बिना पत्नी के यग्य सिद्ध नहीं होता इसलिए मैंने शरीर के दो भाग के पूरबार्द से मेरी पत्नी प्रकट हुई जो यग्य सिद्ध के लिए सहधर्मनी बनी उत्तरार्द से मैं स्वैंग पुरस रूप में इस्तित हुआ शुती भी कहती है अरधो जाया पत्नी आधा अंग है नारद मैंने बसंत रित को उत्तम घृत बनाया ग्रिश्म से इधन का काम लिया शरद रित को हविश्य बनाया बरशा को कुस के स्थान में रखा साथ चंद साथ परिधी हुए कला कास्था और निमेश ये क्रमसह समिधा पात्र और कुश माने गए जो अनाद और अनंत काल है वही यूप के रूप में खल्पित हुआ उसके बाद पशु बाधने के लिए रस्थी की आवसिकता हुई सत्व आद तीनों गुण ही रस्थी की जगह काम आये किन्तु उसमें बाधने के लिए पशु का अभाव था तब मैंने आकाश्वारी से कहा बिना पशु के यह यग्य पूर्ण नहीं हो सकता उत्तर मिला प नार्दन का भक्ति पूर्वक पुरुष सुक्त के मंत्रों द्वारा स्तवन किया उस समय फिर आकाश्वारी हुई ब्राम्हन तुम मुझे ही पशु बनाओ मैं समझ गया ये मेरे जन्मदाता अविनाशी पुरुष हैं मैंने त्रिगुण मई डोरियों से काल यूप के पा पुक्षन किया इसी समय पुरुष से ये सब वस्तुएं प्रकट हुई उनके मुख से ब्राम्हण बोजाओं से क्षत्री मुख से हिंद्र और अगनी प्राण से वाय। कान से दिशाएं तथा मस्तक से संपूर्ण सर्ग लोक की उत्पत्य हुई मन से चंद्रमा नेत्र से स कूपों से रिशी और केशों से और शदियां प्रकट हुई नकों से ग्रामीड एवं जंगली पशु हुए पायू और उपस्त से क्रिमी कीट एवं पतंग आधिका जन्म हुआ इनके सिवा जो कुछ भी स्थावर जंगम तथा द्रिश अद्रिश्ट जगत है वह सब पुर अंचित स्रिश्ट उत्पन्न हुई इस समय जितने पात रहें उन सब की अग्न में आहुती कर दो यूप प्रणीता कुष रित्विक यग्य शुवा पुरुष और पाश सब का विशर्जन कर दो आकाश्वाणी के इतना कहते ही मैंने क्रमशह गारहपत्य दक्षणाग्नी तथा आहँवनी आग्न में हवन किया प्रतेक होम में बिश्वकी उत्पत्ति के कारण भूत पुरुष का ध्यान किया लोक करता जगनात भगवान विश्णू शुक्ल रूप दारन करके आहँवनी आग्न में इस्थत हुए शाम रूप से दक्षणाग्न में और पीत रू प्रणीता के जल की बूदें इधर उधर गिरीं वे गुनवान तीर्थों के रूप में प्रकट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट। वे तीर्थ श्नान करने से यग्य के फल देने वाले हैं। जहां यूप खड़ा किया गया था वह स्थान भगवान विश्नु का आस्रे बना तथा वह यूप अक्षे वट के रूप में परिड़त हुआ। अब्रिक्ष निद्ध एवं कालस वरूप है और श्मर्ण करने मात्र से यग्य का पूर्य देने वाला है। जब यग्य पूरा हुआ तब मैंने भक्ति पूर्वक्त भगवान विश्नु को प्रसन्न किया। जिन्हें वेदों में बिराट कहते हैं जिन से मुर्तिमान जगत के उत्पत्य हुई तथा जिन से मेरा जन्म हुआ है। उन देव देवेश्वर मगवान विश्नु की आराधना करके मैंने उनका विसरजन कर दिया। नारद मेरे देव यजन का स्थान 24 योजन है। आज भी वहां तीन कुंड हैं जो यगेश्वर स्वरूप हैं। तभी से वह स्थान मेरे देव यजन के नाम से प्रसद्ध हुआ। वहां रहने वाले जो कीडे मकोडे आदी हैं वे भी अंत में मोक्ष के भागी होते हैं। तथा कुश तरपन तीर्थ में जो शनान और दान आदी करते हैं वे परम पद को प्राप्त होते हैं। उनके व्रिदान्त का श्मरण पठन अथमा भक्ति पूरवक श्रमण भी मनुस्य की समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाला और भोग एवन मोक्ष को देने वाला है। उने कुश तरपन तीर्थ कासी से भी उत्तम है चराचर जगत में इसके समान दूसरा कोई भी तीर्थ नहीं है। इसके श्मरण मात्र से ब्रह्म हत्या आदिपापों का नाश हो जाता है। नारद यह तीर्थ इस प्रत्वी पर स्वर्ग का द्वार बताया जाता है। प्रस्वत तथा चिच्चिक तीर्थ का महात्म। ब्रम्मा जी कहते हैं सारस्वत नामक तीर्थ समस्त अविस्ट वस्तूओं के साथ भोग और मोक्ष को भी देने वाला है वह मनुस्य के सब पापों का नाशक समस्त रोगों को दूर करने वाला और संकूर सिब्धियों का दाता है नारद उसके महात्म का ब्रतांत विस्तार पूर्वक सुनो पुस्पोत्कट के पूर्व और गौतमी के दक्षिन तट पर एक विस्विख्यात परवत है जिसे सुब्र गिरी कहते हैं साकल नाम से प्रसिद्ध एक परम निस्ठावान मुनी उस पूर्व में शुब्र परवत पर उत्तम तपस्या कर रहे थे गौतमी के तट पर रहकर तपस्या करने वाले उनस्रेष्ट ब्राम्मण को सभी भूत गण प्रतिदिन प्रणाम और उनका स्तवन किया करते थे रिशियों गंधरवों तथा देवताओं से सेवित उस परम पवित्र परवत पर देवताओं और ब्राम्मणों को भे पहुचाने वाला परशु नामक एक राक्षस रहता था वह यग्य से द्वेश रखता ब्राम्मणों की हत्या करता और इक्छानुसार अनेक रूप धारण करके वन में विचरता रहता था जहां विद्वान ब्राम्मण साकल्ले मुनी रहते थे वहां भी वह महापापी राक्षस आया करता था विप्रवर शाकल्ले बड़े ते जस्वी थे पापाचारी परशु प्रत दिन उन्हें उठा ले जाने अथुआ माय डालने की चेस्टा में लगा रहता था किन्त वह अपने उद्द्योग में सफल नौ हो सका एक दिन दिजस्रेस्ट साकल्ले देवताओं की पूजा करके बोजन करने की इच्छा से आस्रम पर आये इसी समय परशु ब्राम्भन का रूप धारण करके किसी कन्या को साथ ले वहां आया उसका शरीर सिथिल हो गया था सिर के बाल पक गए थे और वह अत्यंत दुरबल दिखाई देता था उसने शाकल्ले से कहा ब्राम्भन आप मुझे और इस कन्या को भोजनार्थी जानिये मानद हम लोग आतित्थ के समय पर आये हैं आप कृतकृत्य हो गए इस संसार में वे ही धन्य हैं जिनके घर से अतित्हि अपनी अविलाशा को पूर्ण करके निकलते हैं जो अतित्हि सत्कार नहीं करते वे जीते हुए भी मृतक के समान हैं जो भोजन के लिए बैट कर भी अपने लिए बने हुए अन्न को अतिती के लिए दे देता है उसने मानों प्रत्वी का दान कर दिया यह सुनकर साकल जी ने कहा मैं तुम्हें भोजन देता हूँ यो कहकर उन्होंने उसे आसन पर बिठाया और विधिवत पूजा करके भोजन परोसा परशने हाथ में आचमन के लिए जल लेकर कहा दूर से ठके मादे आये हुए अतिती के पीछे देवता भी आते हैं जब अतिती त्रिप्त होता है तब वे भी त्रिप्त हो जाते हैं यदि अतिती की त्रिप्ती ना हुई तो वे भी अत्रिप्त रह जाते हैं अतिती और निंदक ये दोनों बिश्व के बंदु हैं निंदक तो पाप भर लेता है और अतिथी स्वर्ग की सीनी बन जाता है जो मार्ग से ठक कर आये हुए अतिथी को अवहेलना पूर्बक देखता है उसके धर्म यश और लक्षमी का ततकाल नाश हो जाता है इसलिए मैं ठका अभ्यासगत आप से कुछ याचना करता हूँ आप मुझे अविस्ट वस्त देंगे तभी भोजन करूंगा अन्यता नहीं शाकरल जी ने कहा उसे दिया हुआ ही समझो तुम निश्चंत होकर भोजन करो तब राक्षिसों में स्रेष्ठ परसु ने कहा मुने मैं पके बालों दुर्बल एवं बुढ़ा दामड नहीं तुम्हारा शत्र हूँ तुम्हें मार कर खा जाने का औसर देखते देखते मेरे कितने वर्ष वितीत हो गए जैसे थोड़ा जल गर्मी में सूख जाता है वैसे ही मेरे सब अंग भूख के मारे सूख रहे हैं अतह मैं तुम्हारे सहित तुम्हें ले चलूंगा और अपना आहार बनाऊंगा परशुका यह कथन सुनकर शाकल जी ने कहा जो उत्तम कुल में उत्पन हुए हैं और जिन्हें संपूर्ण शास्त्रों का ग्यान है उनकी की हुई प्रतिग्या कभी जूटी नहीं होती अतह सखे तुम्हें जैस हित की ही बात कहें यह बात लिए अनमे रखो कि मैं ब्रामण हूं मेरा शरीर बज्र के समान कठोर है और भगवान शी हरी मेरी सब और से रक्षा करते हैं encourage देव , जनारदन मेरे मस्तक की भगवान बाराह दोनों भुजाओं की कुर्मराज प्रिष्ट भाग की कृष्ण हिरदें की निशिंग जी उंगलियों की वारी के अधीस्वर मुख की गरुण वाहन नेत्रों की धनेश दोनों कानों की और भगवान भव सब और से मेरे शरीर की करें नाना प्रकार की आपतियों में एक मात्र साक्षात भगवान नारायन ही मेरे लिए शर्ण हैं यों कहकर शाकल लिजी ने कहा राक्षस राज अब तुम्हारी इक्षा हो तो इस समय आलश्च छोड़कर मुझे यहां से उठा ले चलो या यहीं सुक पूर्बक खा उनके यों कहने पर भी वह राक्षस खाने को तयार हो गया सच है पापी के हृदे में करुणा का एक कन भी नहीं होता बड़ी बड़ी दाढ़ें और बिकराल मुख बनाए जब वह ब्राम्हन के समीप पहुँचा तब उन्हें देख कर बोला विप्रवर तुमको तो संख चक्र गदा हाथ में लिए देखता हूँ तुम्हारे सहस्रो चरण सहस्रो मस्तक सहस्रो नेत्र और सहस्रो हाथ हैं तुम सरवब्यापी दिखाई देते हो संपूर भूतों के एक मात्र निवास हो तुम्हारा सरूप छंदों में है तुम जगन में हो इस रूप में आज मैं तुम्हें देखता हूँ, तुम्हारा पहला शरीर इस समय नहीं है, इसलिए मैं तुमसे प्रार्थना करता हूँ, अब तुम्ही मुझे शरण दो, महामते, मुझे ज्ञान प्रदान करो, और ऐसा कोई तीर्थ बताओ, जो मेरा पापों से उध्धार करने वाला हो, ब्रामभन महापुरुशों का दर्शन निस्फल नहीं होता, बले ही वह देश अथमा अज्ञान से ही क्यों न हुआ हो, लोहे का पारस मड़ी से प्रसंग या प्रमाद से भी स्पर्श हो जाए, तो भी वह उसे सोना ही बनाता है, राक्षस का या वचन सुनकर साकल जी को बड़ी दया आई, वे बोले दैत्यराज तुमें सिग्र ही सरस्वती का वरदान प्राप्त होगा, इससे तुम में भगवत अस्तवन की सक्ति आ जाएगी, फिर तुम भगवान जनारदन की इस्तुति करना, मनो वांचित वस्तु की प्राप्त के लिए श्री नाराइन की स्तुति के सिवा दूसरा कोई साधन नहीं है, बहुत अच्छा कहकर परशु त्रिववन पावनी गंगा के तट पर गया, और शनान करके पवित्र हो गंगा जी की ओर मुख करके खड़ा हुआ, उसी समय उसने देखा, साकल लिमुनी क कतना नुसार जगजन्नी सरस्वती सामने खड़ी हैं, उनका रूप दिब्य है, उन्होंने दिब्य चंदन का लेप कर रखा है, संसार की जड़ता दूर करने वाली जगन माता जगदंबा भोनेश्वरी का दर्सन करके परश्व ने बिनीत भाव से कहा, देवी मेरे शाकल्य ने कहा है कि तुम लक्ष्मी कांत भगवान गरवडधज की स्तुति करो, आपके प्रसाद से वह सक्त मुझे प्राप्त हो जाए, ऐसी क्रिपा कीजिए, सरस्वती जी ने तथास्त कहा, उनकी क्रिपा से शक्ति पाकर परश्व ने भगवान जनारदन की भाति-भा शक्ति के वचनों द्वारा इस्तुति की, इससे भगवान श्री हरी बहुत संतुष्ट हुए, उनक्रिपा सिंधुने राक्षस को वरदान दिया, तुम्हारे सब मनोरत पुर्ण हों, इस प्रकार साकल्य मुनी, गौतमी गंगा, सरस्वती देवी तथा भगवान नरसिंग के प्रसाद से वह राक्षस महापापी होने पर भी स्वर्ग लोक में चला गया, जिनके चरण कमलों में संपूर्ण तीर्थों का निवास है, उन शारंग धनुसदारी भगवान विश्णु के कृपा का ही यह फल है, तब से वह तीर्थ सारस्वत नाम से विख्यात हुआ, वहाँ शनान और दान करने से मनुष्य श्री विश्णु लोक में प्रतिष्टत होता है, चिचिक तीर्थ सब रोगों का नाज, सब प्रकार के चिंदाओं का निवारण और मनुस्यों को सब प्रकार से शान्ति दान करने वाला है, उस तीर्थ के स्वरूप का वर्ण करता ह पूर्बोक्त सुब्र गेरी पर जहां गौतमी के उत्तर तट पर भगवान गदाधर बिराजमान है पक्षियों का राजा चिच्चिक रहता था उसी को भेरुंड भी कहते हैं वह मानसा हारी पक्षी सदा उस परबत पर ही रहता था वहा नाना प्रकार के फूल और फल से लदे हुए तथा सभी रितियों में फूलने वाले द्रिक्ष ब्याप्त थे श्रेष्ट ब्राम्हण भी उस परबत की सिखर पर निमास करते थे गौतमी गंगा से उस परबत की शोभा और भी बढ़ गई थी इस प्रकार वह शुब्र ग जो छत्री धर्म पारायन स्री संपन्न और देवताओं तथा ब्राम्हणों के रक्षक थे बहुत बड़ी सेना और पुरोहित के साथ बन में आये बन में घूमते घूमते ठक कर किसी समय वे एक व्रिक्ष के नीचे आये जो गौतमी के दट पर था बहुत से पक्षी उस व् निवास करते थे वहां पहुँचकर राजा ने चिक चक पक्षी को देखा जिसके दो मुह थे वह स्तूलकाय और सुन्दर था उसे चिंता में निवग्न देख राजा ने पूछा तुम दो मुख वाले पक्षी के रूप में कौन हो चिंतत से दिखाई देते हो यहां तो को कोई भी दुख से पीडित नहीं है फिर तुम कैसे कस्टपा रहे हो राजा के इस प्रस्ण से पक्षी का मन कुछ आस्वस्त हुआ उसने बारं बार लंबी सांसे लेकर धीरे धीरे कहा राजन मुझसे न तो दूसरों को भय है और न दूसरों से मुझे भय की आसंका है यह भात भात के फूलों और फलों से भरा है अनेका नेक मुनी यहां निवास करते हैं फिर भी यह परवत मुझे सुना ही दिखाई देता है अतह मैं अपने लिए शोक करता हूँ मुझे न तो यहां कुछ सुक मिलता है और न मेरी कभी त्रप्ति ही होती है इतना ही नहीं मैं न राजा को बड़ा विश्मे हुआ, उन्होंने पूछा, तुम कौन हो, तुमने कौन सा पाप किया है, और क्यों तुम्हें यह परबत सुना दिखाई देता है, यहां रहने वाले प्राणी तो, एक मुख से ही त्रिपत रहते हैं, तुम्हारे तो दो मुख हैं, तुम्हें क्यों नहीं त्रिपती होती, तुमने इस जन्म में, अथमा पूर्ब जन्म में, कौन सा पाप किया है, यह सब बातें, मुझसे सच सच बताओ, मैं तुम्हें महान भैसे बचाऊंगा, चिच्चिक ने पुनह लंबी सांस लेकर, राजा से कहा, महाराज, तुम्हें अपने पूर्ब जन्म का ब्रदान्थ सुनाता हो, सुनो, पूर्ब जन्म में, मैं वेद वेदांगों में पारंगत स्रेष्ट ब्राम्हण था, उत्तम कुल में मेरा जन्म हुआ था, और अच्छे पंडित के रूप में मेरी प्रसिद्धी थी, किन्त मैं सबका कार्य बिगाड़ने वाला और कलह प्रिय था, लोगों के मुह पर कुछ और कहता, और पीठ पीछे कुछ और, दूसरों की उन्नत देख कर सदा दुखी होता, और माया पहला कर संसार को ठगा करता था, मैं कृतग्न, असत्यवादी, परनिंदा कुषल, मित्र द्रोही, स्वामिल द्रोही, गुरुद द्रोही, दंभाचारी और अत्यन्त निर्दे था, मन, वाड़ी और क्रियादवारा, बहुत लोगों को कस्ट पहुँचाता था, दूसरों की हिंसा करना ही मेरा, सदा का मनुरंजन था, इसत्री पुरुष के जोड़े में पूट डाल देना, समूँ के समूँ का विनाश करना, मर्यादा तोड़ना, आदे दुसकर्म मैं बिना बिचारे किया करता था, बिद्वान पुरुषों की सेवा से दूर ही रहता था, तीनों लोकों में मेरे जैसा पापी, दूसरा कोई नहीं था, इसी से मेरे दो मुह हो गए, दूसरों को दुख देने से, मैं स्वेंग भी दुख का भागी हुआ हूँ, और इसलिए यह परबत सुना दिखाई देता है, राजन और भी धर्मयुक्त बचन सुनो, जिसके पालन किये विना, ब्रह्म हत्या के समान पाप लगता है, छत्रीय युद्ध में जाकर, अथवा, युद्ध से अन्यत्र भी, यदि भागने वाले, हथियार रख देने वाले, अपना विश्वास करने वाले, युद्ध में पीठ दिखाने वाले, अपरचित बैठे हुए, तथा मैं डरता हूँ, यों कहने वाले, मनुष्य को मार डालता है, और क्रिया रूप में, सदा दूसरा ही कारे करता है, जो गुरुजनों की शपत खाता, देश रखता, ब्रामणों की निंदा करता, और जूट मूट की बिने दिखाता, वह पापात्मा, ब्रह्म हत्यारा है, जो देश वश्वश्द, देवता, वेद, अध्यात्म सास्त्र, धर्म और ब्रामण के संग की निंदा करता है, वह ब्रह्म घाती है, राजन, मैं ऐसा ही था, तो भी लज्जावश्द, दिखाने के लिए, सदाचारी सा बना रहता था, इससे मुझे पक्षी होना पड़ा, इस अवस्था में रहने पर भी, मुझे से कही कुछ पूर्ण कर्म भी बन गया था, जिससे मुझे स्वतह ही, अपने पूर्व जन्म की बातों का इश्मर्ण हो आया है, चिक-चिक की बात सुनकर, राजा पौमान को बड़ा आश्री हुआ, उन्होंने पूछा, किस कर्म से तुम्हारी मुक्ति होगी, उसने कहा, सुवरत गौतमी के उत्तर तट पर गदाधर दामक तीर्थ है, वही मुझे ले चलो, वह तीर्थ परम पवित्र और सब पापों का नाश करने वाला है, मैंने बड़े-बड़े मुनियों से सुना है, कि वह सब विष्ट वस्तों को देने वाला है, गौतमी गंगा तथा भगवान विष्णु के सिवा, दूसरा कोई कलेशों का नाश करने वाला नहीं है, मैं चाहता हूँ, सर्वतो भावेन उस तीर्थ का सेवन करूं, किन्त मेरे प्रयत्य से यह कभी संभव नहीं है, भला पापियों को मनो वांचित वस्तो की प्राप्ति कैसे हो सकती है, वीर, मैं यत्न करने पर भी उस तीर्थ का दर्शन नहीं कर सकता, यह कार्य मेरे लिए अत्यंत दुसकर है तुम्हारी कृपा हो तो मैं गडाधर का दर्शन कर सकता हूँ भगवान करुणा के सागर हैं वे बिना बताये ही सब के दुखों को जानते हैं उनका दर्शन कर देने पर पुना मनुश्यों को सांसारिक लेश का अनुभों नहीं करना पड़ता राजन मैं तुम्हारे प्रसाद से भगवान का दर्शन करते ही स्वर्ग लोक को चला जाओंगा पक्छी के यों कहने पर राजा पौमान ने उसे उठा लिया और ले जाकर उसे गौतमी गंगा तथा भगवान गडाधर का दर्शन कराया चिच्चिक ने स्नान करक प्रेलोक के पाउनी गंगा से कहा माता गौतमी तुम तीने लोकों को पवित्र करने वाली हो मनुस्य जब तक तुम्हारा दर्शन नहीं करता तभी तक इस लोक और परलोक में पातकी कहलाता है यद्यपि मैंने सब प्रकार के पाप किये हैं तो भी अब तुम्हारी शरण म आया हो मेरा उद्धार करो तुम भगवान विश्नु के चरण कमलों से निकली हो संसार के प्राडियों की तुम्हारे सिवा कहीं कोई भी गती नहीं है पक्षी का अंतह करण शद्धा से शुद्ध हो गया था उसने एक मात्र गंगा की शरण दी और गंगे मेरी रक्षा करो इस प्रकार कहते हुए शनान किया तदंतर भगवान गदाधर को प्रणाम करके राजा पौमान उसे बिदाले परबत निवासियों के देखते देखते वह स्वर्ग में चला गया पौमान भी अपनी सेना के साथ अपने नगर को लोट गए तवसे बेदवेता बिद्धानों उस तीर्थ का नाम पौमान तीर्थ चिच्चिक तीर्थ तथा गदाधर तीर्थ रख दिया उस तीर्थ में किया हुआ पूने कर्म कोटी कोटी गुना हो जाता है भद्र तीर्थ पतत्र तीर्थ और विप्र तीर्थ की महिमा ब्रह्मा जी कहते हैं भद्र तीर्थ सब प्र भगवान सूर्य की पतिब्रता एवन प्रिया भारिया हैं, छाया भी उनकी ही भारिया हैं, छाया के पुत्र सनैश्चर हैं, सनैश्चर की बहन विष्टि रूइ автомоб पाक्रति भयानक थी वह पाप मई थी भगवान सूर्य ने सोचा यह कन्या किसको दूंग वे जिस जिसको कन्या देना चाहते वही वही उसकी भयंकरता का समाचार सुनकर उसे लेना अश्विकार कर देता और कहता ऐसी भार्या लेकर हम क्या करेंगे ऐसी अवस्था में विष् यशश्वी उदार और सनात बर को कन्या देनी चाहिए जो पिता इसके विपरीत आचरण करता है वह नरक में पढ़ता है सूर्य देव कन्या विद्वानों के लिए भी धर्म का साधन है एक और परवत बन और कामनों सहित समूची पृत्वी और दूसरी और बस्त्रा भूस फल होता है जो कन्या अस्व गव और तिल की विक्री करता है उसका रोरो आदि नरकों से कभी छुटकारा नहीं होता कन्या के विवाह में कभी विलंब नहीं करना चाहिए उसमें विलंब करने पर पिता को जो पाप होता है उसका वड़न कौन कर सकता है कन्या के पिता जो उ कुछ दिया जाता है उसका पूर्य अक्षय होता है कन्या के यों कहने पर भगवान सूर्य बोले बेटी मैं क्या करूं तुम्हारी आक्रती भयंकर है इसलिए कोई तुम्हें ग्रहन नहीं करता इस्त्री और पुरुष के विवाह संबंध में लोग एक दूसरे के कुल रूप वय धन विद्या सदाचार और शुशीलता आद देखा करते हैं मेरे यहां सब कुछ है केवल तुम्हें गुणों का अभाव है क्या करूं कहां तुम्हारा विवाह करूं यदि तुम्हारा ऐसा बिचार हो कि जिस किसी के साथ विवाह कर दिया जाए तो तुम अपनी शिक् पूर्ब जन्म में किये हुए कर्मों के अनुसार प्राप्त होते हैं जीव पहले जन्म में जो बुरा भला कर्म किये रहता है उसके अनुकूल ही दूसरे जन्म में उसे फल मिलता है अतह पिता को तो उचित है कि वह अपने दोस से मुक्त हो जाए कन्या का कहीं योग्य वर के साथ विवाह कर दे, फल तो उसे पूर्व जन्म के करमों के अनुसार ही मिलेगा, पिता अपने वन्ष की मर्यादा के अनुसार कन्या का दान और विवाह संबंध करता है, शेश बातें तो प्रारप्ध में होती हैं, वे मिल जाती हैं, कन्या का यह कतन सुनकर भगवान सूर यने अपनी लोक भहंकर कारी धीशन कन्या विष्ट का विवाह विष्वकर्मा के पुत्र बिश्वरूप से कर दिया विष्वरूप भी वैसे ही भहंकर आकार वाले थे उन दोनों के शील और रूप में समानता थी अतह सदा आपस में प्रेम बना रहता था उस दमपति से गंड, अतिगंड, रक्ताक्ष, प्रोधन, व्ययक और दुर्मुख नामक पुत्र उत्पन्ध हुए इन सबसे छोटा एक पुत्र और हुआ जिसका नाम हरश्ण था वह पुण्यात्मा, सुशील, सुन्दर, शांत, शुद्धचित तथा बाहर भीतर से पवित्र था एक दिन वह अपने मामा को देखने के लिए यमराज की घर आया वहां उसने बहुत से ऐसे जीव देखे, जो स्वर्ग की ही भाती सुखी थे और बहुतेरे दुखी भी दिखाई दिये भरसन ने सनातन धर्मस शरूप अपने मामा को प्रणाम करते हुए पूछा ताथ ये कौन सुखी हैं और कौन नरक में कस्ट भोगते हैं उसके इस प्रकार पूछने पर धर्मराज ने सब वाते ठीक ठीक बता दी उन्होंने कर्मों की संपूर्ण गतियों का पूर्ण रूप से निरूपन किया वे बोले जो मनुस्य बिहित कर्म का कभी उलंगन नहीं करते उन्हें नरक नहीं देखना पड़ता जो शास्त्र और शास्त्री सदाचार को नहीं मानते बहुश्चुत विद्वानों का आदर नहीं करते और बिहित कर्मों का उलंगन करते हैं वे मनुस्य नरक गामी होते हैं धर्मराज का यह बचन सुनकर हरशन ने पुनह कहा सुरस्रेस्ट मेरे पिता बिश्च रूप बड़े भयंकर हैं मेरी माता बिश्ट भी भयानक ही हैं मेरे महाबली भ्राता भी वैसे ही हैं जिस उपाय से उन लोगों की बुद्ध शान्त हो वे शुरूप निर्दोश और मंगल में हो जाएं वह मुझे बताईए मैं उसे करूंगा अन्यथा मैं उनके पास लोट कर नहीं जाऊंगा हरशन के यों कहने पर धर्मराज ने उस सुद्ध बुद्ध वाले बालक से कहा हरशन तुम वास्तों में हरशन ही हो पुत्र तो बहुत से होते हैं किन्त वे सभी कुल का विस्तार करने वाले नहीं होते एक ही ऐसा कोई पुत्र होता है जो समूचे कुल को धारण करता है जो कुल का आधार भूत पिता माता का प्रियकारक और पुर्वजों का उद्धार करने वाला है वही वास्तों में पुत्र है अन जितने हैं वे रोग हैं हरशन तुमने मेरे मन के अनकूल बात कही है यह तुम्हारे नाना भगवान सूरी को भी पसंद आएगी अतह तुम गौतमी तट पर जाओ और वहां शनान करके मन को वश में रखते हुए प्रशन चित जगद योन सांतश्वरूप भगवान विश्नु के स्तुति करो वे यदि प्रसन हो जाएं तो तुम्हारे समस्त मनोरतों को पूर्ण कर देंगे यह सुनकर हरशन गौतमी तट पर गया और शनान आदि से पवित्र हो देवेश्वर भगवान विश्नु की स्तुति करने लगा इससे प्रसन्न होकर स्रीहरी ने हरशन को वरदान दिया तुम्हारे कुल का कल्यान हो समस्त अभध्रों अमंगलों की शांति होकर भद्र मंगल का विस्तार हो भद्रम अस्तु कहने से हरशन के पिता भद्र कहलाए और माता विस्टी का नाम भद्रा हुआ तब से वह स्थान भद्र तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ वह सब प्रकार से मंगल दायक तथा तीर्थ सेवी पुरुसों को सब प्रकार की सिद्ध देने वाला है वहां भद्रपती के नाम से पसिद्ध होकर साच्छात देवाद देव भगवान जनारदन स्वीहरी निवास करते हैं जो मंगल के एक मात्र भंडार हैं पतत्र तीर्थ रोगों तुथा पाकों का नाश करने वाला है उसके श्मर्ण मात्र से मनुष सिक्रत्र हो जाता है कशप जी के दो पुत्र हुए अरुण और गरुण उनके कुल में पक्षियों में स्वेष्ट संपाती उत्पन हुए संपाती के छोटे भाई का नाम वे दोनों अपने बल से उनमत और एक दूसरे से लाग डाट रखने वाले थे एक दिन वे दोनों भगवान सूर्य को नमस्कार करने के लिए आकाश में गए जोहीं सूर्य के स्वमीप पहुँचे दोनों के पंख जल गए और दोनों ठक कर परबत के सिखर पर गिर पड़े दोनों भाईयों को निश्चेस्ट हेवं अचेत होकर गिरा देख अरुन उनके दुख से दुखी हो गए और भगवान सूर्य से बोले भगवन ये दोनों पक्षी प्रत्वी पर गिर पड़े हैं इन्हें आस्वासन दें जिससे इनके मृत्यु नहो तथास्त कहकर भगवान सूर्य ने उनको जीवित कर दिया गरुन भी उनकी अवस्था सुनकर भगवान विष्णू के साथ वहां आये और उन्हें सांतना देकर सुख पहुँचाया तदंतर सब लोग अपने संताप का निवारन करने के लिए गंगा तट पर गए जटायू अरुन संपाती गरुन सूर्य तथा भगवान विष्णू सबने उस प्रचूर पूर्य दायक तीर्थ में प्रवेश किया तबसे वह तीर्थ पतत्र तीर्थ के नाम से बिख्यात हुआ वह विष्णा नासक तथा संपूर्ण अभिस्ट वस्तूं को देने वाला है साक्षात सूर्य तथा विष्णू गरुन और अरुन के साथ वहां गौतमी तट पर रहते हैं भगवान शिव का भी उस तीर्थ मे उन देवताओं को नमस्कार करता है वह आधि ब्याधि से मुक्त हो परम सौख्य का भागी होता है गौतमी के तट पर विप्रतीर्थ भी बहुत बिख्यात है उसे नारायर तीर्थ भी कहते हैं उसका उपाख्यान आश्चर में डालने वाला है अंतरवेदी गंगा यमुना के वीज के भोभाग में एक ब्राम्हण रहते थे जो बेदों के पारंगत विद्वान थे उनके कई पुत्र हुए जो बड़े विद्वान गुणवान रूपवान और दयालू थे उनमें जो सबसे छोटे भाई थे वे अनेक गुणों से संपन शांत सरवग्य और परम दीच में एक दिन रात को ब्राम्हण कुमार आसंदिव सोय हुए थे उस दिन उन्होंने भगवान लिश्नु का श्मरण नहीं किया था वे उत्तर और सिरहना करके सोय थे और उनका चित एक आग्र नहीं था इसलिए एक्छानुसार रूप धारन करने वाली एक कूर अंदिव को उठाकर तुरंत गौतमी के दक्षण तट पर चली गई वह उस ब्राम्हण के साथ एक्छानुसार रूप धारन करके गोदावरी के दक्षण किनारे की भूमी पर बिचरती रहती थी उसके शरीर में बुढापा आ गया था एक दिन उस भयानत राक्षसी ने ब प्रवर ये गंगा जी हैं तुम अन्य ब्राम्हणों के साथ मिलकर यहां संध्यो पासन करो जो ब्राम्हण समय पर यत्न पूरुबक संध्यो पासन नहीं करते वे ही देव देवेश्वरों द्वारा नीच बताए गये हैं वे चांडालों से भी बढ़कर हैं तुम यहां मदाइनी माता बदलाना नहीं तो अभी तुम्हारा नाश हो जाएगा द्विजस्रेश्ट यदि मेरी बात मानते रहोगे तो मैं तुम्हें सुख दूंगी और तुम्हारा जो प्रियकार्य होगा उसे भी पूर्ण करूंगी कुछ काल के बाद फिर मैं तुम्हें तुम्हारे देश में तुम्हारे घर में और तुम्हारे गुरुजनों के पास पहुचा दूंगी यह मैं सत्य कहती हूँ ब्रामण ने पूछा तुम कौन हो काम रूपिणी राक्षिसी ने कहा मेरा नाम कंकालिनी है मैं संसार में प्रसिद्ध हूँ परिचे पाकर मुनी कुमार आसंदिव का चित भैसे ल्याकुल हो उठा परंतु राक्षसी ने अनेक प्रकार की शपत खाकर उन्हें अपना विश्वास दिलाया तब ब्राम्हण ने कहा तुमने जो कुछ कहा है मैं वैसा ही करूँगा तुम्हें जो प्रिय लगेगा वही बात बोलूँगा और वही कारे करूँगा ब्राम्हण की बात सुनकर एक्छानुसार रूप धारन करने वाली राक्षसी ने बूढी होने पर भी मनोहर रूप धारन किया और दिव्य बस्तरा भूसनों से बिभोशित हो ब्राम्हण को अपने साथ ले इधर उधर गोमने लगी वह सर्वत्र यही कह दी यह मेरा फुत्र गुणाकर है, ब्राम्हण कुमार, रूब, सवभाग, वय और विद्या से विभोशित थे और यह ब्रद्धा भी गुणवती दिखाई देती थी अतह सब लोग उसे ब्राम्हण की माता ही समझते थे वहां किसी स्रेष्ट ब्राम्हण ने बस्तरावोसनों से दिभोशित अपनी सुन्दर कन्या उस राक्षसी को आगे करके आसंदिव को ग्याह दी ऐसे सुयोग ये पती को पाकर कन्या ने अपने को कृतार्थ माना किन्त वे ब्राम्हण अपनी गुनवती पत्मी को देख कर बहुत दुखी हुए उन्होंने मनही मन सोचा यह पापनी राक्षसी एक दिन मुझे खाही जाएगी क्या करूं कहां जाओं अत्मा किससे यह बात कहूं मैं भारी संकट में पढ़ा हूं कौन यहां मेरी रक्षा करेगा मेरी यह कल्यानमई पत्मी गुनवती रूपवती और नई अवस्था की है इसे भी वह राक्षसी अकस्मात अपना आहार बना लेगी इसी बीच में वह बुढिया कहीं चली गई उस समय अपने पती को दुखित जानकर ब्राम्हण की पति ब्रता पत्मी ने एकांत में बिनीत भाव से पूछा नाथ आप क्यों कस्ट में पड़े हैं ठीक ठीक बताईए ब्राम्हण ने सब बातें बिस्तार के साथ बता दी प्रियमित्र और कुलीन पत्मी से कौन सी बात अकत्नी है पती की बात सुनकर इस्त्री ने कहा प्राड़नाथ जिसका मन अपने वश में नहीं है उसको तो सब और भय है वह घर में भी निर्भय नहीं है परंत जिन्होंने अपने आत्मा पर अधिकार प्राप्त कर लिया है उन्हें किससे भय है वह भी गौतमी तटपर जहां कितने ही वैशनो विरक्त और विवेकी पु प्रुष निवास करते हैं यहां शनान करके पवित्र हो भगवान नाराण की स्तुति कीजिए यह सुनकर ब्राम्मन ने गंगा में शनान किया और गौतमी के तटपर भगवान नाराण का स्तवन आरंभ किया नाथ आप इस जगत के अंतर आत्मा हैं मुकंद आप ही इसकी सि सभार करने वाले हैं अनाथ वंदु नरिसिंग आप ही सबके पालक हैं मुझ दीन की रक्षा क्यों नहीं करते यह प्रार्थना सुनकर संसार का शोक दूर करने वाले भगवान नाराण ने सहस्त्र अरों वाले तेजों में सुदर्शन चक्र से उस पापनी राक्षिसी को मा डाला और उस ब्राम्वन को अविस्ट वरदान दे उसे माता पिता के पास पहुँचा दिया तब से वह स्थान विप्रतीर्थ और नाराण तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध हुआ वहां शनान दान और पूजा आधि करने से मनो वांचित फल की सिद्ध होती है चक्षुस्तीर्थ का महात्म ब्रह्मा जी कहते हैं चक्षुस्तीर्थ रूप और सौभाग देने वाला है जहां भगवान योगेश्वर गौतमी की तट पर निवास करते हैं वहां पर्बतों के शिखर पर भावन नगर बिख्यात स्थान है यहां छात्र धर्म पारायन रा में स्रेश्ट गौतम नामक पुत्र हुआ गौतम की एक वैश के साथ मित्रता हुई वैश का नाम मरिकुंडल था इनमें एक दरिद्र और दूसरा धनी था तो भी दोनों एक दूसरे के हितैसी थे एक दिन गौतम में अपने धनी मित्र मरिकुंडल से एकांत में प्रेम यदि अनकूल सुख नव प्राप्त हुआ तो समझना चाहिए जवानी दर्थ गई धन के बिना सौख्य कैसे प्राप्त हो सकता है अहो निर्धन मनुस्य को धिक्कार है कुंडल ने ब्राम्हण से कहा मेरे पिता ने बहुत धन कमाया है अब अधिक धन लेकर क्या करूंगा पुरुष प्रसंसनीय माना जाता है सके इन सब की अधिकादिक भृद्धी ही समस्त शरीरधारियों को अभिस्ट होती है जो प्राड़ी अपने ही ब्योसाय से जीवन निर्वाह करते हैं वे धन्य हैं जो दूसरों के दिये हुए धन से संतोश लाव करते हैं वे कस्ट से ही जीते हैं जो पुत्र अपने बाहु बल का आस्त्रे लेकर धन का उपारजन करता है और पिता के धन को हाथ से नहीं छूता वह संसार में कृतार्थ होता है धना भिलाशी ब्राम्मन का यह कथन सुनकर वैश ने उसे सत्यमाना और घर से रत्न लाकर गौतम को देते हुए कहा मित्र इस धन से हम लोग सुख पूर्वक देश देशांतर में भ्रमन करेंगे और धन कमाकर फिर अपने घर को लोट आएंगे वैश तो अपनी सदभावना के अनुसार सत्य ही कहता था किन्तु ब्राम्मन उसे धोखा दे रहा था उसके मन में पाप था किन्तु वैश से उस ऐसा नहीं समझता था दोनों ने आपस में सलाह की और माता पिता को सूचना दिये विनाही धन कमाने के लिए देश देशांतर में चल दिये ब्राम्हड सोचने लगा जिस किसी उपाय से हो सके बैश का धन ले दूँ अहो प्रत्वी पर सहस्रों सुंदर नगर हैं जहां काम की अधिस्थात्री देवी जैसी अभिस्थ भोग प्रदान करने वाली योतियां हैं यद यतन पूर्बक धन लाकर उनको दिया जाए तो वे सदा भोगी जा सकती हैं और जीवन सफल है किस प्रकार बैस से अपने हाथ में आये हुए धन को हड़क कर उसका इच्छा नुसार उपभोग करूं यह सोचते हुए गौतम ने मरी कुंडल से हस्ते हस्ते कहा पाप से ही जीवों की उन्नती होती है और वे मनो वांचत सुख प्राप्त करते हैं संसार में धर्मात्मा लोग दुख के ही भागी देखे जाते हैं अतह एक मात्र दुख ही जिसका पहल है उस धर धर्म में ही सुख की इस्तिती है पाप में तो केवल दुख भै शोक दरिद्रता और क्लेश ही रहते हैं जहां धर्म है वहीं मुक्ति है भला अपना धर्म क्या नस्ट हो सकता है इस प्रकार विवाद करते हुए दोनों में यह शर्त लग गई कि जिसका पक्ष सेष्ट हो व दूसरे का धन ले ले वे बोले अब चलकर हम दोनों किसी से पूछें धर्मापमा प्रबल होता है या अधर्मी बेद से लोक का ही मत स्रेश्ट है क्योंकि लोक में ही धर्म से सुख होता है इस प्रकार विवाद करके दोनों सब लोगों से पूछने लगे कि प्रत्वी पर धर्म प्रबल है या अधर्म यह प्रस्न सामने आने पर कोई बोले जो धर्म की अनुसार चलते हैं उन्हें दुख भोगना पड़ता है और बड़े बड़े पापी मनुस्य सुखी हैं।